नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। दोस्तों, आज हम लोग अ, कुछ ऐसे पहलुओं पर चर्चा करेंगे जो कि सामाजिक संदर्भ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। मसलन जैसा कि हम जानते हैं कि हम जिन परिवारों में पैदा हुए वहाँ पे हमें रामायण, mahabharat और इस तरह तरह की कथा कहानियाँ सुनाई गई। आज भी बहुत सारे सज्जनों का ये मानना है कि इन किताबों ये किताबों से हमें कुछ सीखने को मिलता है, ये किताबें हमें कुछ शिक्षाप्रद, ये लोग हमारे आइडियल हैं, इनके बारे में कुछ गलत नहीं सुन सकते, इससे लोगों को दिक्कतें होती हैं और हमेशा इससे कुछ सीख लेने की बात होती है। तो जब हम किसी कैरेक्टर को किसी भी महाकाव्य या किसी भी जो एंशिएंट कहानी है उनके चरित्रों की जब हम बात करते हैं और उसे आइडियल बनाने की कोशिश करते हैं, तो फिर हमें ये देखना पड़ता है कि वो चरित्र वास्तव में कर क्या रहा है। चरित्र भी पॉजिटिव होता है, निगेटिव होता है। जो पॉजिटिव होता है उसके तरफ हमारी भावनाएं जुड़ती हैं, हम उससे हर कुछ सीख लेना चाहते हैं, उसको आदर्श देना चाहते हैं। और एक चित्र उसी का एक करेक्टर जो है वो निगेटिव होता है, जिसे कहा जाता है कि ऐसा ऐसा नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे पांच पांडव जो हैं वो पॉजिटिव कैरेक्टर हैं, dropadi एक पॉजिटिव कैरेक्टर हैं। और यहाँ पे ऐसा दिखाया गया है कि पांच पांडव रहते हैं और उनकी शादी जो है एक dropadi से होती है। तो ये एक बड़ा सवाल है कि जब पॉजिटिव चरित्र है और इसी में ही इन्हीं के रिलेशन का एक इनका भाई ही है रिलेशन में जिसका नाम कृष्ण है। तो कृष्ण की भी बहुत सारी पत्नियां रहती हैं, इवन सोलह हज़ार पत्नियां रहती हैं। अगर हम देखें mahabharat के ही आखिरी के जो चैप्टर्स हैं जिसमें मौसल पर्व आता है, उसमें अगर हम देखें तो इनकी जो सोलह हज़ार पत्नियां होती हैं, जब उसको अर्जुन लेकर आ रहा होता है तब बहुत सारे जो लुटेरे हैं वो लूट लेते हैं पत्नियों को, उठा उठा के लेके चले जाते हैं। और कुछ जो बचती हैं अर्जुन रक्षा नहीं कर पाता अकेले, तो बहुत सी पत्नियां जो हैं, बहुत से इनके साम्राज्य की जो औरतें थीं वो लेकर आता है। और इनके कृष्ण के जो पिता थे वसुदेव, तो वो भी जब मर जाते हैं तो उनकी जो चार पत्नियां थीं उनके साथ सती हो जाती हैं। सती प्रथा का भी जिक्र बाकायदे आता है। इवन पांडवों की जो माता थी नकुल और सहदेव की माद्री, उनके भी सती होने की बात आती है। इवन कुंती भी सती हो जाती, लेकिन चूंकि घर परिवार में कोई नहीं था, बच्चे पालने थे, तो दो पत्नियों में से एक पत्नी को सती होना पड़ा और एक ने सारे बच्चों को पालने पोसने का जिम्मा लिया। तो इस तरह की बातें आती हैं। यहाँ पे ओपन इनविटेशन है, आएँ और ये साबित करें कि जो dropadi हैं उनका पांच पुरुषों से शादी करना कैसे जस्टिफाई है, या कृष्ण जो हैं उनका मल्टीपल शादियाँ, सोलह हज़ार शादियाँ करना ये कैसे पॉसिबल है, मतलब ये कैसे सही है। यहाँ सवाल ये है कि ये कैसे सही है। तो हम इस पर एक चर्चा चाहते हैं, कि विस्तृत चर्चा चाहते हैं। विशेषकर dropadi का तो टॉपिक ही हमने रखा है। मैं लिंक यहाँ पे दे रहा हूँ और जिनको भी डिबेट्स करना है उनको आप भेज दीजिए, उन तक लिंक पहुँचा दीजिए, वो आएँ, शालीनता से डिबेट करें। देखिए सारा खेल जो है ना एविडेंस का है। आप सही हैं, मैं सही हूँ, कौन सही है ये सिर्फ एविडेंस जो है वो तय करेगा। तो इसमें ना कोई आपको ओवर ओवर होने की ज़रूरत है, ना इसमें कोई आपको भाषा जो है रुख रूखी या तीखी करने की ज़रूरत है। तमीज़ से दायरे में अगर आप डिबेट करेंगे, अपनी बातों को रखेंगे, आपको पूरा मौका दिया जाएगा, अंतिम तक आपकी बात सुनी जाएंगी, जितना आप समय चाहिए उतना समय आपको दिया जाएगा, पर आप शालीनता से अपनी बातों को रखेंगे और जो भी फ्रूटफुल जो कंक्लूजन होगा वो पब्लिक के सामने आ पाएगा कि वास्तव में जिन किताबों को हम लोगों के ऊपर थोपा गया है उसके रियलिटी क्या है, सच्चाई क्या है, वो एक्सेप्टेबल है आज के समाज के लिए या नहीं है। अगर नहीं है तो क्यों फिर थोपा जा रहा है, और अगर एक्सेप्टेबल है तो बिल्कुल थोपा जाना चाहिए, ये भी बात आएगी। तो इसीलिए स्वागत है, वो जो भी डिबेट करना चाहते हैं वही लोग आएँ। मैं फिर से कहता हूँ, जिन लोगों को डिबेट करना है वही लोग आएँ और आकर यहाँ पर इस बात की सत्यापित करें। अच्छा, इसको शुरू करने से पहले मैं लीगल Disclaimer दिखा देता हूँ। ये लीगल Disclaimer है। जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पे जो भी बातें होती हैं, जो भी प्रेजेंटेशन होती हैं या जो भी डिबेट्स होती हैं, इनका उद्देश्य साइंटिफिक temperament को इंकरेज करना है। और जो भी बाहरी वक्ता आएगा वो अपनी बात रखते हैं, वो उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो चलें आगे बढ़ते हैं, देखें कौन आए हैं डिबेट के लिए। अच्छा, एक बार ये भी कंफर्म कर दीजिए कि साउंड सभी को क्लियर आ रही है ना? चलें, ये गोविंद आर्य आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी, गोविंद आर्या, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
दोनों जाओ बंदर। नमस्कार सर, जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाँ जी, नमस्कार, जय भीम, नमो बुद्धाय। जी बताएं।
सर क्या बताएं, बताने के लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन फिर भी आपसे दो बातें करना चाह रहा हूँ कि लगता है मुझे आपकी स्ट्रीम देख देख के ना, ये अपना जो ब्राह्मणवादी समाज है ये एकदम साइंस के ओर के घुस रहा है।
हम्म हम्म।
ओके।
क्योंकि मेरे कल फ्राइडे के दिन मेरा एक राजपूत समाज का मेरा मित्र है, बहुत अच्छे मित्र है हमारे,
ओके।
तो उनके पास पे गया था गृह प्रवेश में। गृह प्रवेश में जाने के बाद जब उनका उनका बस दो ही शब्द था कि मैं थोड़ा कांप रहा हूँ क्योंकि आपसे बात करने में।
हम्म हम्म। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप रिलैक्स हो जाइए, थोड़ा सा पानी पी लीजिए, थोड़ा सा आप रिलैक्स हो जाइए। कभी कभी जल्दबाजी में ऐसा होता है।
तो क्या हुआ कि
हम्म हम्म।
तो क्या हुआ वहाँ पे, वो कहने लगा ब्रह्मा विष्णु महेश ये देवी देवता हैं, उनसे बड़ा इस भूलोक में ब्राह्मण, देवताओं से भी बड़ा ब्राह्मण ब्राह्मण देव है। एक बार नहीं कई बार वो बोल रहा था, मैं उसकी ओर को देख रहा था, वो भी मेरे कुछ हाव भाव समझ गया, वो मेरे को देख रहा था, मैं भी देख रहा था। उसके बाद एक ऐसा मौका आया कि वहाँ पे जब गृह प्रवेश के बाद में उसने क्या बोला, जो ब्राह्मण यहाँ पर है वही टिके यहाँ पर और बाकी सबको बाहर। वहां पर एक ब्राह्मण नहीं, पूरा राजपूत समाज पूरा बाहर निकल गया।
अच्छा।
सिर्फ मैं, हाँ, सिर्फ मियाँ और बीवी दो, और बच्चे भी बाहर नहीं गए।
तो वो खुद वो खुद राजपूत थे?
हाँ,
और उन्होंने कहा कि जो ब्राह्मण है सिर्फ वही रुके और बाकी सब लोग बाहर चले जाएं।
सारे सारे लोग बाहर चले जाएं।
तो सारे राजपूत लोग भी बाहर निकल गए।
सब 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 टोटली मियाँ बच्चे, औरत, बूढ़ी औरतें, बूढ़े बुजुर्ग सब बाहर निकल गए। सारा मेरा तो वहां पर खोपड़ी सटक गया। और मैं बोल रहा हूँ कि तो कहते हैं कि और मतलब और वो फिर क्या एग्जाम्पल दे रहे हैं, सूर्य, सूर्य ऊर्जा देता है, विटामिन डी देता है, फिर ग्रह में आ गए, मंगल ग्रह शक्ति का प्रतीक है, और सोम अपना चंद्रमा का है, उससे कहते हैं कि शांति रहती है।
हम्म। हम्म।
तो मतलब पूरा साइंटिफिक बेस में जा रहा था, तो मैं वही आपकी याद आ रही थी मेरे को, मैं हंस रहा था, मुस्कुरा रहा था कि ये मुझे लग रहा है कि अभी ये ब्राह्मण समाज जो भी है ना, वो कहीं साइंस से जरिए को देखते हैं और उसी बेस पे ये लोग, और वो मुझे हंड्रेड परसेंट उस बंदे ने देखा रहेगा, आपका चैनल देखा रहेगा, वो उसी बेस पे, एक उसी बंदे ने नहीं, मुझे विश्वास हो रहा है कि अभी पूरा समाज आपको देख रहा है, ब्राह्मण समाज।
हम्म। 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 हम्म।
और वो, वो जब जब आप साइंटिफिक बेस घुसेड़ते हैं ना, तो वो उसको साइंटिफिक बेस में वो अप्रूव कर रहा है जनता के सामने।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं तो हैरान हो गया।
देखें,
बोलिए बोलिए।
जी, जी। देखें, कोई कितना भी साइंटिफिक बेस में प्रूफ करे, पर एक बात होती है ना कि जो चीज़ बदबूदार है, जो चीज़ सड़ गई है, जो पुरानी मान्यताएं हैं, जो कर्म कांड हैं, उसको तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है कि भाई आपको साइंटिफिक टेम्परामेंट इंकरेज करना है।
हम्म, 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 हम्म।
कॉन्स्टिट्यूशन इसी बात को तो प्रमोट करने को कह रहा है ना कि आपको तो साइंटिफिक टेम्परामेंट। तो अगर हमें अपने कोई परंपरा को ही मानना है, हमें कोई यहाँ के चीज़ों को, हमारा जो समाज जो सदियों से रहा है उसकी कुछ चीज़ों को मानना है, तो उसके लिए जो चीज़ें कर्मकांडी हैं, जो पाखंडी हैं, उसको ही चिपक के रहने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
आप उसको घोड़े को, गधे को घोड़ा ट्रांसलेट करके या जो गधा है उसको घोड़ा बता के आप जो है लीपा-पोती करके किसी को थोड़े बेवकूफ़ बना सकते हैं। और कितना दिन तक? झूठ का जो साम्राज्य है वो कितना दिन तक टिकेगा? पब्लिक तो अब पढ़ रही है, जान रही है।
मतलब मेरे समझ में ये नहीं हम्म, लेकिन मेरे समझ में ये नहीं आ रहा है, जब क्लियरली पूरा समाज ठाकुर समाज सर जी पूरा समाज बाहर निकल कर दिया उसने सिर्फ मियाँ बीवी को छोड़ के, तो मनी मन में उतने में उनके एक मित्र आकर करे क्या कर रहे हैं, मैं देख भाई उन्होंने ऐसा बोला, आपको भी बुरा लगेगा, मैं बोलना नहीं चाहता, आपने दिक्कत छेड़ी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
मैं ये बोला अगर सब यहाँ पर ठाकुर हैं, एस सी एस टी जो भी है, तो सब, तो जो पूजा पाठ करा रहा है वो भी तो छतरी ही है, उनको अंदर क्यों रखा?
हुँ। <laughs> हुँ, हुँ।
मेरा पॉइंट था ये, गलत बोला सही बोला?
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने। देखें, बात ये है ना कि ये लोग ये जो सोच रहे हैं कि हम ये कह देंगे कि जो कर्म से ब्राह्मण होता है, तो भैया जितने पढ़े-लिखे लोग हैं, वो तो सब फिर ब्राह्मण हुए ना।
हम्म।
तो ये जो ब्राह्मणों के नाम पे जो मंडली बन रही है, जो ग्रुप और संगठन बने हैं, वो फिर किस आधार पर बने हैं? जन्म के आधार पर या कर्म के आधार पर? अगर कर्म के आधार पर तो उसमें तो एससी, एसटी, ओबीसी और अदर जो जन्म वाले ब्राह्मण हैं, उनके अलावे भी जो पढ़े-लिखे लोग हैं, वो सब उस संगठन में शामिल होने चाहिए थे, लेकिन क्यों नहीं हुए? उस संगठन में जो जन्म से है वही क्यों शामिल हो रहा है? तो अगर ये कितना भी डेफिनेशन बदलने की नहीं, जन्म से नहीं कर्म से होता है, लेकिन ये तो साफ-साफ है। आप देख लीजिए जो क्षत्रिय सभाएं बन रही हैं, क्षत्रियों के जो ग्रुप्स बने हैं, उसमें कौन लोग शामिल हैं? वो क्या वो कर्म से जो क्षत्रिय हैं वो शामिल हैं या जो जन्म से मानते हैं वो शामिल हैं? तो आ, कित
सर लेकिन सामने खुद, सॉरी सर, सॉरी, ये सामने जब जब सामने इनको अगर कोई बोला कि मैंने यहाँ देखा वहां देखा, मैंने अपने सामने देखा, मेरे सामने पूरा समाज उनका बेइज्जत हो रहा है, तो क्या उनको इतने समझ आती नहीं उन लोगों को?
हम्म हम्म। हाँ बोलिए। हम्म।
और सब बूढ़ा बुजुर्ग, अरे बुजुर्ग आदमी थे सर।
<laughs> उनको धर्म की नहीं चिंता है ना, उनको सिर्फ और सिर्फ वर्चस्व की चिंता है। उन्हें ऐसा लगता है कि सदियों से हमारा वर्चस्व रहा है, तो कहीं ये वर्चस्व जो है ना सबका इक्वल वर्चस्व ना हो जाए।
समझ रहे हैं ना?
सर मैं
एक होता है ना कि हमारे पास 10 लड्डू है और सामने वाले के पास एक भी लड्डू नहीं है या 1 लड्डू है। तो उनको ऐसा डर है कि कहीं हमारे पास 10 है तो उसके पास भी 10 ना हो जाए। यहाँ पे ये बात नहीं है कि हमको कोई कष्ट होगा, उनको इस बात की दिक्कत है कि हमारे पास जितना है उतना ही कहीं एससी, एसटी बहुजनों के पास तो बराबर तो नहीं हो जाएगा। समझ रहे हैं ना? उनको इस बात का दर्द है, सिर्फ़ इस बात का।
हम्म हम्म हम्म।
इसी कारण से ये सारी चीज़ें, ये जितनी भी अ, जो ये लोग अपना वर्चस्ववादी, जातिवादी जो ग्रुप या एजेंडा जो चल रहा है, वो इसी कारण से है। अन्यथा बताइए कि जब देश आज़ाद हो गया, भारत के सभी नागरिक बराबर हो गए, कॉन्स्टिट्यूशन एक समान सबकी बात करता है, हम सब भाई हैं, तो फिर ये अलग-अलग जातीय वर्चस्व की बात कहाँ से आ रही है? हम उन ग्रंथों से क्यों चिपक रहे हैं जिनके कारण ही हमें सदियों से पीड़ित रखा गया है भारत की एक बहुत बड़ी जनसंख्या को? जब सब बराबर हैं हाँ, जब सब बराबर हैं, तो सबको बराबर से फिर इनको क्या दिक्कत है?
जो हमारा समाज तो है ही। हमारा
इनको सिर्फ़ इस बात का दिक्कत है इनको इस बात का दिक्कत नहीं है कि इनका अ, कम होगा, इनका कम नहीं होगा, इनके पास जितना है उतना रहेगा, पर बाकी के लोगों के पास भी इनके बराबर हो जाएगा, इसका इनको दुःख है। इसीलिए ये वो जातिवाद को नहीं खत्म करना चाहते या जातिवाद खत्म करने की पहल नहीं करना चाहते। ये चक्कर है।
लेकिन सर ठीक है, ब्राह्मण का ठीक है, वो तो है अपना, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि वो समाज जो इतना बड़ा समाज बैठा था यहाँ पर, वो पूरा ब्राह्मण ब्राह्मण उसमें एक नहीं था, सब क्षत्रिय थे। वो अपने आप को कुछ ऐसा फील नहीं कर रहे थे कि हमारा अपमान हुआ है और ये ऐसा क्यों हो रहा है। मेरा कहना मतलब ये है।
नहीं देखें, वो कभी भी यही तो चक्कर है ना, अपमान फ़ील तब होंगे जब वहाँ पे कोई एससी, एसटी, ओबीसी का बंदा जब अ, वहाँ पे होगा तब उनको अपमान फ़ील हो जाएगा। लेकिन वही उनसे ऊँच वर्ण का अपने को जिसको ऊँच मान रहे हैं, ये कर रहे हैं, वहाँ पे अपमान वो थोड़े फ़ील करते हैं। उनकी सारी दिक्कतें जो हैं एससी, एसटी, ओबीसी के साथ है ना। सा सारी उनकी जो वीरता है, शूरवीरता से लेकर जितना भी उनका घमंड, पराक्रम सब तो एससी, एसटी, ओबीसी के ऊपर है। तो ये चक्कर है ना उनका, ये चक्कर है।
लेकिन मैं तो सोचा कि अपने दोस्तों को बोलूंगा ना सर, सर बस लास्ट बात बोल रहा हूँ, लेकिन मैं उससे इस बारे में डिस्कस तो करूंगा क्यों मेरा बहुत ही मतलब इस मरीज में रात के दो बजे उसने मुझे अपने घर पे रखा, जो जो ठाकुर समाज का बंदा है वो
ठीक है। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
बहुत ही मतलब वो इन चीजों पे भी ज्यादा ध्यान नहीं देता है, वो जिन्हें कैसे उसने इतना बड़ा पूछा रहता है तो कभी नहीं रखता है वो। तो उसको मैं ये बात तो बोलने वाला हूँ कि भाई ऐसा ऐसा है, उसको उस हिसाब से नहीं कहूंगा, अपने हिसाब से कहना कहूंगा उसको, लेकिन उससे तो मैं कहूंगा सर, ये बात है।
हुँ, हुँ। देखें, हम सब इस देश के नागरिक हैं, हम सबका काम है कि जो भी लोग साथ आना चाहते हैं वो आएँ। इस देश को जाति मुक्त करना है आपको, भेदभाव खत्म करना है तो पेन तो थोड़ा-सा लेना पड़ेगा ना। थोड़ी-सी कोई गाली भी दे सकता है।
सर एक लास्ट है, एक लास्ट पॉइंट है सर, सर एक लास्ट पॉइंट है सर।
हाँ, बोलिए।
मैंने दो चार परिवार तो मेरे बात पे आ गए हैं, यकीन मान रहे हैं, मेरी बातों को मान रहे हैं आपको देख देख के, लेकिन मेरे परिवार में मेरी मिसेज नहीं मान रही है।
हुँ। हम्म।
<laughs> बस।
हम्म, थोड़ा सा समय लगता है, कभी कभी थोड़ा सा समय लगता है समझने में।
और बच्चे भी बच्चे भी मेरे एजुकेटेड हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म।
हाँ, एक पीएचडी है।
समय लगता है ना, समय लगता है। जी। देखें, पीएचडी पीएचडी होना या एजुकेटेड होना अ, अलग चीज़ है।
एजुकेटेड
बहुत से आप हाईली एजुकेटेड लोगों को भी देखेंगे कि हाँ, वो समझ रहे हैं तो अच्छी बात है फिर ये।
ना वो समझ रहे हैं इस चीज को, वो समझ रहे हैं। बच्चे लोग समझ रहे हैं, लेकिन एक मिसेज नहीं समझ पा रही है।
वो भी समझेंगी, धीरे धीरे समझेंगी। अभी देखें, अभी पराशर स्मृति का एक मैंने पोस्ट किया, उस पराशर स्मृति में क्या लिखा हुआ था वो जान के बहुत लोगों को हैरानी होगी।
हम्म
चैप्टर फोर है पराशर स्मृति का, चैप्टर फोर था।
हम्म हम्म हम्म
तो चैप्टर फोर का 97 नंबर, सेवनटीन नंबर, सत्रह नंबर जो श्लोक है उसमें ये लिखा था कि पति के जीते जी जो नारी उपवास करके व्रत करती है वह अपने पति की आयुष्य की हानि करती है और नरक प्राप्त करती है।
हम्म हम्म हम्म
अब ये बात अगर आप दिखा देंगे, जब उनको दिखाएंगे कि भाई पराशर स्मृति में तो ऐसी बात लिखी हुई है कि जो अ, जो अ, पत्नी जो है वो व्रत करती है उन पर नरक में जाती है।
हम्म
अब बताइए, ये चीज जानने के बाद से भी अगर कोई महिला व्रत करती हैं तो वो कहाँ धर्म को मान रही हैं?
हम्म, नहीं मान रही है।
ये तो पराशर स्मृति कह रहा है ना।
हम्म हम्म
पराशर स्मृति जो है खुद कह रहा है कि अगर जो मानता है वो फिर नरक में जाता है। तो ये समझना पड़ेगा ना, सभी लोगों को ये बात समझनी पड़ेगी कि जो किताबें हैं उसमें ये ये बातें लिखी हैं, और तो फिर वो क्यों नहीं मान रहे हैं? किताबों में भी तो बातें लिखी हैं।
जी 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 जी।
तो ये मैं दिखा देता हूँ।
अच्छा सर, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आप आप और लोगों को ऐड कीजिएगा तो मैं अ, सुन लूंगा।
हाँ नहीं, वो वो हाँ।
और बस अ, मैं ये मेरे दिल को मतलब अभी थोड़ा सा हल्का हुआ। मैं बोल रहा था मेरी सांस फूल रही थी आपसे बात करते करते, कैसे कहूँ कैसे कहूँ आपसे ये बात है वो।
हम्म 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 हम्म।
उस दिन से मेरा, दो दिन से मेरा दिमाग घूम रहा था, ऐसे कैसे ऐसे कैसे। धन्यवाद सर, thank you.
ए, एक मिनट, जस्ट एक मिनट रुकिएगा, मैं ये चीज़ दिखा दूं जो मैंने बोला है, लोगों को क्लियर भी हो जाएगा ना थोड़ा। ये है पराशर स्मृति का चैप्टर फोर का, ये सोलह नंबर सत्रह नंबर, सोलह नंबर में लिखा है कि जो स्त्री अपने दरिद्री, रोगी और धूर्त पति के होने पर उसका तिरस्कार करती है।
हम्म
मतलब कि अगर कोई स्त्री जो है उसका पति धूर्त भी है, उसका भी अगर अपमान कर देगी, तिरस्कार कर देगी, वह मृत्यु के उपरांत बारंबार कुकरी यानी कुत्ती बनेगी, सुकरी यानी सुअरी की योनि को प्राप्त होती है।
हम्म। हम्म।
मतलब वो कुतिया में जन्म लेगी, वो सुअर बन के जन्म लेगी, ऐसा लिखा है पराशर स्मृति में, 16 नंबर श्लोक है चौथे अध्याय का। फिर उसी का 17 नंबर में कह दिया है कि जो स्त्री अपने पति के जीवित रहते हुए निराहार व्रत करती है, मतलब उपवास करती है, बिना खाए पिए, बहुत सारी औरतें लोग व्रत रखती हैं ना, करवा चौथ रखती हैं, बहुत सारी ये ये लिखती हैं, तो उनको क्या कहा है कि जो ये व्रत रखती हैं वह पति की आयु हरण करती है, वो अपने पति की आयु को उल्टे कम करती हैं।
जी।
मतलब ये जो करवा चौथ मनाते हैं ना, ये उल्टा है ब्राह्मण धर्म के।
कम करती है बराबर।
और करवा चौथ ही नहीं, और भी जितने पर्व हैं, तीज हो गया, जितिया हो गया, और भी बहुत सारे पर्व हैं जो औरतें करती हैं, छठ वगैरह करती हैं, जितने भी, ये ब्राह्मण धर्म के उल्टा है।
हम्म।
और क्या कह रहे हैं कि और मरने के उपरांत नरक को जाती है, नरक मिलेगा उल्टे। तो ये बातें लिखी हुई हैं। अब अगर वो ब्राह्मण संप्रदाय को भी मानती हैं तो उनको फिर तो धर्म को छोड़ना पड़ेगा, उनको व्रत वगैरह सारा छोड़ना पड़ेगा, फिर उनको
हम्म।
उपवास उपवास छोड़ना पड़ेगा अगर करती हैं तो। ये तो ब्राह्मण धर्म खुद कह रहा है।
जी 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 जी।
तो जी ठीक है फिर, ओके गोविंद आर्या जी।
बस ठीक है। बस सर आपका मेरे ख्याल से बहुत गंभीरता से ले रहे हैं ये लोग, मुझे ये लग रहा है अभी।
हम्म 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 हम्म।
आप जो स्ट्रीम कर रहे हैं ना, ये लोग देख रहे हैं।
जी जी ठीक है।
हाँ बहुत गंभ- ओके ओके, धन्यवाद सर।
हाँ जी, धन्यवाद। अच्छा चले आगे बढ़ते हैं हम लोग। और यहाँ पे आज़ाद एंड जोरावर जी लिखते हैं, जय भीम सर। सर ये जो ब्राह्मण चंद्रयान के लिए पूजा कर रहे थे, उनको चाहिए था कि हनुमान को बोल देते, वो चंद्रयान को उठाकर चंद्रमा पर ले जाता। नहीं, उसकी भी ज़रूरत नहीं थी। वो सीधे हनुमान जी जो है ना, वो तो जीवित है ना, उनको तो बताया गया है कि वो कलयुग में भी नहीं मरेंगे। तो इनको एक ऐसा मंत्र पढ़ना चाहिए था कि हनुमान जी चंद्रयान पे वहाँ पे जाते हैं, सारा फोटो वोटो खींच लेते हैं, पूरा उसका एक्सरे स्कैनिंग वगैरह सारा कर लेते हैं, सीधे वहाँ से लाइव टेलीकास्ट कर देते हैं। इस ये सब इतना मेहनत, इतना पैसा की ज़रूरत नहीं थी। इन पैसों का खर्च जो है वो बहुजन समाज पे हो जाता, क्योंकि बहुजन समाज बहुत पीछे है, जो भी वंचित और वो हैं, अगर ऐसा पॉसिबल हो तब। नहीं तो अगर ये सच्चाई है कि हम लोग, हमारे वैज्ञानिकों को मेहनत करना पड़ता है, मेहनत करके और तब जाके चंद्रयान बनाते हैं, लॉन्च करते हैं, तो फिर ये पूजा पाठ का इस तरह का जो क्रम है करके आप पब्लिक को भ्रमित नहीं करना चाहिए। विशेषकर उन नई जनरेशन को भ्रमित नहीं करना चाहिए जो अपना पूरा फोकस जो है साइंटिफिक टेम्परामेंट पे लगा के नई नई चीज़ों को खोजने पे लगाती। उसको भ्रमित नहीं करना चाहिए कि पूजा पाठ करने से ये सब होता है। पढ़े लिखे अंधभक्त देख लीजिए, इतने पढ़े लिखे व्यक्ति जो हैं भारत में ऐसे पाए जाते हैं जो गाड़ी खरीद के लाएंगे, फोर व्हीलर टू व्हीलर खरीद के लाएंगे, आप ब्राह्मण को बुला के पूजा पाठ करवाएंगे और तब जाके उस पर बैठते हैं। तो बताइए उसमें ब्राह्मण का क्या रोल है, ईश्वर का क्या रोल है? हैं? लाइफ इंश्योरेंस हो रहा है, भगवान पूजा पाठ करने से लाइफ इंश्योरेंस, तो लाइफ इंश्योरेंस मत कराइए, फिर जाइए तो देखिए चालान कैसे कटता है, काट देगा चालान अच्छे से, सब इंश्योरेंस रह जाएगा फिर। तो ये समझने की ज़रूरत है कि पढ़ा लिखा होने के बाद से भी अगर आप अंधविश्वास वाला काम करते हैं, अंधविश्वास में फंसे रहते हैं, तो ये सिर्फ ये चीज़ दिखा रहा है, गुणवत्ता दिखा रहा है कि आपके सोचने समझने की साइंटिफिक टेम्परामेंट जो है वो एजुकेशन सिस्टम नहीं दे रहा है। समझ रहे ना? ये यहाँ पे ये चीज़ दर्शाती है। शुक्रिया आपका आज़ाद जी। अच्छा चले आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखें कौन आए हैं जो डिबेट करने आए हैं, वो बता देंगे तो आसानी होगी उनको ऐड कर लेने में। चलें, यहाँ पे कोई महेंद्र कुमार आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी महेंद्र जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आपको डिबेट करना है? अच्छा, ये तो चले गए, ये चलें, ये चले गए। तो यहाँ फैन विथ एकेटी आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी बताएं फैन विथ एकेटी क्या कहना चाहते हैं? क्या फन फन विथ हैं? हाँ जी, फन विथ एकेटी बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? फन, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? देखिए, इनको जोड़ने के बाद से इनकी कोई आवाज़ ही नहीं आ रही है। तो भाई जिनको नहीं बोलना होता है, नहीं बात करनी होती, आप लोग जुड़ते क्यों हो फिर? हुँ? सीट भी आप लोग ऑक्यूपाई कर लेते हो। मैं लिंक जो है फिर से प्रोवाइड कर देता हूँ, जिनको डिबेट करना है वो लोग ही आएँ। और गौतम buddha आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, अपना डिवाइस कनेक्ट करें। दुश्मन जमाना आपका भी डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, आप भी अपना डिवाइस कनेक्ट करें। और यहाँ पे भाई जो डिबेट करने आए हों वही बताएं, उन्हीं को जोड़ा जाएगा। चले यहाँ पे विलीव आपका भी डिवाइस नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, आप वो कनेक्ट कर लीजिए। महेंद्र, ये कोई ब्रह्मा आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी ब्रह्मा, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
ब्रह्मा, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हेलो।
हाँ जी ब्रह्मा, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
कास्ट के लिए क्या कह रहे थे आप? कम कम नीच जाति में शादी करने के लिए क्या बोल रहे थे आप?
क्या आप क्या सुन रहे थे आप वो बता दीजिए, क्या आपने सुना पहले वो क्लियर कर दीजिए।
ब्राह्मण समाज शादी कर सकता है क्या नीच जात में?
आपको क्या लगता है?
नहीं करना चाहिए।
आप ब्राह्मण हैं?
हाँ, गौड़ ब्राह्मण है, बड़े ब्राह्मण।
अच्छा, अच्छा, आप बड़े बड़े ब्राह्मण हैं। कैसे आप कैसे ब्राह्मण हैं? कैसे आपको पता चला कि आप ब्राह्मण हैं?
गौड़ ब्राह्मण। अरे हमारे पुरखों से आती हुई है, इसलिए पता पड़ा है हमको। ब्राह्मण गौड़ ब्राह्मण है। मेरे पिताजी भी पंडित है, पंडित है मेरे पिताजी भी।
अच्छा तो आ अच्छा जी। आपके पीछे कौन सलाह दे रहा है उन्हीं को आगे कर दीजिए ना। जो आपको पीछे सलाह दे रहे हैं उन्हीं को बैठा दीजिए, वही डिबेट कर लेंगे ना आपसे, सीधे कर लेंगे। आप ऐसे लग रहा है कि थोड़ा अनमेच्योर लग रहे हैं, उनको दीजिए, उनको हैंड ओवर कीजिए। हाँ जी।
शादी की बात चल रही थी। किसी शादी की बात, शादी की बात चल रही थी।
अच्छा, जाति पे बात करेंगे ना? हाँ जी। अच्छा, तो आपके पुरखे जो हैं ब्राह्मण थे, ये आप कंफर्म हैं?
और नहीं तो। अरे तो फालतू की बात है ना, मेरे को तो थे ही।
अच्छा जी। आप काहे म्यूट कर लिए? काहे म्यूट कर ले रहे हैं बीच में खुद को? तो आप आप जो है मुंह से पैदा हुए थे?
ब्राह्मण ही तो है।
हम्म ब्राह्मण ब्राह्मण है तो फिर मुंह से पैदा हुए होंगे ना?
हाँ। अरे हाँ भाई, तू बंद कर दे, मैं तो बात नहीं करूँ, मेरे को पता नहीं है।
हाँ जी।
हाँ, किससे शादी करनी थी तो तू भी बात कर।
हाँ, उसी को दीजिए, उसी को जो आपको सिखा रहे हैं ना उन्हीं को दीजिए। ऐसा लग रहा है कि आपको चिढ़न हो रही है, बार बार आपको सिखा रहे हैं वो, उन्हीं को दे दीजिए, उन्हीं को हैंड ओवर कर दे दीजिए और वही डिबेट कर लेंगे ना।
नहीं करना चाहिए, नहीं नहीं जात से शादी नहीं करनी चाहिए।
अच्छा, कौन नीच जात होता है वैसे? नीच जात कौन होता है?
ये नहीं होते कि कोली चमार, ये ये नीच जात नहीं होते क्या?
अच्छा, नीच जात होते हैं। किसने तय किया है कि ये नीच जात होते हैं?
नीचे जात तो होते ही।
आपको किसने बताया है कि कि- किसने बताया है आपको कि ये नीच जात होते हैं और आप ऊंची जात होते हैं?
तू ऐसी फालतू बातें मत कर, तू बात कर
हाँ जी।
तू तेरे करे से बातें फालतू।
ये आपको किसने बताया है? ये भाग गया क्या ये? ये देखिए, ये भाग खड़ा हुआ ये। ये बंदा जो है भाग खड़ा हुआ। भाई औकात नहीं हो डिबेट करने की ना, तो आप जो है ना बच्चों को आगे पकड़ा के आप पीठ पीछे से सजेशन ना दिया करें, खुद आए ना, खुद आया करें। यहाँ पे अगर डिबेट करने की औकात हो तो बैठ जाएं, सीधे डिबेट कर लें। एक बच्चे को पकड़ा के माइक और पीछे से एक बंदा जो है उसको सिखा रहा है ये बोल ये बोल। आप आए ना, आए थोड़ा बताएं हमें, हमें हम लोग भी तो देखें ना कौन नीचे जात हो या कौन ऊंच जात है। हम्म ये मुंह से पैदा हो गए हैं ये।
एक सवाल क्या पूछ दो कि यहाँ से भाग खड़े होते हैं। भाई आ जाएँ, कहाँ भाग गए? इतने में बत्ती गुल हो गई, बताने में कौन नीचे जाता है? और नीचे जाता है तो कहाँ से पैदा हुआ है? आप कहाँ से पैदा हो गए हैं? हैं? वो नीचे जाता है तो कहाँ से पैदा हुआ है? ऊंचे जाता है तो कहाँ से पैदा हुआ? अभी पता चल जाता ना, थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते अभी। तो दो सवाल क्या पूछे के बंदा जो है भाग गया ये, हैं? ये इन लोगों की औकात है और आके रोते रहते हैं कि आप जो है किसी अच्छे से नहीं डिबेट करते हैं। अरे तो आपके अच्छे जो हैं उनकी हिम्मत नहीं है कि डिबेट कर ले यहाँ पे। पीछे से सजेशन दे रहा है बच्चे को पकड़ा के माइक कि ये बोलो वो बोलो। नीचे जाते हैं। चले आगे बढ़ते हैं, देखें अब कौन आए हैं। अच्छा यहाँ पे कोई बिलीफ आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी बिलीफ, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी बताइए।
हाँ सर, मेरी आवाज़ आ रही है?
आ रही है, आ रही है, बताएँ।
जी सर, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं ये सारी बात मानता हूँ आपकी, है ना, कि ब्राह्मण धर्म ने ये सारा कर दिया घोटाला, है ना।
हम्म।
पर एक बात बताओ, आज जहाँ पे भी ये समाज है तो उसके लिए ब्राह्मण थोड़ी जिम्मेदार है।
हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, ब्राह्मण तो बिल्कुल भी नहीं जिम्मेवार है। बस ब्राह्मण को अपना धर्म ग्रंथ जो है ना समेट लेना चाहिए, जितने मंदिर उंदिर है वो छोड़ देना चाहिए। मंदिर उंदिर जितने कब्जा करके बैठा है, जहाँ पे धार्मिक लोग जा रहे हैं, उन जगहों को छोड़ देना हो।
तो सर,
हम भी मान लेंगे कि उसका कोई जिम्मेदारी नहीं है, वो उसका कोई भी रोल नहीं है, वो तो उन सारे जगहों को कब्जा करके बैठा हुआ है ना, जहाँ से फायदा है, जहाँ से मनी की फायदा है, पैसे का फायदा है।
लेकिन सर किस हाँ बिल्कुल सर, उन्होंने वो जो भी आप उनको दुकान मानते हैं ना, उनको दुकान मान लीजिए, उन्होंने वो दुकानें खड़ी की है, तो वो क्यों छोड़ के जाएँगे, ये बताएं आप।
नहीं, उनकी उनकी थोड़े दुकान खड़ी है, ये कौन कह रहा है कि उनकी दुकान खड़ी है? महाबोधि मंदिर जो है, जो टेम्पल है महाबोधि का, वो उनका है।
आज
<clears throat> Tirupati Balaji जो है वो उनका है। ये इसी तरह से जितने भी भारत के पुराने मंदिर हैं ये इनके हैं, एक भी इनके नहीं है, सब बौद्धों के महाविहार थे, कब्जा करके बैठे हुए हैं। आप इनसे पता लगा लीजिए कि ये जितने भी इन्होंने टेम्पल में जो बैठे हुए हैं, दुकान खोल के बैठे हैं, वो दूसरों का कब्जा करके बैठे हैं ना, खाली करें ना वो सारी चीज़ें। जितने संसाधन हैं वो खाली करें। अपना एक होता है ना एक फ्रेश बंटवारा कि भाई देश आज़ाद हो गया, एक होता है ना कि घर में तीन चार बच्चे हैं तो बाप भी जब छोड़ता है तो सारे बच्चों को इक्वली बंटवारा कर देता है। <clears throat> एक मिनट। तो इक्वली जो बंटवारा कर देता है, तो ये भी जब देश आज़ाद हुआ तो इक्वली एक बार बंटवारा कर दें, जितने संसाधन पे कब्जा कर कर के बैठे हैं खाली कर दें। हम कह देंगे कि भाई ब्राह्मण का कोई दोष नहीं है। अपना धर्म ग्रंथ जो है अपने घर में रख लें, ये जबरदस्ती हम लोगों पे ना थोपें।
जो बहुजनों पे लगातार ये थोप रहे हैं, धर्म ग्रंथ थोप रहे हैं, मंदिर पर मंदिर थोप रहे हैं, चंदा बहुजनों से लेके आप मंदिर बना के आप पुजारी वो बन के बैठ जाते हैं। ये सारा काम हटाए ना, हम कह देंगे कि भाई इसमें ब्राह्मण संप्रदाय का कोई दोष नहीं है, ब्राह्मण धर्म का कोई दोष नहीं है। वो भाई जैसे अलग-अलग अपने लोग अ, हैं, जैसे सिख लोग हैं, जैसे जैन लोग हैं, जैसे सब लोग अपने-अपने कर रहे हैं, वैसे ब्राह्मण एक अपना संप्रदाय है। वो बहुजनों में क्यों घुस रहा है? क्यों मंदिर पे उनके कब्जा करके बैठा हुआ है? भाई बहुजन लोग बहुत पहले से जाते हैं, जिन जगहों पे जाते हैं, हट जाए वहाँ से, खाली कर दे। हम छोड़ देंगे कि भाई ब्राह्मणिकल सिस्टम का कोई दोष नहीं है। बताएँ आपका क्या कहना है इसमें? बोलिए बिलीफ जी। भाई आप लोगों को इनकी साउंड आ रही है क्या?
हेलो, आवाज आ रही है सर?
हाँ जी। हाँ, हाँ, अब आ रही है, बताइए।
सर मैं कह रहा हूँ, मान लीजिए ये सारी दुकानें हैं हमारी और हम है ना इनमें होप बेचते हैं, उम्मीद बेचते हैं, ठीक है, और उम्मीद कि भगवान है, भगवान है।
हुँ। कैसी उम्मीद कैसी उम्मीद बेचते हैं आप? कैसी उम्मीद बेचते हैं? नहीं तो आप तो भगवान आप ये तो फ़ाल्स होप हो गया ना। ये तो फ़ाल्स होप हो गया।
हाँ तो जो खरीदेगा उसकी गलती है ना।
नहीं तो जिसको खरीद तो ये फ़ाल्स जो बेचता है ना, जैसे मान लीजिए कि क्रिकेट का सट्टा लगता है क्रिकेट का सट्टा लगता है, वो इल्लीगल होता है ना वो फिर।
जी जी जी। ठीक है, इलीगल होता है, मान लिया।
इल्लीगल होता है कि नहीं होता है? उसमें भी तो होप बेचा बेचा जाता है ना कि इसमें ये जीत जाएगा तो भई ए, आपका इतना कमा लोगे, इतना पैसा आ जाएगा।
ठीक है, मान लिया।
तो ये तो एक तरह से पाखंड हो गया ना।
ठीक है, ये चलता है ना।
हाँ, ये तो पाखंड हो गया ना फिर। और एक चीज़ और है ना तो फिर वहाँ पे वो बैठे क्यों हैं?
तो पाखंड को फोर्स कौन कर रहा है?
सवाल तो ये है ना, वहीं पे वही क्यों बैठेंगे?
वो तो अपनी दुकान के लिए बैठे हैं। मैं कल कल मैं जहर लेके बेचूं बैठ जाऊंगा।
तो तो दुका तो दुकान ही हाँ, आप अपने घर में बेचिए ना, उन जगहों को खाली कर दीजिए जो किसी और का है ना।
वो वो दुक
जो किसी और का है नहीं आप क- कैसे हम कैसे मान लें कि आप ही की दुकान है वो?
नहीं, वो दुकानें है हमारी।
हम जो है अभी महाबोधि महाबोधि मंदिर जो है, वहाँ महा आपको ये सबूत देना पड़ेगा ना कि जिन जगहों पे आप कब्ज़ा करके बैठे हैं, वो आप ही का है।
क्योंकि सर आज मान लीजिए,
भई भारत में अ, अजंता एलोरा केव्स जो हैं, वो कब खोजे गए थे? आपको पता है? जो जो वै- वैष्णो देवी का जो केव्स है, वो कब खोजे गए थे?
नहीं पता है सर।
ये सब अंग्रेज़ों के आने के समय में खोज किए गए हैं। तो जब अंग्रेज़ों के आने के समय में खोज किए गए हैं और आज वहाँ पे ब्राह्मण जाके कब्ज़ा कर कर के अपना शिवलिंग लगा दे रहा है, बैठ जा रहा है।
देखिए सर,
इसी तरह से महाबोधि टेम्पल पे जब अंग्रेज़ आए, तो वहाँ पे शैव पंडों का कब्ज़ा था। अब धीरे-धीरे करके कुछ खाली किया गया, फिर भी वहाँ शैव पंडों का कब्ज़ा है। तो जहाँ पे buddha की या भारत के और भी जितने लोग हैं, उनकी जो प्रॉपर्टी है, वहाँ पे ब्राह्मण कब्ज़ा करके बैठा है, अब बोल रहा है कि हम फ़ाल्स होप बेच रहे हैं। अब वो हमारी दुकान है तो हम थोड़े मान लेंगे, हम तो उसको अवैध कब्ज़ा कहेंगे ना। आप कीजिए, अपना होप बेचिए, अपना अपना सब्ज़ी बेचिए, अपना दाल-रोटी बेचिए, लेकिन अपने घर में जाके बेचिए ना, उन जगहों को छोड़ दीजिए।
बिल, बिल्कुल अवैध कब्जा कह दो।
हाँ, बोलिए।
अब तो सर 2023 में तो वो जगह छूट नहीं सकती। और जो क्रिएट किया गया है, जो मंदिर है, फॉल्स होप है, दुकानें हैं, उनको तो अब कोई बदल नहीं सकता, ना कोई ब्राह्मण ऐसा चाहता है कि हमारी पीढ़ी उसको बदले, क्योंकि ये ट्रिक है बैठे बैठे खाने की, ठीक है,
हुँ। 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 तो जब आप ए
मान लेते हैं ना बैठे बैठे खाने की ट्रिक है।
हुँ, तो जब आप ऐसा करेंगे तो आपको क्या लगता है कि भारत के भारत के सभी लोग जो हैं वो फिर चुप रहेंगे जब आप ऐसा करेंगे तो?
और जो, एक मिनट सॉरी,
जिनकी ज़मीनें आप हड़प के हुँ।
मत रहो ना चुप। जो वीक, जो सर वीक इंसान होगा ना, जो वीक कॉम होगी ना, वो उम्मीद पे जीती है, होप पे जीती है।
हुँ।
आज जो इंसान है जो उम्मीद पे जी रहे हैं कि भगवान है ये हो जाएगा, भगवान वो है, भगवान से डरते हैं, भगवान के सामने झुकते हैं,
हुँ। मतलब ये जितने भी बाबा ढाबा जो हैं, जितने भी पाखंड कर रहे हैं, उसके आप समर्थन करते हैं?
नहीं बिल्कुल नहीं।
ये जितने भी बाबा जो पकड़े गए हैं, जो जेल में बंद हैं, कोई बलात्कार के आरोप में गया है, ये सब भी तो वही काम कर रहे हैं। ये सब के आप समर्थन में हैं फिर?
अगर उन्होंने इससे कमाया है ना, हाँ ये होप है ना, क्यों जाते हो वीक को, वीक जो कमजोर इंसान जाता है उनके पास।
ये ये भी होप ये वो भी होप बेच रहे थे। वो भी अ मतलब मतलब आप ये कह रहे हैं कि अगर कोई हत्यारा जो है हत्या करता है, अगर कोई भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचार करता है, अगर कोई घूसखोर जो है घूस लेता है, इ- ऐसे ही बलात्कारी बलात्कार करता है, तो इसमें सारा दोष जो है पीड़ित का है। मतलब एक लड़की जो है बस पे चढ़ के जा रही थी, अब कुछ उसमें के लफंगे 5 जो हैं मिल के उसका रेप कर दिए, तो इसमें दोष अब लड़की का है कि लड़की ही बस पर क्यों चढ़ी? एक लड़की पढ़ने गई, मनचलों ने नहीं तो आप वही तो कह रहे हैं कि क्यों जाते हो वहाँ पे?
नहीं बिल्कुल नहीं।
अरे भाई आपका जब है नहीं, दूसरे किसी का कब्ज़ा है, तो आप तो पीड़ित को ही दोष दे रहे हो ना उल्टे।
हाँ तो
आप जो है सीधे-सीधे बलात्कारियों को, कब्ज़े कब्ज़ेबाज़ों को, भ्रष्टाचारियों को नहीं आप जो कब्ज़ा किया है, जो शोषण कर रहा है, आप तो उसी के पक्ष जा रहे हो।
तो आज जो फॉलो करते हैं ना, नहीं मैं बलात्कारियों को नहीं कह रहा।
आप पीड़ित की तो बात ही नहीं कर रहे हैं ना आप। पीड़ित की कहाँ बात कर रहे हो?
अरे हाँ मान लीजिए
आप तो कह रहे हो कि पीड़ित में दोष निकाल रहे हो, विक्टिम आप तो विक्टिम को ही सीधे-सीधे वो ठहरा दे रहे हो कि इसी में गलती है सारा चीज़।
सर 2023 में कोई विक्टिम नहीं है।
हुँ।
आज जो जाएगा धर्म के पास उसको पता होना चाहिए कि ये झूठ है, ये झूठ है।
अच्छा नहीं है अच्छा नहीं है, दो दो ह- दो ह- दो हज़ार तेईस में कोई विक्टिम नहीं है?
हाँ जो विक्टिम है वो वो कमजोर है ना, वो जानबूझ के क्यों जा रहा है, उसको पता है ना वहां पे कुछ नहीं है, उसको पता है ना वो उसको
तो जो जो कम कमज़ोर क्यों है? नहीं कमज़ोर क्यों है? नहीं वो कमज़ोर क्यों है?
मेरे बोलने से, हम किसी के बोलने से वो कमजोर हो गए। मैंने कह दिया कि तुम शूद्र हो या तुम दलित हो या तुम जो भी हो, तो तुम मेरी बात पे विश्वास करने लगे और मेरे पीछे हो लिए कि हाँ जी ये जो कहेगा वो मानूंगा।
हाँ। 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 हुँ। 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 अच्छा एक चीज़ बताओ अच्छा एक ची- एक चीज़ मुझे बताओ आप। मान लेते हैं कि जो जितने भी टेम्पल हैं, उन टेम्पलों को आप एक बार खाली कर दो और उन टेम्पलों पर सारे एससी, एसटी, ओबीसी ओबीसी को बैठने दो, ठीक है?
जी
और जिस तरह से पिछले 500-600 साल से आपने कब्ज़ा किया है, उसी तरह से अगले 500-600 साल तक इनका कब्ज़ा रहने दो। फिर इसके बाद से इक्वालिटी आ जाएगी ना, बराबरी आ जाएगी, फिर आप कहना यही सेम बात।
हमें बराबरी नहीं चाहिए ना, हमें बराबरी नहीं चाहिए, हमने जो सालों से बेवकूफ बनाया है उसका मलाई चाहिए हमको।
तो आपको बराबरी हाँ, ये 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 हाँ।
हाँ, ये असल बात है, अस- हाँ, असल बात ये है।
हाँ, तो आप क्यों आ रहे हो मलाई देने के लिए? बिल्कुल असल बात है, बताओ आप क्यों आ रहे हो?
देखें अस- असल बात ये है जो इन्होंने अभी यहाँ पे कबूल किया।
बिल्कुल ये फैक्ट है,
हाँ, देखिए ये फैक्ट है ये फैक्ट है।
फैक्ट है। कोई भगवान नहीं है, कोई भगवान नहीं है।
अब अब यहाँ अ अ अ अ, एक्ज़ैक्टली।
हम उम्मीद बेचते हैं, जो बेवकूफ उम्मीद खरीदने आता है उसको हम पैसे से उम्मीद बेच देते हैं जो कभी थी ही नहीं, समझे आप?
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, हाँ, तो सुन लिया साथियों आपने?
तो किसकी गलती है कि जो पत्थर में भगवान ढूंढ रहा है, किसकी गलती है बताओ ना?
हाँ, साथियों सुन लिया आप लोगों ने? बस यही एक्ज़ैक्टली चीज़ अब इसमें मुझे कुछ नहीं बोलना है, जो बोलना था इन्होंने खुद ही बोल दिया।
मैं आज मैं आज किसी लोअर कास्ट को जाके समझाऊं कि भगवान नहीं है, ठीक है ना, और तुम मत आओ यहाँ पे, मत करो ये मत करो, वो नहीं मानेगा, वो नहीं मानता।
<chuckles> हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो अब क्या मैं उससे खाऊं नहीं क्या?
हुँ।
वो मुझे आके देना चाहता है कि ये लो काट दो मुझे, तो ना काटो क्या?
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तुम मुझे फ्री में खिलाना चाहते हो, ना खाऊं क्या?
मतलब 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 कि आपके इस थियरी के हिसाब से आसाराम जो था, उसने जो बलात्कार के उस पर केस चल रहे हैं, तो आसाराम की तो कोई गलती ही नहीं थी क्योंकि उसने दुकान खेल खोली थी, होप बेच रहा था, लड़कियाँ खुद तो वही तो बोल रहा हूँ आपके थियरी अ, 1 मिनट 1 मिनट मुझे बोलने दीजिए, बात कंप्लीट होने दीजिए।
जी जी। पकड़ा गया वो, पकड़ा गया वो, पकड़ा गया वो।
तो इसका मतलब ये है कि उसकी कोई गलती ही नहीं थी क्योंकि लड़कियाँ खुद गईं, औरतें उसके पास खुद चल के गईं और उसने तो बलात्कार ही कर दिया, तो उसकी तो कोई गलती ही नहीं थी। ये सारी गलती तो उन लोगों की थी जो उसके पास गए। आपकी थियरी तो ये कह रही है। आपकी थियरी के अनुसार जितनी भी महिलाओं का, लड़कियों का बलात्कार हो रहा है, इसका पूरा का पूरा दोषी जो हैं महिलाएँ ही हैं, स्त्रियाँ ही हैं। हर पीड़ित ही दोषी है आपके थियरी के अनुसार। समझ रहे हैं ना? आपकी पूरी थियरी ही इस आधार पर बुनियाद जो आप बातें कह रहे हैं, इससे ये पता चल रहा है कि सारा का सारा दोषी ही बहुजन समाज का है और आप जो है इसकी बात ही नहीं कर रहे हैं कि जो ये सारा काम कर रहा है। अच्छा एक एक जवाब मुझे दे दीजिए, मान लीजिए कि एक हत्यारा है, वो हत्यारा एक जंगल में रास्ते में रहता है, उस रोड से जो भी गुज़र के जाता है उसको लूट लिया करता है। तो इसमें दोषी कौन है? उस रोड से गुज़रने वाले या वो ह- वो जो लुटेरा है उसमें दोष है? ये बताइए।
मैंने मैंने कब कहा कि हम हत्यारे नहीं हैं, हम बुरे नहीं हैं, हम लूट नहीं रहे?
हुँ। अच्छा, अच्छा।
मैंने कब कहा कही ऐसी बात आपको?
अच्छा, मतलब मतलब ये सारी चीज़ें एक्सेप्ट कर रहे हैं।
मैं तो कह रहा हूं हम हैं।
सुन लिया साथियों, ये हर हर चीज़ देखिए फिर फिर तुम तड़ाक नहीं चलेगा यहाँ पे।
करता हूं, तुम क्यों आते हो ये बताओ ना? तुम क्यों पत्थर के पीछे पड़े हो? अरे नहीं,
देखिए ए- 1 मिनट, तू तड़ाक मत कीजिए यहाँ पे। तू तड़ाक मैं जान रहा हूँ कि आप मेरे लिए नहीं बोल रहे हो, किसी के लिए भी बोल रहे हो, लेकिन तू तड़ाक से नहीं बात होगी, आप उसको तमीज़ से भी बोल सकते हैं। हाँ, बोलें।
आप लोग को पता है कि ये पत्थर है, तो पत्थर पे आके पैसे, फूल, दूध, ये वो, सोना चांदी जो मेहनत से कमाते हो, हमें क्यों ऐसे मोटे मोटे लड्डू खिला के जाते हो?
हुँ। हुँ।
2023 में पूरी दुनिया सुधर गई, क्या तुमको समझ में नहीं आता ये क्या है?
हुँ।
हुँ। हुँ। सुन लीजिए और
हम बेचते हैं झूठी उम्मीदें आप खरीदते हो, तो अब क्या तेईस में भी तेईस तक हम ही रहेंगे क्या?
हुँ।
हट, हटाना क्या होता है, मत जाओ ना मंदिर, कौन घर से पकड़ के लेके जाएगा बताओ?
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। वो तो ठीक है, लेकिन मंदिर लेकिन मंदिर कब खाली करेंगे, ये तो बताएँ?
कौन तुम्हारे माथों पे वो पट्टियां बांधेगा जय श्री राम की, बताओ?
मंदिर कब खाली करेंगे?
कभी नहीं।
कभी नहीं खाली करेंगे।
जब तक तुम आना नहीं छोड़ोगे, जब तक तुम आओगे तब तक बैठे रहेंगे,
हाँ। हुँ। अच्छा, मतलब कि आपका ये कहना है कि अगर रास्ते से राहगीर जब तक जाते रहेगा, तब तक जो है लुटेरा उसको लूटते रहेगा, लेकिन लुटेरे का इंतज़ाम नहीं होगा।
तब तक रास्ता बदल लो। अगर हाँ, अगर ये इस रास्ते में आओगे ना, धर्म वाले में, हिंदू धर्म के रास्ते में आओगे तो लूटेंगे, काटेंगे, खाएंगे, पेट भरेंगे, अमीर होंगे, जैसे अभी है ना टॉप पे।
रास्ता बदल लो लेकिन उस लुटेरे के पर कुछ नहीं होगा। हाँ। हुँ। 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 हुँ।
तुम बेवकूफ रहोगे, इसका
हुँ। हुँ। तो साथियों आ हाँ।
मतलब ये थोड़ी नहीं देंगे आपको कुछ ऐसा कि आओ आओ हमारे साथ, तो हमें इंडिया से कोई मतलब नहीं है, हमें हमसे मतलब है।
हाँ, हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। अच्छा आप ब्राह्मण हो?
आपको होना है कुछ, आप हो, कुछ करके दिखाओ।
आ आप ब्राह्मण हो?
हाँ बिल्कुल, मैं ब्राह्मण हूँ।
अच्छा आप ब्राह्मण हो? अच्छा, तो बस ठीक है, बहुत बहुत हो गया, मैंने बहुत सुन लिया और साथियों आप लोगों ने सबने सुन लिया है, इनको कुछ रिप्लाई देने की ज़रूरत भी नहीं है मुझे, क्योंकि इन्होंने सारा चीज़ खुद ही कबूल कर लिया और इन्होंने खुद ही ये सारी चीज़ें बता दी जो आप लोग सुनना भी चाहते थे। तो इससे ज़्यादा इनको कुछ कहने की भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलें फिर अ, बिलीव ओके। क्योंकि जो व्यक्ति खुद ही सारी चीज़ें कबूल रहा है, जो हम लोगों को प्रूफ करने की ज़रूरत पड़ती है, तो फिर इसमें <laughs> हमें कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। It's welcome. ये क्लिप जो है सारे बहुजनों को सुनना चाहिए और सबको समझना चाहिए कि ये इनकी सोच है। हमें इसमें कुछ नहीं बोलना है। हमें बस उनकी सोच जो है, उनकी क्या थिंकिंग है, वो सार्वजनिक हो जानी चाहिए, वो लोगों तक पहुंचनी चाहिए। चले आगे बढ़ते हैं। बहुत खूबसूरत बिलीफ जी, आपने सच्चे ब्राह्मण होने का एक वो पेश कर दिया, जो बहुजन लोग नहीं समझ पा रहे हैं। चले आगे बढ़ते हैं, देखें अब कौन आए हुए हैं। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे अ, वंशीलाल अम अम्पला क्या है? अहम्पा जो हैं वो लिखते हैं, बहुजन समाज अपना दिमाग इस्तेमाल क्यों नहीं करता? हाँ, देखें ये बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है कि ये जो बातें अभी चल रही थी कि वो तो ठोक के कह रहे हैं कि तुम आओगे तो हम तुमको लूटेंगे ही लूटेंगे, तुम रास्ता बदल लो। मतलब ये सीधे-सीधे कह रहे हैं धर्म बदल लो, रास्ता बदल लो मतलब धर्म बदल लो। समझ रहे हैं ना? या ला जाओगे तो लूटेंगे। बंसीलाल हम्पा जी फिर आगे लिखते हैं, हजारों साल से भीख पे पल रहे हो और नीच जात हम हैं। अच्छा वो पहले वाला, हाँ, वो भाग खड़ा हुआ। वो बंदा जो है उससे मुझे और बात करनी थी तो वो भाग खड़ा हुआ। चलें आगे बढ़ते हैं और देखें कौन आए हुए हैं यहाँ पे। धीरज सहारे जो हैं ये आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी, धीरज सहारे बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हाँ सर, जय भीम सर।
हाँ जी, जय भीम। जी बताएं।
हाँ सर, मेरा ये सवाल है कि मैंने दो दिन पहले अ, इत सिंह की भारत यात्रा ये बुक बुलाई है
हम्म, हम्म।
और अ, ये पढ़ रहा हूँ, तो क्या इसमें ब्राह्मण्स ने कुछ मिलावट की है क्या?
हाँ जी।
नहीं, इसमें कुछ मिलावट नहीं है। अ, दरअसल अनुवादक जो हैं वो ब्राह्मणवादी हैं, जिन्होंने इसका अनुवाद किया है ना, उनकी शब्दावली थोड़ी ब्राह्मणी है, तो उसको थोड़ा-सा अच्छे से समझना पड़ेगा।
हाँ हाँ।
चीज़ वही है, बस आपको ना थोड़ा-सा उसको अ, बुद्धिस्ट फ़िलॉसफ़ी के अनुसार समझना पड़ेगा कि वो एक्चुअल में क्या कहना चाह रहा है। नहीं तो आप पहले में पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि इसमें कुछ ब्राह्मणी, कुछ अंधविश्वास ऐसे कुछ बातें चल रही हैं। ठीक है ना? लेकिन उसको जब आप बुद्धिज़्म की फ़िलॉसफ़ी से पढ़िएगा तो एक अलग ही मतलब उसका आएगा।
हाँ सर अ, हाँ बोलिए सर।
जी।
हाँ सर, नहीं जैसे कि अभी पेज नंबर 107 पर वो अ, जो भंते इत सिंह है वो अ, एक महिला के पास जाते हैं खाना खाने के लिए, नहीं क्या?
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ तो उधर ने क्या वो मतलब वो बोलती है कि हमारे यहाँ पे अ, अतिरिक्त भंते जाते रहते हैं, तो इसमें कोई मतलब अ, शंका की बात नहीं है। तो वो एक अ, मूर्ति के पास जाके पूजा करती है और बोल और कुछ तो भी प्रार्थना करके बाद में सबको चावल बांट देती है। तो जितने भी ज्यादा भंते जी आए हुए थे वो उन सबको मिल जाता है अ, मतलब खाना और बराबर हो जाता है। तो ये अ, इसका क्या कंक्लूजन है मतलब?
वो मुझे एक बार चैप्टर बता दीजिए, कौन से राज्य में जब गए थे तो ये बातें आई हैं? आपने इत सिंह का बताया, किसका बताया आपने इत सिंह का?
इत सिंह इत सिंह।
अच्छा, इत सिंह की।
सर नौवा नौवा परिच्छेद, उपोसथ दिवस पर भोज के नियम।
अच्छा, ए, एक मिनट मुझे निकालने दीजिए। उपो उपोषथ नियम पे भोज के नियम। हाँ, तो उसमें और क्या लिखा है वो बता दीजिए आप।
हाँ, उनके लिए दोपहर के ठीक पहले भोजन तैयार करने के लिए समय न था। प्रबंध करने वाले भिक्खु ने पाचकों से कहा, इस आकस्मिक वृद्धि के लिए हम भोजन का क्या प्रबंध करेंगे? विहार के एक नौकर की माता ने उत्तर दिया, घबराइए नहीं, यह तो सर्वथा सामान्य घटना है। उसने तत्काल बहुत सी धूप जलाई और काले पत्थर के देवता
ए, ए, एक ए, एक मिनट जरा अ, उपोसथ में कौन सा, उसके बाद से उपोसथ दिवस पर भोज के नियम में कौन सा पैरा आप पढ़ रहे हैं?
आ,
पहला पहला पैराग्राफ, दूसरा, तीसरा, चौथा।
नहीं, वैसे वो नौवा परिच्छेद के एक दो पेज के बाद है।
अच्छा, एक दो पेज के बाद है।
हाँ हाँ।
हाँ हाँ हाँ, पढ़िए पढ़िए, दिख गया मुझे, बोलिए।
हम्म। अ, काले पत्थर के देवता माथा कुंवर के सामने भोजन चढ़ाकर उसने प्रार्थना की, यद्यपि महामुनि महापरिनिर्वाण को प्राप्त हो चुका है, परंतु तेरे जैसे प्राणी अभी तक मौजूद है। अब इस पवित्र स्थान की पूजा के लिए यहाँ प्रत्येक स्थान से भिक्षुगण पधारे हैं।
हमारा भोजन उनके लिए कम न निकले, क्योंकि यह तेरी भक्ति में है। कृपा करके इस समय को मनाइए। तब सब भिक्षुओं को बैठा दिया गया। जो भोजन केवल विहार में रहने वाले भिक्षुओं के लिए ही तैयार किया गया था, वह परोसने पर उस भारी भिक्षु समूह के लिए पर्याप्त निकला और सामान्य रूप से जितना पहले बचा करता था उतना बच भी गया।
हम्म हम्म हम्म।
हेलो।
हाँ, मैं सुन रहा हूँ।
हाँ सर, तो ये है मेरा मतलब क्वेश्चन।
देखें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है उसको जरा ध्यान से समझिएगा कि भोजन की पाकशाला, जब भी खाना वगैरह, आज भी आप देखेंगे कि बहुत सारे जगहों पे जब खाना वगैरह बनता है या जो वैश्य वर्ग है दुकान खोलता है तो धूप वूप जला देता है। ये दरअसल बुद्धिस्ट की परंपरा है, ये प्राचीन काल से ईद सिंह के समय में भी ये थी। तो इसमें ये दिखा है कि जो बुद्धिस्ट को खिलाने के लिए बुलाते थे, 500 भिक्षु को बुलाए थे खिलाने के लिए। तो जो भी ये फैमिली होती थी तो उन्होंने क्या किया कि बिहार के एक नौकर की माता ने, मतलब जो बौद्ध विहार था उसी में जो काम करता था व्यक्ति, उसी की माता जो है बहुत सी धूप जलाती है और काले देवता के सामने भोजन चढ़ाकर। अब काले देवता कौन थे? काले देवता बोधिसत्व थे। वो कहते हैं कि काले देवता, चूंकि हिंदी अनुवाद है तो देवता लिख दिया गया है। फिर लिखता है काले देवता के सामने भोजन चढ़ाकर उससे प्रार्थना की, यद्यपि महामुनि का निर्वाण प्राप्त हो चुका है। मतलब वो ये कह रही हैं कि महामुनि यानी शाक्य मुनि गौतम बुद्ध जो हैं वो तो निर्वाण हो गया है, लेकिन आप जो हैं अभी भी हैं, यानी कि आप जो है बोधिसत्व जो है आपको अभी भी हम लोग मानते हैं, आप अभी भी हैं। उनको ऐसा मानते हैं कि भोजन के ये देवता थे। फिर ये कहते हैं आगे, परंतु तेरे जैसे प्राणी अभी तक मौजूद हैं। अब इस पवित्र स्थान की पूजा के लिए यहाँ प्रत्येक स्थान से भिक्षुगण प्रधान हैं। तो अब ये कह रहा है ना, वो बोधिसत्व की जगह थी, वो बिहार था बेसिकली, लिखा भी है कि उस बिहार में धूप बत्ती जला दी और उसके वो बोधिसत्व थे। तो यहाँ बोधिसत्व की बात चल रही है। अब भिक्षुगण पधारे हैं, यहाँ ब्राह्मणों की बात नहीं आई है कि कोई ब्राह्मणवादी था, ब्राह्मण थे वो सब यज्ञ हवन करने आए थे, बल्कि भिक्षु लोग 500 भिक्षु लोग वहां गए थे उपासना करने के लिए उस बोधिसत्व की, इसकी बात चल रही है। फिर ये लिखते हैं हमारा भोजन उनके लिए कम न निकले। अब चूंकि 500 लोग हैं तो हमारा भोजन कम ना हो। फिर कहते हैं क्योंकि ये तेरी शक्ति में है, मतलब वो वो जो उसकी माता है वो बोल रही है बोधिसत्व से कि भाई ऐसा करना, लोग अभी भी जैसे किसी के घर में बहुत सारा लोग आ जाते हैं खाने के लिए, तो अब खाने का एस्टीमेट जिसको 5 आदमी 6 आदमी के बनाने की आदत हो, उसके घर अचानक से 500 लोग आ जाएं खाने के लिए, और वो एक एक्सपर्ट ना हो खाना बनाने में, तो उसके जो भी अ, कुल देवता हैं या उनके जो भी अ, बोधिसत्व हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, मतलब हे ईश्वर मैं कह रहा हूँ वहाँ पे जो बोधिसत्व को, हे बोधिसत्व हमें अ, हमारे खाने को घटने मत देना इतने लोगों को। तो ये बात यहाँ पे चल रही है कि उस महिला ने ऐसा कहा बोधिसत्व से। फिर आगे लिखती है कि तब सब भिक्षुओं बैठा दिया गया। अब देखें वो जो महिला है या जो बिहार है वो है, वो भिक्षुओं को खाना खिला रही है, ब्राह्मणिकल सिस्टम को नहीं। यानी कि वो जो देवता की भी बात वहां पे हो रही है ना, वो बोधिसत्व की बात आ रही है, ब्राह्मणिकल किसी देवता की नहीं। काले देवता मतलब इनके किसी कृष्ण की बात नहीं हो रही या महाकाल जो ये लोग अपना बना रखे वो नहीं, बल्कि बोधिसत्व जो कोई काला देवता है उनकी बात चल रही है। अब इसमें फिर आगे कहती है कि बच, बचा देना, मैं स्वयं इस स्थान की पूजा के लिए वहां गया, लेकिन मैंने उस काले देवता की प्रतिमा देखी जिसके सामने भोजन की प्रचुर भेंट चढ़ाई गई थी। और गया के समीप, अब देख लीजिए गया के समीप की ये बात चल रही है। फिर आगे लिखते हैं महाबोधि विहार के नाग महामुचलित में ऐसी ही अलौकिक शक्ति है। यानी ये बात चल रही है जो बोध गया जो है, वो जो buddha जहाँ पे उनका जो वृक्ष है उसके जस्ट बगल में एक सरोवर है, उस सरोवर में काला नाग जो होते हैं, नाग देवता की दरअसल बात चल रही है यहाँ पे। जो नाग होते हैं उनकी बात चल रही है।
हम्म,
महामुचलित सरोवर उसको कहा जाता है और जाएंगे तो एक नाग खड़ा होगा, उसके नीचे buddha बैठे होंगे। तो उसकी बात कह रहा है यहाँ पे कि महामुचलित में ऐसी अलौकिक शक्ति होती है। यानी नाग कहा जाता है ना, भारत के लोग नागवंशी थे, तो नाग को ही अपना पूर्वज मानते थे और वो नाग buddha की रक्षा करते थे। तो buddha के जाने के बाद से भी नाग को ही लोग मानते थे कि नाग अब भी हमारे साथ हैं। समझ रहे हैं ना, ये चीज की यहाँ बात चल रही है। जी धीरज सहारे, स-, समझ गए आप?
हाँ हाँ। हाँ सर, मेरा बस इतना ही, हाँ हाँ इतना ही था मेरा क्वेश्चन बस।
ओके ओके ठीक है फिर, ओके। तो दोस्तों दरअसल बुद्धिस्ट की जो किताबें हैं ना, और उनको आपको उनके ही साहित्य के अनुसार समझना पड़ेगा। आज हिंदी जो है वो बुद्धिज्म से डायरेक्ट नहीं आया है लैंग्वेज, तो चूंकि इसमें प्रभाव ब्राह्मण लेखकों का रहा है, भारतेंदु हरिश्चंद्र पहले कहे जाते हैं गद्य लेखक हिंदी के, तो वो भी ब्राह्मण थे और ब्राह्मण लोग ही अ, रामचंद्र शुक्ल थे, ये सारे लोग ब्राह्मण लोग थे जिन्होंने हिंदी का विकास किया। तो इसीलिए इसकी शब्दावली ना, जब इस शब्दावली में आप पाली की ति-, अ, जो है उसको अनुवाद करके हिंदी में पढ़ेंगे तब ब्राह्मणवादी जैसा दिखेगा, इसीलिए लोग थोड़ा सा भ्रमित हो जाते हैं। चले आगे बढ़ते हैं, देखें अब कौन आए हैं डिबेट के लिए।
और यहाँ पे प्राउड एथिस्ट लिख रहे हैं, इस ब्राह्मण को भयंकर वा-, अ, भयंकर ब्रा-, वायरल कर दो। हाँ जी प्राउड एथिस्ट बिल्कुल सही, हमें ऐसे ही ब्राह्मणों की तलाश है जो सही सही आकर अपनी बातें कह दें। यहाँ पे हम लोग, हम लोगों को प्रूफ करना करता है कि भाई देखो जन्म से नहीं कर्म से, कर्म से नहीं जन्म से होता है। जो आके खुद बोल दे रहा है तो हमें फिर उसमें कुछ कहने की जरूरत नहीं है। हमें ऐसे ही सच्चे ब्राह्मणों की तलाश है जो बहुजनों की आंखें खोल दे। अच्छा रायंस जो है वो क्या कह रहे हैं, एसजे सर बिलीफ जी ने बिल्कुल सही बात कही, बेवकूफ लोग ही जाते ही क्यों हैं, जूते पड़ने वाले काम तो लोग खुद ही करते हैं। ईरान में सिक्सटी परसेंट फिफ्टी थाउजेंड मस्जिद क्लोज कर दी क्योंकि लोगों ने जाना ही स्टॉप कर दिया। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप रायंस जी, ये बात बिल्कुल सही है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब भी मंदिरों से बायकट किया जाता है या मार पड़ती है बहुजनों पर, तो बहुजनों का एक बहुत बड़े धाड़ा जो है, मीडिया जो है, वो सीधे तौर पे इस बात को कहता है अच्छा किया उन लोगों ने। वो वहां पे कहता है कि मैं, मैं सराहना करता हूं ऐसे ब्राह्मणों की जिन्होंने बहुजनों को मार दिया। ये इस तरह की भी बातें बहुजन समाज का एक बहुत बड़ा धड़ा कहता है, क्योंकि बहुजन समाज क्या जो जागरूक लोग हैं वो नहीं चाहते हैं कि हमारे लोग जो हैं इन सो कॉल्ड मंदिरों में, इन जगहों पर जाएं। और जब तक ये जाते रहेंगे तभी तक उनकी दुकान चल रही है। बिल्कुल सही बात है। जो एथिस्ट कंट्री है वहां पे जेलें तक बंद करनी पड़ गई। नीदरलैंड वगैरह जो हैं वहाँ पे जेलें जो हैं बंद करने की जरूरत पड़ गई, जेलों की संख्या कम हो गई। क्यों? एथिस्ट लोग हो रहे थे, मानवतावादी हो रहे थे। तो जब मानवतावादी हो जाएंगे तो फिर जेल की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वो तो धर्म आपसे करवा दे रहा है ना उन, उन कुकर्मों को जो आप नहीं करना चाहते हैं लेकिन धर्म समझ के कर दे रहे हैं। तो ये चीजें हैं, ये बिल्कुल आपकी बात जो है कहीं से भी काटने योग्य तो नहीं ही है। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग, और यहाँ पे वृंदा सिंह आए हैं, इनको मैं ऐड कर लेता हूँ। हाँ जी वृंदा जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं। क्या आप हमें सुन पा रही हैं? आप अपनी माइक अनम्यूट कर लें।
हाँ जी सर, नमस्कार, जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाँ जी, जय भीम, नमो बुद्धाय। जी बताएं।
जी अ, सर मेरा बस अ, एक तो अम, मतलब जानकारी लेनी है बस कि ये अ, हिंदू धर्म में सिंदूर लगाने की प्रथा, बिंदी और सिंदूर वगैरह लगाने की प्रथा जो ब्याहताओं में होती है वो कब से शुरू हुई?
ओके।
और अ, दूसरा सवाल ये था कि कायस्थ जो होते हैं उनको मतलब कास्ट प्राइड बहुत ज्यादा है, तो वो वो तो किसी वर्ण में समझ में नहीं आता कि वो कौन से वर्ण में है, क्योंकि अभी जाना हुआ था हमारा किसी फैमिली में जो कायस्थ थे, तो उनका ये था कि जैसे मैं तो अथीस्ट हूँ तो नहीं मानती ये सब, तो वो <clears throat> उनको पता है ये बात, तो वो ताना देते हुए जैसे बोल रही थी कि अम, पूजा पाठ करने से तो ग्लो आता है चेहरे पे, एक अ, तेज आता है चेहरे पे।
हम्म, हम्म।
तो मैं अंदर अंदर हंस रही थी कि नहीं भाई, अच्छा खाना खाने से आता है, हेल्थ अच्छा <laughs> रखने से आता है, पूजा पाठ से नहीं आता है। लेकिन मैंने कुछ कहा नहीं। लेकिन हाँ, वो मतलब अ, उन्हें अम, लाला होने पे बड़ा गुमान भी है।
हम्म।
अ, तो ये जानना था कि कहीं हम जैसे जो वर्ण व्यवस्था है, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र जो मा- बनाया गया है, तो उनमें वो अ, कौन से वर्ण में आते हैं ये समझ में नहीं आता।
हम्म हम्म।
वैसे काम धाम से तो जैसे वो शुरू में लिखा पढ़ी का काम करते थे जैसा, तो उस हिसाब से तो मतलब क्या ब्राह्मण में आने चाहिए, किसमें आने चाहिए, या फिर वैश्य में, ये जानना था मुझे। ये दो सवाल था मेरा।
जी जी। देखें, जो कायस्थ वर्ग है उन वो किसी वर्ण में उनको नहीं माना गया है। कायस्थ जो हैं वो वर्ण व्यवस्था में नहीं है, और जो वर्ण व्यवस्था में नहीं होता है उसको अंत्यज माना जाता है, यानी कि वो वो न- मतलब कि नीच है, मतलब शूद्र से भी नीचा है, उसको ऐसा माना जाता है। तो जो कायस्थ वर्ग है वो दरअसल मुगलिया सल्तनत में ये लोग निजाम वगैरह की वो करते थे, सेवादारी में रहते थे। जैसे जहांगीरनामा में एक जगह जिक्र आया है, जब उदाराम का जिक्र आता है, अब वहीं पे उनका भी जिक्र आया है। उदाराम के साथ ही एक कायस्थ का भी जिक्र आया है कि वो भी उनके साथ रहता था। फिर जब मुगलों ने आक्रमण किया उस पे, तो वो फिर वहाँ से छोड़कर और वफादार बन गया था, मुगलों का वफादार बन गया था। तो ये लोग थोड़ा बहुत लिखा पढ़ी कर लेते थे, पर ये वर्ण व्यवस्था का हिस्सा नहीं थे, वर्ण व्यवस्था से बाहर थे। इवन जो व्यास स्मृति है उसने तो इनको और भी नीचा बना दिया। व्यास स्मृति जो है उसने इनको कह दिया कि आप जो हैं, आप तो उससे भी नीचे हो, शूद्र से भी मतलब नीचे हो।
हम्म,
तो व्यास स्मृति ने इनको शूद्र से भी नीचे अंत्यज कहा है।
हम्म,
अ, ऐसा है। एक चीज और देखने को आई थी इनको कि जब अंग्रेज आए थे, क्रास्ट कास्ट प्राइड एक बुक आई आई है, उसमें ऐसा दिखाया गया कि जो इन्होंने इनको फाइट करनी पड़ी थी अपने को अपर कास्ट में शामिल करने के लिए।
हम्म,
दरअसल हुआ क्या था कि जो अ, बंगाल जो क्षेत्र है वहाँ पे जो कायस्थ लोग हैं उनको नीच मानता है ब्राह्मण, वहाँ पे शूद्र मतलब मानता है वहाँ पे।
लेकिन कुछ हिस्सों में ये अपने को अ, थोड़ा ऊँचा भी बना लिए थे, पैसे-वैसे के दम पर और मुगल शासन काल में उनके यहाँ काम करके, ये भी चीज़ देखा गया था।
हम्म,
तो जब अंग्रेज़ आए थे तो इनको भी फाइट करनी पड़ी थी अपने को अपर कास्ट में क्योंकि ब्राह्मणिकल सिस्टम के अनुसार शूद्र थे। अब बंगाल का ही एक ब्राह्मण थे, नहीं ब्राह्मण कायस्थ थे अ, नरेंद्र नाम था शायद, नरेंद्र दत्त या ऐसे कुछ नाम था जो आगे चलकर जिनको विवेकानंद का नाम दिया गया है। ये नाम सुना होगा आपने।
जी जी।
तो विवेकानंद जब शिकागो सम्मेलन में जाने वाले थे, तो उनको भी कहा गया था कि आप जो है क्या हिंदू धर्म का रिप्रेजेंट करेंगे? उस समय हिंदू धर्म तो कुछ था नहीं उस समय। उस समय या तो ब्राह्मणिज्म था या बुद्धिज्म था या जैनिज्म था। तो वहाँ पे आज भी आप देखेंगे जो सम्मेलन हुआ था तो हर जातियों का जिस-जिस देश की जाति की बात हुई थी मतलब धर्म की बात हुई थी, तो वहाँ हिंदू धर्म न लिख के ब्राह्मणिज्म लिखा था और बुद्धिज्म लिखा था। तो वो शंकराचार्यों के पास गए थे कि हमको शिकागो सम्मेलन में जाना है, तो क्या मैं ब्राह्मणिज्म को रिप्रेजेंट कर सकता हूँ वहाँ पे? तो ब्राह्मण का कोई शंकराचार्य को तो इंग्लिश उंग्लिश आती नहीं थी और ना उनके पास इतनी कुव्वत थी कि जाके वहाँ पे रिप्रेजेंट कर सके, बता सके क्या अच्छाई है। आइए थोड़ा पढ़े लिखे थे, तो शंकराचार्य ने इनको मना कर दिया था, ब्राह्मणिज्म का रिप्रेजेंट करने का हक इनको नहीं मिल पाया था। तो ये कह के उनको रिजेक्ट किया था कि तुम शूद्र हो हमारे धर्म ग्रंथ में। समझ रहे हैं ना?
जी जी जी।
इनको शूद्र कह के वहाँ से बायकॉट किया था। फिर ये जब गए थे तो वहाँ जो इन्होंने स्पीच दिया, उस स्पीच में इन्होंने बुद्धिज्म का बार-बार नाम लिया। बुद्धिज्म को हृदय बताया, कभी कुछ बताया, बुद्धिज्म के नाम पे करके और इनको बुद्धिस्ट लोगों ने ही अपने तरफ से वो दिया था, तब जाके वो वहाँ पे बोल भी पाए थे। तो इनको क्यों नहीं दिया था शंकराचार्यों ने ब्राह्मणिज्म को रिप्रेजेंट करने के लिए? क्योंकि इनको शूद्र मानते हैं सब। आज की डेट में अलग बात है कि चूँकि जिसके पास सत्ता है, जिसके पास पावर है, जिसके पास थोड़ा-सा रिप्रेजेंटेशन हो गया है, जिसके अंदर जातीय घमंड आ गया है दरअसल। जातीय घमंड जिसके अंदर आ गया है, वो क्या सोच रहा है कि हम थोड़े ऊँचे हो गए हैं। समझ रहे हैं ना? तो ये घमंड के कारण वो ऐसा बोल रहे हैं।
हम्म,
इन लोगों को इक्वालिटी से नहीं मतलब है।
हम्म,
इक्वालिटी से कतई मतलब नहीं है।
हम्म,
जैसे अभी आपने देखा है कि एक जो अ, बिलीव करके जो व्यक्ति आए थे, उन्होंने सीधे-सीधे कहा कि भैया हम तो लुटेरे हैं, हम हत्यारे हैं, हम सब चीज़ हैं, हम तो हैं, हम तो कह ही रहे हैं। ये बहुजन समाज क्यों आ रहा है हमारे पास?
हम्म,
तो ये ठीक इन लोगों का ये कहना है कि सब चीज़ तो हमारे पास है, तो जिसके पास नहीं है वो भाड़ में जाए, उससे हमको कोई मतलब नहीं है। तो बहुजन समाज जो है उसको ये बात अब सोचने की ज़रूरत है कि हम वो तो सोच रहा है अपने बारे में, हम कब अपने लोगों के बारे में सोचेंगे, हम कब अपने बारे में सोचेंगे? ये हम बहुजनों को सोचना है, वो पूरी तरह से क्लियर है, उसका स्टैंड भी पूरी तरह से क्लियर है।
उनके अंदर जातीय घमंड है, वो वो जो है ना आप उनको कितना भी सच्चाई बता देंगी कि भाई आपको शूद्र कहा गया है, आपको ये कहा गया है, लेकिन उनका वो घमंड नहीं टूटेगा। क्यों? क्योंकि उससे उनका जातीय वर्चस्व थोड़े खत्म हो रहा है। उसे जिसको वो शूद्र समझ रहे हैं, जिसको अंत्यज समझ रहे हैं, जिसको नीच समझ रहे हैं, वो अचानक से उनसे ऊपर थोड़े स- आगे बढ़ गया। चलो ठीक है, धर्म ग्रंथ में आपने बता दिया उनको कि आप जो हैं अभ्यास स्मृति में आपको तो नीच बताया गया है, आपको तो अ, अ, अंत्यज बताया गया है, हैं? आपको तो चेहरा देख लेने पर ब्राह्मण जो है कहेगा कि अ, हम जो है अ, सूर्य की तरफ देखने लगेगा और आपसे बात कर लिया तो बिना नहाए-धोए घर में नहीं घुसेगा कि देखो हम तो कायस्थ से बात किए हैं, हमारा शरीर ही गंदा हो गया बात करने से। ये भी लिखा है। लेकिन फिर भी वो जो है उसका कुछ भी उसको हानि नहीं होगी क्योंकि वो जानता है कि मार्केट पे उसकी पकड़ है, उसका वर्चस्व है। तो ये सिर्फ जातीय घमंड है जो आपको वहाँ पे देखने को मिला था। जी वृंदा जी।
जी, और सर वो ये सिंदूर वगैरह लगाने का प्रचलन कब से शुरू हुआ हिंदुओं में?
सिंदूर का प्रचलन पिछले हजार साल के अंदर ही आया है। हजार साल से पहले का मुझे कोई एविडेंस नहीं मिलता है। इवन सिंदूर का अ, देखें जितने भी जो बुद्धिस्ट के प्रतीक थे उस पर सारी औरतें सिंदूर लगाना शुरू कर दी थी। अभी जो वहाँ पे जो खो एमपी में हेलोडोरियस का जो पिलर खोदा गया या बुद्धिस्ट के जितने भी पिलर खोदे गए हैं, निकाले गए हैं, उस पर केवल सिंदूर भर भर के औरतें लगाती थी।
हम्म,
हेलोडोरियस पिलर पे तो ऐसा था कि नीचे कुछ लिखा हुआ था, औरतों ने इतना सिंदूर पोत दिया था कि वो कोई पढ़ ही नहीं पाया।
हम्म,
ऊपर वाला पढ़ लिए, नीचे सोच ही नहीं पाया कि सिंदूर से चिपका है, वो लेयर हटाने पर वहाँ से वो भी निकल सकता है, कुछ और भी लिखा हुआ निकल सकता है। तो सिंदूर पोतने की प्रथा जो है अंग्रेजों के समय में औरतों के द्वारा खूब कराई गई है और शायद बुद्धिस्ट प्रतीकों को दबाने के लिए इस चीजों को लाया गया है कि उसे भर भर के दबा दो।
हम्म,
क्योंकि मैंने इससे इतने सारे नोट्स पढ़े हैं, मैंने परिधान पढ़े हैं, जो बुद्धिस्ट के सिंह ने पूरा परिधान लिख के गया है कि बौद्ध भिक्षुणी ये पहनेगी, गृहस्थ औरतें ये पहनेगी, वहाँ सिंदूर का कहीं जिक्र नहीं आता है। किसी भी बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर जो पुराना स्क्रिप्चर है, थाउजेंड ईयर्स से पुराना, उसमें कहीं नहीं मिला है मुझे। तो ये ऐसा मुझे लगता है कि पिछले एक हज़ार साल के अंदर ही ये सिंदूर की प्रथा लाई गई है।
जी
जी।
जी जी, थैंक यू सर, ये पूछना था। और मैं ये कास्ट प्राइड जो आप बोल बता रहे थे कि लालाओं में <clears throat> कुछ अ, कुछ टाइम पहले अपने ग्रुप के साथ जाना हुआ था बाहर, तो मैं मेरी फ्रेंड है वो भी ओबीसी है, मैं ओबीसी हूँ वो भी ओबीसी है।
हम्म हम्म।
तो ऐसे ही बातों में मैंने कहा कि मेरा मन करता है कि प्रवज्ञा <laughs> ग्रहण कर लूँ, मुझे बुद्धिज्म बहुत पसंद आता है, अ, उनकी आइडियोलॉजी बहुत, हालांकि मैं अथीस्ट हूँ, मैं कुछ भी नहीं मानती, लेकिन बस उनको टटोलने के लिए, क्योंकि वो बहुत ज्यादा धार्मिक हैं, मतलब सारे नौ दिन का व्रत करना, नवरात्रों में हर एक त्योहार पे व्रत करना, पूजा करना, मंदिर जाना, माता की चौकी रखना।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो वो पटा फटाक से बोली फिर आ, फिर आप अकेले रह जाएंगी, कोई आपके साथ नहीं होगा, कोई आपका साथ नहीं देगा।
हुँ। वही तो चाहिए। तो वही तो चाहिए। <laughs>
मतलब अक्सर अ, मुझे ये समझ में नहीं आता कि ओबीसी औरतें हैं जो पढ़ी लिखी हैं, जो मतलब अ, जिनके हस्बैंड जॉब में हैं, वो औरतें
हुँ, उनको किसी के अधीन क्यों रहना चाहती हैं? यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल है कि महिलाएँ जो हैं किसी के अधीन ही क्यों रहना पसंद करती हैं?
नहीं सर उन
जी।
हाँ सर वो वो तो है, लेकिन मैं देख रही हूँ कि वो जितनी जैसे कि एलिट क्लास में जो आ जाती हैं तो वो पूजा पाठ की तरफ और भी ज्यादा उन्मुख हो जाती हैं उस तरफ, खुद को ज्यादा मतलब अ, क्या कहें कि अपने आप को ज्यादा अच्छा दिखाने के लिए वो ज्यादा पूजा पाठ करने लगती हैं और ज्यादा कीर्तन भजन करने लगती हैं, ज्यादा व्रत अ, ये सब करने लगती हैं। मैंने ये गौर किया है कि अच्छा वो कर रही है मैं भी करूंगी, मतलब खुद को भक्त दिखाने की पता नहीं होड़ सी लगी हुई है और बिना सोचे समझे। और अम, उनके हस्बैंड ने कहा कि जब विपत्ति आती है ना तो भगवान ही याद आते हैं, ऐसे मेरे ऊपर टॉन्ट किया था उन्होंने। हालांकि मैं जवाब तो नहीं।
तो भगवान तो भगवान भगवान टोंट किए थे तो उन्होंने शायद अपना किताब नहीं ना पढ़ा है, mahabharat नहीं पढ़ा है उन्होंने। mahabharat में तो ईश्वर जो है, कृष्ण जो हैं अपनी पत्नियों की रक्षा नहीं कर पाए थे, वो तो लुटेरे लूट गए थे उनको। मैं दिखाता हूँ ना आपको। उससे पहले जो है ये भी दिखा देता हूँ कि जो व्रत करती हैं आपकी जो भी सहेली हैं उनको भी ये किताब दिखा दीजिएगा, ये पराशर स्मृति है।
जी।
और पराशर स्मृति जो है वो क्या कह रही है, वो एक मिनट में दिखाता हूँ आपको। हाँ, ये पराशर स्मृति का 16 नंबर, ये अभी कुछ देर पहले मैंने दिखाया था, 16 नंबर। तो 16 नंबर में क्या कह रहा है कि जो स्त्री, चैप्टर 4 है, जो स्त्री अपने दरिंदगी, रोगी या धूर्त पति के होने पर भी, मतलब पति उनका कितना भी धूर्त हो जाए और उसका तिरस्कार करती है, मतलब एक होता है ना कि धूर्त हो गया, पति बहुत धूर्त है, धूर्त का मतलब तो आप समझ ही रही हैं, तो पत्नी को तो भी उसके अंडर में रहना है, समझ रही ना, तो भी उसके खिलाफ आपको कुछ नहीं बोलना है।
जी।
एक होता है ना कि कोई गलत कर रहा है तो उसको समझा देना, वो भी नहीं करना है, पति बुरा मान जाएगा। वो कितना भी धूर्त हो, अत्याचारी हो, कितना भी कुछ भी कर ले, फिर भी आपको उसके अंडर में रहना है, एक आज्ञाकारी नौकर की तरह। ये हैसियत तो है, तो ये तो लिखा है। फिर कहता है वह मृत्यु के उपरांत बारह बार कुकरी, कुकरी मतलब कुत्ती, वह शुकरी यानी शुअरी की योनि में प्राप्त होती है। मतलब अगर वो धूर्त भी पति का तिरस्कार कर देगी, उसको अगर समझा देगी या उसको वैसा बताने की कि आप गलत कर रहे हो, आप ये ऐसा नहीं करना चाहिए, तो वो तिरस्कार अगर समझ लेता है तो उसका अगले जन्म में उस औरत कुतिया बन के जन्म लेगी, सुअरी बन के। ये तो धर्म बता रहा है, बताइए, ये पढ़े हैं वो लोग?
हाँ सर, मैंने उनको
और और उसका अगला श्लोक भी देख लीजिए 17 नंबर।
जी।
ये तो कह रहा है कि ये तो जो पूजा पाठ करती हैं उनके लिए है। ये लिख रहा है कि जो स्त्री अपने पति के जीवित रहते हुए निराहार व्रत करती है, मतलब बहुत सी औरतें तो व्रत रखती हैं ना, फास्टिंग तो रखती होंगी। कोई बृहस्पतिवार का तो कोई सोमवारी रखती है, तो पता नहीं क्या-क्या रखती हैं लोग। व्रत तो रखती हैं, फास्ट रखती हैं कि मतलब हम खाना नहीं खाएँगे। तो उसमें लिखा है कि जो पति के ज़िंदा, अगर पति ज़िंदा है, अब फिर भी अगर वो निराहार व्रत रखती है, करती है, यानी कि वो बिना खाए-पिए वाला व्रत रखती है, उपवास वाला, तो वह पति की आयु हरण करती है, यानी कि उसके पति की आयु घट रही है, घटती है, घटाती है वो, और मरने के उपरांत नरक को जाती है। मर जाएगी तो फिर नरक में जाएगी। यानी ये इसमें तो ये भी मना कर रहा है कि आपको व्रत भी नहीं रखना। फिर ये लोग कौन सा हिंदू धर्म का पालन कर रहे हैं जो उस किताब में लिखा है उसी का पालन नहीं कर रहे हैं। सब औरतें तो व्रत रख रही हैं फिर। तो वो तो अपने धर्म को भी नहीं मान रही, फिर कौन से धर्म की बात कर रही हैं वो?
जी।
और ऊपर तो बोल दिया कि धूर्त पति को भी आपको तिरस्कार नहीं करना है, यानी कि जो औरतें हिंदू धर्म में अपने पतियों से लड़ाई झगड़ा कर रही हैं, जो एलिट क्लास में गई हैं, पति से किसी बात पे झगड़ रही हैं, तो उसके हिसाब से तो अगला जन्म में वो अ, कुत्ती और सुअर ही बन जाएँगी इस किताब के हिसाब से तो फिर। तो ये चीज़ ये ये चीज़ तो हाँ, तो ये चीज़ तो दिखानी पड़ेगी ना फिर।
जी सर, मानते कहाँ हैं वो लोग।
और यही नहीं, इसके आगे और भी कुछ लिखा है, वो भी देखना ज़रूरी है। इसमें ये तक लिखा है कि अगर कोई ऋतुमती है, कोई महिला, तो उसको पति के पास जाना ही जाना है।
जी।
ये 14 नंबर श्लोक है अ, चैप्टर 4 का। ये कहता है, जो ऋतुमती होने के पीछे स्नान करके स्त्री अपने स्वामी के समीप नहीं जाती, वह मृत्यु के उपरांत नरक में जाती है और नरक भोगने के उपरांत बारंबार विधवा होती रहती है। इसमें य- ये कहा ही गया है। और उसके आगे 15 में क्या लिखा गया है, और जो मनुष्य अपनी ऋतु स्नाता स्त्री के समीप नहीं जाता, वो घोर गर्भहिंसा के पाप से युक्त होता है, किंचित शो मतलब इसमें ये चीज दिखाया गया है कि आपको खूब बच्चे ही बच्चे पैदा करने हैं। आगे इस इस पूरे चैप्टर में यही चीज दिखाई गई है कि आपको अथाह बच्चे ही बच्चे पैदा करने, तो सबको मान लेना चाहिए ना एलिट क्लास में फिर। जो पूजा पाठ कर रही है, धर्म मान ही रही हैं, तो बहुत अच्छे से माने। ये हम दो हमारे दो वाला जो कंसेप्ट लेकर आए हैं, ये तो इनके धर्म ग्रंथ से सीधे-सीधे खारिज कर रहा है ये। अब मैं एक चीज और आपको दिखाता हूँ, अ, mahabharat का दिखा देता हूँ, ताकि कि ईश्वर जो बोल रहे थे ना कि ईश्वर रक्षा करेंगे, वो भी कंसेप्ट सबका क्लियर हो जाए।
जी।
कोई भी ईश्वर जो है किसी स्त्री का अपनी बीवी का वो रक्षा नहीं कर पाए थे। ईश्वर जो है वो अपनी बीवी की रक्षा नहीं कर पाए थे। एक मिनट में निकाल दूं इसको, mahabharat.
वहाँ तो वो खुद ही करप्ट हैं, वो क्या रक्षा करेंगे।
और नहीं नहीं, उनकी उनकी जो वाइफ्स थी उनको अर्जुन लेके आ रहा था, तो हम्म, कर्ण कृष्ण, हाँ, तो जब लेकर आ रहा था तो उसको क्या हुआ कि लुटेरे जो है लूट के लेकर चले गए। मतलब ये हालत थी कि लुटेरे लूट के लेके चले गए आ कृष्ण मर गए थे। ये देखिए, ये mahabharat का षष्ठ खंड गीता प्रेस गोरखपुर है और इसका मौसल पर्व जो है वो बताता है कि जब कृष्ण मर जाते हैं तो अर्जुन से बोले थे कि मेरी पत्नियों को, मेरे घर द्वार की जितनी स्त्रियां हैं सबको तुम लेके चले जाना। तो अर्जुन गया था वहां पे लाने के लिए। अब इस प्रसंग को देख लीजिए, जो धर्म मान रहे हैं लेकिन पढ़े नहीं हैं वो लोग। सप्तम सप्तम अध्याय है मौसल पर्व का। इसमें क्या दिखाया है कि वसुदेव जी, वसुदेव कौन है? तो ये हैं वासुदेव यानी कृष्ण के पिताजी हैं, तथा मौसल युद्ध में मरे हुए यादवों का अंत्येष्टि संस्कार, मौसल युद्ध में सारे यादव लोग मारे गए, तो करके अर्जुन का द्वारकावासी स्त्री पुरुषों को अपने साथ ले जाना। अब द्वारका में जितने स्त्री और पुरुष थे सबको अर्जुन लेके गया। समुद्र का द्वारका को डुबो देना, समुद्र जो है द्वारिका डुबो दिया और मार्ग में अर्जुन पर डाकुओं का आक्रमण, अवशिष्ट यादवों को अपनी राजधानी में बसा देना। तो अब यहाँ पे ये दिखाया गया है कि ये जब ये सारी घटनाएं हो जाती हैं और अर्जुन जो है उनको लेकर बाहर जाता है, ये सारी जब रो रही थी, इसमें सती प्रथा का भी जिक्र है। ये देखिए ना, ये सती प्रथा का भी तो जिक्र है इसमें। हो जाए फिर सती, जब धर्म मान ही रही तो अच्छे से मान ले लो। ये देखिए लिखा है कि 24 नंबर श्लोक, चिता की प्रज्वलित अग्नि में सोए हुए वीर सूरपुत्र वसुदेव जी के साथ उनकी पूर्वोक्त चारों पत्नियां भी चिता पर जा बैठी और उन्हीं के साथ भस्म हो पति लोक को प्राप्त हुई। तो पति की लोक को प्राप्त करना है तो चिता पर उनके साथ चले जाएं, ये तो धर्म में लिखा हुआ है। भाई कृष्ण के जो पिताजी हैं, कृष्ण की जो चार माताएं जो भी लोग थीं, वो तो अपने पति के साथ ही मर गई, वसुदेव के साथ ही जल के भस्म हो गई।
हम्म,
जो पांचों पांडवों की जो माता थी माद्री, वो भी जल गई, ये तो लिखा हुआ है, तो चले जाए फिर।
हम्म, जी।
फिर ये लिखता है, चारों पत्नियों से संयुक्त हुए वसुदेव जी का शव पांडु नंदन अर्जुन ने चंदन की लकड़ियों तथा नाना प्रकार से सुगंधित पदार्थों द्वारा दाह किया। अब ये देख लीजिए, अर्जुन भी वही है, अर्जुन के सामने ये सारी घटनाएं आ रही है, मानी कि किसी भी मर्द को या किसी को भी इसमें आपत्ति भी नहीं है, हाँ तुम मर जाओ, जल जाओ, खत्म हो जाओ। और सुनिए, अब वो उन सारी औरतों को लेकर आता है, तब क्या होता है रास्ते में, ये भी देख लीजिए। ये हम्म, ये देखिए, अंधक और वृष्णि वंश के समस्त बालक अर्जुन के प्रति श्रद्धा रखने वाले थे। वे तथा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, महाधनी, शूद्र और भगवान श्री कृष्ण की सोलह हजार स्त्रियां, ये सब की सब बुद्धिमान श्री कृष्ण के पौत्र वज्र को आगे करके चल रहे थे। ये सब सब उनकी सोलह हजार स्त्रियां, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य सब लोग जो हैं मना महाधनी शूद्र, गरीब शूद्र को छोड़ दिए थे, सिर्फ महाधनी शूद्र जो हैं ये सब और उनकी सोलह हजार कृष्ण की पत्नियां जो हैं अर्जुन के साथ चल रहे थे, आगे जा रहे थे। भोज वृष्णि अंधक कुल की अनाथ स्त्रियों की संख्या कई हजारों, लाखों और और वृद्धों तक पहुंच गई थी, और यानी अरबों तक पहुंच गई थी। वे सब द्वारिका से बाहर निकली। वृष्णियों का यह महान समृद्धशाली मंडल महासागर के समान जान पड़ता था। शत्रु नगर विजय पाने वाले रथियों में श्रेष्ठ अर्जुन उसे अपने साथ लेकर चले। अब ये सब लेके जाते हैं तो आगे अब देखिए क्या होता है। अब डाकू आते हैं। हम्म। यहाँ पे देखेंगे कि चलते चलते बुद्धिमान एवं सामर्थ्यशाली अर्जुन ने अत्यंत समृद्धशाली पंचनद देशों में पहुंचकर जो गौ, पशु तथा धन धान्य से संपन्न था, ऐसे प्रदेश में पड़ाव डाला। अब पंचनद देश में वो पड़ाव डालते हैं, रुकते हैं। अब क्या होता है, भारत नंदन, एकमात्र अर्जुन के संरक्षण में ले जाई जाती हुई इतनी अनाथ स्त्रियों को देखकर वहां रहने वाले लुटेरों के मन में लोभ पैदा हो गया। अब वहां पे जितने लुटेरे थे, इतनी सारी अनाथ स्त्रियों को, क्योंकि कृष्ण की ही सोलह हजार स्त्रियां थीं, उन सबको देखकर लुटेरों के मन में लोभ पैदा हो गया। लोभ से उनके चित्त की विवेक शक्ति नष्ट हो गई, लुटेरों का विवेक शक्ति नष्ट हो गई। उन अशुभदर्शी पापाचारी आभीरों ने, अब वो जो लुटेरे थे वो आभीर थे, आभीरों ने परस्पर मिलकर सलाह की, भाइयों देखो यह अकेला अर्जुन और हतोत्साहित सैनिक हम लोगों को लांघ कर वृद्धों और बालकों को मतलब लेके जा रहे हैं, चलो उस पर आक्रमण करते हैं। ऐसा निश्चय करके लूट का माल उड़ाने वाले ये लठधारी लुटेरे वृष्णिवंशियों के उस समुदाय पर हजारों की संख्या में टूट पड़े। अब हजारों लुटेरे जो हैं उन अनाथ औरतों को देखकर उन पर टूट पड़े। समय के उलटफेर से प्रेरणा पाकर वे लुटेरे उन सबके वध के लिए उतारू हो अपने महान सिंहनाद साधारण लोगों को डराते हुए उनकी दौड़े। अब यहाँ पे लड़ाई उड़ाई होती है, अर्जुन बेचारा सबको नहीं बचा पाता है, नहीं बचा पाता है। तब यहाँ पे क्या होता है कि नीचे लिखा है, युद्ध के अवसर पर अपने बाहुबल में इस प्रकार विकार आया देख महान दिव्यास्त्रों का विस्मरण हुए जान से वे लज्जित हो गया। अर्जुन थोड़ा लज्जित हो गया। फिर आगे यह लिखता है कि उस समुदाय में स्त्रियों की संख्या बहुत थी, इसीलिए डाकू कई ओर से उन पर धावा करने लगे, तो भी अर्जुन उनकी रक्षा का यथासाध्य प्रयत्न करते रहे।
इन योद्धाओं के देखते-देखते वे डाकू उन सुंदरी स्त्रियों को चारों ओर से खींच-खींच कर ले जाने लगे। अब ये देख लीजिए कि mahabharat खुद जो है ये बात लिख रहा है कि वो जितनी सुंदरी स्त्रियाँ थी वहाँ पे कृष्ण की 16,000 स्त्रियाँ थीं, सब डाकू जो हैं उनको खींच-खींच कर ले जाने लगे।
हम्म,
दूसरी स्त्रियाँ उनके स्पर्श के भय से उनकी इच्छा के अनुसार चुपचाप उनके साथ चली गईं। अब कुछ कुछ औरतें जो है चुपचाप उनके साथ चली गई।
हम्म,
बताइए भगवान की पत्नियाँ हैं, उनके देश की औरतें हैं और डाकू उनको देखकर उन पर हमला कर देते हैं।
हम्म,
अब वो डाकुओं के साथ भी चल जाती हैं और वो खींच-खींच के भी लेके चले गए। और फिर इसके बाद से अर्जुन जो है जो बचे-खुचे थे उन्हीं को लेके और फिर अर्जुन जाता है। अब देख लीजिए जो कृष्ण जो है, जो बता रहे हैं, ये देखें यहाँ लिखता है जन्मेजय अर्जुन देखते ही रह गए, वे मलेच्छ डाकू सब ओर से वृष्णि और अंधक वंश की सुंदरी स्त्रियों को लूट ले गए। वृष्णि वंश कृष्ण का वंश है, तो वृष्णि वंश और अंधक वंश की सुंदरी स्त्रियों को लूट ले गए।
हम्म, हम्म,
अब बताइए कि जो जिसको ये कह रहे हैं कि भगवान जो है हम स्त्रियों को बचाएगा, लोगों को बचाएगा, उसकी तो स्त्रियों को डाकू उस mahabharat में ही लूट के लेकर चले गए थे, नहीं बचा पाया।
हाँ।
अब किस मुँह से इन्हीं ग्रंथों के आधार पर भगवान की ये लोग भगवान बना-बना के पूजा कर रहे हैं। भाई इन्हीं ग्रंथों के आधार पर तो कर रहे हैं ना, भगवान ने तो गीता का उपदेश दिया, इस यही तो ग्रंथ आपको सिखा रहा है कि उपदेश दिया, गीता का उपदेश दिया। यही ग्रंथ तो आपको सिखा रहा है कि भगवान इतने शक्तिशाली हैं कि ये कर देते हैं, वो कर देते हैं। तो भाई यही ग्रंथ तो ये भी कह रहा है कि उनकी ही स्त्रियों को डाकू लूट ले गए, वो कुछ नहीं कर पाए थे। वो तो मर गए थे, वो तो अर्जुन लेके जा रहा था उनको, उन औरतों को, और तब भी भाई अब बताओ भगवान इसका <laughs> मतलब कि मर गए तो मरने के बाद से अपनी ही स्त्री को नहीं बचा पाए, तो मरने के बाद से आज के लोगों को कैसे बचा पाएँगे अगर कोई भगवान है तो? ये क्वेश्चन बनता है कि नहीं बनता है? बताइए वृंदा जी।
जी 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 बिल्कुल।
बस।
तेईस साल की उम्र में भगत सिंह को समझ में आ गया कि भगवान नहीं है, कि कोई मतलब जब क्राइम होता रहता है तब भगवान कहाँ रहता है।
<laughs> हुँ।
लेकिन मुझे बहुत अ, अफसोस होता है कि लोग ये इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं। इतनी इतनी उम्र हो जा रही है फिर भी लोग नहीं समझ पा रहे हैं, अपने धर्म ग्रंथों को कायदे से पढ़ नहीं पा रहे हैं। अरे पढ़ नहीं पा रहे हैं तो इतनी सारी मतलब ऑडियो है सर कि उसको काम करते करते सुना जा सकता है और उसकी जितनी भी मतलब गंदी चीजें हैं उन उन पे गौर किया जा सकता है और उस पे क्वेश्चंस किए जा सकते हैं। लेकिन पता नहीं क्या है, ये धर्म ने एक ऐसा मोह सबको जैसे मोहित कर रखा है कि बाँध रखा है, उससे निकल ही नहीं पा रही हैं लोग।
औरत औरत को छोड़िए, आदमी भी उसी में अम, डूबा हुआ है।
हम्म।
ये बहुत ही अफसोसजनक बातें हैं, क्या कहूँ, देख देख के दुख होता है। अपने आसपास तो 99% लोग सारे सा, अ, अम, भक्त ही लोग हैं, लेकिन अब देख देख के ही दुखी हो लेती हूँ, क्या करूँ।
वो
<laughs> अपने जैसा कोई मिलता ही नहीं आसपास।
ए देखें वृंदा जी, एक एक पॉइंट और बताता हूँ, फिर मैं इसको बता देता हूँ। ये आगे फिर ये लिखा है 68 नंबर में, इस प्रकार अपहरण बची हुई वृष्णि वंश की स्त्रियां ले आकर कुरुनंदन अर्जुन उनको जहां तहां बसा दिए। अब उतनी सारी औरतें थीं, 16,000 औरतें थीं, उसमें से सब जितना लूट ले गए लूट ले गए, बाकी जो कुछ बची उनको लाकर अर्जुन कहीं तहीं बसा दिया। तो ये बातें हैं। अब देखें बात ये आती है कि इतनी सारी सच देखने जानने के बाद से भी लोग क्यों फंसे हुए हैं। एक सीधी सी बात है, लोगों के पास अगर काम नहीं होगा ना तो वो कुछ ना कुछ काम खोज लेंगे।
हम्म।
समझ रहे हैं ना? एक आदमी घर पे बोर हो रहा होगा तो वो क्या सोचता है कि दो चार लोगों को पकड़ें, थोड़ा सा बात कर ले, बड़ा बोर हो रहे हैं, कुछ तो कर लें, यही तो सोचता है वो।
हम्म। हम्म।
यानी कि जिसके पास काम नहीं है तो चलो अ, कुछ नहीं है, चलो कहीं घूम फिर के आते हैं, चलो मंदिर घूम के आते हैं।
हम्म।
मतलब जिनके पास काम नहीं है, हमारे देश के लोगों के पास काम नहीं है। बताइए, चीन जैसा देश जो है उसकी 80% हमारे मार्केट पे चीन कब्जा किया है, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट पे।
हम्म।
आप देख लीजिए 70 से 80% उसी का कब्जा है। सारे मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक सामान के जितने चिप हैं, जितने छोटे से लेकर बड़े जितनी भी चीजें हैं, सब उसका कब्जा है। उसके लोग जो हैं नास्तिक हैं, बुद्धिस्ट हैं, वो बैठ के काम कर रहे हैं।
हम्म।
मतलब भारत में क्या सामान बिकेगा उसका भी काम बगल के पड़ोसी के देश के लोग बैठ के कर रहे हैं, वो काम खोज लिए हैं, तो उनको कहीं मंदिर में जाने की नहीं जरूरत पड़ रही है, कांवर ढोने की जरूरत नहीं पड़ रही है, चार धामों की यात्रा करने की जरूरत नहीं पड़ रही है, और घर में बुला के पंडा पुरोहित को पूजा यज्ञ हवन कराने की नहीं जरूरत पड़ रही है।
हम्म।
वो काम कर रहा है ताकि बेचे और उसके घर में पैसा आए तो उनका जीवन सुधरे। और भारत के लोग क्या सोच रहे हैं कि पंडित को बुला के पाँच हजार इक्यावन हजार रुपए का पैसा दे दें और दे के हमारा दिशा बदल देगा तो हमारा सुधर जाएगा, और सामान खरीदना होगा तो फिर चाइनीज सामान खरीद के लेके आ रहे हैं घर पे।
हम्म। हम्म।
तो जिससे आपकी दिशा दशा बदलनी है, हम अपने लोगों को साइंटिफिक टेम्परामेंट दिए होते हैं। आजाद देश आजाद हुआ, टीवी आया और उसके माध्यम से साइंटिफिक कार्यक्रम शुरू करवाया होता गवर्नमेंट, तो लोग साइंस पढ़ के, साइंटिफिक टेम्परामेंट पढ़ के घर घर में फैक्ट्री खोले होते हैं। अब जितना सामान बनाते हैं हम चीन को बेचते तब ना, हम पूरी दुनिया को बेचते ना। अमेरिका का 40% मार्केट चीन कब्जा किया है।
जी।
वहां के लोग जो हैं सामान बना के बेच रहे हैं, उनको पता है सामान बेचोगे तो पैसा आएगा, उनको ये बात पता है।
हम्म।
और अपने देश के लोग तो इसी में परेशान है कि भगवान भला कर देगा, कोई आगे दूसरा भला कर देगा भाई, खुद काम नहीं करेंगे भाई, हैं।
हम्म।
तो ये चीज़ है ना, दरअसल हमें उस चीज़ को समझना पड़ेगा कि हम क्या चीज़ नहीं समझ पा रहे हैं और ये लोग धर्म, कर्म, वर्ण समझा-समझा के, ये सब फैला-फैला के ये कैसे पूरे देश का अ, बेड़ा गर्क कर रहे हैं, लगातार अ, गर्त किए पड़े हुए हैं, ये चीज़ है। ठीक है, वृंदा जी।
और दुख की बात तो ये है कि ये लोग अपनी आ, मतलब अपने बच्चों को भी यही सब चीज दे रहे हैं। बच्चे भी वैसे ही बनते जा रहे हैं।
हुँ।
कम से कम नई जनरेशन को के ऊपर अपनी चीजें ना डालें, उसको खुद सोचने दें क्या सही है क्या नहीं सही है, हमें क्या करना चाहिए, हमें भगवान को मानना चाहिए नहीं मानना चाहिए, खुद पढ़ करके समझ करके खुद उनको सेलेक्ट करने देना चाहिए। लेकिन नहीं, वो तो बचपन से ही हाथ जोड़ना सिखा रहे हैं भगवान के सामने, अ, अ, सिर झुकाना सिखा रहे हैं, आ- आरतियां सिखा रहे हैं।
हुँ, हुँ।
ये सारी चीज मतलब आने वाली जो नई जनरेशन है उसको भी खराब ही कर दे रहे हैं ये लोग।
हुँ, हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल। ठीक है, ठीक है Vrinda ji, okay.
Okay sir, thank you. Namo Buddhaya sir.
हाँ जी, हाँ जी, नमो बुद्धाय। चलें आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे रैशनल बंदा जो है वो लिखते हैं, सर बाबा साहब का मनुवादी नेताओं के साथ संघर्ष पर एक स्पेशल स्ट्रीम करें ताकि लोगों को पता चल सके कि असल में देशभक्त कौन है। हाँ, बहुत अच्छा आपका सजेशन है रैशनल बंदा जी, बहुत खूबसूरत टॉपिक आपने सजेस्ट किया है, मैं इस पर ज़रूर करूँगा। और राम जतन जी का ने यहाँ पे मेम्बरशिप लिया है, बहुत शुक्रिया आपका मेम्बरशिप लेने के लिए। तर्कशील युग जी का भी सुपर स्टिकर है, आपका भी शुक्रिया। चलें हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे संकेत बोल रहे हैं डिबेट के लिए, इनको मैं ऐड कर रहा हूँ। हाँ जी संकेत, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो सर, मेरी आवाज़ आ रही है?
आ रही है आपकी आवाज़ जी, बताएं।
हाँ सर, तो मैं आपसे बोलना चाहता था कि इससे पहले जो एक डिबेट आए थे बिलीव करके,
हम्म हम्म।
हाँ, तो मतलब वो बता रहे थे कि ये ब्राह्म मतलब हम ब्राह्मण हैं, हमने ऐसा किया, हमने वैसा किया। वैसे जनरली यहाँ पे कोई ब्राह्मण आता है तो मतलब ऐसे सीधा सीधा तो कभी नहीं बोलेगा वो। वो मतलब एक एज अ ब्राह्मण कैरेक्टर बोल के एक रियलिटी बता रहे थे कि जो मतलब हमारे बहुजन साथी है, वो मतलब क्या करते कैसे करते।
हम्म हम्म। हम्म।
और उनका भी मतलब मानना ऐसे गलत नहीं है, ब- अ, लेकिन इसका कारण मतलब ये नहीं कि वो बेवकूफ़ है या फिर उन्हें कुछ समझता नहीं।
हम्म हम्म।
प्रॉब्लम ये है कि हमारे मतलब ज्यादातर जो जनता है बहुजन की, वो ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है।
हम्म हम्म।
इसका मतलब अ, ना अच्छे स्कूल ना ये, इसकी प्रॉब्लम मतलब ये नहीं कि उन्हें समझता नहीं, उनके पास ज्ञान नहीं है अभी, इसलिए वो मतलब इन सब के चक्करों में पड़ अ, पड़ रहे हैं। इस अ, हमें मतलब अ, ऐसे मंदिरों से ज- अ, छोड़कर ज्यादातर मतलब ऐसे स्कूल में जाना चाहिए। मगर अ, एक प्रॉब्लम ये भी आती है कि अब जो पिछली जनरेशन हो चुकी है, जो मतलब पढ़ी नहीं है, अज्ञान नहीं है, तो उन्हें तो अभी अ, ऐसे अ, अ, सीधे सुधार नहीं सक, सकेंगे। लेकिन जो अभी आने वाली जनरेशन है उन पर हम कैसे फोकस करें, इस पर हमें ज्यादा अ, ये ये करना चाहिए। अ, तो ब-
संकेत जी एक बात, हाँ बोलिए, बोलिए, कंप्लीट कीजिए।
अ, नहीं सर, मैं बस यही कहना चाहता था कि उन्होंने मतलब ऐसे आके सीधे बोल दिया कि बहुजन लोग ये मतलब बेवकूफ़ है, इन्हें समझना चाहिए मंदिर में आ, नहीं आना चाहिए, ऐसे आना चाहिए, लेकिन वो तो अभी अज्ञान है।
नहीं, उन्होंने उन्होंने अच्छा किया, मैं तो स्वागत करता हूँ। हमें तो ऐसे ब्राह्मण चाहिए कि वो खुल के बोल दें। मैं तो कह रहा हूँ कि शंकराचार्य को भी खुल के बोल देना चाहिए। उनको भी खुल के बोल देना चाहिए।
नहीं, वो तो बोलते ही रहते हैं।
हाँ, और भी खुल के बोल देना चाहिए कि देखो बहुजनों तुमको इस मंदिर में क्यों आ रहे हो? तुम तो अ, लात जूते जो भी उनको बोलना है मतलब खुल के एकदम खुला बोल दें। ये खुल के बोले ना, हम लोग तो चाहते हैं कि एक बार खुल के ये लोग बोल दें, पूरे अच्छे तरह से बोल दें।
हाँ।
फिर बहुजन समाज को देखें एक चीज़ आप समझिएगा, ये बताइए कि बाबा साहब के विचार को या जो भी बहुजन समाज के जो विचारधारा है, इसको आप आप जो हैं कितने ब्राह्मणों को आप अपनी चीज़ों को बेच पाते हैं या उनको अपना होप दे पाते हैं कि हम एक अच्छा भारत का निर्माण करेंगे? या कितने राजपूतों को आप अपनी बातें बेच पाते हैं?
नहीं।
बताइए।
हम्म, नहीं।
नहीं, लेकिन ब्राह्मण जो है लेकिन ब्राह्मणी जो व्यवस्था है, वो तो सारे बहुजनों को अपना चीज़ बेच रहा है।
मतलब वो तो
फ़ाल्स होप, पाखंड, कर्मकांड वो तो बेच पा रहा है।
हाँ, वो बेच इसलिए पा रहा है क्योंकि जो मतलब
तो हमें नहीं, नहीं, देखिए ये ये एक बहानेबाज़ी है, समझ रहे हैं ना? थोड़ा-सा बैकग्राउंड साउंड आपका आ रहा है। देखें, ये एक बहानेबाज़ी है कि हम सामने वाले को कह दें कि वो इसलिए बेच पा रहा है या अ, किस लिए बेच पा रहा है। पर हमें एक बात ये समझनी पड़ेगी कि हम अगर अपनी बातों को नहीं बेच पा रहे हैं, यानी हमें अभी बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। एक चीज़ और बता दूँ कि ब्राह्मणों के जो संगठन होते हैं या जो भी क्षत्रिय समाज है या वैश्य समाज, इनके संगठन में ऐसा थोड़ा है कि पूरा समाज ही वहाँ पे बैठा है। कुछ लोग काम करते हैं, लेकिन वो कुछ लोग पूरे समाज को कन्विंस कर लेते हैं। लेकिन अपने यहाँ से इतने सारे संगठन हैं, वो अपने पूरे समाज को क्यों नहीं कन्विंस कर पा रहे हैं? क्यों नहीं हम अपने पूरे समाज को अपनी चीज़ों को इतने संगठन बनाने के यानी कि हम लोग जो हैं पहले तो एक बात कि हम खुद ही बिखरे पड़े हुए हैं। खुद ही यूनाइट नहीं है, जब हम ही यूनाइट नहीं हैं, तो जनता भी उसी तरह से यूनाइट नहीं है। हमें इस पर मेहनत करने की ज़रूरत है, हमें चीज़ सीखने की ज़रूरत है कि उनके कुछ लोग, कुछ संगठन के कुछ ही लोग पूरे समाज को कन्विंस कर ले जाते हैं, पर हमारे बहुजन समाज के जो लीडर्स हैं या जो भी हैं, वो अपने लोगों के लिए भी संघर्ष करना पड़ता है, वो बिखरे पड़े हुए हैं। उसी में से कोई टाँग खींचते रहता है, नहीं, नहीं ये वैसा थोड़ा बोलता है, नहीं, नहीं वो विचारधारक नहीं, ये उसको नहीं फ़ॉलो करता है, वो उसको नहीं फ़ॉलो करता है, ये ना उसके पार्टी का है, वो उसके पार्टी का है। पता नहीं कैसी-कैसी चीज़ें लोग सोचने लगते हैं। तो हमें ना इस पर और ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है कि हम अपने लोगों को अपनी बातों को बता सकें। और अगर हम कोई एक्सक्यूज़ बनाएँगे भी ना कि वो लोग ऐसा इसलिए कर पा जाते हैं, तो ये समझिए कि बहाने वाली बात तो वो हो जाती है ना कि अपनी कमी को छुपाने की बात आ जाती है फिर, कि हमारे अंदर कमी है उसको छुपाने के लिए हम फिर किसी दूसरे को उसी को क्रेडिट दे रहे हैं कि वो बड़ा अच्छा काम कर रहा है फिर।
जी, संकेत बताएँ।
नहीं बात मगर बात यही नहीं है, लेकिन आप, आप वैसे तो आप भी ये मानोगे कि जो अभी आजकल जो सरकारी स्कूल की हालत है वो कैसे, मतलब जो बच्चे वहाँ पढ़ने जाते हैं वहाँ पे शिक्षण कैसा होता है। और वैसे भी आजकल हम देखने जाए तो बहुत से सरकारी स्कूल बंद भी कर दिए जा रहे हैं। ऐसे में जो मतलब गरीब लोगों के बच्चे जो ज्यादातर मतलब हमारे ही समुदाय से आते हैं, तो फिर वो कैसे पढ़े? उनके पास तो मतलब ज्ञान का कोई ऐसा सोर्स नहीं होगा ना। तो अगर वो पढ़ेंगे ही नहीं तो उन्हें ये सब बातें समझ कैसे आएगी?
देखें, आप उनके सिलेबस पढ़ा के और उनको ही अ अ, मतलब कि तार्किक नहीं बना सकते हैं। आपको अलग से अपने लोगों पर हमारी अपनी पकड़ होनी चाहिए ना। हमारे अपने लोगों पर हमारी ही पकड़ होनी चाहिए, लेकिन हमारे लोगों पर भी उनकी ही पकड़ है, उनके लोगों पर उनकी ही पकड़ है। हम अपनी चीज़ें उनके समाज के लोगों को नहीं समझा पा रहे हैं या उनके समाज के लोग हमको नहीं सपोर्ट करते, पर अपने समाज के लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं। इसका मतलब कि कहीं न कहीं हमारे अंदर ही कमी है, हमारे जितने भी लीडर्स जो हैं, जितने भी नेता हैं, उनके अंदर कमी है, वो समाज को यूनिटी का मैनस मैसेज नहीं दे पा रहे हैं। यूनिटी इ- जब तक देखें, ऊपर से जब मैसेज आएगा ना कि हमें यूनाइट होना है, तो नीचे तक भी पहुँचेगा यूनाइट होना है, यूनाइट होना है, यूनाइट होना है। ऊपर ही बिखरे हुए हैं, तो नीचे आप किस मुँह से कहेंगे नीचे वाले को कि आप जो हैं अ, वो रहिए। और मैं तो समाज से चीख-चीख के कह रहा हूँ कि हर सदस्य को, हर बहुजन सदस्य को अपना जो भी आपको लगता है संगठन आपके लिए काम कर रहा है, बहुजन समाज का, उसके साथ जुड़ जाइए। मैं तो चीख-चीख के कह रहा हूँ, लेकिन जब एक संगठन होगा, तो सब लोग ही जुड़ जाते हैं। 5, 10, 20 रस्सियाँ जब अलग-अलग होती हैं ना, कोई भी आसानी से तोड़ लेता है। एक साथ मिल के तो जाएँ, इतना मोटा गट्ठा बनेगा ना, वो हिला तक नहीं सकेगा कोई। लेकिन फिर भी लोगों को नहीं समझ में आ रहा है ये बात।
हमारा सबसे बड़ा संघर्ष तो यही होता है कि लोगों को जोड़ना, यही सबसे बड़ा संघर्ष है हमारा।
जितने लोग जुड़े हुए हैं जितने लोग जुड़े हुए हैं, आप सबको ना एक टाई कर दीजिए ना, एक बना दीजिए एक रस्सी एक साथ लपेट के, वो इतना तगड़ा होगा कि चुंबक की तरह सबको खींच लेगा ना बाकी लोगों को। वो सबको खींच लेगा। मतलब इस देखें, आप एक उँगली से किसी पे प्रहार कीजिए अलग से, दूसरी उँगली से प्रहार कीजिए, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, पाँचों से अलग-अलग प्रहार कीजिए, उतना आप फ़ोर्स नहीं लगा पाएँगे, लेकिन एक बार वो पाँचों को भींच के मुक्का बना लीजिए, आप फिर मारिए और देखेंगे कि आप ज़्यादा प्रहार कर पाते हैं। समाज यही है। आप यूनाइट हो गए लीडर्स, तो आपका जो प्रहार होगा ना वो पूरे समाज को एक चुंबक की तरह खींच लेगा।
हाँ।
ये छोटी-सी बात क्यों नहीं समझ में आ रही है? जितने भी बहुजन के लोग हैं। मतलब जो हमारे लीडर्स हैं।
जी जी। और
जी।
हाँ सर, तो मेरा अगला सवाल ये था कि आज आपने ये अ, मतलब टॉपिक रखा है जैसे Dropadi की पांच बीवियां कैसे, तो मतलब अ, इस पे हम आप क्या बोलना चाहते हैं, मतलब क्या समझाना क्या चाहते थे?
हम्म। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि हम पर mahabharat थोपा गया है, हम उसमें कृष्ण को आइडियल बना के पूजा पाठ कर रहे हैं सब।
हाँ, अ, नहीं अ,
ए, ए, एक मिनट, हाँ बोलिए, कुछ बोलना चाहते हैं?
हाँ, तो मैं इसमें करेक्शन करना चाहता था कि मतलब अ, ऐसे आप बोलते हैं कि ये हम पर थोपा गया थोपा गया है, तो मतलब ऐसे अचानक तो ऐसे कुछ होगा नहीं।
हम्म।
जैसे कि फॉर एग्जांपल हम मतलब अ, मैंने कहीं सुना था मतलब एक अ, वीडियो में कि जैसे अगर हम अ, एक मेंढक है उसको अगर सीधे गर्म पानी में डाल देंगे तो च- ठीक से छलांग म- लगा देगा।
हम्म।
लेकिन अगर वही हम अ, उस मेंढक को ऐसे ठंडे पानी में डालेंगे और धीरे धीरे अगर उसकी अ, उसे गर्म करेंगे पानी में तो उसे पता भी नहीं चलेगा कि मतलब अ, क्या उसके साथ क्या हो रहा है और वो मतलब वहीं पे मर जाएगा। तो मतलब कोई भी चीज अगर ऐसे आती है तो उस, उसे हम ऐसे डायरेक्ट थोप थोप नहीं सकते। तो ये ये भी जो सिस्टम आया है इसे भी शायद ऐसे डायरेक्ट थोपा नहीं जा, गया होगा।
देखें, एक हाँ, भारत में अभी तक कहीं पे ऐसा नहीं पाया गया कि वहाँ पे एक जो पुरुष मतलब बहुत ज़्यादा पुरुष हों और उनकी एक जो है महिला बीवी हो।
Hello sir.
ये कुछ हिस्सों में एक दो घटनाएं आई हैं, अभी भी ऐसा देखा गया है कुछ जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे जो अपने को आर्य बताते हैं उनमें कुछ में पाया गया है, जो सिकंदर को अपना पूर्वज बताते हैं उन लोगों में पाया गया है कि ये दो पति हैं और उनकी एक बीबी है। इस तरह की कुछ कुछ घटनाएं पाई गई हैं। लेकिन ये जो घटना दिखाया जा रहा है कि पांच पति हैं उनकी एक बीवी है और उसके अलावे भी वो पांचों जो है अलग अलग कहीं पे संबंध भी तो बना रहे हैं ना, मतलब जैसे अर्जुन जो है वो सुभद्रा का हरण करके लाता है। ये पंचाली जो है, जो dropadi जो है वो भाई मानती है कृष्ण को, और फिर कृष्ण की एक दूसरी भी बहन है सुभद्रा, उसको भी भगा के लाता है और उसमें कृष्ण हेल्प भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप ये देखें ना कि कृष्ण भी <clears throat> इस बात को सपोर्ट कर रहे हैं कि वो भी मल्टीपल विवाह कर रहे हैं और अपना अपनी बहन भी उस व्यक्ति को दे रहे हैं जिसके जिसकी शादी है ऑलरेडी और उसको फिर दे रहे हैं। उनको भी इसमें कुछ बुराई नजर नहीं आ रही। वो जुआ खेलते हैं सब, जुआ खेल के हारते हैं, एक बार नहीं दो दो बार, उसमें भी कृष्ण को बुराई नजर नहीं आ रही है। तो यहाँ पे पूरी कहानियां एक सिलसिलेवार ढंग से जुड़ी हुई हैं कि ये चीजें जो हैं कैसे हमारे समाज पर क्या इम्पेक्ट डाल रही है, हम इसमें से क्या सीखने की बात कर रहे हैं। जब हम कहीं से कुछ सीखने की बात करेंगे तो ये कैसे डिसाइड होगा कि ये वाला हम छोड़ दें या ये वाला पकड़ लें?
ये तो ये चॉइस कैसे मिलेगी?
हम्म।
ये तो पूरा का पूरा उसका हिस्सा है ना। ये तो पूरा हिस्सा है, कोई भी बाद में उठा लेगा, कहेगा कि यहाँ पे ये है। अब राजा-महाराजा जो हैं 10-10 बीवी रखते थे, 20-20, 50, 100-100 बीवी रखते, जितनी मन करे उतनी बीवी रखते थे। लेकिन क्या महिलाओं को भी ये अधिकार था? अगर महिलाओं को ऐसा अधिकार था तो सिर्फ़ पा पांडवों के साथ ही ऐसा क्यों हुआ? बाकी सारी महिलाओं को क्यों नहीं अधिकार दिया गया? ये भी तो बात आएगी।
ये तो फिर इसे ग्लो ये तो इसे ग्लोरीफाई करेंगे ना देखिए कि अ, पुराने जमाने में सिर्फ हम राजाओं को ही अ, ज्यादा बीवी रखने मतलब अ, अधिकार दिया जाता था। हमने तो मतलब अ, अ, स्त्रियों को भी ज्यादा पति रखने का अधिकार दिया है। ये तो हमने बराबरी समानता की बात कर दी।
एक ये ये समानता कहाँ है? ये तो बँटवारा है। अगर ये ये बात ये कहेंगे कि इन्होंने हक दिया, तो भैया इन्होंने हक कहाँ दिया? कहीं पे भी जहाँ पे उसका स्वयंवर हो रहा था, वहाँ पे ये हक थोड़े था कि वो 5 लोगों से एक साथ विवाह करेगी। ये तो एक्सीडेंट हुआ ना।
हाँ वो तो थोपा गया था। हाँ।
हाँ, वो तो थोपा गया ना उस महिला पे उसको ज़्यादती की गई, जस्टिस फॉर dropadi होना चाहिए यहाँ पे। उस महिला को एक भीख की वस्तु समझ के <clears throat> भीख की वस्तु समझ के और उसको थोप दिया गया कि भैया बाँट लो, पाँचों भाई बाँट लो। एक दूसरी औरत कह रही है कि बाँट लो और सब बाँट लिए। मतलब वो वस्तु हो गई फिर तो। ये तो संदेश दिया जा रहा है कि औरत जो है वस्तु है। उसको कोई भी कितना भी कर सकता है।
हम्म,
एक घर में एक कोई बीवी लेके आए और घर में 5 लोग हों, तो पाँचों बाँट लें? बताइए।
नहीं ऐसे ये नहीं हो सकता।
आज भी जब शादी होती है किसी की, अब घर में जाए उसके घर में 3, 4, 5 हो और कहे कि हमारे mahabharat में तो हमारे पुरखे लोग यही मानते थे, हक था, पाँचों कहें कि अभी हमारी बीबी है हमारी बीबी है। ये ये सही लगेगा आपको?
नहीं नहीं, वो अ, उस समय तो वो असभ्यता थी।
बताइए। जब हमारे सभ्य समा तो उस समय असभ्य कहाँ था? उसी में तो कृष्ण को हम पूजा कर रहे हैं। dropadi के कारण तो पूरा mahabharat का लड़ाई हो गया। पूरा mahabharat का लड़ाई ही इस बात पे <clears throat> हो गया कि कृष्ण जो हैं अपनी पूरी यादव सेना को भेज दिए दुर्योधन को, अर्जुन के तरफ से जाके उसी से मरवा दिए। उस dropadi के कारण ही तो लड़ाई शुरू हुई, उसकी एक हँसी क्या फूटी और उधर से दुर्योधन ने अ, वो पंगा ले लिया कि अब तो लड़ाई वो होगी। षड्यंत्र शुरू हो गए।
वैसे भी अगर mahabharat वैसे भी अगर mahabharat के युद्ध को देखा जाए तो वो मतलब वो तो वैसे गृह कलेश है ना मतलब अपने परिवारों के बीच में ही लड़ाई है तो उसमें ऐसे mahabharat नाम देने मतलब दान, नाम देने का कोई लॉजिक नहीं बैठता मतलब हम mahabharat कहते हैं तो ना इसमें देश का कोई इन्वॉल्वमेंट है या फिर अ, किसी दूसरे देश का है तो अपने मतलब घर के आपसी मामले हो गए तो इसमें हम मतलब इतना ऐसे ग्लोरीफाई करके क्यों दिखा रहे हैं?
आपके तरफ से सा वो उसका हवा की साउंड बहुत ज़्यादा आ रही है। देखें ये उसका नाम तो भारत ही था। अल-बरूनी 11th century तक उसका नाम भारत ही था, mahabharat नहीं था। mahabharat तो इन लोगों ने बना दिया। अल-बरूनी पूरी लिख-लिख के गया है, उसके अनेक प्रसंगों की चर्चा करके गया है। उस समय दूसरे फ़ॉर्म में थे, इस फ़ॉर्म में नहीं थे जो आज ये प्रेज़ेंट कर रहे हैं। इन्होंने उसको एडिट करके दूसरा mahabharat बनाया है, अपना फ्लेवर देके बनाया है।
समझ रहे हैं ना? तो ये कहानियाँ तो ऑलरेडी प्रचलित थीं, जातक कथाओं में, उन्हीं को तो ऐड कर कर के, एडिट कर कर के इन्होंने अपना बनाया है और नाम बदल दिया, भारत को mahabharat कर दिया है।
हाँ हाँ।
तो ये इन्होंने किया है यहाँ पे। ठीक है संकेत, चलें फिर।
सर सर एक सवाल, एक अ, आप जो कहते हैं कि जो ये धार्मिक लोग हैं तो अ, इसका अ, मतलब यही नहीं कि जो धर्म अ, जो हिंदू धर्म या फिर जो भी रिलीजन है इसमें सिर्फ धार्मिक लोग हैं।
हुँ।
धार्मिक लोग तो हर जगह हो सकते हैं ना, जैसे मतलब साइंटिस्ट भी तो हर धार्मिक हो सकते, मतलब धार्मिक हो सकते हैं।
देखें देखें, धार्मिक जो है कोई भी हो सकता है, समझ रहे हैं ना?
हेलो।
लेकिन धर्म का अर्थ क्या है उसके लिए? अगर उसका धर्म जो है ये कह रहा है कि शास्त्र में जो बातें लिखी हैं उसको मानो, तो वो उसको धर्म समझता है, शास्त्र में लिखी हुई बात को। और अगर उसमें कुछ गलत चीज़ें लिखी हैं, किसी की घृणा लिखी है, जो लेखक है उसने अपना कुछ घृणा उसमें लिख दिया है, उसको भी वो धर्म का हिस्सा मान के प्रैक्टिस करता है और फिर आज की डेट में अब कह रहा है कि वो मिलावटी है। मतलब ये देखिए कि उन्होंने उसी ग्रंथ को एक लंबे समय तक धर्म समझ के प्रैक्टिस किया, अब कह रहे हैं कि वो मिलावटी है, यानी लंबे समय तक वो अधर्मी रहे थे इनके पूर्वज।
हाँ।
एक लंबे समय तक ये अधर्मी रहे थे, आज कह रहे हैं कि वो मिलावटी है।
नहीं अ,
जहाँ पे ये फंस रहे हैं, यानी कि ये अपने धर्म को प्रैक्टिस नहीं, अब ये या तो ये अधर्मी अब बन रहे हैं या फिर इनके पूर्वज अधर्मी थे, कोई तो एक अधर्मी है, ये तो इनको सफाई देनी पड़ेगी। बाकी दुनिया को अधर्मी बजा- बचाने की बजाय पहले खुद इनको तय करना पड़ेगा कि इनके पूर्वज अधर्मी थे या ये अधर्मी हैं।
अ, नहीं
क्योंकि अगर ये धर्म ग्रंथ को नहीं मान रहे हैं, उसको मिलावटी बोलेंगे तो ये अधर्मी हो जाएँगे, या फिर इनके पूर्वज अधर्मी थे जो अधर किसी ने मिलावट कर दिया और उसी को ये धर्म समझ के लगातार प्रैक्टिस करते चले आए। हम्म।
नहीं, बात सिर्फ इसी रिलीजन रिलीजियस धर्म की ही नहीं होती है।
तो
जैसे कि हम अ, बहुत सारे साइंटिस्ट।
हाँ, तो उसी को The- तो साइंटिस्ट उसी को तो मान रहा है ना, साइंटिस्ट अलग से थोड़े मान रहा है। भाई एक यहूदी जो है साइंटिस्ट बन गया, अब उसका विश्वास अपने मोसेस पे है, अपना मूसा की बात कर रहा है। एक मुस्लिम जो है साइंटिस्ट बन गया, लेकिन अल्लाह की बात कर रहा है। एक अ, जो ब्राह्मणवादी है बन गया, लेकिन बात जो है अपने ब्रह्मा विष्णु महेश की कर रहा है। तो
नहीं नहीं अ, मैं इस धा- इस बिलीफ के बारे में बात नहीं कर रहा। जैसे कि हम अ, मतलब एक साइंटिफिक टेम्परामेंट से देखे जाए तो मतलब जो न्यूटन थे वो, मतलब मैं अभी साइंस की फील्ड में थोड़ा ज्यादा ये करूँगा, तो अ, वो मानते थे कि जैसे यूनिवर्स एक स्टैटिक है, मतलब यूनिवर्स हिलता नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
फिर उ- उसी के बेसिस पे आइंस्टाइन ने अपनी जो थियरी ऑफ रिलेटिविटी दी है उसमें कांस्टेंट इंट्रोड्यूस किया जिससे मतलब वो अ, उसके अ, जो पिछली वाली थियरी है उनसे कॉम्पनसेट कर पाए कि यूनिवर्स स्टैटिक नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब आगे रिसर्च हुई तो पता लगा कि ऐसा मतलब एग्जिस्ट नहीं करता कुछ, कि जो यूनिवर्स है ये एक्सपेंड होता जा रहा है। तो मतलब वो भी बिलीव करते थे पहले कि अ, जैसे कि हमारा जो ब्रह्मांड है ये हिलता नहीं है, मतलब स्टैटिक नहीं है। लेकिन आगे जब रिसर्च हुई तो फिर मतलब आइंस्टाइन को भी ये अ, करना पड़ा कि मतलब अ, ये सब नहीं है, मतलब बिलीफ तो हर जगह हो सकते हैं ना, जरूरी नहीं कि मतलब कोई रिलीजियस ही हो या फिर ये भी हो, साइंटिफिक बिलीफ।
अरे संकेत महोदय, संकेत महोदय, आप पता है यहाँ पे क्या कर रहे हो? आप जो ना साइंस को समझ नहीं पा रहे हो, साइंस क्या होता है।
हाँ।
आप ना माइथोलॉजी की तरह साइंस को पेश कर रहे हो। आप समझो यहाँ पे क्या आपने गलती की यहाँ पे।
हाँ।
माइथोलॉजी जो है वो जो चीज लिखी है उसको अपडेट करने की सलाह नहीं देती है, समझ रहे हैं ना?
हाँ, साइंस ये
मिलावटी मिलावटी कर रहे हैं, लेकिन साइंस साइंस जो है वो बिलीव सिस्टम होता ही नहीं है। साइंस क्या कहता है कि आपको प्रकृति के नियमों को अच्छे से समझना है, और माइथोलॉजी क्या कहता है कि हमारे ऋषि मुनि तो पहले से ही समझ समझ के जो लिख के गए हैं वही साइंस है। समझ रहे हैं ना? वही धर्म है, वही साइंस है, जो भी है।
हमें तो आके क्लेम करना।
लेकिन साइंस क्या कहता है कि हमें प्रकृति के नियमों को अच्छे से समझना है, साइंटिफिक टेम्परामेंट की तरह समझना है। अब वो समझता है, समझने के बाद से उसको लिखता है। अब जहाँ तक उसकी अप्रोच हुई, समझ पाया, उसको कंपाइल किया। दूसरा व्यक्ति उसके बाद से आएगा, उस रिसर्च को आगे बढ़ाता है। रिसर्च में आगे बढ़ाने पर जब बढ़ता है तो ये भी वो देखता है कि कहीं-कहीं पे हो सकता है कि उसके पहले जो रिसर्च किए थे उनमें कुछ खामियाँ नजर आ सकती है, तो उसको करेक्ट करके और फिर वो आगे बढ़ेगा। फिर दूसरा कोई आएगा, वो देखेगा कि इन्होंने क्या सही ही दिया है, सही दिया है तो आगे बढ़ जाओ। अगर उसमें भी कुछ कमी लग रही है तो उसको अपडेट करके फिर वो उसके आगे की सर्च करता है। ये साइंस होता है, इसमें कोई बिलीव सिस्टम नहीं होता है कि हम ये साइंटिस्ट ये बिलीव करता था। अरे भाई उसकी रिसर्च है, दूसरा साइंटिस्ट आया उस रिसर्च को आगे बढ़ाएगा, अगर कहीं पे उसके टॉप पे कुछ गलत नजर आया तो उसको खारिज करेगा और उसमें जो जो सही होगा उसको लेकर आगे बढ़ेगा। ये साइंस होता है, बिलीव नहीं होता। लेकिन धर्म क्या कहता है कि किसी ने कुछ लिख दिया है, कर दिया है, वही वही चीज अंतिम सत्य है। तो आप अभी क्या कह रहे थे कि इस आइंस्टीन ने कुछ ये दिया, न्यूटन कुछ वो दिया। अरे भाई उनकी अपनी रिसर्च थी, रिसर्च करके चले गए। दूसरा व्यक्ति उस रिसर्च को आगे बढ़ाया, कुछ खामी होगी तो उसको खारिज कर दिया जाएगा। रदरफोर्ड जो थे और नील बोर थे, तो नील बोर ने रदरफोर्ड को अपडेट किया कि नहीं किया?
हम्म, हाँ हाँ। जी जी जी।
किया ना। तो वो ये साइंस का हिस्सा है ना, इसी तरह से साइंस आगे बढ़ता है, इसको आप कंपेयर ही नहीं कर सकते इनसे।
हाँ।
और जो लोग ये बात कहते हैं कि साइंस जो है उसकी थियरी बदलते रहती है, वो तो ऐसे ढपोर संख है, मतलब बरसा बरसाती मेढक की तरह है जिनको साइंस की एबीसीडी तक नहीं पता है।
ये-
अरे वो बदल थोड़े रहा है, हैं? रोज रोज व्हाट्सअप यूज कर रहे हैं, अब व्हाट्सअप में रोज एक दो दिन पे, पाँच दिन पे वो अपडेट आ रहा है, तो वो बुरा नहीं लग रहा है।
हम्म, अपडेट
हाँ, वो बुरा इनको नहीं लग रहा है कि बदल रहा है, वो बुरा नहीं लग रहा है। अभी मोबाइल आया, नया वर्जन मोबाइल आया, तुरंत पहुँच जाएँगे खरीदने के लिए कि अरे अरे नया वैरायटी का मोबाइल आया, उसमें नया नया फंक्शन है, अरे नई फिल्म आ गई, चलो देखने आते हैं, उसमें और अच्छा एक्शन है, हैं? नया पार्ट आ गया, वो पहुँच जाएँगे देखने के लिए। लेकिन साइंस बदल रहा है, अरे बदल रहा है, आपका उम्र बदल रहा है।
अपडेट हो।
आप हाँ, आप जिस पल एक अपने आईना में देखते हो, उसके सेकंड के सौवें हिस्से में आप बदल चुके होते हो।
हम्म,
उतना लेट आपको आईना दिखाता है आपका चेहरा, तब तक उतना लेट हो चुका होता है।
तो ये चीज़ ही ऐसी है कि हमेशा बदल रही है और जो नहीं बदलने की बात कह रहा है कि कोई कहीं लिख के गया है, वही इतिहास है, वही सब चीज़ है, तो वो फिर ढपोर शंख है ना, बेवकूफ़ है।
जी जी।
यही चीज़ है। ठीक है संकेत, चलें फिर।
सर सर एक सवाल और था कि अ, जो आप अ, मतलब महिलाओं पे जो अत्याचार हुए तो इसके लिए आप किसे जिम्मेदार मानते हो, या धर्म को जिम्मेदार मानते हो या फिर जो पेट्रियार्की होती है मतलब पितृत्व सत्ता उसे जिम्मेदार मानते हो?
पेट्रियार्की सत्ता ही धर्म से आती है।
अ, नहीं, लेकिन आजकल जो मतलब फेमिनिज्म का ये बोलबाला चल रहा है, जैसे कि ट्रू फेमिनिज्म, मतलब वैसे उसमें भी बहुत सारे कैटेगरी आ चुकी है आज, तो वो वो तो सिर्फ मतलब पेट्रियार्की को ही अ, पूरा अ, दोष डाल देती है।
देखें, हर कुरीति जो है ना, कुरीति जो है, अधर्म किसका होता है?
मतलब हम्म
धर्म हमेशा ही जो वो होता है, जो बाहुबली होता है, जो वहाँ का स्ट्रॉन्ग होता है, वो धर्म का एक तरह से ठेकेदार बन जाता है, वो धर्म को अपने फ़ायदे के लिए, अपने वर्चस्व के लिए इस्तेमाल करता है।
बनाने
तो जो पेट्रियार्की समाज है, पुरुष पुरुषवादी जो सत्ता है, हाँ, उसने जब कब्ज़ा किया तो उसने धर्म का इस्तेमाल किया महिलाओं को लगातार डाउन गिराने के लिए।
प्रदान। हाँ। जी।
तो आप देखें जितने धर्म के लेखक हैं, उस सब महिला को खूब नीचे गिराए हैं, जम के गिराए हैं। एक भी महिला क्यों नहीं मिलती है जिसने कोई रामायण लिखा हो, mahabharat लिखा हो, ये लिखा हो? भाई त्रिपिटक में बौद्धों की जो जातक कथाएँ हैं, उसमें अटकथाओं में थेरी गाथा आती है, वो पूरा महिलाओं ने ही लिख दिया। लेकिन ब्राह्मणिकल सिस्टम में एक भी ऐसी किताब नहीं आती है जो एक भी महिला ने लिखा हो। बुद्धिज़्म में आप देखें कि पूरा का पूरा उनका तारा बुद्धिज़्म आता है जिसमें महि महिला हाँ, महिला बोधिसत्व आ जाती हैं, उनकी बड़ी-बड़ी मूर्तियाँ मिलती हैं, उनके सर पे बुद्ध बने रहते हैं, उन्हीं को आज उठा-उठा के दुर्गा काली बना रहे हैं, वो सारा बुद्धिज़्म की देन है।
तारा देवी।
तो उनके यहाँ तो पूरा हर चीज़ सबूत मिल रहा है कि महिलाओं का भी हक है, उन्होंने तो इस पर फाइट की ना, दिया ना। वो तो बुद्ध के समय से फाइट हो गई थी।
जी।
उस समय का जो लोग थे, उस समय के जो महिलाओं को जिस तरह से दूर करते थे, उस पर तो लगातार फाइट हुई। अभी इसी mahabharat में श्रृंगी ऋषि जो है श्रृंगी ऋषि, उसका जब आप पढ़ेंगे तो उसका बाप जो है, वो श्रृंगी का जन्म दे देते हैं, बिना उसकी माता के ही जन्म दे देते हैं, हैं?
जी। हाँ।
हिरनी से उसका जन्म पैदा करवा देते हैं। और वो बंदा जो है मतलब सोच लीजिए बिना इन लोगों को ऐसा दिखाते हैं कि महिलाओं से ऋषियों को इतनी दुश्मनी थी कि उनको औरत की ही ज़रूरत नहीं पड़ती थी बच्चा पैदा करने के लिए। मनु जो है छींक देता है तो उससे इक्ष्वाकु पैदा हो जाता है, छींक से।
ये नहीं, ये सब तो मैंने आपसे अ, पहले सुना है। और अ, मेरा एक सवाल ये था कि जो अ, अ, हम गौतम बुद्ध को मानते हैं, तो इस अ, इन- इनसे इनके बारे में कहा जाता है कि इन्हें पीपल के पेड़ पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
हुँ। हुँ।
तो अ, मेरा एक अ, सवाल ये है, मतलब लॉजिकल है थोड़ा, कि अ, ऐसे ही अचानक मतलब ज्ञान की प्राप्ति कैसे हो सकती है?
हुँ।
मतलब अचानक कुछ भी ऐसे आ तो नहीं सकता, ये तो कोई एक चमत्कारिक रूप से बताना बताने जैसा हुआ।
मतलब अगर हमें कुछ भी अ,
ये कौन कहता है? सबसे पहला चीज़ है कि सवाल कौन करता है? ये सबसे बड़ा सवाल है।
नहीं, ये, अ, नहीं मतलब जनरली तो अ,
ये जो सवाल करता है, जनरली जो भी करता है, इसका हम बहुत बार उत्तर दिए हैं, पर सबसे पहले ये चेक करें कि सवाल कौन करता है? वो कितना बेवकूफ़ है, कितना ढपोर शंख है, जिस व्यक्ति को ये तक नहीं पता है कि वो व्यक्ति या उसके माता-पिता जाके पेड़ के नीचे बैठेंगे तो ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। हैं? एक साइंटिस्ट जो है उसने 6 साल 10 साल रिसर्च किया अपना, 8 साल 10 साल रिसर्च किया।
नहीं ऐसा नहीं। जी जी।
अब उस जिस दिन उसको नोबेल प्राइज़ मिलेगा, उस दिन कोई ढपोर संघ कहे कि देखो आ, ये गए थे ना, अभी हमने देखा इनको, ये गए थे वहाँ पे चर्च में गए थे या मस्जिद में गए थे या किसी मंदिर में भी घंटा बजा के या नारियल फोड़ के आए थे, अतले तुरंत इनको जो है वो नोबेल प्राइज़ मिल गया। अब ये बताइए कि कोई ऐसा क्लेम करे तो ये आप मान लेंगे?
हम्म हम्म, <laughs> नहीं नहीं उन- लेकिन अ, उन्हें भी जो नोबेल प्राइज मिलता है तो अ, उन्हें भी-
नहीं मानेंगे ना? तो यहाँ पे यहाँ पे यही बात है यहाँ पे यही बात है कि जब आप बात करते हैं पेड़ के नीचे पैदा वो मिल गया उनको, ज्ञान की प्राप्ति हो गई, तो आपको ये भी तो बात करनी पड़ेगी कि पेड़ के नीचे क्या वो जाके अचानक से बैठ गए तो प्राप्त हो गई, या कितने साल से वहाँ पे थे, करते क्या थे? इतने साल से वहाँ पे कर क्या रहे थे?
हाँ वो मुझे उसी सवाल का जवाब। हाँ
हाँ, तो यही तो बात करनी पड़ेगी ना। तो आप आर्कियोलॉजी उठाइए, आप आर्कियोलॉजी उठाएँगे तो आपको मिलेगा गंधारा शिल्प मिलेगा जो पाकिस्तान में है। वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा buddha की एक मूर्ति मिलेगी जिनमें केवल उनकी छाती की जो बाती है, यानी जो हड्डियाँ हैं, ढांचा, वो सिर्फ दिखेगा, शरीर में एक मांस नहीं दिखेंगे।
हाँ, वही बचे हुए।
ये सब आर्कियोलॉजी क्या दिखा रही है कि वो व्यक्ति जो है पेड़ के नीचे बैठ के ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई थी, बल्कि उस व्यक्ति ने अपने शरीर का एक मांस का लोथड़ा लोथड़ा कुर्बान कर दिया था उस ज्ञान को प्राप्त करने के लिए। ये कौन बातें कहेगा? तो जिस समाज के ढपोर शंख जो हैं, जो ये दावा करते हो कि पूजा पाठ करने से कोई भगवान ईश्वर आके उनकी मनचाही चीजें पूरी कर देगा, वही ना ढपोर शंख उनको बात करेगा कि पेड़ के नीचे बैठने से ज्ञान की प्राप्ति हो गई। आर्कियोलॉजी बोल रहा है कि उस व्यक्ति ने अपने खून का एक एक कतरा न्यौछावर कर दिया उस ज्ञान की प्राप्ति के लिए, उस चीज को सीखने के लिए। कहते हैं ना कि ये चीज हमको आसानी से नहीं मिली है, चप्पल घिसने पड़े हैं। उस व्यक्ति ने अपने शरीर की मांस का एक लोथड़ा लोथड़ा घिस दिया था। समझ रहे हैं? ये ढपोर संघ नैरेटिव कौन खड़ा किया कि पेड़ के नीचे बैठने से ज्ञान की प्राप्ति हो गई? आर्कियोलॉजी तो कुछ और कह रही है।
नहीं आजकल जो प्रचलन में जी।
नहीं, प्रचलन नहीं, आर्कियोलॉजी आप देखिए ना, जमीन से निकल तो रही है खुदाई से। ऐसा थोड़े है कि आज हम लोग अपने तरफ से बोल दे रहे हैं। जमीन के खुदाई से उनकी चीजें निकल रही है कि उन छह सालों में वो एक पैर पर कभी खड़े थे, कभी भूखे पेट रहे थे, शरीर के एक एक मांस के लोथड़े तक निकल दिए थे। उस व्यक्ति ने जिस ज्ञान को दुनिया को दिया, उसके लिए उसने अपना पूरा शरीर घिस दिया था कभी। तब जाके उन्होंने वो चीज पाई, वो वो नॉलेज पाई, वो ज्ञान पाया। आ, एक होता है ना कि एक रिसर्चर है, उसने रिसर्च को देने के लिए, जैसे आइंस्टीन थे, उनको जब रिसर्च था, उनकी वाइफ की क्या क्लेम था, पहली बीवी तलाक ले ली इस बात को कह के कि ये व्यक्ति एक बार घर में घुसता है तो पांच दिन बाहर ही नहीं निकलता है, खाना भी कहता है कि नीचे जो है नीचे से सरका दो, हम नहीं मिलेंगे, इसके साथ कौन रहेगा।
आइंस्टाइन पर तो ये भी आरोप लगाई थी उन्होंने, उनकी पत्नियों ने उनके मतलब रिसर्च पेपर चुराया वगैरह।
तो आ, नहीं, उनकी पत्नियों का उन्होंने चुराने का लगा है।
मतलब
पहली बीवी बहुत इंटेलिजेंट थी ना, थोड़ी-सी पैर से अपाहिज थी लेकिन बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट थी, तो उसका रिसर्च पेपर में उसने मदद की थी।
जी। उनकी अ, कुछ इक्वेशन की कैलकुलेशन भी शायद। हाँ हाँ।
हाँ, मदद की थी उसने, हेल्प की थी, लेकिन इन्होंने उसका नाम नहीं दिया, अकेले अपने नाम पे छपवा लिया। तो वो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप ये देखें कि बात यहाँ पे ये आ रही है ना कि ये जो नैरेटिव सेट कर रहा है, वो सही नैरेटिव क्यों नहीं सेट कर रहा है? भाई buddha भारत के हैं, आर्कियोलॉजी मिल रही है, आर्कियोलॉजी जब मिल रही है और जब सारे गव-, सारे सबूत आपके सामने हैं, फिर भी ये नैरेटिव की पेड़ के नीचे बैठने से ज्ञान की प्राप्ति हो गई, ये कौन खड़ा किया है आपको?
वो हमें पता
से, एस, ये नैरेटिव कौन सेट किया है?
नहीं उन्होंने जिन्होंने इनके बारे में
ये ऑफ कोर्स ये वही लोग, हाँ, ये वही लोग सेट किए हैं जो भारत के दुश्मन हैं, गद्दार हैं द-, दरअसल ये लोग, जिन्होंने भारत का एक्चुअल इतिहास मिटाने की कोशिश की है और लोगों के मन में यही सब पोगापंथी डालने की कोशिश की है, वो लोग हैं ये। ठीक है अ, संकेत, अब आपने काफी क्वेश्चन पूछ लिए, इससे, इससे ज्यादा मैं आपको अब नहीं समय दूंगा ना, आज काफी समय हो गया।
सर अ,
चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा, इसके बाद से रमेश गजभैया जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका रमेश जी। और फिर यहाँ पे फ्रीडम अननोन जो है वो लिखते हैं, तमिलनाडु में हर विलेज में लोगों ने काम खोला हुआ है, वहाँ सब काम करते हैं, लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन हो रही है, गवर्नमेंट हेल्प पीपल, पेरियार विचार। हाँ जी फ्रीडम अननोन, यही कारण है कि वहाँ पे जो प्रेजेंटेशन वो है, रिप्रेजेंटेशन है S C S T O B C का, वो मैंने देखा था फैक्ट्रियों में, कारखानों में, वो उस रेशियो के हिसाब से फिट है जो गवर्नमेंट देने की बात कही है। तो ये बहुत अच्छी पहल है तमिलनाडु की। और हरिपाल वर्मा जी लिखते हैं, ब्राह्मण बोला कि हम लोगों को लूट रहे हैं। हाँ, हाँ जी, बिल्कुल बोल के गया है। वही, वही तो मैं बोल रहा था कि वो अच्छा किया वो बोल के गए। हम लोग चाहते हैं कि वो सच बोले, हमको ऐसे लोगों से कोई बहस भी नहीं करनी ना, हम तो वो हम तो यही चाहते हैं कि सच बोले। वो तो आता है यहाँ झूठ बोलता है, तब हम लोग उसको एक्सपोज करना पड़ता है कि भाई तुम झूठ बोल रहे हो, जो सच ही बोल रहा है। तो वो हम चाहते थे ना कि वो सच बोल दे, लोग सुन ले, बस यही सी बात है। पंकज दोहरे जो हैं वो लिख रहे हैं कि सर क्या ऐसा हो सकता है कि mahabharat महायानियों ने लिखा हो, अगर यह सत्य है तो शायद आज का हिंदू कल का हीन, हीनयान हो। नहीं, हीनयान तो नहीं होता है, थेरवाद होता है। देखिए mahabharat जो है, mahabharat नहीं था, जातक कथाएं थीं और जातक कथाएं लिखी थी बौद्धों ने। ऐसी 123-122 जातक कथाएं जो हैं, जिनके अंशों को आप जोड़ तोड़ के मिलाएंगे तो आज का पूरा का पूरा जो mahabharat है वो आपको एक देखने को मिलेगा, जिसको कंपाइल करके और इन लोगों ने उसमें अश्लीलता डाली, अपना हर जगह ब्राह्मण ब्राह्मण घुसेड़ दिया, हर जगह दान पुण्य और वो अपना मतलब जो इनका ब्राह्मणवादी एजेंडा होता है वो कर दिया और तब इसको ले गए। चोरी भी इनकी पकड़ी जाती है। जैसे सम्राट अशोक जो हैं, अशोक को वृक्ष के तौर पे इन्होंने प्रयोग किया, अशोक वाटिका इस तरह का, ये शब्द इसमें मिलेगा, कई बार मिलेगा। फिर इनका वैतरणी नदी का यहाँ पोल खुलेगा। जब आप पढ़ेंगे तो वैतरणी नदी मिलेगी और वैतरणी नदी कहाँ बताई जाएगी? उड़ीसा में बताई जाएगी कि उड़ीसा में वैतरणी नदी है। लेकिन ये क्या हुआ ना कि जब इसको कंपाइल कर रहे थे ये लोग तो ये भूल गए, कई कहानियां भूल गए ये लोग कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। इन्होंने क्या किया, वैतरणी नदी जो इन्होंने जो पुराण है इनका, गरुड़ पुराण है, जिसमें लिख रखा है कि जब स्वर्ग कोई जाता है तो रास्ते में पड़ता है वैतरणी, और पशु का पूंछ पकड़ के, मतलब कि जो गाय आप दान किए रहोगे उसी का पूंछ पकड़ के जाओगे, ब्राह्मण को अगर दान किए हो तो। ये जो कहानी इन्होंने बुनी है, लेकिन mahabharat जब एडिट करते थे ये भूल गए हैं लोग कंसेप्ट, क्योंकि इन्होंने कहीं और से चुराई थी। अब वो सारे के सारे जमीनी लोग थे, ये आसमानी बनाने का प्रयास कर रहे थे। तो यहाँ पे जब पढ़ेंगे तो आप साफ-साफ इसी में आपको मिल जाएगा जो जहाँ पे सिंह ऋषि की बात आई है, सिंगी ऋषि की, वहीं के आगे के चैप्टर्स में आपको मिल जाएगा कि वो बताएगा कि उड़ीसा में ही वो एक नदी है जो वैतरणी नदी है और उसके किनारे युधिष्ठिर जाता है। समझ रहे हैं ना? वो धरती पर ही बताई गई है, आसमानी इन्होंने बाद में बताया बनाया है। यानी कि mahabharat की कहानी पहले जमीनी घटना थी जो काल्पनिक थी, जो बौद्ध ही जमीनी कहानी लिखते थे, इन्होंने उसको आसमानी बाद में बनाया है। और कुछ कुछ चीज भूल गए हैं जिसको आप पकड़ के आसानी से पकड़ सकते हैं। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे परशुराम जी का यहाँ पे सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे फ्लाइंग मोंक जो हैं वो क्या लिख रहे हैं, बुधोपेस्ट में मुझे एक हंगेरियन मिला था और उसने बताया कि उसने बुद्धिस्ट उपनिषद पढ़ लिए हैं। मैं तुरंत समझ गया कि इसे किसी ब्राह्मण ने अपनी किताबें बुद्धिज्म के नाम पे चिपका दी। खैर मैंने उसे समझा दिया। देखिए फ्लाइंग मोंक, बहुत खूबसूरत आपने यहाँ पे एक बात रखी है। ये सारे के सारे बताइए वहाँ पे, वहाँ के जो बुड-, बुडोपेस्ट का नाम ही बुद्ध के नाम पे रखा गया है। अब हंगेरियन को इन्होंने उपनिषद जो है बुद्धिस्ट के नाम पे पकड़ा दिए। ये सारे ब्राह्मण को पता है कि वहाँ के लोग, विदेश के लोग बुद्ध को ही जानते हैं, ये अपनी किताबें जो हैं buddha के नाम पे पकड़ा देते हैं। बिल्कुल सही कहा है आपने फ्लाइंग मोंक, आज भी यही कारोबार कर रहे हैं, कथा वाचते वाचते या बुद्ध का नाम लेना शुरू कर दे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देखें कौन आए हैं। ये कोई शौर्या आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी शौर्या, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हेलो।
हाँ जी, बताएँ।
हाँ जी, मेरा एक क्वेश्चन था सर।
हाँ, बोलिए।
एक मिनट। कि जैसे आप यहाँ डिबेट कर रहे हो, तो एक सनातन समीक्षा नाम एक सनातन समीक्षा नाम का है सर उस
हुँ। देखें, यहाँ पे डिबेट के लिए सबको बुलाया गया है, ओपन इनविटेशन है, आप भी आए हैं। कोई भी डिबेट के लिए जिसको भी आना है, सबको यहाँ पे ओपन इनविटेशन दिया गया है, जिसको भी आना है आ जाएँ। जिसको नहीं आना है उसका हम कुछ नहीं कर सकते, तो हमसे मत पूछिए कि कौन क्या कहाँ पे कर रहा है।
नहीं।
आप जो हैं जिसको भी लेकर आना है यहाँ पे ले आ जाइए, डिबेट हो जाएगी। अगर कोई आपको ऐसा लगता है कि जिसको किसी को भी ज्ञान है, थोड़ा-सा पढ़ा-लिखा व्यक्ति है, उसको लेकर आइए, यहाँ पे डिबेट होगी।
क्वेश्चन तो सुन ले भाई मेरे, क्वेश्चन तो सुन ले।
चल निकल ले यहाँ से, यहाँ पे चैनल प्रमोशन हो रहा है, हैं? चल निकल यहाँ से। आके अगर बात करनी है तो आप अपनी बात कीजिए ना। कौन यहाँ पे क्या रहा है, यहाँ पे आके प्रमोट करोगे तो यहाँ 1 मिनट ना टिकोगे, निकल ले फिर यहाँ से। हुँ। इतनी तमीज़ होनी चाहिए पहले कि जो व्यक्ति यहाँ पे आया है, आप आए हैं तो आप डिबेट करो ना। हंसुए की शादी में खुरपे की विवाह करोगे, फिर सोचोगे कि क्वेश्चन तेरा सुन लें हम, चल निकल यहाँ से। चले आगे बढ़ते हैं हम लोग। भाई कोई भी व्यक्ति हो, हमें नहीं पता है, रोड राह चलते हुए ना जाने कितने लोग जो हैं आते जाते हैं, कौन ऐरा गैरा नत्थू गैरा कौन क्या कर रहा है, उसे हमको क्या मतलब है। आप आए यहाँ पे, आप हमसे बात करना है तो हमसे बात करो। अगर कोई लगता है कि आपके दादा नाना चाचा मामा जीजा कोई भी हों जिनको थोड़ा सा ज्ञान है, उसको ले आओ, सीधी सी बात है। आके यहाँ पे फर्जी राग अलापोगे तो यहाँ पे मेरे पास थोड़े समय है इतना <clears throat> कि आपके पड़ोस में क्या चल रहा है उसकी बैठ के हम सुने। चलें आगे बढ़ते हैं, देखें अब कौन आए हुए हैं यहाँ पे। ये कोई हिंदू आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी हिंदू, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी हिंदू, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
सर आ रही है?
आवाज़ आ रही है, थोड़ा-सा आवाज़ आपकी कट रही है, बताइए क्या कहना चाहते हैं? अच्छा, ये तो भाग खड़े हुए हैं। भाई ऐसा मत कीजिए, आप लोग आते हैं और अच्छा आ गए।
प्रांतों में जैसे कि कलकत्ता में कलकत्ता में अगर ग्रंथ था और मुंबई में अलग अलग ग्रंथ महाराष्ट्र में जैसे कि सर अलग अलग ग्रंथ थे क्या?
हाँ बताइए। हाँ जी।
फॉलो होते थे अलग अलग ग्रंथ।
हाँ, हाँ, बत हाँ, बोलिए।
मैं ये कह रहा हूँ सर ये अलग अलग ग्रंथ फॉलो होते थे क्या सर?
हुँ, हुँ।
जब मैथ्रीन थी वो मदर इंडिया में लिखा हुआ है सर।
हुँ, हुँ।
कलकत्ता और महाराष्ट्र।
हाँ।
हेलो।
हाँ जी, बोलिए। आपकी साउंड थोड़ी अरे सब आ रही है, लेकिन आप बोल नहीं रहे हैं ना, चक्कर तो ये है।
सर आवाज़ नहीं आ रही है क्या मेरी?
आप थोड़ा आप आप थोड़ा-सा अपना साउंड कम कर लीजिए, आपकी साउंड बहुत ज़्यादा है। साउंड थोड़ा-सा कम कर लीजिए या माइक से थोड़ा-सा दूर हो जाइए, फिर अपनी बात रखिए।
सर माइक तो सर मेरा बहुत दूर है। अब अब सही आ रही है सर आवाज़?
अच्छा जी, लेकिन स अच्छा बोलिए, बोलिए क्या कहना चाहते हैं, बोलिए।
सर मैं ये कह रहा था मदर इंडिया।
बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रहा है। आपके तरफ से बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत आ रहा है, थोड़ा कम कर लीजिए।
तो सर मुझे थोड़ी देर बाद ले सर सर।
आ जाओ, थोड़ी देर बाद आप आना। अ, इतनी थोड़ी-सी तमीज़ करके आना चाहिए ना, कहीं से भी आ जाते लोग, ये भी नहीं प्रयास करते कि थोड़ा बैकग्राउंड साउंड करके आएँ। यहाँ पे इतने लोग देख रहे हैं, 1900 लोग देख रहे हैं और वो आके अपनी बैकग्राउंड नॉइज़ यहाँ सुनवा रहे हैं। हुँ। इतनी तो होनी चाहिए ना कि आएँ तो थोड़ा-सा फ्रेश होके आएँ, तैयार होके आइए ना फिर। चलें, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये कोई आए हुए हैं, अर्जुन चौधरी आए हैं। हाँ जी, बताएँ अर्जुन, क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी। हाँ जी, बताइए क्या कहना चाहते हैं?
तो मेरा नाम अर्जुन चौधरी नहीं है, मेरा नाम है ओम बागेश्वराय नमः।
अच्छा जी। बताइए क्या कहना चाहते हैं?
मेरी बात सुनो, आपको जीवन सफल करना है तो ये मंत्र याद कर लो और हगते हुए और मूतते हुए ये मंत्र सुबह शाम बोलना है।
अच्छा। कर करते हो क्या? हगते-मुतते यही मंत्र पढ़ते हो क्या?
नहीं, मैं तो मंत्र बना, अरे सर कैसी बात कर रहे हो, मंत्र मैंने बनाया, आपको आपको पढ़ना है।
हैं? नहीं, कर रहे होगे ना? तो हगते-मुतते तो पढ़ते होगे तभी तो कर रहे होगे ना?
हाँ मैं तो कर रहा हूँ, आपको नहीं करना है क्या?
अच्छा, आपके पिताजी आपके पिताजी और माताजी भी कर रहे होंगे फिर?
वो भी कर रहे हैं, पूरा खानदान कर रहा है मेरा।
अच्छा, पूरा खानदान हगते-मुतते यही काम करता है, पादते हुए भी करता होगा फिर तो।
राइट, राइट, बिल्कुल राइट।
हुँ। फ़ायदा क्या हुआ इससे? इससे क्या फ़ायदा?
इससे ये फायदा हुआ कि इससे फायदा ये हुआ, आज देखो भारत की हालत, भिखारी बना दिया। और ब्राह्मण मूत्र है, ब्राह्मण मूत्र है अ, सु- गरीबों के मुंह पे देखो कितना फायदा, इतना कम है लग रहा है आपको?
अच्छा, भिखारी बना दिए। अच्छा। हुँ। अच्छा जी।
नहीं देखा आपने वीडियो?
तो मतलब
अरे इतनी शक्ति नहीं देखी ब्राह्मण जाति, ब्राह्मण मूत्र है। और देखो बाहर तो देखो लोग रोटी नहीं चाहिए इनको, मंदिर चाहिए। ये बागेश्वराय नमक की तो शक्ति है।
हुँ।
रोटी नहीं चाहिए, मंदिर चाहिए।
हुँ।
रोड पे जाके पूछो आप कितने खुश है मेरे भगत। यार आप हद कर रहे हो, इतनी शक्तियां दी है।
अच्छा।
हाँ, और तो देखो इसको तो छोड़ो भी।
अ, अच्छा तो अच्छा एक चीज़ एक चीज़ बताएँ मुझे एक चीज़ मुझे बताएँ कि ये जो ओम बागेश्वराय नमः जो है, ये जो बागेश्वर जो है, ये भी तो हगता-मुतता होगा ना ये भी?
मोर- हाँ हाँ। हाँ,
हगने मूतने होगा।
हाँ हगते हुए। अरे गुरुजी मेरी बात सुनो।
ये भी यही मंत्र जपता है कि ये कुछ और मंत्र करता होगा?
अरे सर ये हगते हुए ही मंत्र बना है। जब वो गटर में बैठा था तो उसका दिमाग, आप बताओ गटर में रहता है ना, दिमाग शांत रहता ना आदमी।
नहीं, नहीं।
उसी टाइम उसने ये मंत्र बनाया गुरुजी ने और डाल दिया हमारे दिमाग में।
हुँ।
और आज देखो भारत तरक्की कर रहा है। आप हद करते हो, आपको तरक्की से नफरत है क्या, ये बताओ करना क्या था।
अच्छा क्या अच्छा कितना तरक्की किया है? अच्छा भारत कितना तरक्की किया है? मीडिया जो है उसका ग्लोबलाइज़ेशन में कितना स्थान है?
अरे मीडिया की बात छोड़ो, गरीबी में अरे सर नीचे नहीं लेके गए हम, पीछे नहीं लेके गए मंत्र पढ़ा पढ़ा के।
मीडिया का हंगर इंडेक्स में हंगर इंडेक्स में इंडिया का क्या स्थान है?
कितना पीछे चला गया पता है आप? अफ्रीका को पीछे छोड़ देंगे हम, गरीब रहेंगे हम।
हुँ।
हमें खाना नहीं चाहिए, हमें हमें चाहिए ओम बागेश्वराय नमः।
अच्छा।
हद करते हो यार आप।
अच्छा।
पढ़ो सुबह शाम, और अपने सभी अ, जो आपके सब्सक्राइबर हैं उन्हें भी पढ़ाओ।
अच्छा।
हमें खाना नहीं चाहिए, हमें ओम बागेश्वराय नमः चाहिए सर।
अच्छा।
देखो आप समझो।
नमा चाहिए। अच्छा, अच्छा ए- अच्छा एक एक चीज़ दिखाता हूँ मैं, एक रिपोर्ट आई है वो वो ज़रा थोड़ा उसको भी हम लोग देख लेते हैं।
हम्म, देखो मुझे पता है। अरे सर गुरुजी मैं देखता हूँ यार आपको यार, हद करते हो।
ये
मैं देख रहा हूँ रिपोर्ट। अरे मोदी जी ने अभी कल चंद्रयान लॉन्च नहीं किया, चंद्रमा पे जा रहे हैं यार हम।
हाँ।
धरती भी क्या करेंगे रे, क्या आपको हद हो गई यार, आप बात कैसे करते हो।
अ, ये ये जो है नहीं, नहीं, वो तो जलना ना जलना अलग बात है, पहले ये देख लेते हैं ना।
भारत से जलते हो क्या यार आप?
ये इकोनॉमिक टाइम्स है, ये लि- ये लिख रहा है
हम चंद्रमा पे रहेंगे अब। नहीं नहीं आप छोड़ो, देखो चंद्रमा पे रहेंगे और गंगा जल लेके गए हैं हम।
ये लिख रहा है
देखो गंगा जल डाल दिया है उपग्रह में, चंद्रमा पे ही रहेंगे अब।
अब वो तो हाँ, हाँ।
अब कोई दिक्कत नहीं है, पृथ्वी पर तो रहना ही नहीं।
अच्छा। अच्छा ठीक है, चंद्रमा पर रह लेंगे लेकिन कितने लोग रहेंगे चंद्रमा पे, हैं? ये तो कह रहा है कि इंडिया रैंक्स 107
ओम भागेश्वराय नमः और जय मोदी बोल रहा हूँ। हाँ दिखाओ दिखाओ क्या दिखा।
ये तो कह रहा है India ranks 107 on 2022 global hunger index behind Pakistan, Bangladesh and Nepal.
hmm hmm.
ये तो कह रहा है कि इंडिया जो है बिहाइंड पीछे चला गया पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल से भी। तो हम तो अपने पड़ोसी देशों से हंगर इंडेक्स में आगे निकल गए ना।
अरे हद करते हो यार,
हैं?
हमारी ये हमारी बराबरी इन बांग्लादेश नेपाल से कर रहे हो।
हुँ।
अरे यार हद हो गई, अफ्रीका से करो ना, अफ्रीका देश से तो आगे है हम। हद हो गई यार।
अ, नहीं अफ्रीक- अफ्रीका देश से आगे हैं तो ये ये बगल में जो पाकिस्तान और बांग्लादेश और जो नेपाल है, ये तो दिन-रात पाकिस्तान का नाम चलता है। कुछ लोग तो ऐसे हैं कि 2 मिनट में मतलब कि दो दो मिनट बिना पाकिस्तान का नाम लिए ना बात कर पाएँगे और आप अफ्रीका की बात कर रहे हैं।
नहीं ये तो अरे सर आप,
हुँ।
नहीं पाकिस्तान का नाम तो हम सिर्फ राजनीति में लेते हैं, आप हद हो गए यार, आप समझ ही नहीं रहे हो। पाकिस्तान का नाम हम राजनीति में और अपने पीछे के जो लोग खड़े हैं ना वोट लेने के लिए, इनके लिए यूज करते हैं। बाकी हम अफ्रीका से आगे हैं, आप कहीं देख लो, निकालो इंडेक्स, निकालो, सर्च करो गूगल, अफ्रीका से आगे हैं हम।
अरे तो ये ये तो दिखा ये तो ये ये दिखा तो रहा है।
पाकिस्तान और नेपाल का नाम हम सिर्फ वोट के लिए लेते हैं, आप समझ ही हद हो गई।
ये दिखा तो रहा है 107 ऑन 2022 2022 में 1007 रैंक मतलब 1007 रैंक आप समझ रहे हो?
आप तो सर हमें एक काम करो, आप देखो आप बहुत महान हो, आप मुझे लास्ट इंडेक्स बता दो, लास्ट कहाँ तक जाता है?
हुँ।
डेढ़ सौ तक, वन फिफ्टी तक है क्या लास्ट? वहां तक पहुंचना है, हमारा टारगेट है। संघर्ष कराना चाहते हैं हम भारतीय लोगों को, भूखा रख के संघर्ष कराएंगे।
ये पाकि पाकिस्तान का पाकिस्तान का बता रहा है पाकिस्तान का बता रहा है ये, पाकिस्तान का बता रहा है 99, बांग्लादेश का 84, नेपाल का 81 एंड श्रीलंका का 64 और हैव ऑल <laughs> और और सबसे ख़ास बात है कि 2021 में 116 देशों में 116 देश में 101 पे थे।
देखो मेरी बात सुनो, आप समझो। हाँ हाँ। अफ्रीका का दिखाओ ना, ये कहाँ डेवलप कंट्री का दिखाना, अफ्रीका का दिखाओ।
सिर्फ़ 116 देश में 101 में थे और 2020 में 94 प्लेस थे। अ, हम दिन-प्रतिदिन जो है हमारा देश तो भूखा होते जा रहा है भई। ये तो हंगर इंडेक्स ये बता रहा है।
अरे हिंदू ये व्रत है, व्रत करवा रहे हैं हम।
हुँ।
आपने व्रत, अरे यार आप सनातनी हो क्या हो?
हाँ।
सनातन धर्म में व्रत होते हैं, सोमवार का व्रत शिव जी के लिए, मंगलवार का व्रत वो बंदर और सॉरी हनुमान जी के लिए, बुधवार का व्रत वो पता नहीं कौन कौन से देवता है हमारे। अभी मैं रुको, मैं डायरी निकालता हूँ। तो आप समझो, मैं इनसे व्रत करा रहे हैं हम हिंदू धर्म में, समझो आप। यार आप हद हो गई, अब ये सनातन को नहीं समझ पा रहे हो, हद हो गई।
अच्छा ये कौन-सा वैसे ये कौन-सा व्र ये कौन-सा व्रत है वैसे?
अफ्रीका में दिखाओ ना। फास्ट है फास्ट, ये हमारे सनातन वेदों में लिखा हुआ है। इसको करने से है ना लिंग बड़ा होता है और अ, आदमी के बच्चे पैदा होते हैं ना, वो नपुंसक पैदा होते हैं। ये बहुत बड़ा व्रत है।
क्या बा क्या बात कर रहे हो?
आप अफ्रीका भी करो ना, तुलना करना है तो। बुरुंडी का निकालो लो, बुरुंडी का निकालो आप इंडेक्स।
अ, अच्छा। अ, निकाल रहे हैं निकाल रहे हैं।
आप यार हद कर रहे हो यार, पाकिस्तान से कहाँ हमारी तुलना कर रहे हो?
पू पूरा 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 लिस्ट ही अभी निकाल दे रहे हैं ना, पूरा।
पाकिस्तान बहुत डेवलप कंट्री है, कहाँ यार आप हद हो गई यार। पाकिस्तान नेपाल से तुलना कर रहे हो हमारी। ओम बागेश्वराय नमः पढ़ो सुबह शाम। हाँ निकालो निकालो निकालो।
नि निकाल निकाल रहा हूँ, पूर पूरा लिस्ट निकाल रहा हूँ ना, अभी अभी देख लेते हैं ना ये।
अभी तो और डेटा दिखाऊंगा मैं आपको भारत का, रुको।
हाँ, ये अभी निकाल लेते हैं ना पूरा। ये देखते हैं, ये रहा लिस्ट इनका। 1 मिनट इसको हटा दें पहले।
बुरुंडी से तो बहुत आगे हम।
अरे!
कहाँ आप भारत को, सनातन धर्म को बदनाम कर रहे हो आप।
आ
हद हो गई यार, भारत के नागरिक।
अच्छा, अच्छा। अभी अभी देखते हैं ना कितना सनातन धर्म है वो सब अभी अभी दिख जाएगा।
हाँ दिखाओ दिखाओ दिखाओ, हम भी देखना चाहते हैं क्या है।
हाँ, अभी दिखेगा। ये ये है सनातन ये है सनातन धर्म ये है सनातन धर्म।
दिन रात सुबह। देखो रुको, जूम करने दो मेरे को, दिखाना। हाँ।
ये south south east and south east Asia, ये देखिए।
और
ये है ये। तो यहाँ पे
अच्छा, अभी तो ये ये देशों से पीछे और जाना है हमें। ये देश अपने से ज्यादा खाना खा रहे हैं, इनसे भी गरीब होना है।
हाँ, यहाँ पे यहाँ पे इंडिया कहीं इंडिया दिख रहा है।
देखो यहाँ भी पैसा है यहाँ।
अच्छा हमसे हम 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 लोग आगे हैं भई, अफ़गानिस्तान से आगे हैं।
अरे यार ये कैसे हो रहा है रुको
अफ़गानिस्तान से तो हम ल- हमारे से तो गरीब है, तालिबानी जो है ना वो सब गरीब हैं हम लोगों से, उसके यहाँ ज़्यादा भूखे-नंगे लोग हैं।
रुको रुको, अरे रुको गुरुदेव, ओम बागेश्वराय नमः जपते रहो। पाँच साल में अगर पीछे नहीं गए ना, नाम बदल देना।
<chuckles>
ओम बागेश्वराय नमः सुबह शाम पढ़ो आप लोग। और मैं एक और उपाय बता रहा हूँ, एक और उपाय बता रहा हूँ बागेश्वराय के नाम के।
<chuckles> हुँ, हुँ।
सुबह शाम है ना, एक क्या करना है आपको, एक काला धागा लेना है और अपने लिंग के चारों तरफ लपेटना है एक सौ एक बार, समझ गए ना?
हुँ। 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 क्या बात क्या बात कर रहे हैं?
और फिर उसको, अरे ये लिखा हुआ है ग्रंथों में,
तो ये बागे- अच्छा ये बागेश्वर बागेश्वर तो बागेश्वर बाबा भी अपने लिंग पे लपेटता है क्या ये?
लपेटता है। अरे वो तो, अरे नहीं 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 सर, गलत बोल रहे हो, उसने शुद्धिकरण करा लिया, हम उसके भगत लपेटते हैं।
अच्छा। हुँ। सु- ये क्या होता है? शुद्धि शुद्धिकरण क्या होता है वैसे ये?
उसने तो शुद्धिकरण किया।
ये क्या होता है वैसे शुद्धिकरण क्या होता है?
शुद्धिकरण अपनी शारीरिक जो सांसारिक सुख है ना, उनसे मुक्ति पाने को शुद्धिकरण बोलते हैं, मतलब कटवा देना।
हाँ, हाँ। हमने तो हमने तो स- मतलब वो जो अ, वो जो बदनाम आश्रम में जो शुद्धिकरण था कि वो लिंग ही काट देता था, वही वाला क्या?
सीधी भाषा में बता रहा हूँ सर, देखो। हाँ बिल्कुल। अरे ये बदनाम वाली स्टोरी चुराए बागेश्वर बाबा से।
अच्छा। अच्छा।
कॉपीराइट क्लेम डलेगा, रुको, इन पे तो कॉपीराइट क्लेम डलेगा, पैसों पैसे देने पड़ेंगे इनमें।
क्या?
ये ये फिल्म इंडस्ट्री ना बिगाड़ रही है। इन्होंने फिल्म बनाई, बनाई नहीं उन्होंने, श्याम सिंह रॉय देखी आपने?
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
हमने देवदासियाँ बनाई कभी हिंदू धर्म में?
कहीं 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 ऐस- कहीं ऐसा तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि पब्लिक को दिखा दिया कि भई कटवा लिए हैं कटवा लिए हैं और इसी बहाने कोई पहुँच जाए और फिर पता चले कि उसके साथ कुछ गलत हो गया।
देवदासियाँ नहीं थी वो रंडी। और सॉरी सॉरी सर। अरे अरे धोती मत खोलो गुरुदेव, ऐसे क्या बात कर रहे हो, पागल हो गया, धोती खोल रहे हो, हद हो गई यार।
हुँ। <chuckles>
ये बात है, सिगरेट रहनी चाहिए। मेरी बात सुनो, ये सना ये क्या कर रहे हैं पता है, ये बॉलीवुड इंडस्ट्री चुरा रही है डाटा।
हाँ।
इन्होंने श्याम सिंह का रॉय मूवी बनाई, देवदासियाँ दिखाई, इनको क्या हक था भाई दिखाने की?
अच्छा। हुँ, हुँ।
मंदिरों में रखते हैं हम बीस बीस वाह लुगाइयाँ रखेंगे यार हमारी। सा- वो भगवान की सेवकाएँ है, बट वैसे अ, सेवकाएँ तो हमारी है, बट वैसे करवा देते हैं हम इधर उधर।
हुँ। अच्छा ई- अच्छा ये अच्छा ये बागेश्वर वाला जो है ये कैसे किसी के मन की बात कैसे जान लेता है मतलब?
हम्म, हाँ। मन की बात है क्या, आप बता दो कि आप, मैं आया हूँ, आप मेरे को बोलोगे कि बेटा तू मेहनत बहुत करता है, सफलता नहीं मिलती, तो मैं बोल दूँगा हाँ बाबा। अरे हद हो गई यार, इतनी सी बात कोई नहीं जान पाएगा। कितने जादूगर बेचारे सर्कस में नौटंकी कर करके मर गए, उनकी तो उनको तो आज तक कोई जय जयकार नहीं लगाया। बट ये सनातन धर्म है, सनातन धर्म से जो जुड़ गया ना, बस जय जयकार लगेगी।
हुँ।
अरे बागेश्वर बाबा को तो ये ये तुम्हारा साईं साईं बाबा था ना जो गरीबों की सेवा करता था, वो साला मोमडन था, खच्ची कर, सॉरी उसका वो खतना कर रखा था उसने, खतना किया हुआ था साईं बाबा का।
अब आ आपका अच्छा, अच्छा।
मेरे गुरुजी ने बोला है, बागेश्वर धाम ने बोला है गुरुजी ने।
क्या बात कर रहे हैं?
आपने नहीं सुना?
हम हमने तो सुना है हमने तो हमने तो सुना है हमने तो एक के बारे में ऐसा सुना था कि उसने भी अपना कटवा रखा था, लेकिन बाद में लेकिन बाद में खबर आई कि बाद में खबर आई कि प्रेग्नेंट हो गई उससे महिला कहीं।
अच्छा आप उसके भगत हो, भगत हो उसके। और राम जी के पांच बाप है, आपको ये नहीं पता? अरे मेरी बात नहीं गुरु जी, राम जी के पांच बाप है।
बाद में तो ऐसी खबर आई थी।
कौन सी?
एक एक का तो हमने भी सुना था।
हाँ।
जब जब समिट सम्मेलन हो रहा था पाकिस्तान के साथ तब एक बड़ा हाइलाइटेड हुआ था एक बाबा और वो भी बीच में आ रहा था और पता चला था कि उस वो उसे उसका तो है ही नहीं मतलब कि लिंग उसका वो कर दिया गया है, शुद्धिकरण हो गया है।
कौन? अच्छा।
बाद में पता चला कि उस पर कई महिलाओं ने आरोप लगा दिए हैं कि उसने प्रेग्नेंट किया है। ये सब कैसे हो जाता है कि ऊपर से शुद्धिकरण और नीचे-नीचे ये घटना भी आ जाती है।
अरे ये तो तो ये तो बाबा जी की शक्तियां है ना।
हुँ।
अब तुम तुम लोगों में और इन बाबा, हम इन हमारे गु- पूज्य गुरु जी में और आप तुम लोगों में यही फर्क रहे क्योंकि बाबा जी के पास एक लिंग नहीं है, बहुलिंगी है वो।
अच्छा। हुँ। अच्छा, ये सूर्य सूर्य वाला आरसी इ- ये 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 सूर्य सूर्य वाला।
एक लिंग कटवा दिया तो क्या हुआ, दो तीन लिंग और पड़ेंगे। हाँ।
अच्छा जी! बड़ा बड़ा ए वो बड़े लिंग तो ये लिंग
आप समझ यार, समझ ही नहीं सकते। तुम नहीं समझोगे सनातन धर्म की महिमा, तुम नहीं समझ पाओगे। तुम पढ़ ली ये चार अंग्रेजों की किताबें।
तो ये लिंग लिंग बाबा ना नाम रख दें? ये ये लिंगू बाबा ना नाम रख दें?
कौन सा?
लिंगू बाबा नाम ना रख दें?
नहीं नहीं नहीं, ओम बागेश्वराय नमः, ओम बागेश्वराय नमः सुबह शाम जाप होना चाहिए।
बहुत सारे लिंगों के स्वामी बाबा। अच्छा।
सुबह शाम जाप करो।
अच्छा जी।
आप अभी देखो सब।
हाँ। अच्छा ए ए 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट ज़रा यहाँ पे डाटा निकाला हूँ मैंने ट्वेन- ट्वेंटी नाइन पॉइंट हाँ, हाँ, 29.1 आया है इंडिया का और हमारे पड़ोसी देश अफ़गानिस्तान जो है, वो हमसे भी ज़्यादा भूखा-नंगा है, हम उससे ज़्यादा अच्छे हैं।
हाँ पूछो ना, पूछो, सवाल पूछो। हाँ हाँ पूछो।
वो अलग बात है कि हम जो हैं अ, पाकिस्तान, नेपाल और उन सबसे पीछे हैं, 2022 का जो डेटा है।
हाँ
अब 29.1 आते हैं, थोड़ा अफ्रीका के देशों से भी कंपेयर कर लेते हैं।
ला देंगे, ला देंगे, लिख के ले लो तुम।
अच्छा।
ये रिकॉर्डिंग कर लो, वैसे तो रिकॉर्डिंग करते हो तुम लोग, कर लो ये रिकॉर्डिंग।
ट्वे- ट्वेंटी 29 पॉइंट ये ये थोड़ा थोड़ा तू-तड़ाक नहीं चलता है।
पांच साल में अगर अगले पांच साल में अगर यहाँ नहीं पहुंचा दिया ना तो बागेश्वर की नमः नहीं करूंगा मैं।
थोड़ा यहाँ तू-तड़ाक नहीं चलता है। हाँ, 1 मिनट 1 मिनट।
हाँ अरे सॉरी गुरुदेव, आ, सब बराबर हमारे लिए, पूज्य गुरु जी आप भी और हमारे बागेश्वर बाबा भी।
हाँ। अब ये ए- एक मि- हाँ, हाँ, यहाँ पे यहाँ पे कुछ और डेटा है जैसे लैटिन अमेरिका के कैरेबियन ये जो देश हैं, इनके तो किसी का भी 29.1 नहीं है, ये तो 19 पॉइंट नौ न वो है 19.9 है, यानी कि ये सब देश जो हैं बहुत बहुत आगे हैं अ, और ये भूखे-नंगे देश नहीं हैं, ये अफ्रीका के देश हैं।
हाँ हाँ। अरे ये सनातन धर्म को छोड़ चुके हैं आगे, इसलिए निकल रहे हैं।
अरे! ये इसमें तो सूडान सूडान जो है सू- हम- हमसे आगे तो सिर्फ़ यहाँ पे ज़ाम्बिया है।
अब इनको खाना में चाहिए चिकन बिरयानी। अब तुम हिं- सनातनी लोगों को चिकन बिरयानी नहीं खिलानी मेरे को।
ज़ाम्बिया और मेडागास्कर है हमसे आगे अफ्रीकन देश में, ये सब तो हमसे पीछे हैं। ये तो
जाम्बिया को कौन ले गया आगे? अरे बाबा जी को वहां भेजना पड़ेगा, रुको।
अरे! ज़ाम्बिया ज़ाम्बिया हमसे पॉइंट 2 हम लोगों से 0.2% आगे है भूखे-नंगों में, ज़ाम्बिया।
रुको रुको। हम्म,
हमने ज़ाम्बिया को पीछे छोड़ दिया है और मेडागास्कर को छोड़ दिया है, ये 2 देश को।
देखो मेरी बात सुनो आप, ठीक है आपका नाम जो भी हो, देखो मेरी बात सुनो,
बाकी अफ्रीकी देश का तो हम नहीं छोड़ पाए, 2 देश को ज़रूर छोड़ दिए हैं।
हम्म।
गुरुदेव मेरी बात सुनो, ये डाटा वाटा हम नहीं जानते, हम सनातनी आदमी है। हम व्हाट्सएप यूनिट यूनिवर्सिटी से पढ़ते हैं और हमें चाहिए बाबा, चाहे वो आए राम रहीम हो, आसाराम बापू हो या बाबू।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, एक ई अच्छा, ए, ए, एक चीज बताओ मुझे।
हाँ हाँ।
अच्छा, एक एक चीज मुझे ये बता दो कि mahabharat में जो dropadi थी उनके पाँच पति, ये सही कंसेप्ट है?
हम्म, तो वो तो सामने के थे, दस पंद्रह पीछे के थे, वो पता है आपको? ये सनातन की पावर है।
क्या बात क्या बात कर रहे हैं?
वो वो सपोर्ट करती थी पंद्रह बीस पति। अरे हद हो गई यार, आप सनातन को ऐसे ही समझते हो?
मतलब पाँच, मान लीजिए पाँच बाबा हों, ऐसा हो सकता है कि पाँच बाबा हों, पाँचों की एक ही पत्नी हो, ये स्वीकार है?
अरे हद हो गई, सनातन का पावर है ये। सनातन की स्त्रियों का शक्तियाँ है ये, झेल सकती है वो। देखो इसका गलत मतलब मत निकालना, कहीं कॉपीराइट डाल दो कहीं हमारे बाबा।
क्या?
ये सनातन की शक्तियाँ है।
अच्छा।
जे अरे हद हो गई, हमारे पुराणों में लिखा हुआ है, पढ़ा नहीं आपने? पाँच पाँच थे और भीम, भीम आज भीम से आज के कितने लोगों का बराबरी कर सकते हो आप? एक भीम में कितने लोगों जितनी शक्ति थी बताओ आप? सौ लोगों जितनी शक्ति थी उसमें। अब बताओ कितने पति हुए? हद हो गई यार।
क्या बात कर रहे हो, उसमें तो दस हजार दस हजार हाथियों के बल के बराबर ताकत था कि सात हाथियों के बराबर ताकत था।
हाँ तो फिर सोचो इतने इतने देखो गलत आ, नारी जाति की हम यत्र नारेस्तु पूजते रमनते तत्र देवता, ये किसने बोला? हिंदू सनातन ने बोला ना। और वहीं पे हमें ना,
अरे तो इस इसमें पूज्यन्ते का मतलब क्या है? इसमें तो पूज्यन्ते का मतलब है कि किसी दहेज देने की बात चल रही है इसमें।
हम हम तो अरे गुरु जी मेरी बात सुनो, एक छोटा सा आपको एग्जांपल देता हूँ।
हाँ।
हम दस साल की हमारी लड़कियों की शादियाँ करते थे, किसी और धर्म में करने।
हाँ। हम्म हम्म।
दस साल की लड़की माँ बन सकती बन सकती है क्या? सनातन धर्म में बनती थी। बाकी फिर बाद में उनका क्या होता था वो हम देखते नहीं थे, क्योंकि हम भक्ति में रहते थे। बाकी बट दस साल के बनाते थे हम। सोचो कर सकते हो क्या? और कोई धर्म में कर सकते हैं क्या? बताओ। यार हद हो गई यार, सनातन धर्म के पीछे लगे हुए तुम लोग।
अरे तो ये ये आप आ, आपके यहाँ लिखा है ना ये ये दिखाता हूँ ना मैं आपके सनातन धर्म में ये आ, एट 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 चैप्टर है ना ये ये
लिखा हुआ है, लिखा हुआ क्या है, हमने तो देखा है। इसके ऊपर हमने टीवी सीरियल बनाया बालिका वधू, हमारे सनातन धर्म का प्रचार करने के लिए होती थी यार शादियाँ।
ये चैप्टर एट है।
दस साल की हमारी कन्या, हम हिंदू धर्म की सनातन धर्म की कन्याएँ, हिंदू सनातन धर्म की नारियाँ दस साल में है ना माएँ बनती थी।
दिख, दिखा देता हूँ आपके सनातन, आपका सनातन धर्म जो है क्या है दिखाता हूँ मैं, एक एक मिनट।
इतनी शक्ति किसी और जाति में हो सकती है क्या?
हाँ,
अब हो गई यार, आप डाटा ये।
ये परास पराशर स्मृति है, चैप्टर एट है, चैप्टर एट का छः सात आठ नौ इसमें कह रहा है आठ वर्ष की कन्या को गौरी और नौ वर्ष की कन्या को रोहिणी कहते हैं, और दस वर्ष की कन्या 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 ही कहलाती है, दस वर्ष की कन्या कन्या कहलाती है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है।
उसके उपरांत रजस्वला हो जाती है, मतलब कह रहा है दस साल के बाद रजस्वला हो जाती है।
हाँ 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 हाँ, समझ गया।
कन्या के कन्या के 12 वर्ष होने पर यदि कन्या का दान न किया जाए तो उस मनुष्य के पितर प्रत्येक महीने में उसके रज का पान करते हैं।
माहवारी वाला बता रहे हैं।
हैं?
बिल्कुल बिल्कुल सर।
और और आगे लिखा है कन्या को कन्या को जिसका विवाह न हुआ हो, रजस्वला हुई देखकर माता-पिता और बड़ा भाई इन तीनों नरक को जाते हैं।
हाँ अरे हद हो गई यार, आपको पता ही नहीं है।
हैं?
हाँ
और इसमें लिखा है जो ब्राह्मण आज्ञा अज्ञानता से मोहित होकर उस कन्या के साथ विवाह करता है तो वह वृषलीपति कहलाता है। मतलब लड़की का शादी तभी कर देना है जब उसका जब वो रजस्वला ना हो, मतलब उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल ना आया हो उससे पहले ही शादी कर देना है, 10 साल से पहले ही शादी कर देना है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ देखो ना सनातन की पावर, यही तो है सनातन की शक्ति। सनातनी महिलाओं की ताकत देखो, दस दस साल में माएँ बनती थी ये।
और और इसमें ये भी लिखा है इसमें ये भी लिखा है कि जो शादी कर लिया, अगर किसी लड़की का 10 साल से बड़ी लड़की से शादी कर लिया जिसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल उसका धम रज निकल रहा है, तो लिखा है कि उससे संपर्क करना उचित नहीं और
कर सकते हैं कोई और धर्म में कर सकते हैं। वैसे तो दस साल में मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू नहीं होता गुरुजी, आपको पता हो तो। दस साल में नहीं होता, बारह चौदह साल में होता है, बट हम तो उससे पहले ही कर देते थे।
नहीं।
ये ये देखो ना सनातन का पावर।
नहीं, इनने तो लिखा है ना इनने तो लिखा है कि 10 साल के बाद रजस्वला हो जाती है।
अरे मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू होने से पहले ही कर देते थे हम तो हमारी अ, बाल बच्चों को।
नहीं, नहीं, हम इनकी बात कर रहे हैं। हम इनकी बात कर रहे हैं ना, तो ये लिख रहे हैं जो शादी कर ले लिख रहे हैं कि जो शादी कर ले उसको पंक्ति से बाहर कर देने योग्य है, उसको मतलब देश निकाला की बात कहते हैं।
हाँ चलो चलो। चलो सॉरी, आपने तो आपने ये बोला। हाँ हाँ सही बात।
फिर आगे लिखता है जो ब्राह्मण एक रात्रि भी वृषली का सेवन करता है वह 3 वर्ष तक भिक्षान का भोजन करता हुआ गायत्री मंत्र के जपने से शुद्ध होता है। मतलब आप ये देख लीजिए, ये तो सीधे-सीधे कह दिया, ये तो कह दिया कि उस लड़की से भी शादी नहीं करना है और जो कर लिया उस लड़की से 10 साल के बाद की लड़की से, उसको तो 3 साल गायत्री मंत्र जप के शुद्ध होगा।
अच्छा।
मतलब आप ये बताओ, आपका तो धर्म ग्रंथ कह रहा है कि 10 साल से पहले ही शादी कर देना है, 10 साल के बाद अगर लड़की रजस्वला हो गई तो उसका भाई जो है, उसका पिता, बड़ा भाई, उसकी माता, तीनों नरक में जाते हैं। आ ये भी लिख दिया कि प्रत्येक महीने जो रज निकलेगा उ इ रज का पान करते हैं ये सब, फिर पूरा परिवार रज का पान करता है।
सर बिल्कुल बहुत अन्याय है हमारे हमारे धर्म में औरतों की जितनी इज्जत है ना, अब उठा के दिखा दो आपको।
इ इ बा- इ बागेश्वर बाबा इ बागेश्वर बाबा कभी अपने एथी से प्रचारित करते हैं, अपने मठ से कि हमारे धर्म में ही लिखा है।
हाँ। अरे कौन है बागेश्वर बाबा? बागेश्वर बाबा ने सनातन की जो पूरा विश्व बोल रहा है, अमेरिका खुद बोल रहा है, अमेरिका बोल रहा है यार बागेश्वर ये महापुरुष कहाँ से आ गए। यार आपको कुछ पता नहीं है यार, हद हो गई। सनातन धर्म की औरतों को यत्र नारेस्तु पूजयते रमनते तत्र देवता। दस दस साल की तो लड़कियां हमारी माएँ बन जाती थी। इतनी शक्ति है क्या किसी और धर्म में? और वो कौन सी आपने बताई ना अभी, वो mahabharat में पांच पांच पति थे उसके, और भीम ने तो शुरुआत ही उसे करती थी।
ये पढ़ती कब थी वैसे? अच्छा वैसे अच्छा वैसे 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 लड़कियाँ पढ़ने कब जाती थी?
अब
पढ़ने कब जानती थी जब 8 ही 9 साल में माँ बन जाती थी तो?
पढ़ने अरे बा- अरे भीड़ क्या बात कर रहे हो फटाके कोई यहाँ अंग्रेज थोड़ी बनाना है उनको, पहले अंग्रेज बना बना के बर्बाद कर दिया देश को यार, हो गई यार।
हुँ। मतलब महिला शिक्षा की बात नहीं है सनातन धर्म में।
हाँ, शिक्षा विक्षा कुछ नहीं होता पागल है।
महिला शिक्षा की।
शिक्षा में कुछ नहीं है, दीक्षा में है जो है, ये दीक्षा पान करो, शिक्षा में कुछ नहीं है। दीक्षा समझते हो ना, भीख मांगने में। हिंद सनातन धर्म का मेन पर्पज है भीख मांगो। अबे हमारे ब्राह्मण पूरे भीख मांग मांग के पैदा हो यार, हद हो गए यार, आपको पता नहीं है। बागेश्वर बाबा का खुद वीडियो नहीं देखा आपने? हमें दान दो, हमें वो गोना, अरे हमारे गुरुजी है यार, हद हो गई यार।
वो तो बुलडोज़र वो तो बुलडोज़र खरीदने के लिए पैसा माँगता है, कहता है कि हमको बुलडोज़र क- खरीदना है, हमको लोगों के घर पे चढ़ाना है बुलडोज़र।
तो भीख दो ना तुम, अरे आप लोग भीख दो ना उसको, बुलडोजर लेगा वो। अब बता, बुलडोजर से ऐसा नहीं है वो कि तुम्हारे मकान ढाएगा, बुलडोजर से खुदाई करनी है उसको।
हुँ।
गांव में थोड़ा नाली का कार्य रुका हुआ है ना, उसके लिए मांग रहा है।
हुँ।
तुम यार उल्टा मतलब निकालते हो, हद हो गई। पूरा सनातन का मजाक बना रखते हो।
बुलडोज़र से कौन-सी नाली सफाई होती है? या बुलडोज़र से कौन-सी नाली सफाई होती है?
हाँ नाली खोदेगा वो, नालियां है ही नहीं वो। एमपी से है, एमपी की क्या कंडीशन है देख लो जाके, वहां पे क्या कंडीशन है। वहां पे नालियां नहीं है तो वो बोल रहा है बुलडोजर से खोद लूंगा। अब बेचारे के पास, अब अभी तुम, अभी आप ये बताओ मेरे को, आज आज राजा कौन है?
अच्छा, हमने सुना है कि बागेश्वर जो है रावण से बात कर लेता है। हमने तो सुना है कि बागेश्वर जो है वो रावण से भी बात कर लेता है।
हाँ बिल्कुल, अभी कल परसों, कल परसों हम गए थे उसकी खता में, बात हुई थी कॉल पे हमारे सामने। बस हमको रावण की आवाज नहीं आई, बाकी रावण की आवाज हमें नहीं आई, बट बात हुई थी हमारे सामने।
क्या बात कर रहे हैं?
और बिल्कुल रावण ने बोला।
अच्छा। हुँ।
पर ये चीज है, बाबा को ये फिल्में पसंद नहीं है, ये बनाते हो ना तुम लोग, राम वो हम्म, गधा क्या बोलते हैं, आग तेरे बाप की, ये पसंद नहीं है।
हुँ।
भाई बाबा कुछ ही बोल सकते हैं रावण के बारे में।
अच्छा।
बे- रावण को वेल्डिंग करते भी।
अ, बाबा तो दिन-रात ठठरी- ठठरी बाँधने की बात करता है, दिन-रात ठठरी-ठठरी करते रहता है बाबा तो।
अरे ये शक्तियां है बाबा की, टटरी बांध दे और आपकी देखो उसके चक्कर में मत आ जाना। ओम बागेश्वराय नमः सुबह शाम जप करो। बच्चों को अगर आपने पढ़ने भेज दिया अपनों को इस चैनल पर।
अच्छा, बाबा जो है मान लेते हैं कि बाबा जो है अपना प्रवचन दे रहा है, उसी समय उसका फ़ॉल्ट निकल गया, तो वो तो पहले यही बोलता होगा कि ओम बागेश्वराय नमः।
नहीं, हाँ बिल्कुल, 200 साल अंग्रेजों से, अरे यार 200 साल अंग्रेजों तक झुके रहे सामने इंडिया, भारतीय, हम भारतीय झुके रहे, बागेश्वराय नमः करते रहे, तब तुम्हारे मुंह से एक शब्द नहीं निकला।
हुँ।
अभी तुम लोगों की बहुत बोली निकल रही है, अभी तुम्हें क्या जोर आ रहा है?
हुँ। हुँ।
तुम सब भाजपा के, भाजपा को गिराना चाह रहे हो ना, है ना, यही बात है ना। 200 साल जब अंग्रेजों के सामने झुके रहे, राम राम करते रहे, तब तो तुम्हारी आवाज नहीं निकली, तब क्या हो गया था आपको? तू नहीं बोल रहा, मतलब ये सबके लिए है, ठीक है।
हाँ, कोई कोई बात नहीं कोई बात नहीं। तो बागेश्वर बाबा जो है इसके पूर्वज जो है जब मुगल आए थे, जब अंग्रेज़ आए थे, तो इसके पूर्वज लोग क्या कर रहे थे उस समय?
तब तो मंदिर में थे ना, अगरबत्ती नारियल जला रहे थे ना।
हाँ।
तब तब इनके जो है तब इनके बागेश्वर जो है जाके उनसे लड़ने नहीं गए।
घंटा यार, हम लड़ेंगे या हमारे देवता लड़ेंगे? गदा है हनु- हमारे हनुमान जी की गदा में इतना वजन है जितना पाकिस्तान की पूरी जमीन में नहीं है। बट वो हनुमान जी क्या है उस टाइम गदा की रिपेयरिंग कर रहे थे।
तो लड़ने काहे नहीं गए? मु जब मुगल जो है जब मुगल शादी कर रहा था, जब मुगल जो है भारतीय लड़कियों से शादी कर कर रहा था, पूरे उसके हरम भरे पड़े हुए थे, तब ये सारे देवी-देवता आई, ये बाबा ढाबा, तीन पजामा ये सब क्या कर रहे थे उस समय?
अभी टाइम नहीं है उनके पास, अभी आएंगे वो। अरे प्रोग्राम में थे, आप लोग नहीं जाते हो प्रोग्राम में शादी ब्याह में, इनके भी प्रोग्राम थे।
हुँ।
हदों के यार, प्रोग्राम में देवता नहीं जा सकते, इनका प्रोग्राम थोड़ा लंबा चलता है यार।
ठीक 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 है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओम बागेश्वराय।
अब इंसानों का प्रोग्राम एक दो दिन का होता
ठीक है, ओम ओम बागेश्वराय, ठीक है, चलें फिर, ओके। आपने बहुत अच्छा आपने बागेश्वर का यहाँ पे पोल पट्टी एक तरह से खोल दिया है, चलें फिर। अच्छा आपने सुना दिया, हमें इसमें कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, यहाँ पे दलित विजय वाथोर जी का यहाँ सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे मनोज कुमार जो हैं ये लिखते हैं, क्या डसा है सर इन्होंने बागेश्वर पाखंडी को। आ, आने दीजिए, बोलने दीजिए ना। नीरज भाई जी का यहाँ सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका नीरज भाई। चले आगे बढ़ते हैं, देखें और कोई डिबेट के लिए आए हों तो भाई बता दीजिए, उनको ले लिया जाएगा। यहाँ पे जो कोई भी डिबेट के लिए कोई आया हो, यहाँ पे कोई कृष्ण भक्त आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी कृष्ण भक्त, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
सर अभी जो आप दो मिनट पहले रिपोर्ट निकाले थे भारत माता के बारे में, एक बार फिर से निकालिएगा सर भारत के बारे में। कहाँ सर, मतलब सर यही बताने आया हूँ भारत कितना डेवलप किया है।
अच्छा, ओके ओके। ये ये रिपोर्ट था ग्लोबल हंगर इंडेक्स का।
जी। जी निकालिएगा एक बार ग्लोबल हंगर इंडेक्स।
ये लीजिए आपका ग्लोबल हंगर इंडेक्स। हाँ जी।
हाँ तो इसमें क्या बताइए।
क्या दिख रहा है आपको बता दीजिए। ये अफ्रीका की कंट्री है और अफ्रीका की कंट्री में रेटिंग दिया गया है, जिसका जितना हाई होगा उतना ही समझिए कि वो बेकार देश है, वहाँ पे उतनी गरीबी है, भूखमरी है, लोग जो हैं उतना ज़्यादा वहाँ पे भूखे नंगे लोग हैं एक तरह से।
हाँ। जी।
तो यहाँ पे 29.3 है जाम्बिया का, जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं।
जी।
2022 का ये डेटा है ग्लोबल हंगर इंडेक्स का, तो 29.3 है जाम्बिया का, इससे आगे है मेडागास्कर 38.7, लेकिन 29.3 से नीचे जो है सूडान है, इससे बाकी सब नीचे हैं। इसी तरह से याद रखिएगा डेटा 29.3 जाम्बिया का है। फिर इसके बाद से इसके नीचे जो आया है डेटा ये साउथ अमेरिका का है, तो इसमें कोई भी सब 19.9 मैक्सिमम गया है वेनेजुएला का। फिर यहाँ पे सेंट्रल अमेरिका एंड कैरेबियन, तो इसमें एक ही देश आ, एक ही देश है हैती, जिसका 32.7 है, बाकी सबका 18.8 ये नीचे ही है।
इसके बाद से नीचे South East and South South East Asia है।
sir लेकिन sir hello.
ए, ए, बता दूँ मैं, क्लियर कर दूँ। यहाँ पे South East and South East Asia है, इसमें 29.1 है इंडिया।
Yes sir.
इससे आगे दो देश हैं, अफगानिस्तान और तैमूर अ, लेस्ट लेस्टे, ये हैं दो। तो हंगर इंडेक्स ये बता रहा है कि इंडिया का जो रैंक है बहुत बुरा है और जितने भी जो दुनिया के बहुत बेकार से बेकार देश हैं उनके जैसा है यहाँ पे हंगर इंडेक्स, यानी लोग यहाँ के बहुत भूखे नंगे। आप बताइए क्या कहना चाहते हैं आप?
सर लेकिन इस डेटा को तो इंडियन गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दिया था, ये आपको आ, पता तो होगा।
भाई ये बताइए कि कोई इंडिविजुअल देश डेटा को रिजेक्ट कर देगा तो इससे हम लोगों को क्या फर्क पड़ता है? दुनिया तो यही मान रही है ना।
नहीं सर, दुनिया मतलब मान लीजिए कोई अगर ये डेटा किसी किसी प्राइवेट सर्वे ग्रुप के द्वारा दिया दिखाया गया है।
आ, आ, अच्छा ये बताइए, आप जिस कंप्यूटर से, अच्छा एक चीज बताइए मुझे, ए, एक चीज मुझे ये बताइए, आपने विमान शास्त्र का नाम सुना है?
यस सर। नहीं सर, विमान साहब मतलब एरोनॉटिक्स के बारे में बात कर रहे हैं आप?
हाँ, विमान शास्त्र, वैमानिका शास्त्र का नाम सुना है आपने?
नहीं सर, मैंने नहीं सुना।
अच्छा, आपने ऐसा सुना है कि परमाणु का खोज किसने कर दिया था, अणु का खोज किसने कर दिया था, बिजली का खोज अगस्त मुनि ने कर दिया था, ये सब सुना है आपने?
नहीं सर, उतना इंटरेस्टेड नहीं है सब टॉपिक में, लेकिन मेरा जो सवाल था सर कि ये
नहीं नहीं, इंटरेस्टेड की बात नहीं, आप सुन लीजिए, मेरी बात पहले सुन लीजिए।
हम बोलिए सर, बोलिए।
तो भारत स- भारत से ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने क्लेम किया है कि हमारे यहाँ वैमानिका शास्त्र थी, जैसे दयानंद सरस्वती भी ऐसे बात लिखते हैं, इसी तरह से सारे आर्य समाजी भी लिखते हैं, इसी तरह से बहुत सारे लोग लिखते हैं कि इनके यहाँ कोई एक तलपड़े था, उसने विमान भी उड़ा दिया था 1885 में, राइट ब्रदर से पहले। तो आप क्लेम किसने उड़ा दिया था?
वो तो रामायण में भी उड़ा दिया था सर। रामायण में रावण ने भी उड़ा दिया था सर।
हाँ, रामायण में रावण ने भी उड़ा दिया था, तो ये क्लेम है ना।
Yes sir. Yes sir.
अब कोई ये दावा करे अब कोई ये दावा करे कि भाई ये जो डेटा है हमारे यहाँ, आप जो विमान बनाए हो हम आपके विमान को मानते ही नहीं है। हमारे तो ऋषि मुनि बहुत पहले से विमान उड़ाते आए हैं, हमारे तो अगस्त मुनि पहले से बिजली अना बना के रखे हुए हैं, हमारे यहाँ तो अ, कनाड जो है अणु परमाणु खोज करके बैठे हुए हैं, तो हम आपके विदेश का किसी भी डेटा को मानने से इनकार करते हैं। तो वो उनकी बात मान ली जाएगी या जो ग्लोबल होगा वही मानी जाएगी?
नहीं सर, ये आपकी ये, ये आपकी बात सही है, मैं मैं भी ये आपकी बात मान रहा हूँ।
हम्म।
तो ये जो बता रहे इंडियंस बता रहे कि हमने ये कर दिया वो कर दिया, इसका कोई सोर्स नहीं है, जिसको रिजेक्ट किया जा सकता है।
हम्म।
तो जैसे कि इंडिया एक बड़ा देश है, तो यहाँ पे एक बड़े लेवल पे सर्वे की जरूरत है। तो ऐसे मतलब दो चार लोग को, लोगों से पूछ के तो नहीं बताया जा सकता कि इंडिया का ग्लोबल हंगर इंडेक्स लेवल पे क्या स्थान है।
हम्म।
2-4 ल- नहीं, ये आप कैसे तय कर ले रहे हैं कि अ, 2-4 लोगों से पूछा गया होगा, वो ग्लोबल है ना, वो तो पूरा वो किया होगा ना उसका, सर्वे किया होगा ना उसने। पूरे दुनिया का सर्वे किया होगा, ऐसा थोड़ा है कि सिर्फ़ भारत का वो करके छोड़ दिया होगा, ऐसा तो नहीं हुआ होगा ना?
नहीं सर्वे अगर हुआ है सर मतलब सर्वे हुआ है ठीक है लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी यही बताई है कि ये जो सर्वे हुआ है ग्राउंड लेवल की रियलिटीज बिल्कुल अलग है।
हुँ।
मतलब जो ग्राउंड रियलिटी हाँ आप गूगल कर सकते हैं बहुत सारे आर्टिकल इस पे पब्लिश हुए हैं।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, अच्छा ये ये बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश्ड हुए हैं, तो एक दूसरा डेटा दिखा देते हैं। इस डेटा को हटा देते हैं, एक एक दूसरा डेटा भी Share कर देते हैं।
यस सर जी sir.
एक ये डेटा है भारत का 1 मिनट कहाँ गया ये? हुँ, ये भी ग्लोबल इंडेक्स है, इसको भी देख लेते हैं ना।
Yes sir.
अ, हाँ, ये ग्लोबल इंडेक्स देखिए, ये तो टाइम्स ऑफ इंडिया ने छापा है।
Yes sir. Yes सर यस सर ये ये देखा ये देखा था मैंने सर कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स ये जो मीडिया का है इसका जो रैंक है इस बार फिर ड्रॉप हुआ है।
क्या लिखा है इसमें? हुँ।
मतलब कि फ्रीडम फ्रीडम जो है मीडिया का वो गिरते जा रहा है। ये इस बात को तो मैं भी एक्सेप्ट कर रहा हूँ सर।
एक्सेप्ट कर रहे हैं ना? तो यहाँ पे अब अब ये बताइए कि India slips in world press freedom index ranks 161 out of 180 countries.
जी बिल्कुल सर ये
अब ये बताइए कि अ, अगर मीडिया ग्लोबल इंडेक्स में तो ये भी नीचे है, इसको भी ख़ारिज कर दीजिए, कहिए कि नहीं हमारे हमारे यहाँ तो मीडिया को बहुत स्वतंत्रता दी गई है, हमारे यहाँ तो किसी का ना पेज ब्लॉक होता है, ना किसी मीडिया को दबाया गिराया जाता है।
नहीं सर वै, वैसा कोई बात नहीं है।
हाँ, तो आप देखिए ना, अब इस इसका रिपोर्टिंग जो है कैसे किया होगा?
वैसा कुछ कोई बात नहीं है।
बिना सर्वे के थोड़े किया होगा।
देखिए सर देखिए भारत में वन पॉइंट फोर बिलियन लोग हैं तो अब वन पॉइंट फोर बिलियन लोगों में से ये, ये
हुँ। चाइना का भी किया है ना उसने, उसने चाइना का भी दिखाया है ना उसने।
हाँ तो चाइना
हाँ, बोलिए।
हाँ तो चाइना का भी दिखा वो एक बात बताइए सर चाइना डेटा जो होता है चाइना मतलब चाइना में फ्रीडम ही कितना आपको वहाँ सर्वे करने आपको क्या फ्रीडम ही मिलता है वहाँ पे?
हुँ। तो भारत में भी वही चीज़ लागू होता है ना कि भारत में कौन-सा फ्रीडम मिल गया फिर?
चाइना का सर आप वही देख सकते हैं जो चाइना आपको दिखाना चाहती है।
तो भारत ने भी वही चीज़ क्यों नहीं दिखाया, जो वो दिखाना चाहती है?
भारत में डेमोक्रेसी है सर भारत में डेमोक्रेसी है यहाँ पे इंडिया के इंडिया में यस चाइना में डेमोक्रेसी नहीं है सर सुनिए।
अ, अच्छा भारत में डेमोक्रेसी है, बाकी जगह डेमोक्रेसी नहीं है। अच्छा अच्छा इसमें इसमें चाइना का रैंक कितना है?
इंडिया में सर
मीडिया में मीडिया में चाइना का रैंक कितना है? भारत से पीछे होगा फिर तो।
सर उसका तो मुझे जानकारी नहीं है लेकिन आ, मेरा जो बात है मैं ये बता रहा हूँ इंडिया जो है एक डेमोक्रेटिक कंट्री इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ आप इंडियन गवर्नमेंट तक पे केस कर सकते हैं।
हाँ।
तो इंडिया इंडिया का बात अलग है चाइना का केस अलग है सर।
नहीं, यहाँ यहाँ पे जो है चाइना का रैंक जो है इंडिया से पीछे होगा ना फिर?
देख देख लीजिए सर, आपके आगे खुला हुआ तो है।
100 हाँ, एक कितना है इसका 179 है ना यहाँ पे?
Yes sir.
तो इसका देखिए मीडिया का वहाँ पे नहीं छूट है, तो ई काहे नहीं चाइना ने फिर दिखा दिया उसको कि हमारा जो रैंक है अ, मीडिया का जो है वो वो वही काहे नहीं दिखा दिया कि हमारा यहाँ बड़ा अच्छा है फिर? ये तो बोल रहा है कि चाइना में मीडिया को फ्रीडम इंडिया से भी खराब है।
मतलब सर चाइना चाइना ये कहाँ एक्सेप्ट, चाइना ये कहाँ क्लेम कर रहा है सर कि मेरे यहाँ जो है मीडिया को फ्रीडम नहीं मिल रहा।
हुँ।
चाइना तो ये कभी क्लेम ही नहीं कर रहा। चाइना दिखाता भी वही है जो चाइनीज गवर्नमेंट को पसंद आती है।
नहीं, नहीं, ए आप सुने यहाँ पे ए 1 मिनट यहाँ पे सुने।
रिसेंटली सर, हेलो सर सुनिए मेरी बात सुनिए सर।
नहीं, नहीं, ए 1 मिनट 1 मिनट। अच्छा सुनिए, आप ही सुनाइए पहले, सुनाइए।
रिसेंटली जैक मा ने रिसेंटली जैक मा ने कुछ बोला था। जैक मा को जानते हैं सर, रिसेंटली कुछ दिन पहले वो एशिया के सबसे अमीर आदमी थे। तो उन्होंने कुछ चाइनीज गवर्नमेंट के रिलेटेड बोल दिया था, वो कई महीनों तक लापता है, अभी भी सही से उनकी जानकारी नहीं है।
हुँ, हुँ।
तो उसको शायद चाइना छोड़ना पड़ा, अभी चाइना में भी नहीं है। तो फ्रीडम वो थोड़ी है सर, उसका चाइना का बात ही क्या करना।
हुँ। अरे तो चाइना की बात नहीं करनी है तो ये तो वो है ना कि अगर हंगर इंडेक्स में बेहतर दिखा रहा है चाइना को, तो फिर ये इसमें मीडिया में काहे खराब दिखा रहा है?
बेहतर कहाँ है सर, इंडिया से इंडिया से कुछ ठीक है सर, बेहतर कहाँ है
नहीं, नहीं, इंडिया से बहुत बेहतर है हंगर इंडेक्स में चाइना। हंगर इंडेक्स में चाइना बहुत अब अमेरिका के देशों से बेहतर है।
सर? पा, पाकिस्तान को भी सर बेहतर दिखा रहा है, आप क्या कहना चाह रहे हैं?
अरे एक 1 मिनट 1 मिनट। अरे तो पाकिस्तान को बेहतर दिखा रहा है, वो किस पर्पज़ से दिखा रहा है? रेशियो दिखाता है ना जनसंख्या के हिसाब से रेशियो। मान लीजिए कि पाकिस्तान की जनसंख्या कितनी है?
वहाँ आटा के लिए
पाकिस्तान की जनसंख्या कितनी है?
पाकिस्तान पाकिस्तान की जनसंख्या सर सही से मुझे याद नहीं, लेकिन रैंक उसका फोर्थ है सर, फोर्थ या फिफ्थ है वर्ल्ड में।
नहीं, 4th 5th से नहीं मतलब है ना, उसकी जनसंख्या 27 या 28 करोड़ है, ऐसे है।
हम्म।
और और सन 2000 में उसकी जनसंख्या भारत के मुस्लिमों से भी कम थी। पता है ना उसकी?
हाँ।
उसने अब जनसंख्या बढ़ाई है।
हाँ।
तो उसकी जनसंख्या जो है सोचिए कि 27-28 करोड़ है, भारत की 140 करोड़ है। नेपाल जो देश है, बांग्ला जो देश है, श्रीलंका जैसे देश जो छोटे-छोटे देश हैं, इनका भी ये भी तो छोटे देश हैं लेकिन इनका हंगर इंडेक्स भारत से इम्प्रूव है, जनसंख्या का रेशियो आएगा ना। अफ़गानिस्तान भी तो बगल में है, उसकी भी तो जनसंख्या कम है, लेकिन उसका हंगर इंडेक्स भारत से भी खराब है। वहाँ पे ज़्यादा भूखे-नंगे लोग हैं ना वहाँ पे।
लेकिन सर, यस सर, लेकिन देखा जाए तो सर इंडिया जो है एक फूड सेल्फ सफिशिएंट कंट्री है, इसका मतलब इंडिया उतना ग्रो कर पा रहा।
हुँ। उ ये नहीं मतलब होता है ना। देखें देखें, ये बताइए कि सारे संसाधन पर ब्राह्मणिकल सिस्टम का कब्ज़ा है कि नहीं है?
तो फिर सर ये ये भी
पहले ये बताइए।
ये सर ये
सारे सिस्टम पर जितने प्रोफ़ेसर हैं, जितने नौकरशाह हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, इन सब पर तो ब्राह्मणिकल सिस्टम का कब्ज़ा है। वो धनी है ना, उनके धनी होने से बाकी देश की जनता थोड़े धनी हो गई।
यस सर।
नहीं सर वो बात नहीं मतलब
उनके धनी होने से भारत की कुछ जातियों के पास सारे संसाधन होने से देश के बाकी के अन्य जातियाँ थोड़े धनी हो गई।
नहीं सर लेकिन जो बिलो पॉवर्टी लाइन बिलो पॉवर्टी लाइन के सर जितने भी आदमी है गवर्नमेंट उनको दे, उनको दे तो रही है मतलब सप्लाई तो मिल ही रहा है राशन मिल ही रहा है।
हुँ। हुँ। क्या क्या दे रही है क्या दे रही है? बताइए तो ज़रा हमें, क्या दे रही है?
राशन मिल रहा है ना सर गवर्नमेंट की तरफ से।
राशन पकाएँगे किस पे राशन पकाएँगे किस पे?
सर राशन पकाए ये थोड़ी है कि राशन पकाने के पका
अच्छा अच्छा राशन पका-पकाया दे रही है? बना हुआ पैकेज दे रही है खाने के लिए?
पकाए।
हाँ।
अब सर अब सर ऐसा तो कोई नहीं पका भी नहीं सकता है। हाँ होगा दो चार परसेंट होगा वो अलग बात है वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में चला गया।
हुँ। किस चीज़ पे पकाएगा? नहीं कि किस चीज़ पे पकाएगा? बताइए ना मुझे, किस चीज़ पे पकाएगा?
सर इसका सर्वे तो अभी तक नहीं हुआ है कि इंडिया में कितने परसेंट लोग हैं जो खाना भी नहीं पका सकते तो इस पे इस इसके रिलेटेड तो कुछ नहीं कर सकते।
भई आप एक एक सर्वे है, ये मैं आपको दिखाता हूँ, इसको ज़रा देखिए, इंडिया की पर डे जो इनकम पर डे इनकम जो है वो कितनी है?
यस सर दिखाइए। Per capita income sir per कैपिटा इनकम पर कैपिटा इनकम.
हैं? हाँ, वो दिखा रहा हूँ ना। अरे वही दिखा रहा हूँ रूर
हाँ तो पर कैपिटा इनकम एक डॉलर से भी कम है मैं जो देखा जाए तो और इंडिया की पर कैपिटा इनकम अट्ठाईस सौ के आसपास जाने वाली है ये मुझे पता है सर।
हुँ। हुँ। ये 1 मिनट।
सर इंडिया की पर कैपिटा इनकम अट्ठाईस सौ के आसपास है अट्ठाईस सौ डॉलर के आसपास है।
अरे डॉलर में मत बताइए डॉलर में मत बताइए, आप भारत रु अरे रु रुपया में कन्वर्ट इंडियन रूपी में कन्वर्ट कीजिए ना, ये मैं शेयर कर रहा हूँ ना, इसको देखिए एक बार।
अरे पर कैपिटा इनकम सर वैसे ही मेजर किया जा रहा है।
हाँ।
वही चप्पल ही ढहेगा फंस गया
ये जो है डॉलर में आप बोलिएगा भारत के लोग रुपया जानते हैं ना, डॉलर थोड़े समझ पाते हैं। जो समझ पाते हैं उसमें समझाइए ना।
तो मेजर सर डॉलर में ही किया जाता है ना बुक में बुक में भी डॉलर के डॉलर के बेसिस पे लिखा है।
अभी तो आप अभी तो आप अ, मतलब आप ये कह रहे हैं कि भारत में कोई भी चीज़ अमेरिका पर डिपेंडेंट है, उसके डॉलर पर डिपेंडेंट है, उसके डॉलर में कैलकुलेट करेगा।
नहीं सर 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 नहीं सर वो मैं नहीं कहना चाह रहा हूँ।
फिर स्वदेशी किस बात के?
हमारे हमारे देश का जो एनसीईआरटी बुक पब्लिश होता है क्लास टेंथ में ही पढ़ाया जाता है पर कैपिटा इनकम के बारे में।
हाँ। हुँ।
पर कैपिटा इनकम का डेटा भी जो है इंडियन गवर्नमेंट के पास वो भी डॉलर में मेजर हुआ है।
हुँ। अच्छा ठीक है ठीक है, कुछ भी मेजर हुआ हो, ये उसको कन्वर्ट कर सकते हैं ना आप रुपये में, इंडियन रूपी में ये देख लीजिए। यहाँ पे आया हुआ है कि अप्रैल-जून 2022 तक का आंकड़ा आया है, इसमें ये दिखाया है कि मेल का जो कमाई है 392 Per day Rupees प्रतिदिन जो है हाँ, 392 अब महिला का कमाई जो है इतना कम है अ, 265 है।
हाँ तो India yes sir. Yes sir. Yes sir. हाँ हाँ सर यस सर पता है मुझे।
समझ रहे हैं ना?
हाँ सर देखिए सर हाँ सर एक देश जो होता है ना ठीक है।
तो ये ये बोल रहा है अब अब सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए 265 To to 265 rupees per day जो है मेल लेबर्स एवं 265 इतना है और इंडियन वाज़ रूरल एरिया में 392 है।
जी बोलिए सर बोलिए बोलिए sir.
अब मान लीजिए कि ग्रामीण क्षेत्र का कोई व्यक्ति जो है और ये तब है 392 जब मान लीजिए कि उसमें से कोई धनी भी व्यक्ति होगा, कोई ज़्यादा कमाता होगा, कोई कम कमाता होगा, इसका एवरेज बता रहा है। अब कोई व्यक्ति जो है पूरे महीने में नहीं कोई व्यक्ति हुँ।
हाँ सर, मतलब टोटल पॉपुलेशन जो है सर एवरेज निकाला जाए तो अट्ठाईस सौ डॉलर के आसपास टोटल इनकम है सर, पर कैपिटा इनकम है। अगर एवरेज पॉपुलेशन कितना कमाती है उसका ये डेटा आप सर बता रहे हैं ना?
हाँ, अब पर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति महीने में 4 से 5000 रुपया कमाया, 2000-3000 ही कमाया, मनरेगा में कितना कमाते हैं? मनरेगा में हाँ, कितना कमाते हैं मनरेगा में?
मनरेगा में सर,
बताइए।
मनरेगा के बारे में सर नहीं पता है।
नहीं पता है ना? भारत में ऐसे भी लोग हैं जो कमाते भी नहीं हैं अ, पूरे हाँ, हाँ, ऐसे भी लोग हैं।
नहीं सर, एक डॉलर से भी कम कमाते हैं सर पर डे, यही ना?
अब वो लोगों को आप दा- अब उन है ना?
हाँ यस सर, है इनकी आबादी अच्छी खासी है सर।
तो अब उनको आप कुछ दे भी देंगे राशन पानी, तो राशन पानी लेके कच्चे थोड़े खाएगा, उसके लिए उसको गैस चूल्हा चाहिए ना पकाने के लिए।
यस सर।
चाहिए कि नहीं चाहिए?
हाँ सर, वो वो बात सही है सर, पॉवर्टी है इंडिया में, लेकिन इस पे काम भी तो चल रहा है सर रिसेंटली।
तो जब गैस गैस चूल्हा चाहिए ना उनको पकाने के लिए खाना, खाना पकाएगा नहीं तो खाएगा कैसे?
हाँ बिल्कुल सर। सर एक रिसेंटली एक 2018।
तो बताइए गैस का गैस का दाम कितना हुआ है, आपको पता है?
नहीं सर।
बताइए गैस का दाम आपको नहीं पता है। भारत में गैस का दाम जो है इस समय दर्शक लोग आप लोग एक बार कमेंट में करके बता दीजिए तो कितना चल रहा है? 1200 का सिलेंडर चल रहा है, देखिए कमेंट में आ रहा है। 1200 रुपए का सिलेंडर चल रहा है, बताइए एक एक फैमिली 1 महीना अमूमन कोई भी फैमिली जो है जिसके घर में 4-5 सदस्य हों, वो 1 सिलेंडर 1 महीना निकल ही जाता है, कुछ लोगों का उससे भी कम में निकल जाता है। तो अब 1 महीना मान लेते हैं कोई व्यक्ति 1200 रुपया का सिलेंडर अगर लेकर आए, तो उसके घर में उसका बाल-बच्चा नहीं पढ़ाई करेगा? यहाँ पे तो अ, महीने में कमाने वाले 2000-3000 सैलरी है। आप देख लीजिए ना आंग- आंगनबाड़ी में जो काम कर रहा है, उसको कितनी सैलरी मिलती है?
हाँ सर, ये एग्री कर रहा हूँ सर, आप आपकी बात बिल्कुल सही है सर कि ये जो महंगाई है बढ़ी है, ठीक है, ये इन्फ्लेशन रेट इंडिया में अभी फोर परसेंट के आसपास है, सही बात है सर।
हुँ। हुँ। हुँ।
और भी देश में इन्फ्लेशन रेट काफी हाई चल रहे हैं, तो ये भी बात मैं आपकी एग्री कर रहा हूँ।
ये देखिए 1260 रुपए, 1260 कोई बोला है, 1170 कोई 1100 छ- अलग-अलग स्टेट में आ रहा है, अमूमन 1200 एवरेज है।
हाँ हाँ तो सर मैं तो मैं तो मैस में खाता हूँ सर, तो मुझे क्या पता होगा।
अब बताइए 1200 रुपए का तो सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए ना। हाँ, तो यही तो बोल रहा हूँ ना मैं कि वो लोग बातें कर रहे हैं जिनको एक्चुअल आंकड़ा ही नहीं पता है, द- जो ग्राउंड पे नहीं है। आप जो है मेस में खाते हैं, आपके पैसा माता-पिता से आता होगा, आपको नहीं जानकारी है।
Yes sir. Yes sir.
असली जानकारी लीजिए कि जिसके घर की कमाई, जिसके घर की महिलाएँ जो हैं, जाके ब- बर्तन झाड़ू करके कहीं से कमाती हैं, महीने में 3-4-5 हज़ार कमाती हैं, उनके घर में 2-3 बच्चे हैं, वो बच्चों का फी कैसे भर पाएगी, कपड़े-लत्ते कैसे खरीद पाएगी, वो अपने साबुन-लत्ते कैसे खरीद पाएगी, रोटी, दावल-चावल और राशन मिलेगा तो हर चीज़ थोड़े मिलता है, मसाला, दाल-वाल कुछ ना कुछ तो खरीदना पड़ेगा।
Yes sir.
अब 1200 का सिलेंडर में ही खर्चा कर देगी तो कहाँ से उ- ची- चीजें चल पाएंगी। अब ऐसे लोगों को जो ग्लोबल होगा वो तो दिखाएगा ना फिर नीचे कि भारत में बहुत ज्यादा वो है, अ, गरीबी है, भुखम-, अ, भुखमंगी है, वो तो दिखाएगा। अब आप उसको रिजेक्ट कह देंगे एक सेकंड, हम भाई नहीं मानते हैं, तो आपके मानने ना मानने से ग्लोबल पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सच्चाई यही है कि भारत में एक वर्ग जो है लाखों लाखों रुपए की सैलरी उठा रहा है। आप जाके देख लीजिए जितनी एमएनसी कंपनीज हैं, जितने भी जो, अ, इंडस्ट्रियल कंपनीज हैं, वहाँ पे जितने लोग जो जॉब कर रहे हैं वो बड़े अच्छे पैकेज उठा रहे हैं। लेकिन वहीं पे एक दूसरा मर्ग, अ, वर्ग है जो बिजनेस कर रहा है, वो भी अच्छा पैसा कमा रहा है। लेकिन एक तीसरा भी वर्ग है जो, अ, जो मजदूरी कर रहा है, किसी को मजदूरी भी नहीं मिल रही है, किसी को नौकरी नहीं मिल रही है, वो कितना लाचार है, बेतहाशा है, कैसे जिंदगी गुजार रहा है, पढ़ाई लिखाई तो बहुत दूर की बात है, कहाँ से पढ़ाई लिखाई करेगा। तो ये हकीकत ये है कि जब वो चेक करेगा तो वो लोग जो बड़े-बड़े पैकेज उठा रहे हैं, जैसे आप कह रहे हैं कि मैं तो मेस में खाता हूँ, आपको रोटी दाल चावल का भाव नहीं पता है, तो वैसे ही वो एलिट क्लास जो बैठ के वहां पे वो तो रिजेक्ट करेगा, कहेगा नहीं नहीं हम तो अच्छे हैं भाई, तुम कैसे बोल दिया कि गरीब है, क्योंकि वो समझ ही नहीं रहा है ना कि जो गरीब लोग हैं उनकी बात ही वो नहीं समझ रहा है ना। वो वो तो गाड़ी में बैठा, अपने फोर व्हीलर में बैठा, अच्छा सा 28-30 लाख की गाड़ी में बैठा, ग-, ग-, निकल गया रोड से। अब रोड के नीचे जो है कौन भीख मांग रहा है, कौन कहाँ पे सोया है, कौन अ, अ, चिथड़े पहन के जा रहा है, कौन बच्चा जो है फटे कपड़े पहन के ही स्कूल गया है, हैं, उसके पास वो नहीं है जूते, उसके कहाँ से उसको पता चलेगा। तो वो तो बैठे-बैठे ऑफिस से रिजेक्ट कर देगा ना भाई। लेकिन हकीकत यही है कि जो आंकड़े ग्लोबल आ रहे हैं उनमें कहीं ना कहीं सच्चाई है, ये चीज है। चले फिर कृष्णा भक्त, अच्छा चले आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखें अब कौन आए हुए हैं। नागसेन यहाँ पे लिख रहे हैं, जय भीम सर जी, दो जाति को जरूर पता है ईश्वर नहीं है, एक है ब्राह्मण दूसरा अंबेडकरवादी बौद्ध। बिल्कुल सही कहा है आपने, जो बीच में है वही बिन पेंदी का लोटा है, बाकी कंसेप्ट उन लोगों के बिल्कुल क्लियर हैं। अच्छा आगे देखें अब कौन आए हैं यहाँ पे। यहाँ पे ये कोई सागर आए हुए हैं। हाँ जी सागर, बताएं क्या कहना चाहते हैं आप, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
जय भीम सर जी।
हाँ जी, जय भीम।
अ, सर मैंने एक्चुअली लास्ट टाइम आपको सुपर चैट भेजा था, लेकिन वेट करते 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 बहुत लेट हो गया था। एक्चुअली सर मैं आपसे एक बात डिस्कस करना चाहता था। मैं भी रिसेंटली नागपुर गया था। अ, नागपुर से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर में मेरा ससुराल आता है। तो जब मैं वहाँ पे गया था तो ऐसे ही आजू बाजू के पड़ोस वालों के पास गया था, बुलाए थे वो लोग। तो वहाँ पे मैंने एक चीज़ नोटिस की सर,
हम्म, हम्म।
वहाँ पे उनके घर में ना एक फोटो फ्रेम है जिसमें एक तरफ है गौतम बुद्ध, एक तरफ है आप- बाबा साहेब अंबेडकर, और बीच में किसी वित्तू बाबा का उन्होंने फोटो रखा था।
तो मैं वो देख के एकदम शॉक हो गया था कि मतलब ऐसे कैसे पॉसिबल है करके। तो मैंने उनको बोला कि आप भगवान को मानते हो क्या? तो बोले नहीं बिल्कुल हम लोग तो नहीं मानते, लेकिन हम लोग जो है इनको मानते। बोले ये कौन है करके। तो फिर बोलने लगे कि नहीं ये एक ऐसे ही बाबा है करके, ऐसे ही अ, थे, मतलब जो लोगों को बुरा भला बोलते थे लेकिन उनसे लोगों का भला हो जाता। तो मैं उनको बोला कि अगर आप ये बात को मानते हो तो फिर आप उसके बाजू बगल में बाबा साहब का या गौतम बुद्ध का फोटो मत रखो, because ये दोनों भी अ, जो पर्सनैलिटी है ये अलग है और आप जो बोल रहे हैं वो अलग है। तो फिर वो बोले कि नहीं है यहाँ पे तो सभी ऐसा मानते हैं। फिर उन्होंने एक जगह के बारे में बताया, बुट्टी बोरी करके जगह है जो नागपुर से कुछ एक बीस किलोमीटर या तीस किलोमीटर दूर है। तो वहाँ पे मैं गया और वहाँ पे देख के सर एकदम मैं शॉक हो गया, आप बिलीव नहीं करेंगे।
हम्म।
वहाँ पे गौतम बुद्ध का एक बड़ा बुद्ध विहार है और उसी के नज़दीक में ये एक बड़ा टेंपल है ये वित्तू बाबा का। तो वहाँ पे लोग आते हैं सब, वहाँ पे घू- अ, विहार में जाते हैं और उसके विहार से होने के बाद फिर वो वहीं से रास्ता बना है उस टे- अ, वित्तू बाबा के टेंपल में जाने के लिए। मैं बोला ये सब क्या गड़बड़ी चल रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं वहाँ पे भी बात किया लोगों से तो नहीं नहीं बोलते कि नहीं हम लोग बाबा साहब को भी मानते हैं ये भी करते हैं, लेकिन मैं बोला ये आप दो एक समय पे दो पैरों पे आप अ, ये इस पे ये नहीं कर सकते हो, एक तो एक चीज करो। तो लेकिन पता नहीं वो लोगों का क्या है। ये तो मैं वही सोचा कि ये एक बार अ, आपसे मैं आपको आपके आप मतलब आप तक ये पहुंचाऊं। अ, आप थोड़ा अगर पॉसिबल हुआ तब थोड़ा इसके ऊपर कभी अगर आपको रिसर्च करने को मिला तो आप शायद इसके ऊपर कुछ और एक थोड़ा स्ट्रीम वगैरह कर कर, कर सकते हैं सर।
अच्छा, ए, एक मिनट मैं ये दिखाता हूँ, क्या आप इ, इसी की बात कर रहे हैं क्या? ये देखिए तो।
हम्म, हाँ ये विहार है और इसको लग के वो वितु बाबा का टेंपल है।
इ- इसमें लिखा हुआ है वित्तू बाबा। एक मिनट, आपकी साउंड डबल क्यों हो रही है?
अ,
इसमें लिखा है वित्तू बाबा विहार अ, त, तकल घाट, और इसमें buddha की मूर्ति है। यहाँ पे लोग गए भी हैं, लेकिन buddha हैं ऐसा तो कहीं नहीं है कि कोई वित्तू बाबा जो हैं ये एक बुद्धिज्म को ही मानने वाले कोई रहे हों, लेकिन इन्होंने बीच में उस चीज को अ, वो किया हो और लोग इनको भी मानने लगे हों। अब वो क्या करते हो, जैसे भारत में क्या हुआ था बाद में कि बोधिसत्वों की जो परंपरा चली थी, जैसे अभी इत सिंह के नोट्स में भी आया कि जिसमें एक महिला कह भी रही थी कि वो तो चले गए हैं, लेकिन मु- अ, मुलचित आप काले नाग बाबा जो भी आप हैं, आप अ, खाने में कमी नहीं करना। तो लोग क्या करते थे, buddha के साथ साथ जो बोधिसत्व हैं उनको भी मानते थे। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई बित्तू बाबा होंगे जिनको लोग श्रद्धा रही होगी, buddha को भी अंगीकृत कर लिए हैं, उनको भी मानते होंगे।
हम लोगों को थोड़ा-सा एक चीज़ समझना पड़ेगा कि लोग जो हैं अचानक से नहीं बदल सकते हैं, तो थोड़ा-सा लोगों को भी समझना पड़ेगा कि उनकी विचारधाराएँ क्या थीं, क्या है, कैसे हैं? फिर धीरे-धीरे वो समझेंगे, वो जुड़ते चले जाएँगे, ये भी हो सकता है। जी, सागर जी।
और सर जी, एक्चुअली सर मैंने उनको पूछा भी था कि मतलब ये कुछ ऐसे है कि जो मतलब गौतम बुद्ध को फॉलो कर रहे थे ऐसा कुछ, तो बोले कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, जैसे कोई बाबा प्रकट होते हैं और फिर वो बाबा बन जाते हैं कि किसी को मतलब ऐसे टाइप के कुछ वो ब- बता रहे थे। मेरे पास अभी फिलहाल उनका फोटो नहीं है, बट मैं आपको इंस्टा पे जरूर वो पिंग करूंगा, मैं वहां से मंगवा लूंगा वो फोटो, फिर आपको शायद थोड़ा और हेल्प होगा इस पर रिसर्च करने के लिए।
हुँ।
तो वही एक चीज़ था सर वो जो मुझे ऑनेस्टली मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, बिल्कुल नहीं। मैंने फ्रंट तुरंत ही वहाँ पे भी बोला और वहाँ पे गया तो वहाँ पे बोला कि ये मतलब ऐसा नहीं पॉसिबल है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। और जैसे आपको भी पता है नागपुर और विदर्भ में ये वितु बाबा के बारे में बहुत सारे मतलब लोग हैं जो उनको फोटोज रखते हैं, उनकी मूर्ति रखते हैं। किसी किसी घर में तो ऐसा देखा है कि जैसे गौतम बुद्ध
अच्छा, वो बाबा साहब को नहीं मानते हैं ये लोग?
मानते सर, हार्ड कोर मानते हैं। तो मैं वही कंफ्यूज हो गया था कि फिर ये कैसे पॉसिबल है। मैं आपको फोटो भेजूंगा सर, पक्का भेजूंगा। तो गौतम बुद्ध का मूर्ति भी रखते हैं और उसी के बाजू में एक छोटी सी और एक छोटी सी उनका वितु बाबा का ऐसा फोटो या तो फिर ऐसे कोई मूर्ति रखते हैं। तो मैं लिटरली शॉक हो गया था। मैं आपको पो- इसके बारे में पक्का फोटो भेजूंगा सर, इंस्टा पे जरूर भेजूंगा। यही एक चीज थी जो मुझे बार बार खटके जा रही थी, बिकॉज विदर्भ महाराष्ट्र में विदर्भ एक ऐसा एरिया है जहाँ पे बाबा साहब को मानने वाले, गौतम बुद्ध को मानने वाले बहुत सारे लोग हैं, बट ये थोड़ा मुझे अजीब ऐसा लगा।
हुँ।
वही एक चीज थी जो आपको बताना चाहता था सर।
ओके, ओके, मैं समझ गया मैं समझ गया। ऐसे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। देखें, जब किसी चीज़ को आप अ, वो भी बात सही है ना कि जब आपको मानना है तो आपको एंशिएंट में ही जानना होगा, अपनी एंशिएंट जो फ़िलॉसफ़ी है उसी पे जाना होगा। बीच में हम जितने महापुरुषों की संख्या बढ़ाएँगे या जितने भी जो बाबा-वाबा लोग हैं उनको बढ़ाते जाएँगे, घुसेड़ते जाएँगे, तो उतना ही चीज़ें कॉम्प्लेक्स बनेगी, उतनी ही ज़्यादा अ, यूनिटी ब्रेक होगी। यूनाइट अगर होना है तो एक बैनर तले ही आना होगा। तो आपकी बात उस हिसाब से बिल्कुल सही है और इस पर थोड़ा-सा और देखूँगा मैं कौन वित्तू बाबा हैं, कब से भीतर घुसे हैं, कब से लोग इनको मानने लगे हैं। एक इसी तरह से वाल्मीकि जी की जो बात आती है कि वाल्मीकि अब समाज ही नाम रख दिया गया है वाल्मीकि समाज। अब बहुजन लोग ना चाहते हुए भी ये कहना पड़ता है कि वाल्मीकि जी, वाल्मीकि जी, कुछ लोग वाल्मीकि अ, वो मु- वो लगा लेते हैं, पोस्टर भी लगा रहे हैं, पर सच्चाई तो यही है ना कि वही वाल्मीकि रामायण ब्राह्मणों ने लिख के और वही वाल्मीकि के नाम से बुद्ध को गाली दिलवा दिया। अब उनको ही बुद्ध के बगल में रखवा के आप किसी तरह से भी वो जो जिस चीज़ को पाना चाहते हैं वो नहीं करवा पाएँगे। समाज को अगर बाहर निकालना है तो हमें ना अच्छे तरह से, चूँकि ये सेंसिटिव केसेस हैं, सेंसिटिव लोगों की भावनाएँ जुड़ी होती हैं, तो सही से लोगों को समझ के बाहर निकालने की ज़रूरत है। ठीक है सागर जी, ओके।
बस बहुत सेंसिटिव था और ऐसा नहीं कि एक दो लोगों के घर में था, ये बहुत सारे लोगों के घर में था। और फिर जब एक समाज आ जाता है, एक गांव आ जाता है, तो उसके साथ उनकी भावनाएं आ जाती है, श्रद्धा का विषय आ जाता है, और उसमें जाके उनको समझाना मतलब मुझे तो बहुत डिफिकल्ट लगा।
हम्म।
शायद इसके लिए आपके जैसे कोई नॉलेजेबल इंसान चाहिए जो इस बात को सही तरीके से उनके सामने रख सकता है, ऐसा है।
हम्म।
तो कभी अगर आप इसके ऊपर स्ट्रीम करेंगे सर तो मैं वो वीडियो पक्का पूरे गांव के साथ शेयर करूंगा, जितने भी लोग हैं सबके साथ शेयर करूंगा सर मैं।
ठीक। हम्म, ठीक है, ठीक है, ओके, ओके। अच्छा चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग। कॉस्मस गैलेक्सी यहाँ लिखते हैं, एसजे सर सभी को अपनी सोच उजागर करनी होगी, अपने घर वहाँ जमीन में buddha doctor B R Ambedkar SJ का स्टिकर लगाना होगा। नहीं, एसजे का स्टिकर नहीं जरूरी है, एसजे तो बस एक माध्यम है कि हम सबकी आवाज़ जो है पहुंच जाए, एक्चुअल जो चीज़ है वो पहुंच जाए। जैसे आपने आ, पढ़ा होगा ना, जब आया था सीडीएमए, जब टेक्नोलॉजी आई थी तो सीडीएमए टेक्नोलॉजी जीएसएम से बेहतर थी। उसका क्या था, वो पैकेजिंग कर देता था, मतलब एक इन्वेलप की तरह काम करता था कि एक्चुअल जो मैसेज है वो उस इन्वेलप के भीतर हो और वो जाए, कहीं से कोई भी उसको कैरी करके ले जाए, कहीं से भी जाए और लोगों के पास पहुंच जाए, एनवेलप वहां निकल के बाहर चला जाए, वो मैसेज बस पहुंच जाए। इससे का बस इतना सा रोल है कि ये माध्यम है चीज़ों को, जो हमारा इतिहास है वो लोगों के घर घर तक पहुंचा जाए। जैसे घर तक पहुंचेगा, एसजे को भीतर नहीं जाना है, एसजे बस रास्ते तक ही रहेगा, इसका काम बस पहुंचाना है। वो विचारधारा लोगों तक बस पहुंच जाए, लोग उस विचार को पकड़ के अपना आगे बढ़ें, बस इतना सा है। घरों में एसजे की नहीं, घरों में बाबा साहब की और भारत का जो श्रमण कल्चर है, जो एक्चुअल फिलॉसफी है, जो हमारे पुरखों का है, बुद्ध हैं, फूले हैं, पेरियार हैं और, और भी बहुत सारे जो हमारे महापुरुष हैं, उनकी विचारधारा बस पहुंच जाए। शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। आ, इन्होंने आगे क्या लिखा था, आ, स्टिकर लगाना होगा मोहल्ले एवं जमीन दान देने की जगह buddha टेमल टेम्पल बनाने होंगे। अच्छा, ओके ओके कॉस्मस गैलेक्सी जी। तो चलें आगे बढ़ते हैं, देखें अब कौन आए हैं। कोई और आए हों डिबेट के लिए तो भाई बता दीजिए। कोई भी, ये कोई सुखी राम पैगंबर आए हैं, चलें जी इनको ऐड कर लेते हैं। हाँ जी बताएं सुखी राम पैगंबर, क्या बताना चाहते हैं आप?
हेलो सर जी।
हाँ जी, बताएँ।
आवाज आ रहा है सर?
आ रही है, आवाज़ आ रही है आपकी। जी, बताइए।
बहुत दिन से ट्राई कर रहा था सर।
ओके। आप तो पैगंबर हैं ना, आपको ट्राई करने की क्या ज़रूरत थी? आप तो ऐसे यूँ फूँक मारते सीधे पहुँच जाते हैं यहाँ पे।
<laughs> वो नहीं है सर, पैगंबर संदेश संदेश पहुँचाने वाला।
हुँ। हाँ, तो संदेश पहुँचाने वाला तो कहीं भी घुस सकता है ना। बताइए अभी 5G launch हो गया है, हैं? दीवारों को फाड़ के जो 2G घुस जाता था, 5G अलग बात है कि नहीं घुस पा रहा है, कम घुसता है, हैं? लेकिन संदेशवाहक तो घुस जाएगा ना।
हाँ,
<chuckles> बताइए।
हम्म। ट्राई कर रहा था बहुत दिन से,
हुँ, हुँ, हुँ।
जुड़ने का प्रयास कर रहा था, लेकिन आज पहले बार हुआ है।
हाँ, बोलिए, बोलिए।
सर समाज के अंदर बहुत ज़्यादा अज्ञानता है सर।
हुँ, हुँ।
समाज के अंदर अगर हम लोग जाते हैं, चर्चा करते हैं, तो समाज के अंदर जानकारी का अभाव है।
ओके।
और हम लोग संविधान की चर्चा के लिए जब जाते हैं, लोगों से चर्चा करके आते हैं, दूसरे दिन जब फ़ोन करते हैं तो कुछ लोगों को इकट्ठा ही नहीं कर पाते।
हुँ, हुँ। ओके।
अभी वैसे मैं एक मूल निवासी संघ से कार्य करता हूँ।
बहुत बढ़िया।
और हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि जाकर संविधान की चर्चा कर रहे हैं समाज के अंदर में। दो आदमी तीन आदमी मिलता है, चर्चा करके आते हैं कि आप थोड़ा बड़ा स्तर पे कीजिएगा कि, लेकिन वो लोग प्रयास ही नहीं कर रहे हैं सर। बहुत समस्या है समाज को जगाने में।
हुँ, हुँ। बिल्कुल सही कहा।
और समाज के अंदर
देखिए समस्याएँ तभी आएँगी ना समस्याएँ तभी आएँगी जब आप कुछ काम करेंगे। आप कुछ काम करेंगे, विरोध होगा, जब काम ही नहीं करेंगे तो विरोध कहाँ से होगा? कुछ काम करेंगे, जब तक दस 10 लोग आपको गाली देने नहीं आएँगे, जब तक आपका 50 लोग विरोध नहीं करेंगे, तब तक कैसे पता चलेगा कि आप कुछ किए भी हैं?
जी जी विरोध लोग
तब तक तो ऐसे किसी ने आपको नोटिस ही नहीं किया ना, तब तक तो वो हो जाएगा कि आप कुछ नहीं किए।
जी जी।
लोग आपको नोटिस तक नहीं कर पा रहे हैं, यही हो जाएगा। तो जब तक लोग विरोध नहीं करेंगे, तब तक आप समझिए कि कुछ भी काम नहीं किए।
जी जी।
जी।
और इसके साथ साथ सर कई पुस्तकें हम लोग तो पढ़ रहे हैं।
और समाज को जागृति की दिशा में हमेशा प्रयास में रहते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। ओके।
और हम हम तो वो कांशीराम साहब से के समय से ये प्रशिक्षित कार्यकर्ता के रूप में था उस समय, पढ़ाई लाइफ से ही।
हुँ, हुँ।
फिर राजनीतिक गतिविधि देखे, उसके बाद सर्विस में आए तो सर्विस के लाइन पे फिर बामसेफ संगठन चला।
हुँ।
बामसेफ संगठन से जब जुड़े तो फिर ये सारा गतिविधि हमको प्रशिक्षण से मिलते गया।
हुँ, हुँ।
वैसे कांशीराम साहब के रैलियों में पढ़ाई लाइफ में बहुत रैली किए।
बहुत बढ़िया। आपकी उम्र तो काफ़ी होगी फिर?
मेरा उम्र सर छप्पन संतावन के आसपास है।
अच्छा जी, आप तो काफ़ी मतलब अ, हैं, उम्र के हैं। जी।
वो समाज का गतिविधि बचपन से देखते आए सर, समाज तो लगा कि समाज में जब तक हम लोग रनिंग नहीं करेंगे तो करेगा कौन?
हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल सही।
जब समाज में पढ़े लिखे लोग समाज के अंदर नहीं घुसेगा तो कौन घुसेगा? क्या किसान मजदूर घुसेगा क्या? ऐसा तो नहीं हो सकता ना,
हाँ, पढ़ा-लिखा थोड़ा चेतना जागृत होगी, वही जाएगा ना फिर उसी को समझ में आएगा।
क्योंकि उनको तो और पढ़ा लिखा व्यक्ति ही तो समाज से जो आंदोलन निकाला गया उसी से तो बेनिफिट लिया।
हुँ, हुँ, हुँ।
और बेनिफिशरी लोग नहीं काम करेंगे तो क्या दो वक्त की रोटी में जूझ रहा है वो करेंगे?
बिल- हुँ, हुँ, हुँ।
ये संभव नहीं है। लेकिन आज नौकरी पेशा में जाने के बाद, प्रतिनिधित्व मिलने के बाद, पढ़ाई करने के बाद, सारा आरक्षण खाने के बाद भी समाज में काम नहीं कर रहे हैं।
हुँ।
ऐसे भी लोग हैं।
बिल्कुल सही। हुँ, हुँ, हुँ।
सर्विस में आए हैं प्रतिनिधि के रूप में और समाज में वो जाति के रूप में भी काम करते हैं। कभी-कभी समाज को इकट्ठा करने का काम नहीं करते, जाति के रूप में काम कर रहे हैं।
हुँ।
ऐसे ऐसे लोग हैं। अपना प्रतिनिधित्व तो ले लिया समाज के नाम से,
हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन समाज को इकट्ठा करने के दिशा में काम नहीं कर रहे हैं। बहुत सारा सर्विस वाले हैं, हम लोग तो सर्विस वाले को पहले ठोसते हैं।
हुँ, हुँ।
भाई सर्विस और पढ़ाई जो किया वो प्रतिनिधित्व व्यवस्था के आधार पे पढ़ाई और आरक्षण खाया और स्टाइपेंड खाया।
हुँ, हुँ।
जो भी सर्विस में आए वो प्रतिनिधि के रूप में है, और प्रतिनिधित्व नहीं करके वो जाति के लिए भी काम करते हैं, नहीं तो व्यक्तिवादी बन जाते हैं या फिर जातिवादी बन जाते हैं और समाज के लिए काम नहीं कर रहे हैं। वो अलग अलग संगठन में जुड़ जुड़ के समाज को डिस्टर्ब कर रहे हैं, छोटे छोटे संगठन खाली प्रतिरोध कर रहे हैं, संगठित नहीं करने की दिशा में काम कर रहे हैं।
जी, बिल्कुल सही कहा है आपने, बिल्कुल सही कहा है।
बाबा साहब बाबा साहब के आंदोलन से और हमारे पूर्वजों के आंदोलन से जो प्रतिनिधित्व व्यवस्था आया, उसमें सर्विस वाले और पढ़ाई दोनों आया।
हुँ।
पढ़ाई किया, फिर सर्विस से प्रतिनिधित्व किया, समाज के नाम से, वर्ग के नाम से। लेकिन काम किससे कर रहे हैं वो अपना व्यक्तिगत टीवी और बीवी में भुलाए हैं।
हुँ। हुँ।
उसके साथ साथ फिर वो अगर थोड़ा सा निकल जा रहा है तो जातिवादी बन जा रहे हैं,
हुँ।
वर्गवादी नहीं बने हैं, न मूल निवासी बन पा रहे हैं।
मतलब जो एक यूनिटी लानी चाहिए हाँ, जो एक यूनिटी लानी चाहिए उस पर काम करने की बजाय अ, वो जातिगत ढाँचों में घुस जा रहे हैं और यूनिटी उससे ब्रेक होती है।
ये बहुत बड़ा समस्या है।
एक छोटा हिस्सा ही रह जाता है।
हाँ।
एक यहाँ पे खबर आई है, ये द इंडियन एक्सप्रेस यहाँ लिखा है, यहाँ पे गुजरात की शायद ये घटना है, हाँ, गुजरात का ही है। इसमें लिखा है कि Dalit brothers killed over land dispute in Gujarat, six Kshatriya man booked. अब इसमें दिखाया है कि 2 जो दलित थे, उन भाई उनकी हत्या कर दिए गया कर दिए हैं ये लोग और 6 क्षत्रिय जो हैं उन्होंने किया है और लैंड डिस्प्यूट ये कब्ज़ा का मामला हुआ है और इन दोनों ने प्रोटेक्शन भी माँगा था। पुलिस से प्रोटेक्शन भी माँगा था और इनकी हत्या कर दी गई है, बताइए। अब ये बताइए कि लोग कह रहे हैं जातिवाद नहीं है, कोई आके कमेंट में रोता है कि जाति खत्म हो गई है। अरे भाई खत्म हो गई है तो मरने जब लड़ाई-झगड़ा हो रहा है, मरने वाला पीड़ित परिवार हमेशा एससी, एसटी, ओबीसी का ही क्यों होता है? हैं? अगर सब चीज़ खत्म हो गया है
सर जी मैं आपको एक, एक हिस्ट्री बता रहा हूँ, एक हिस्ट्री बता रहा हूँ, पहले बार जुड़ा हूँ इसलिए सर।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मैं जब आईटीआई में था तो एससी एसटी के पास में जनरल वाले लोग जो ठाकुर और ब्राह्मण मिलकर ना पाँच पाँच रुपए मेरे समय में वो वसूल करते थे दारू पीने के लिए।
हुँ, हुँ। अच्छा वो अपना पीने के लिए अपना पीने के लिए?
आईटीआई में अपने पीने के लिए, अपने पीने के लिए।
बताइए, बताइए।
और हम लोग गांव अंचल से था, हम लोग इतना गरीबी झेले हैं सर,
हुँ, हुँ, हुँ।
आपको बता रहा हूँ मैं, मेरे समय में इतना गरीबी हम लोग झेले हैं, लेकिन वो S C S T O B C के पास से, एस सी एस टी के पास से दस रुपए, ओबीसी के पास से पाँच रुपए वसूलते थे ये दारू पीने के लिए।
हुँ।
और मेरे साथ में इतना वहाँ पे लड़ाई हुआ था, हाई टाइम में बता रहा हूँ कि बहुत ज्यादा मेरा इससे झगड़ा हुआ था, यहाँ तक मेरा वो I T I complete नहीं होने वाला था, इतना डिस्क्रिमिनेशन मैं झेला हूँ।
हुँ। हुँ, हुँ।
अगर केस कर दिया होता तो वो वो लोग तो अंदर हो जाते, लेकिन उनके जो कुत्ते और चमचे थे वो लोग सब मेरे को डिस्टर्ब कर दिए होते, तो आज मैं सर्विस में नहीं आ पाता।
हाँ, तो ये लोग यही करते आए हैं ना।
सबको सहन किया था उसने।
ये तो यही कर रहे हैं, अत्याचार करते हैं और लोग जो हैं उन पर केस वगैरह नहीं करते हैं या लोग बचते हैं। बहुत सारे केस इसी सोच के बच जाते हैं कि अ, इनके जो लोग हैं फिर परेशान करेंगे, फिर ये तंग करेंगे। तो बहुत से मामले तो आ ही नहीं पा रहे हैं, नहीं तो इनका पूरा चेहरा अ, नकाब बेनकाब हो गया होता। जब पूरे भारत से इतने केस आ जाते ना, तो इनका पूरा चेहरा बेनकाब हो जाता। तो बहुत सारे लोग डर जाते हैं ना, बहुत सारे लोगों को अब जो नौकरी पेशा है, तो नौकरी पेशा है तो वो अपना नौकरी छोड़ के फिर इसमें कैसे जाएगा? फिर उसको ये डेली परेशान करेंगे। तो इस तरह की आप बिल्कुल जेन्युइन बात बोल रहे हैं, बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं कि केसेस बहुत ज़्यादा हैं और हाइलाइटेड नहीं हो पा रहे हैं। ये बिल्कुल सही बात है।
अब मेरा इंस्ट्रक्टर था, वो जब बोला कि आप केस करो तो मैं सोचा कि भाई अगर मैं केस कर दूँगा तो ये लोग का तो कुछ बिगड़ेगा नहीं, ये लोग अंदर हो जाएँगे, लेकिन मैं पढ़ाई से वंचित हो जाऊँगा, मैं वो सोचा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अगर पढ़ाई से मैं वंचित हो जाता तो मैं पहले लड़का था अपने परिवार का, अगर मैं वंचित होता तो फिर वो उन लोगों के झमेला में फंस जाता मैं उस समय।
हुँ, हुँ, हुँ।
इस तो इंस्ट्रक्टर के कहने के बावजूद भी मैं बोला कि उन ठाकुर लोगों को मैं बोला कि अगर लड़ना है तो अकेला अकेला आओ, कुत्ते जैसे दौड़ो मत, मैं बोला।
हुँ।
और मैं उन लोगों को चैलेंज भी दिया कि अगर निपटना है तो अकेला आओ, मैं बोला। तो लोग तो ऐसे आते थे कि भीड़ में आते थे ना, मैं अकेला आदमी हूँ, मेरे साथ देने वाला कोई नहीं था।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
उसके बावजूद भी मेरे साथ में इतना वहाँ हुआ है और मैं हमेशा विरोध किया हूँ इस चीज़ को, अन्याय के पीछे मैं हमेशा विरोध करते आया हूँ।
नहीं, इसीलिए इसीलिए जितने भी लोग हैं, इसीलिए मैं सबसे कहता हूँ कि संगठन में जुड़िए, संगठन को मजबूत कीजिए और जितने आप संगठन में जुड़ेंगे, जितना संगठन की अब बताइए जिस संगठन में लाखों-लाखों लोग हों, हैं? 1 करोड़ लोग हो जाएँ संगठन में, अब वो 1 करोड़ जो हैं कहीं पे भी खड़ा होने को तैयार हों, तो किसी माई के लाल में दम है कि वो परेशान कर देगा? बताइए सुखी राम जी। अगर लोग जो हैं हाँ, तो इसीलिए अपने बहुजन समाज को यही बात तो एक छोटी-सी बात समझनी है।
नहीं, नहीं होगा सर।
सारे विद्वान लोग ये बात कह के गए हैं, समस्त लोग कह के गए हैं, समस्त निचोड़ यही है कि जुड़ो भाई जुड़ो, जुड़ो। अरे आप नहीं अकेले लड़ सकते हैं तो साथ में खड़ा हो जाओ जो लड़ रहा है।
जो साथ में जो संगठन काम कर रहे हैं उनके साथ आप खड़े हो जाइए ना। आप आज उनके साथ खड़े होंगे तभी तो कल वो आपको प्रोटेक्ट कर पाएगा। तभी तो
आज सर देश में सर, सर देश में संविधान बचाने की बात कर रहे हैं और संविधान बताने की बात कोई कर रहा है?
जी, जी। हुँ, हुँ।
संविधान पढ़ाने की बात कोई कर रहा है?
हुँ, हुँ। बिल्कुल सही कहा आपने।
संविधान बचाओ करके सब प्रोटेक्ट करने में लगे हैं, रोड शो कर रहे हैं, लेकिन संविधान हमारे लोगों को बताने में कोई नहीं लगे हैं।
हुँ।
बताइए
हुँ।
भाई, हमारे लोगों को तो आज सत्तर से पचहत्तर साल में कोई संविधान बता नहीं रहे हैं, तो हमको बताना है अपने समाज को ना।
हुँ, बिल्कुल।
एक एक अनुच्छेद हमारे समाज के हक अधिकार को बताएँगे तो वो सामने आएँगे, अपने हक अधिकार को समझेंगे, अपने वोट बेचते हैं वो बच जाएगा।
हुँ, हुँ।
वो पाँच सौ रुपये चार सौ रुपये साड़ी में तो अपने वोट को बेच दे रहे हैं हमारे समाज के लोग, अज्ञानता के कारण से।
बिल्कुल सही कहा आपने। हाँ।
तो जब तक हम संविधान संविधान को हमारे लोगों के दिल दिमाग में उतारना है, मस्तिष्क में उतारना है, तब हमारी वोट बचेगा, इन लोगों का व्यापार बचेगा, सारा चीज वो सवर्ण के पास जा रहा है वो सब चीज रुकेगा।
बिल्कुल सही कहा आपने।
संविधान के हक अधिकार को जानना जरूरी है हमको, जो बाबा साहब ने दिया संविधान के बदौलत।
हुँ।
जब तक हम अपने संविधान के हक अधिकार जो मिला है हम हम उसको नहीं जान पाएँगे, नहीं बता पाएँगे, तो हमारी समाज तो ऐसी बिकते रहेगा।
बहुत खूबसूरत।
क्योंकि बाबा साहब को उस समय वो जो संविधान के सभा के अंदर में एक ब्राह्मण चैलेंज किया था कि तुम्हारे समाज को खरीद लेंगे, तो आज खरीद रहे हैं ना।
हुँ।
आज वो, वो ब्राह्मण की बात सही हो रहा है ना, खरीद रहे हैं, क्योंकि अज्ञानता है हमारे समाज के अंदर। तो जमीनी स्तर पे घर घर जाकर buddha जैसे अपने अनुयायियों को भेजता था, उसी प्रकार से हमारे मूल निवासी संघ के प्रत्येक कार्यकर्ता, हमारे मूल निवासी समाज के प्रत्येक कार्यकर्ता को घर घर जाकर अपने लोगों को जगाना होगा, संविधान बताना होगा, तब हमारी समाज बचेगा।
हुँ। हुँ।
नहीं तो ये लोग तो बेच खाएँगे, सवर्ण लोग हमारे समाज को पूरा बेच खाए हैं, हजारों साल से गुलाम बनाए हैं बेच बेच के, और हमारे नेताओं बेच रहे हैं भी हैं, सही दिशा में काम नहीं कर रहे हैं, अपने स्वार्थ सिद्ध करने में लगे हैं हमारे नेताओं भी।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
समाज कैसे बचेगा?
शिक्षा वंचित करते जा रहे हैं, शिक्षा से दिनों दिन हमारे पूरा शिक्षा तो तबाह है। आज हरियाणा में क्या है, पूरा शिक्षा नीति चौपट करके वहाँ दो दो सौ दो सौ साल, दो सौ दिन करीब हो गए, प्रोटेक्शन में लगे हैं हमारे लोग हरियाणा में।
हुँ।
शिक्षा नीति चौपट कर दिए हैं। एक जने के राष्ट्रद्रोह घोषित किए गए हैं। राजतंत्र से ये मुख्यमंत्री के द्वारा वो देशद्रोह का मुकदमा चला रहे हैं उनके ऊपर में, ठोके हैं एक हमारे एससी लोगों से। ये तो हाल है हरियाणा में।
हुँ, हुँ।
अभी कितनों संगठन ने साथ देकर वहाँ प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो जब तक हम समाज के अंदर जमीनी स्तर पे नहीं उतरेंगे सर, संविधान नहीं जानकारी देंगे, हमारे लोग बच नहीं पाएंगे।
जी, जी।
शिक्षा तो चौपट करते जा रहे हैं, हमारे लोग कैसे शिक्षित हो पाएंगे?
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी।
सारी कार्यक्रम तो खत्म कर दिए गए हैं, जनसंख्या जनगणना कर नहीं रहा है हमारे समाजों की, ये कैसे बचेगा समाज?
बिल्कुल सही कहा आपने।
हम कितना भी क्या करें, जब तक हम संगठित होकर एक विचारधारा के तहत और दोस्त दुश्मन की पहचान नहीं रखेंगे, नहीं बचेगा समाज।
हुँ।
दोस्त दुश्मन की पहचान होना जरूरी है, जाति जनगणना जरूरी है, फुले अंबेडकरी विचारधारा और संविधानवाद भी जरूरी है समाज के अंदर।
ठीक है।
जिस जो भी संगठन चार बिंदु पे अडिग रहेगा वही बचाएगा समाज को। दोस्त दुश्मन की पहचान होना चाहिए, संविधानवादी होना चाहिए, लोकतांत्रिक होना चाहिए, व्यक्तिवादी नहीं, न जातिवादी नहीं,
जी, जी। ठीक है। हुँ।
तब तो समाज बचेगा।
बहुत खूबसूरत। जी, जी। बहुत बहुत खूबसूरत आपने बताया है और मेरे ख़्याल से जितने भी यहाँ पे दर्शक हैं, 2000 के करीब दर्शक हैं, वो काफ़ सुने होंगे आपकी बातों को और आगे भी जहाँ-जहाँ ये वीडियो जाएँगी, शेयर होंगी, वहाँ के लोग आपकी बातों को सुनेंगे। मैं फिर से सब लोगों से कहता हूँ कि देखिए कितना खूबसूरत ढंग से कहा है इन्होंने, इनका एक लंबा एक्सपीरियंस रहा है जीवन का, उन्होंने इन चीज़ों को समझा है। लोग आप समझिए, जुड़िए अपने लोगों के साथ। आप आगे फ्रंट पे नहीं खड़ा हो सकते, लेकिन जो आगे फ्रंट पे खड़ा है उसके साथ आप पीछे तो खड़े हो जाइए। आज आप खड़े होंगे तो कल आपके घर का सिक्योरिटी कौन देगा? आपके साथ हमारे समाज पे अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसके लिए संगठन ही तो खड़ा होगा ना। आज अकेले-अकेले घुस के वो सबको मार रहा है और रोज हम लोग खबरें पढ़ रहे हैं कि आज ये दलित के साथ ये हो गया, यहाँ पे एससी वर्ग के साथ हो गया, यहाँ एसटी के साथ हो गया, यहाँ ओबीसी के साथ हो गया। हैं, इतनी सारे घटनाएं आ रही है और लोग कांवड़ उठाने में व्यस्त हैं। तो आप इन चीज़ों को समझिए और लो-, जुड़िए अपने संगठनों के साथ, तभी जो है हम कुछ कर पाएंगे समाज के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुखीराम पैगंबर जी। ओके।
सर एक मेरे पास पुस्तक है, आर्य ब्राह्मण मूल निवासी नाग द्रविड़ के धोखेबाज सेवक थे।
ओके।
इसमें शीतल मरकाम जी ये लेखक संपादक है।
हुँ, हुँ।
शोषित समाज जागृति मुहिम चलाते हैं, वो उनका प्रस्तुति है, उनका ये शोध ग्रंथ है, बहुत सूटेबल शोध ग्रंथ है सर।
जी, जी। फिर से एक बार किताब का नाम बता दीजिए।
ये
किताब का एक बार नाम फिर से बता दीजिए।
आर्य ब्राह्मण मूल निवासी नाग द्रविड़ के धोखेबाज सेवक थे।
ओके। ठीक है। ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, इसको पढ़ेंगे हम लोग और अ, दर्शक भी इसको पढ़ेंगे। ठीक है फिर सुखीराम जी, आगे फिर आप कभी आएँगे, फिर आप पे आग से आगे आपसे बातें होंगी।
ठीक है सर, आप मौका देंगे तो हम जुड़ेंगे।
हाँ।
हम तो आपके चैनल को बहुत दिनों से देख रहे हैं, प्रचार प्रसार भी कर रहे हैं। और प्लस एमएनटी न्यूज़ नेटवर्क में भी लोगों को देखना चाहिए।
जी, जी।
एमएनटी न्यूज़ नेटवर्क बहुत ही रिसर्चर लोग आते हैं वहाँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
एक विशेष सब्जेक्ट पे एमएनटी न्यूज़ नेटवर्क का जो प्रसारित करता है साढ़े आठ बजे, वो भी तो वो एक रिसर्चर पॉइंट है, वो उसमें भी रिसर्चर लोग आते हैं, बहुत चीज़ रिसर्च करके प्रचार प्रसार करते रहते हैं।
जी।
ठीक है सर।
हुँ, हुँ। ठीक है, ओके, ओके फिर चलें। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ पे शिशिर जो हैं वो लिखते हैं वित्तू बाबा के बारे में लोगों को सही जानकारी नहीं है। अच्छा, ओके जी शिशिर जी। और सुजाता पाटिल जो हैं वो लिखते हैं वित्तू बाबा के पिताजी ने उनके हाथ पैर में बेड़ियाँ डाल नदी में बहा दिए थे। उन्होंने अपना पूरा जीवन एक पेड़ के नीचे बेड़ियों सहित बिताया। उन्हें जीवित देखी हूँ। वे खुद बुद्ध विहार बनवाएँ और उधर इशारा करके बोलते थे वहाँ जाओ। अच्छा, ओके। देखिए सुजाता पाटिल जी ने यहाँ पे वो बात कही है। मुझे भी ऐसा लग रहा था कि बुद्ध विहार को लेकर अगर उन्होंने कुछ कहा होगा तो उनका कुछ ऐसा कनेक्शन रहा होगा। इसको थोड़ा और स्टडी करने की ज़रूरत है। ठीक है, शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कोई कट्टर हिंदू आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी, कट्टर हिंदू, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो। हाँ जी, मैं बिलीव ही हूँ वैसे।
हाँ जी, बोलिए। अच्छा जी, बताइए क्या?
अभी जैसे बात करी थी आपसे, मैं ये जो आप मिलावट की बात करते हो और ये जो रेस की जो बात है, इन दो चीजों के बारे में बात करना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म।
ठीक है,
बोलिए, बोलिए।
एक बात बताइए, आपके पास आटा है,
हम्म।
ठीक है, अब मैं आपको कोई आइडिया दूं कि एक काम करो, आप आटे में है ना थोड़ी मिट्टी मिलाओ
हम्म।
और मजा आएगा आपको खाने में, आप जाके मिलाओगे?
नहीं मिलाओगे ना? और फिर मैं अगले दिन बोलूं और मजा आएगा, और मिट्टी मिलाओ,
हुँ। हुँ।
ऐसे करते करते आप एक लास्ट में पूरी मिट्टी खाओगे, है ना? तो ये जो मिलावट की बात है ना ग्रंथों में, ये झूठ है।
हुँ, हुँ।
और अगर मिलावट हुई है तो हमें ब्राह्मणों को घाटा होना चाहिए था ना।
हुँ।
अगर मेरा धर्म, मेरे ग्रंथ, मेरा आटा है और उसमें बुरी चीज किसी के कहने पे मिलाता हूं, मिलावट करता हूं, समझे आप, तो उससे मेरा घाटा होना चाहिए था ना,
हुँ। हुँ, हुँ। लेकिन मिलावट कोई लेकिन मिलावट कैसे हाँ, घाटा भी होगा अ, एक चीज़ और है ना कि उम, अ, ब्राह्मण ने जब किसी क किसी को पढ़ने ही नहीं दिया वेद, ना लिखने दिया किसी को, तो दूसरा कोई मिलावट कैसे कर सकता है?
लेकिन मेरा कभी घाटा नहीं हुआ। जी जी।
भई दूसरा कोई और वो वो तो कह रहा है कि हम तो लिखे ही नहीं, हम तो पीढ़ी दर पीढ़ी अपने बच्चों को ही सिखाते थे और वो फिर अपने बच्चों को सिखाता आया है।
हाँ तो कभी हुई नहीं ना मिलावट।
तो मिलावट किसी के दिमाग में घुस के कोई कैसे कर सकता है? और भारत के जब कोने-कोने में ब्राह्मण थे, तो एक के किसी के दिमाग में किसी ने घुस के अ, फ़ाइल बदल दी, चलो ठीक है। लेकिन पूरे सारे ब्राह्मण भारत के हैं, सबके फाइलें बदल गई, सबके सोच अगला दिन से कुछ और ही पढ़ने लगे, ये कैसे हो सकता है?
ये तो ये तो आज बोलना पड़ता है ना। आपके सामने हजारों सालों से सेम ग्रंथ हैं, यही है, ठीक है ना।
हुँ, यही है।
चलो पहले नहीं पढ़े, सौ सालों में तो पढ़ रहे हो ना, सौ साल से पढ़ रहे हो ना, आज क्यों हो आप यहाँ पे?
हुँ। हुँ।
आपको अगर पता है इसमें कूड़ा है, करकट है, गंदगी है और इसमें मिलावट भी है, आप इसको पढ़ रहे हो, इसको फॉलो भी कर रहे हो,
हुँ। हुँ। नहीं हमको जब पता चल गया कि ये दूध नहीं हमको जब ये पता चल गया कि ये दूध जो है इसको कुत्ता या बिल्ली चट कर गई है, तो हम वो दूध लेके रखे हुए क्यों हैं?
समझे मेरी बात? कितने साल लगते हैं? ठीक है,
उसको फेंक देते हैं ना फिर दूध को।
हाँ क्यों लेके रख, हाँ तो फेंक दो ना, क्यों नहीं फेंका अब तक? कितने साल हो गए?
तो यही हाँ, तो यही तो यही हाँ, तो उसको फेंक देना चाहिए।
मिलावट है मान लिया, हमारे अच्छे के लिए मिलावट, हमारे फायदे के लिए, तो हम तो रखेंगे ना।
हाँ, उसको फेंक देना चाहिए था सारे ब्राह्मणों को। सारे हाँ, तो ब्राह्मण ए
अरे हमने तो आप हमने तो हमारी मिट्टी में आटा मिलाया है, आपने आटे में मिट्टी मिलाई है, समझे मेरी बात?
भई भई ब्राह्मण को अगर ब्राह्मण ही तो ये दावा कर रहा है ना कि अब मिलावट हो गई है, तो उसको उठा के फेंक देना चाहिए कि भई इसको कुत्ते-बिल्ली चट कर गए हैं।
तो मैं तो यही बोलूंगा ना, ताकि तुम मेरी मिट्टी लेते रहो, अपना आटा देते रहो। मेरी बात मानोगे क्या?
अ
मैं आपसे सामने खड़ा हो जाता हूँ और मेरे पास है ना मिट्टी, आपके पास आटा है, मैं आपके पास मिट्टी सरकाता रहता हूँ, आप मेरे साइड आटा सरकाते रहोगे क्या?
बात तो ये है ना कि जो ये दावा कर रहा है मिलावट का, उसके लिए ये सवाल है कि वो क्यों लेके रखा हुआ है?
जी।
उसको फेंक देना चाहिए ना फिर।
तो मैं तो मैं नहीं फेंक सकता ना, अगर मैं आपको मिट्टी नहीं खिलाऊंगा ना तो आप आटा नहीं दोगे मेरे को।
समझ रहे हैं? हाँ, तो सीधी-सी बात है कि उस मिलावट वो जो मिलावट भी कह रहा है या तो वो झूठ बोल रहा है हाँ, एक्ज़ैक्टली ये बात है एक्ज़ैक्टली ये बात है कि हम झूठ बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं ना वो।
आपको मैं बेवकूफ बनाऊंगा। आप हाँ झूठ बोल रहे हैं। हाँ तो मैं आपको अगर ये बोलता हूँ, मैं हम हम सब एक रेस में खड़े हैं, ठीक है ना, हम सब एक रेस में खड़े हैं, सारी जातियां कौम सब एक रेस में खड़े हैं।
हाँ। हुँ, हुँ। हुँ।
मैं आपसे ऐसे बोलूं कि अरे धीरे धीरे भागना है तो जीत जाएगा, तो आप धीरे धीरे भागोगे क्या?
हुँ। हुँ, हुँ।
अब धीरे धीरे भागोगे? मैंने कहा और धीरे भागना, और धीरे भागना, तो तुम मेरी मानोगे क्या?
मतलब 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 आप ये कहना मतलब आप मतलब आप ये कहना चाहते हो कि आप मुझे 101 रुपया दो और भगवान आपको हज़ारों रुपए देगा, लाखों रुपए देगा।
मैं तो कंपटीशन में हूँ तुम्हारे। हाँ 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 हाँ, तुम मान रहे हो ना सब?
यही बात हुई ना? त यही तो हाँ, तो मान यही तो लोग मान रहे हैं ना कि हम 101 पंडित जी को देंगे अ, पंडित जी जो हैं भगवान का कृपा रहेगा तो हमारा बेटा जो है लाखों-लाखों कमाएगा, नौकरी लग जाएगा। हमारे घर पे भूत-प्रेत भाग जाएगा।
देता है, देता है, देते हैं, एक नहीं देता है, दस आते हैं ना, दस देते हैं।
हाँ, हाँ। 10 देके जाते हैं।
और दूसरी बात है रेस की, आप जो कह रहे हो इंडिया हंगर इंडेक्स में पीछे है, इसमें पीछे है, है ना?
हुँ। हुँ, हुँ।
कौन पीछे है इंडिया में? कौन पीछे है अंडर इंडेक्स में, ये बताओ।
हुँ।
कौन है जो अंडर इंडेक्स में पीछे है? किसकी वजह से अंडर इंडेक्स लो आ रहा है? किसकी वजह से आ रहा है? जनरल की वजह से आ रहा है।
हुँ, हुँ।
हम तो है ना सही जगह।
उसकी वजह से कहाँ आएगा? वो तो वो तो हर जगह पे फिट है ना, वो तो वो तो इनकार भी कर देगा ना वो।
हाँ, तो आपकी वजह से है ना।
वो तो इनकार कर देगा कि हम मानते ही नहीं है, ये तो फर्जी है।
अरे जू जूज है ना, होलोकास्ट से बाहर आ गए।
हुँ, हुँ।
जूज है होलोकास्ट से बाहर आ गए, उनकी आबादी नहीं थी कुछ, पता है आपको क्या आबादी थी उनकी?
हुँ।
कुछ नहीं थी, साफ हो गए थे आधे। आपकी तो आबादी है ना, आप कहाँ हो?
हुँ।
आप कहाँ हो?
हुँ। हुँ।
अरे जूस को तो ऐसे बिल्कुल एक साथ काटा था ना, एक साथ। आप कहाँ हो?
तो यही तो बात है ना यही तो बात है ना कि पूरे बहुजन समाज को ये बात समझनी चाहिए कि यहाँ पे जो भी ये कट्टर हिंदू बोल रहे हैं, एग्ज़ैक्टली ये बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि भाई भारत में किसको दिक्कत है?
आपकी रेस ने क्या किया आपके लिए?
किसी भी ब्राह्मण को कोई दिक्कत है? किसी भी ब्राह्मण को कोई दिक्कत है? नहीं। उनका जो गरीब से गरीब तबका है, जो एकदम अनपढ़ है, कुछ नहीं पढ़ा, उसके लिए भी परंपरागत दुकान खुली हुई है, बड़े-बड़े मंदिर खुले हुए हैं, बैठ के आराम से पूरा तोंद फुला के बैठ के आराम से खाने की व्यवस्था है पीढ़ी दर पीढ़ी। और जो पढ़ लिख लिया वो तो जाके आईएएस, पीसीएस, मंत्री-संतरी हर चीज़ पर छा लेगा। आपके लिए क्या व्यवस्था है? आप ना इधर जा सकते हो, ना उधर जा सकते हो। उधर भी लात मार के भगाओ जाओगे, इधर भी इंटर वो इंटरव्यू में मार के भगाए जाओगे। अब बहुजन समाज को ये बात सोचने की ज़रूरत है कि हम कहाँ पे हैं?
तो इस इस रेस का है ना,
इस रेस में हम कहाँ पे हैं?
इस रेस में पीछे रहने का जिम्मेदार कौन है?
अ, हम लोग क्यों नहीं इस बात को समझ रहे हैं? हाँ, बोलिए कौन?
अरे जूस आ गए थे ना, सबसे ऊपर है ना जूस।
हुँ। हुँ।
आप क्यों नहीं आ सकते? आप क्यों नहीं आते? एक अंदर ये देश के अंदर मान लीजिए कास्ट की रेस है, एक गरीब से गरीब, एक जैसे डम लोग होते हैं ना, हर कास्ट में होते हैं, ऐसा तो है नहीं कि कोई एक जगह हो गया है ना।
हुँ। हुँ।
तो जो ब्राह्मण डम से डम है ना, वो भी फाइट करता है कि अगर उसका मंदिर घटिया है, छोटा है, एक शिवलिंग वाला है या एक गणेश जी की मूर्ति वाला है, वो वहां पे बैठा रहेगा।
हुँ।
उसको बोलना नहीं आता हो, लेकिन वो होम बगड़ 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 दम भर के बोल देगा और तुम दस रुपए दे दोगे।
हुँ।
क्या तुम में इतनी अक्ल नहीं है कि उसको जाके सोचे कि ये बोल क्या रहा है और उसके बोलने से क्या होता है?
वो जो रेस होती है ना, जो फाइट करती है, जो वीक नहीं होती है, जो लोगों की बातों में नहीं आती है।
हुँ, हुँ। हुँ।
मैंने बोला ना, आप, मैं आपको बोलूँगा धीरे भागो, तो अगर आप डम्ब हो, अगर आप सोच नहीं रहे हो ठीक से, आपकी सोचने की ताकत ठीक नहीं है, तभी तो आप धीरे भागोगे ना।
ये हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। नहीं, बिल्कुल सही बात है।
और
भई देखें, भारत के सभी बहुजनों को ये बात सोचना चाहिए कि गाँव में भी आप देख लो, एक जगह कहीं पेड़ के नीचे कहीं पत्थर ले जाकर रख के वहाँ बैठ जाता है ब्राह्मण। हम इस बात को कहते हैं कि ब्राह्मण जो है ये धूर्त है, देखो उस जगह को कब्ज़ा कर लिया, पर सवाल ये है कि वो आपके सामने कब्ज़ा कर रहा है, लेकिन आपने और हमने क्या किया? हमने अपने लोगों के लिए क्या किया? वो तो आज कब्ज़ा कर लेगा तो उसके बाल-बच्चे जो हैं अगली बार वहाँ करेंगे। वो फाइट किया उस कब्ज़े के लिए। उसने फाइट किया, लोगों से 5 लोगों को समझाएगा, धर्म है, ये है, वो है, 2 4 5 ब्राह्मणों को लाकर खड़ा हो जाएगा, धर्म का सवाल है, लेकिन उसके बाल-बच्चे जो हैं अगली बार वहाँ मंदिर-वंदिर बनवा-वनवा आप ही लोगों से पैसे ले लेके बनवा के वहाँ पे बैठ जाएगा। लेकिन हम अपने लोगों के लिए क्या कर रहे हैं? हम उसके ही कस्टमर क्यों बन रहे हैं? यहाँ पे सवाल ये है कि हम उसके कस्टमर क्यों बन रहे हैं? हमारा अपना कोई चीज़ क्यों नहीं है? हम अपना हमारा कोई मॉडल क्यों नहीं है? जब तक हम उसके ही मॉडल में फँसेंगे, तब तक आप उसी के अंडर में रहेंगे। हमारा अपना जब इतिहास है, अपना मॉडल है, आप उस चीज़ को क्यों नहीं समझ रहे हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। और कट्टर हिंदू आपने बिल्कुल सही कहा है, मैं आपसे की बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि ब्राह्मणों का स्वभाव यही है, वो अपनी चीज़ों के लिए फाइट करते हैं, वो तभी वर्चस्व कायम कर पाए हैं, लेकिन हम जो बहुजन समाज है, वो इस बात को क्यों नहीं समझ पा रहा है, वो क्यों नहीं फाइट कर रहा है? आप धूर्त किसी को कह दीजिए, धूर्त है, कब्जेबाज है, ठीक है, उस उसका क्या बिगड़ा? और हमारा क्या अच्छा हुआ? असल बात तो है कि हमने संघर्ष क्या किया अपने लोगों के लिए। यहाँ पे असल बात ये है ना, वो उसको हम धूर्त कह रहे हैं, फिर भी फाइनली उसी का कब्जा है और हम उसको गाली दे दिए, लेकिन फिर भी हम अपने समाज से ना जुड़ रहे हैं, ना संगठनों से जुड़ रहे हैं, ना कुछ कर रहे हैं, तो हम अभी भी वहीं के वहीं हैं, वो हमारे सामने आगे बढ़ रहा है। वो तो हज़ार साल से आगे बढ़ रहा है ना, लगातार आगे बढ़ रहा है। तो ये बातें हैं यहाँ पे। ठीक है, कट्टर हिंदू, ओके।
और सर एक एक बात और बोलनी थी,
हुँ। हुँ।
ये जो रेस है ना, रेस, सारी जातियाँ, धर्म, ये जो भी समाज, ये पूरी दुनिया में हर जगह ऐसे ही कंपटीशन करते हैं।
हुँ। हुँ।
अगर पाँच परसेंट ब्राह्मण अगर आपके ऊपर बैठे हैं, सिर्फ बातों से कुछ भी बोल के कि नाक के ऊपर पाँच रुपए चढ़ाओ और आप डर के एक सांप के ऊपर पाँच रुपए रख रहे हो, तो ये आपकी गलती होती है।
हुँ। हुँ, हुँ।
ऐसा नहीं होता कहीं दुनिया में, कोई रेस ऐसे बातें सुन के नहीं आती, हर जगह धर्म है, हर जगह ये पाँच परसेंट लोग ऊपर नहीं होते।
ये ये कोई अभिषेक भी जुड़ना चाहते हैं, इनको मैं जोड़ रहा हूँ मैं। हाँ जी अभिषेक, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जी जी जोड़
अ, अभिषेक क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
अच्छा, ये नहीं सुन पा रहे हैं। आप अपनी बात कंप्लीट कर लें कट्टर हिंदू।
तो सर ये मैं कह रहा था कि रेस है ना हर जगह होती है, सारे रिलीजियस लोग हर जगह होते हैं, लेकिन वो हर जगह ऐसे टॉप पे नहीं बैठे होते, फाइनेंशियली ऐसे नहीं बैठे होते कहीं भी।
हम्म, हम्म।
ये हम अपनी रेस के साथ करते क्या उस पर डिपेंड करता है।
Hello
लोग ऐसे कमेंट्स में बोल रहे हैं कि बिलीव ने ये बोला, एक्सेप्ट कर लिया, क्या आप उसके एक्सेप्ट करने का वेट कर रहे थे क्या कि आके accept करेगा तो हम चेंज होंगे?
hello hello hello
तुम्हें किताबें नहीं दिखी क्या इतने दिन में?
हाँ, हाँ अभिषेक, हाँ अभिषेक कुछ बोलना
इतने दिन वो किताबें नहीं थी क्या वहां पे?
hello.
चाहते हैं। हाँ जी अभिषेक, हाँ जी बताएं।
हाँ जी, इस इन कट्टर हिंदू का मैं जवाब देना चाहता हूँ। देखिए इनकी बातें एक सही है, पर एक ये इनकी बातें ऐसे कैसे लग रही हैं, जो टेंथ में थोड़ा बच्चा होता नहीं, जो अभी पढ़ा लिखा नहीं है, जो अभी थोड़ा थोड़ा जान रहा है, वो हर चीज के लिए विक्टिम को ब्लेम करता है।
हम्म, हम्म।
मैं बोलता हूँ, जैसे इन्होंने बोला कि सुनिएगा पूरी बात कट्टर हिंदू, कि इन्होंने बोला कि मैं तुम्हें बोल दूंगा कि रेस में मत भागो तो तुम नहीं भागोगे।
हम्म।
नहीं, मैं भागूंगा, लेकिन अगर तुम मेरे पैर में गोली मार दो, तुम चलते चलते मेरे पे पत्थर फेंको, मुझ पे गोबर फेंको, तब मुझे चलने में दिक्कत होगी। और जो हाँ बात बोले कि बाकी जगह उठ गए, सर ज्यूज के साथ जो हुआ था ना, वो 1930 से लेके 1945 तक हुआ था। जो यहाँ पे शूद्रों के साथ हुआ है ना, वो लगभग 1000 से लेके 1200 सालों तक हुआ है।
हम्म।
वो छोटा मोटा नहीं है। You can not Equate 1200 साल equal to thirty, fifteen years.
hmm, hmm.
That is a dumb question. और सर ज्यूज के साथ अनटचेबिलिटी नहीं हुई थी। प्रॉब्लम ये है ना, और आपने बोला ना कि इतने सालों से हम लोग किए क्या।
हम्म।
पहली बात अब मैं आपको बता दूं, जो खुद गवर्नमेंट में थे, पंडित नेहरू की पहली सरकार बनी, खुद भले ही वो एथिस्ट क्यों ना थे, लेकिन उनकी सरकार में खुद जमींदार भरे हुए थे जो अपर कास्ट के थे। खुद जब हिंदू कोड बिल पास हुआ था तो बहुत सारे कांग्रेसमैन भी अपोज किए थे।
हम्म।
वो एक बहुत ही रेयर बिल था पास हुआ, जिसके बाद बी आर अंबेडकर जी को रेजिग्नेशन देना पड़ा था। बी आर अंबेडकर अपनी ही कॉन्स्टिट्यूएंसी से हार गए थे, इस देश के लिए शर्मनाक बात है। तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है जब आप एक पूरे वर्ग को 1000 साल तक एजुकेशन से ही वंचित कर देंगे। ज्यूज ना हिटलर से आने से पहले भी ना सेना में थे, एजुकेशन में थे। महार जाति जो है वो 1980 तक सेना में नहीं थी। आप बात कर रहे हैं कि ऐसे ही दे दें, आपको समझ में भी आता है डिस्क्रिमिनेशन क्या है?
हम्म।
9 साल का बच्चा है, सिविक्स का एक बार पन्ना नहीं पलटा है।
नहीं, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अस्सी नहीं, सत्रह सौ अस्सी हो सकता है।
हाँ सर, नहीं, सत्रह सौ अस्सी तक आर्मी में ही जाने का अलाउड नहीं था, समझिए।
हाँ।
कितने सारी जातियों को मैचेस नहीं खेलने दिया जाता था।
हम्म, हम्म।
क्रिकेट में भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, लोग छूना नहीं चाह रहे थे।
हम्म।
आप अनटचेबिलिटी को एक मास एक्सटिंक्शन इवेंट से नहीं कंपेयर कर सकते। आप एक ज्यूज का घटना बता रहे हैं, आपको पता भी है कितने दलित के साथ एक्सटिंक्शन इवेंट हुए, लिटरल गांव-गांव से हटा दिए गए हैं। आज तक सुप्रीम कोर्ट में डेटा है, सबसे ज्यादा अगर जमीन किसी से हड़पी गई है तो दो लोग, ट्राइबल और शूद्र। मनुस्मृति का रोल यही ना कहता है एस जे सर की शूद्र जो है वो प्रॉपर्टी ओन नहीं कर सकता। सही बोला जहां तक मैं बोल रहा हूँ, प्रॉपर्टी नहीं ओन कर सकता, एग्जैक्टली अधिकार नहीं है।
हम्म, हम्म। रखने का अधिकार नहीं है ना शूद्र को, न एजुकेशन का अधिकार था और न ही धन रखने का, ये दोनों का अधिकार नहीं।
तो आप मुझे देखिए सर, जो प्रॉब्लम ना प्रॉपर्टी मेरी मेरी प्रॉब्लम ये नहीं है जो बोल रहे हैं कि बिल्कुल हमें आवाज उठानी चाहिए, लेकिन अगर आप ये बोल रहे हैं कि एक हज़ार तक तुम पहले एजुकेशन से बैन कर दो, फिर untouchability S C S T act जब इंदिरा गांधी लाई, उससे पहले सर मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, पर अपर कास्ट की बाथरूम फ़िज़िकल ह्यूमन वेस्ट को उठाना पड़ता था। 2006 तक आप दलित का स्कूल में रिप्रेजेंटेशन देखिए, कॉलेज में नहीं, स्कूल में रिप्रेजेंटेशन देखिए, मुश्किल से 12-13 परसेंट है। अब ये नहीं ना बोलेगा कि बच्चा स्कूल नहीं गया तो उसकी गलती है, इसमें तो उसकी गलती है नहीं। अब आप उसके माँ बाप की भी गलती नहीं बोल सकते, उसके माँ बाप को खुद एजुकेशन नहीं मिला।
हम्म।
अभी आपसे पहले जो है वो खुद बोले कि वो अपनी पीढ़ी में सबसे पढ़े लिखे इंसान थे। मैं अपर कास्ट से आया हूँ, पैदा हुआ, मैं अपने आप को मानना नहीं, बिल्कुल नहीं चाहता, लेकिन प्रिविलेज तो मिला है। मेरे फादर डॉक्टर थे, उनके फादर हवलदार थे, मेरे फैमिली में तो नहीं हुआ कि क्यों नहीं हुआ।
हम्म।
आपने बोला ना कि सर जैसे कि, कि किसके वजह से हो रहा है, भारत का नाम नीचे आ रहा है, क्या कहते हैं हंगर इंडेक्स में। आप ये क्यों नहीं देखते कि चार परसेंट जो भारत में है उनके पास इतना रिसोर्स कहाँ से आ गया?
हम्म।
मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हुआ और तब से आप लोग मेहनत कर रहे हैं, नहीं, उससे पहले से आपके पास जमीनी क्या कहते हैं एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी सर।
पिछले हाँ, अंग्रेजों के अंग्रेजों के समय में अंग्रेजों के समय में ही पूरी तरह से जो नौकरशाही थी वो ब्राह्मणिकल सिस्टम के हाथ में आ गई थी।
बिल्कुल इस देश के पंद्रह जी
वो सिर्फ देश देश आजाद हुआ, अब वही कर्मचारी लोग बस शिफ्ट हो गए आजाद देश में।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
बस वही हुआ है।
बिल्कुल, और यही बात है ना, मैंने कहा कि ये वही बच्चे हैं जो सिविक्स पढ़े नहीं होते, ना ही आज तक डेटा निकाल के देखे, ना रिसर्च करके पढ़े हैं, मुँह उठा के सीधे बोल देंगे अरे जो गलती हो रहा है शूद्रों की गलती।
हम्म। ए, एक और बात थी। <clears throat> यहाँ पे एक बात अ, एक मिनट।
जी
यहाँ पे एक बात और थी कि ये वही लोग शिफ्ट होके आए थे जिन लोगों ने अ, जिन लोगों के यहाँ जब भी कोई S C S T OBC का व्यक्ति जब जाता था तो वो मना कर देते थे कि ये अछूत है, ये है, वो डिस्क्रिमिनेशन करते थे।
जी हम्म,
वो जज के पोस्ट पर हर पोस्ट पर थे और वो पूरे अपने जाति के ही पक्ष में थे।
बिल्कुल
वही लोग आजाद भारत में भी शिफ्ट होके अब ब्यूरोक्रेसी में बने रहे। अब जो वैकेंसी आ रही थी, अब जो रिक्रूटमेंट हो रहा था, तो एक प्रॉपर ढांचा नहीं था। तब इन्होंने अंधाधुंध रूप से अपने ही लोगों की वहां पे एंट्री ली थी। तब भी बहुजन समाज को एंट्री नहीं दिया था।
एग्जैक्ट
जाति थोड़े गई थी, देश आजाद हुआ था, लेकिन उनके अंदर का जातिवाद नहीं गया था ना, वो वो तो बरकरार था।
बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली।
तो वो लगातार आगे बढ़ते चले गए।
और एक और बात है कि सर सिर्फ
हाँ हाँ।
सिर्फ सिर्फ ब्राह्मण नहीं, ब्राह्मण तो जातिवाद फैलाता है, लेकिन उसका इम्पैक्ट सर लोअर कास्ट में भी आता है। आप देखते होंगे ओबीसी में बहुत लोग हैं जो जातिवादी कीड़े हैं कि अपने से नीचे कास्ट को डिस्क्रिमिनेट करेंगे। तो ये लेयर बाय लेयर फाउंडेशन चलती है इंडिया में। आज आपको लिख दे लिख के देता हूँ, एनआरआई के मिल के चलिए, वो बोलेंगे इंडिया में जो भी दिक्कत है गरीब लोगों की वजह से। उनके अंदर ना गरीब लोगों के लिए सिंपैथी होती है। आपको क्या लग रहा है भारत में जो भी गरीब है सिर्फ अपने वजह से गरीब है? भारत में पंद्रह परसेंट अपर कास्ट इस देश के मोर देन फोर्टी परसेंट रिसोर्सेज को ओन करते हैं। जिसकी पॉपुलेशन पंद्रह परसेंट है वो चालीस परसेंट ज्यादा रिसोर्स ओन करता है। आपको लगता है केवल इसलिए क्योंकि सैंतालीस के बाद आप सब मेहनत कर गए? नहीं, आपके पास सैंतालीस से पहले भी बहुत सारी रिसोर्सेज थे। आप उन्नीस सौ सैंतालीस का डेटा देख लीजिए जो बी आर अंबेडकर ने पार्लियामेंट में उस टाइम दिया था कि पॉवर्टी किसमें सबसे ज्यादा थी। सबसे कम पॉवर्टी आज के डेट में भी ब्राह्मण्स में है, मात्र दो परसेंट।
समझिए आप, ये ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है कि अगर एक आप बोले ना कि सर अमेरिका में तो उठ गए, यहाँ तो उठ गए, तो ये भी देखिए कि अमेरिका में हुआ क्या था। अमेरिका में black prime minister, black presidents बने, बहुत सारे ऐसे प्रेसिडेंट्स बने जो ओपनली क्रिश्चियनिटी को गाली देने के लिए रेडी हैं। आज अमेरिका में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क्रिश्चियनिटी को डायरेक्टली क्रिटिसाइज कर सकते हैं। हमारे यहाँ एक ऐसा प्रधानमंत्री नहीं बना जो ओपनली क्रिटिसाइज कर दे हिंदुइज्म को। मैं ओपन, बहुत ऑनेस्ट बता रहा हूँ, कोई नहीं बना है आज तक। पंडित नेहरू हो, चाहे इंदिरा गांधी हो, चाहे कोई, अभी हमारी जो क्या कहते हैं प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, ये खुद झाड़ू लगा दी पहले जाके मंदिर में। आपको समझना चाहिए सर कि एक बच्चे के मुंह से बोलना आसान होता है कि रिवोल्यूशन कर दो। मैं अगर रेस में मना कर दोगे ना चल जाऊंगा, लेकिन अगर मुझे गोली मार दोगे, मेरे परिवार को धमकी दे दोगे, मुंह निकल जाएगा आपका, ऑनेस्ट बता रहा हूँ, चल नहीं पाओगे एक दिन। आपके अगल बगल आके हरास करें। आपको पता है क्या कहते हैं कि कितने सारे दलितों के साथ उनको गांव-गांव से निकाल दिया गया था। आज सबसे ज्यादा दलित जेल में है, इसलिए नहीं क्योंकि वो क्राइम की, इसलिए क्योंकि उनको बेल ही नहीं मिल रहा है। लॉयर तो चाहिए ना, पैसा चाहिए ना, पैसा होगा तब ना कुछ करिएगा। ये बातें फेंकने के लिए बहुत अच्छी लगती हैं जब आपके पास रिसोर्स हो, जब आपको कोई पढ़ा दिया हो। हवा में बातें फेंकना एक चीज होता है, एक आपको एक ऑब्जेक्टिव सोशल कॉन्स्ट्रक्ट बनाना पड़ता है एक सिस्टम को आगे ले चलने के लिए। आप केवल लोगों पे डिपेंडेंट नहीं रह सकते, आपको एक सिस्टम बनाना पड़ता है। आज जैसे बी आर अंबेडकर थे, भले कितने इंसान, लेकिन अकेले एक आदमी कितना करेगा, जितना कर गए शायद ही कोई किया होगा। वो चाहे फूले महाराज जो हैं, बहुत कम है ना, इसीलिए उन्होंने उसको, उन्होंने एक इसको सोशल ढांचे में बांध दिया भारत के संविधान के रूप में, ताकि कोई भले ही जातिवादी ही क्यों ना हो जाए, वो मजबूर होकर संविधान को फॉलो करे। ये ढांचा होता है। इसीलिए हम कहते हैं कि सोशल रिफॉर्म्स किए जाए। अगर हम खाली बोलेंगे कि तुम जाके, आप जैसे बोल रहे ब्राह्मण कर ले रहा, हम क्यों नहीं कर पा रहे, ब्राह्मण तो फॉरेन में जाके अपना हर जगह ज्ञान दे रहा है। हमारे पास रिसोर्सेज हैं एक लोअर कास्ट के पास कि वो चल जाए, so called lower caste, sorry, नहीं ना है, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? आपको पहले सिविक्स पढ़ना होगा कि सर ये ये बना कैसे, लेयर बना कहाँ से, ये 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 सब जो डिफरेंसेस आए हैं, ये सब जो कास्ट में जो इतना बड़ा गैप आ गया है, ये आया कहाँ से? सर तेईस परसेंट है S C S T, resource कितना है? मात्र तीन परसेंट। कहाँ का आप इक्वेशन बढ़ा रहे हैं? आपको लग रहा है केवल एस सी एस टी की गलती है? आप अमेरिका में चल जाइए, ब्लैक्स के पास इतना कम अधिकार क्यों है? अगर कल को कोई अंग्रेज आके बोलेगा कि भारत पे हम दो सौ साल राज किए तो इसमें भारत की गलती है, तो आपको अच्छा लगेगा? नहीं ना। यही बात मैं समझा रहा हूँ कि आप कब से आके टॉन्ट मारे जा रहे हैं कि हमारी ही गलती है। समझिए कम से कम डायनेमिक्स को कभी। आज भले अपॉर्चुनिटी मिली है, लेकिन क्राइम तो आज भी नहीं रुका है। तमिल आप जाके साउथ में देखिए, साउथ को नॉर्थ से बेटर माना जाता है, तभी भी वहाँ का ये हाल है कि लोग आज भी, आज भी लोग दलितों के खाने में ह्यूमन वेस्ट मिला रहे हैं। ये क्या होगा बताइए? कास्टिज्म कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। इंडिया पे पहला बहुत बड़ा कलंक है, इसको हटाना आसान नहीं है और उसीलिए हम लोग कर रहे हैं। क्योंकि आप देखिए इंडिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन बहुजनों की है, लेकिन आप कभी लैपटॉप खोल के यूट्यूब पे चल जाइए, ट्विटर पे चल जाइए, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वहाँ पे अपर क्लास की है। क्यों? क्योंकि लोअर क्लास के पास इतना ज़्यादा इंग्लिश का इन्फॉर्मेशन नहीं है, ना ही उनके पास इंटेलेक्चुअल डिबेट करने। क्यों? क्योंकि उनको वो प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है।
जबकि एक गंवार से गंवार ब्राह्मण भी कुछ भी बक दे रहा है। आजकल आप चल ना, जितने भी सूडो साइंस बकने वाले, रणवीर अल्लाहबादिया, कुछ भी नहीं, इंग्लिश में कुछ भी बकवास बोलना है बोल लो, बिक जाएगा, माल है। उसको खरीदता कौन है, उसको फैलाता कौन है? आपको लग रहा है कि केवल ब्राह्मण की वजह से? नहीं, सरकार, सदगुरु जिसको कोई नहीं जानता था, इनको आईआईटी में कौन बुलाने लगा? सरकार के कहने पे ना। ये जो बाबा थे जिनको आज तक कोई नहीं जानता था, इतना फैल कैसे गए? क्यों? क्योंकि सरकार का दबदबा चलता है। आईआईटीज में किसी को भी नहीं बुलाया जाता है, लेकिन आजकल कोई भी गधा चल जा रहा है आईआईटी में लेक्चर देने, ऑक्सफोर्ड में लेक्चर देने, तो किसकी वजह से हो रहा है? सरकार की वजह से हो रहा है। सरकार के पास बहुत पावर होती है भाई साहब। आप जजेस को देखिए, जजेस खुद आरक्षण के अगेंस्ट में बैठे होते हैं, जबकि खुद वो कॉलेजियम सिस्टम से बन के आ रहे हैं। तो बोलना आसान है कि एस सी एस टी की गलती है, ओबीसी की गलती है। मैं मान सकता हूँ कि एक आपसी जो झगड़ा है वो एक बात है, बट ये कहना कि सारी गलती इन्हीं की है कि ये पीछे रह गए, या आप तो खाली बेचारे बोल रहे थे कि मत दौड़ो, नहीं, आप बोल नहीं रहे थे, आप गोली मार रहे थे। भाई साहब 1970 का आप रिसर्च उठा के देख लीजिए, भारत का सर्वे, सबसे ज्यादा क्राइम्स इसलिए हो गए थे क्योंकि एस सी एस टी का बच्चा स्कूल जा रहा था। जब यहाँ पे क्या कहते हैं, रेप हुआ था यूपी में एक लड़की का, मुझे उस जगह का नाम नहीं, बहुत पॉपुलर जगह, उसकी बच्ची की लाश को जला दिया गया था। उसमें सबसे पहला संगठन कौन था जो बोला था कि रेप नहीं हुआ? राजपूत संगठन। वहां उठ के आके धमकी दिया था कि रेप नहीं हुआ, लास्ट में प्रूव हो गया रेप हुआ। कौन है जो ऐसे रेप्स को जस्टिफाई कर रहे हैं?
भाई मैं बोलूं?
हाँ बोलिए। अच्छा बोलिए।
मेरे को लगा मैं म्यूट हूँ तो आप बोल लेते हो आराम से।
ना, ना,
मैं कह रहा था कि चलो आपने जूस का नहीं माना, ब्लैक्स का तो मानते हो?
हाँ।
ब्लैक्स तो बहुत दिनों से थे ना,
हाँ हाँ,
वो भी तो खड़े हो गए ना अमेरिका में। और आप जो बात कर रहे हो,
कितना खड़े हुए जरा एक सेकंड, आप कितना खड़े हुए?
नहीं, नहीं, कट्टर कट्टर हिंदू
एक
लड़ रहे हैं वो लोग।
ए एक 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट
जी
कितना खड़े हुए हैं?
ब्लैक्स जो खड़े हुए थे नहीं 1 मिनट, ब्लैक्स जो खड़े हुए थे, उसके पीछे हमें पूरा इतिहास समझना पड़ेगा कि वो कब खड़े हुए, कैसे खड़े हुए?
लड़ तो हम भी रहे। हाँ जी
उनको अधिकार किसने देने की पहल की थी?
एग्जैक्टली
ऐसा थोड़े हुआ था भाई इतने हज़ार साल से क्यों नहीं अचानक से खड़े हो गए? वो तभी क्यों खड़े हुए जब वहाँ पे अ, अमेरिका आज़ाद होने के बाद भी तुरंत नहीं खड़े हो गए थे, ये भी याद रखिएगा।
एग्जैक्टली
आज़ाद हो गया उसके बाद से भी एक समय लगा और जब वो खड़े हुए तो उन्होंने पहले हिंसा की थी, याद रखिएगा, बदला लिया था उन्होंने।
मैं बताऊं सर?
ऐसा नहीं है कि किसी ने फ्री में उनको मिल गया था।
हम्म
वो भी घुस-घुस के काटे हैं, मारे हैं, सिविल वार हुआ वहाँ पे।
सिविल वॉर हुआ था,
अच्छी तरह से जब काट दिए, जब उनके जान पे जब उनके जान पे बन आई गोरों के, उनको लग गया कि भैया अब ये ना रुकेंगे, काट देंगे, तब अधिकार की बात वो करना शुरू किए।
the great American civil war.
समझ रहे हैं ना? नहीं तो वो अधिकार कहाँ दे रहे थे?
जी जी जी।
वो भी बैठ के कह रहे तुम ब्लैक हो, तुम क्या ये करोगे, तुम तो ब्लैक हो, तुम गुलामी के लिए पैदा हो। जेंग जेंगो चेंज मूवी बनी हुई है, जेंगो चेंज बहुत खूबसूरत मूवी है।
Hmm Django Unchained, Django Unchained.
हाँ, जेंगो Unchanged, जेंगो उसमें ये डायलॉग है बाकायदे अ, जो लियोनार्डो द कैप्रियो है, वो बाकायदे उसका ये डायलॉग है जिसमें कहता है कि तुम्हारा दिमाग खोल दूँगा, तुम्हारी खोपड़ी खोल दूँगा, ब्लैक को बोलता है और उसमें से एक छोटा-सा दिमाग निकलेगा जो हमारी गुलामी करने के लिए ही पैदा हुआ है।
हम्म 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 हम्म।
समझ रहे हो ना?
तीन
अरे ट्वेल्व इयर्स
तो
छेद वाला।
स्लेव एक मूवी है।
हाँ। हाँ, हाँ, वो भी उसको तो कितने ऑस्कर मिल गए।
एग्जैक्टली आप आप क्या चाहते हैं? आप क्या चाहते हैं कि अब पूरे दलित मारने पे उतर आए? तो अब तो हम दो दिन में अधिकार
मैं मैं नहीं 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 मैं बताता हूँ मैं क्या चाहता हूँ मैं क्या चाहता हूँ। मैं है ना एजुकेशन की बात करता हूँ।
बोलिए बोलिए
जो भी एस सी एस टी समाज में से एजुकेशन का सहारा लेके ऊपर जाता है उसमें से 99% लोग उसका कुछ नहीं करते, वो बिल्कुल सिर्फ उसी का लेके और आगे चले जाते हैं। वो किसी का भी माइंड वो ना मंदिर छोड़ते हैं ना कुछ और छोड़ते हैं, क्योंकि है ना उसमें कुछ ऐसा है नहीं जो हमें मेंटली फ्री करे। तो जब तक कोई भी रेस मेंटली फ्री होके ना सोच पाए ना, जब तक ये ये पूजा, ये फूल, ये शिवलिंग, इन सबसे आजाद होके सोच ही ना पाए ना, तब तक वो रेस आगे नहीं जा सकती। ये सिर्फ है ना ये जो एक्स, ये एक्सक्यूज है ये पीछे आगे ना आने के कि
ये बात
जो जो 12
अरे हम क्या करें, 2023 में भी है ना फूल ही चढ़ा रहे थे, वो क्या हम
12 इयर्स as a slave जो मूवी थी, उसमें भी यही चीज़ दिखाया कि पहले ब्लैक्स का ब्लैक्स पे अत्याचार ब्लैक्स के माध्यम से ही करवाता था, उनका हेड भी ब्लैक बनवाता था।
जी
वो अत्याचार करता था और जब और जब उन पे अत्याचार हो गया, उनके दाँत-वाँत तोड़ दिए, उनके साथ बहुत अत्याचार हो गया, तब क्या करता था फिर कि एक पादरी को बुला के और फिर उनसे उनको वो पढ़वाता था अ, बाइबल पढ़वाता था कि अब इसे जो है परमेश्वर तुम्हारा राहत
ब्लैक्स ने
बाई बाई बाइबल में पूरा ओल्ड टेस्टामेंट में जीसस पूरा बताए हैं कि तुम स्लेव कैसे पालो, अपने बच्चों को कैसे ट्रांसफ़र कर दो, कैसे मारना है।
करेगा। <laughs>
आज भी क्रिश्चियन
हुँ।
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन इतने सालों से अगर
अपोलॉजिस्ट यही मानते हैं। बस अमेरिका में ये है कि अमेरिका अमेरिका मैं बता रहा हूँ, एक सेकंड, मैं बता रहा हूँ और इतने सालों को बता रहा हूँ कि अमेरिका में क्या है, अमेरिका ढाई सौ साल से डेमोक्रेसी है। 1960 तक अमेरिका में एक भी ब्लैक को इन्वेस्टमेंट बैंकर बनने का अधिकार नहीं था। उस पर भी एक अलग से मूवी आई थी 2019 की। बुक्स पे मूवीज़ बन रही है। मैं आपको बता रहा हूँ कि अमेरिका में जो ब्लैक्स उठे वो तलवार की धार पे उठे, उनकी खुद की सरकार बनी, बहुत सारे ऐसे प्रेसिडेंट्स बने जिन्होंने स्लेवरी को राइट अवे अबॉलिश कर दिया। लेकिन आज तक 1970 में अबॉलिश हो गया मैनुअल स्कैवेंजरिंग, लेकिन आज तक मैनुअल स्कैवेंजरिंग लोगों कर रहे हैं, बच्चे कर रहे हैं। आज तक बहुत जगह बंधुआ मजदूरी चल रही है। क्यों? क्योंकि इंडिया में एक फेडरल स्ट्रक्चर है, लेकिन हम लोग अगेंस्ट नहीं जा पाते हैं। आपको ये भी समझना पड़ेगा कि सर, हाँ बोलिए सर, बोलिए।
एक बात जी, अभिषेक आपने एक बड़ा खूबसूरत बात कही थी कि अमेरिका के कई ऐसे प्रेसिडेंट थे जो ओपनली अ, क्रिश्चियनिटी को वो उस क्रिटिसाइज़ कर सकते थे, लेकिन भारत में आज तक कोई एक ऐसा नहीं पैदा हुआ।
क्रिटिसाइज कर सकते हैं।
पेरियार के बाद से ऐसा कोई ना सांसद पैदा हुआ, ना विधायक पैदा हुआ, ना वो पे पैदा हुआ, जो खुल के मतलब मंत्री, प्रधानमंत्री और ये ना पैदा हुआ, राष्ट्रपति जो खुल के क्रिटिसाइज़ कर सके।
कर दें।
कुछ-कुछ लोग थोड़े बहुत बोलते हैं लेकिन वोट बैंक से डरते हैं। लेकिन याद रखिएगा जर्मनी में मार्टिन लूथर हुआ था एक। 1400 समथिंग में हुआ था, 84 के करीब में, 1400 15वीं सदी में।
अरे बाप रे, हम्म हम्म
उस व्यक्ति ने पहली बार ये चीज़ कहा था कि ये जितने चर्च हैं, इन चर्चों में निन्यानवे सौ में से निन्यानवे को बंद कर देना चाहिए। उस व्यक्ति ने सुधारवाद की जो एक नींव रखी थी और उसी नींव पर आगे चल के यूरोपियन देश आगे बढ़ पाए, औद्योगिक क्रांति की बुनियाद रखी गई थी। तो आ, अगर हाँ हाँ।
जी सर, मैं एक और बात बोलता हूँ कि यू, यूरोप का पूरा नेशनलिज्म, यूरोप का पूरा लड़ाई, आप सिविक्स की बुक उठा के देख लीजिए, अपना हिस्ट्री पढ़ लीजिए।
हम्म।
हमारे यहाँ भारत इंडिया वर्सेस अंग्रेज था पढ़ाया जाता, हमें कहीं ब्राह्मणिज्म की गलतियां उतनी नहीं दिखाई जाती, बस ये है बी आर अंबेडकर अपोज करते थे जातिवाद, जबकि
नहीं दिखाई जाती क्योंकि क्योंकि कोई एक ऐसा व्यक्ति पैदा नहीं हो रहा है ना, एक ऐसा व्यक्ति ओपनली क्रिटिसिज्म के लिए नहीं पैदा हो रहा है।
एग्जैक्टली जब
जैसे जो मैं मार्टिन लूथर का क्यों उदाहरण दिया, मार्टिन लूथर जो है वो क्या ब्लैक था? जरा सोचिए, क्या वो ब्लैक था? क्या वो वहां का दबाया सताया? लेकिन उस बंदा जब खड़ा हुआ तो ओपनली किया और इस चीज को मानते हैं सब लोग, और फिर चीजें बदलती हैं। भारत में आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो शोषित है, वंचित है, सिर्फ वही उठ के क्रांति करे, ये नहीं बात है।
एग्जैक्टली
कोई भी, अब अमेरिका में, अमेरिका में अब्राहम लिंकन क्या ब्लैक था वो?
ऊपरी वर्ग को उठना पड़ेगा। बिल्कुल नहीं थे, फिर भी एडवोकेट किए थे स्लेवरी को खत्म करने के लिए।
उसने उस एडवोकेट किया। हाँ, तो बात यहाँ पे ये चीज है कि आप हमेशा शोषित पीड़ित जिसके पास कोई रिसोर्सेस नहीं है, वो नहीं है।
एग्जैक्टली
चलो एक मायने में आपने बोल दिया कि क्यों जाते हो, हम लोग कहते हैं, हम लोग का अधिकार है, हम अपने लोगों से कहेंगे कि तुम क्यों जाते हो, क्यों जाते हो, ओपनली क्रिटिसाइज करेंगे। पर जो इस समुदाय से नहीं आते हैं उनको अपने पर ध्यान देना चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं इस देश के लिए, इस समाज के लिए।
बिल्कुल
उनको इस बात पर आप कोट
ये तो वही बात हो
अगर
नहीं मार सकते।
गई।
आपको अगर
हाँ, ये चीज है।
हाँ हाँ बोलिए।
जी।
आपको इतने सालों में भी उस समाज की मेंटेलिटी अभी तक ना समझ में आई हो, ब्लैक्स के सामने व्हाइट्स थे, वो जो भी थे क्रिश्चियंस थे, हमारे सामने वो नहीं है।
मेंटालिटी समझ में आ गई तो हम बंदूक तो नहीं उठाएंगे ना। अ, क्या बात कर रहे हैं? नहीं, एक सेकंड एक सेकंड, क्या बात कर रहे हैं आपकी? नहीं है, ब्लैक से ज्यादा है सर। एक मिनट आपको बताता हूँ, आप ब्लैक्स का रिप्रेजेंटेशन देखिए 2000 तक, 1980 तक आते आते ब्लैक्स स्कूल में अच्छी रिप्रेजेंटेशन मिली थी। आप दलित के स्कूल में रिप्रेजेंटेशन देखिए 2003 तक, जब तक सर्व शिक्षा अभियान नहीं है, उससे पहले दलित का रिप्रेजेंटेशन स्कूल में बहुत कम था। आज भी हायर एजुकेशन में सबसे कम रिप्रेजेंटेशन दलित का है, सबसे कम रिप्रेजेंटेशन
मेरा कहने का ये मतलब है कि ये जो अब तक का शोषण हुआ है ना, अब अब वो हमारी टेंशन नहीं, हमारी टेंशन अब ये है कि जो भी पीढ़ी आएगी, जो भी पीढ़ी आएगी वो अपने फ्री दिमाग से सोच पाए, अपने फ्री दिमाग से।
हाँ। हाँ, उसको नहीं होता। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात।
अगर उसको 10 साल या 15 साल की उम्र तक किसी ने मंदिर का टेस्ट चखा दिया ना, तो वो एक और बस प्रिविलेज बंदा बन के रह जाएगा, अगर उसको नौकरी मिली तो। उसके अलावा वो कुछ नहीं है।
नहीं नहीं, एक मेरा बात सुनिएगा, एक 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 मेरा बात सुनिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने the European revolution पढ़ा है, ऐसे सर आप तो ज्ञानी है, जानते होंगे, उसमें पूरा का पूरा नेशनलिज्म किसी और देश से नहीं, जबकि church versus humans, church versus atheist पे
हम्म हम्म
हाँ,
बेस्ड है, पूरा
सीधे चर्च से।
फ्रेंच फ्रेंच रिवॉल्यूशन,
का पूरा लड़ाई सीधे सीधे।
और वहां का वहां का गोरा भी, वहां का गोरा खड़ा हुआ ना, वह गोरा ही खड़ा हो
एग्जैक्टली हो रहा बिल्कुल।
हाँ फ्रेंच रिवॉल्यूशन है वो।
गया चर्च के विरुद्ध। भारत, हाँ, भारत में सबसे बड़ी कमी है कि यहाँ का ब्राह्मण ही ब्राह्मण धर्म के खिलाफ नहीं खड़ा हो रहा है ना, ये सबसे बड़ा यहाँ का प्रॉब्लम है। लेकिन जहां जहां रेवोल्यूशन हुआ है वहां पे वो खड़े हुए हैं।
हम्म।
तो इसीलिए यहाँ पे ये बात समझनी पड़ेगी, इसीलिए हम लोग इस बात को लोग यहाँ कहते हैं कि भाई कोई ब्राह्मण आता है तो आप लोग क्यों उसकी बात सुनते हैं, चाहे क्यों करते हैं। मैं यही बात कहता हूँ कि पूरे दुनिया में जहां-जहां रेवोल्यूशन हुआ है, जब रेवोल्यूशन करना है तो आपको सबको साथ लाना पड़ेगा ना फिर। समझ रहे हैं ना?
एग्जैक्टली।
सबको साथ लाना पड़ेगा। तो ये चीजें हैं और आप हाँ, हम्म, हम्म।
एक और बात एसजे सर, एक और बात कि हमारे बुक्स में कहीं पे भी, कहीं पे भी ब्राह्मणिज्म को खुल के क्रिटिसाइज नहीं किया गया। आज भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में बी आर अंबेडकर का कोर्स हटाने की बात की जा रही है, सावरकर का कोर्स लाई जा रही है।
हम्म, हम्म।
एजुकेशन सिस्टम एक बहुत बड़ा टूल होता है। अमेरिका में एजुकेशन सिस्टम में डायरेक्टली क्रिश्चियनिटी को क्रिटिसाइज कर सकते हो आप, ओल्ड टेस्टामेंट को, न्यू टेस्टामेंट को। आपको मार्टिन लूथर किंग की फिलोसफी पढ़ाई जाती है क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री में, मतलब वो बंदा की फिलोसफी आपको बी आर अंबेडकर के बारे में खाली इतना बताया जाता है कि अनटचेबिलिटी के खिलाफ थे, कास्टिज्म के खिलाफ थे। कभी उनके बाईस वो उसके बारे में बताया जाता है जो उन्होंने बाईस शपथ ली थी, क्या उनके रिडल्स इन हिंदुइज्म के बारे में, एनहाइलेशन इन कास्ट के बारे में, क्या आपको उनके कांग्रेस के बारे में जो किताबें लिखी गई थी उनको बताया जाता है? नहीं बताया जाता है। जब आपके सत्ता में आरएसएस के वीपीज बैठे होंगे, आप आज आप देख लीजिए करिकुलम कौन एडिट कर रहा है, आरएसएस का वीपी। दिल्ली यूनिवर्सिटीज का वीसी कौन है, आरएसएस का बंदा। मैं बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूँ कि अब जो पीढ़ी आएगी हमें उसको ब्रेन वॉश नहीं होने देना है, लेकिन एट द सेम टाइम जब तक आप एजुकेशन सिस्टम में अथॉरिटेटिव पोजीशन पे अपना बंदा नहीं बैठाएंगे और जब तक वो ओपनली डिसीजन नहीं ले पाएगा तब तक आप चेंज भूल जाइए।
हम्म।
एक मास रिवोल्यूशन होता है।
चे, चेंज चेंज तभी हो, चेंज भारत में तभी होगा जब हम यूरोप और अमेरिका से ये बात सीख लेंगे कि पहले धर्म को उखाड़ के फेंक दो।
अंग्रेज, अंग्रेज जी
बता रहा हूं मैं, ये धर्म जब तक बना रहेगा, जब तक इसको ओपनली क्रिटिसाइज नहीं किया जाएगा और करने वालों को जब तक रोका जाता रहेगा, देश में कोई चीज नहीं, कोई ना बदल रहा फिर।
एग्जैक्ट हंड्रेड
अरे उसी धर्म में तो फंस रहे बहुजन, उसी की तो बात कर रहे थे कट्टर हिंदू कि भाई उ-, उसी में तो आप फंस रहे हो, फंस रहे हो, उसी में फंस रहा है ना वो, उसको उखाड़ के फेंक दो ना, फिर हम बताएंगे ना हमारे बहुजन क्या करेगा फिर।
बिल्कुल बिल्कुल। आर्टिकल, आर्टिकल, आर्टिकल 295 क्या कर रहा है तो भैया आपके सेंटिमेंट्स हर्ट हो जाए तो हम नहीं बोलेंगे, मतलब फैक्ट्स बोल दो तो आपके सेंटिमेंट्स हर्ट हो जाएंगे।
हम्म।
भैया फैक्ट आपके सेंटिमेंट से नहीं चलते हैं।
हम्म।
अगर यहाँ पे आप 20 गो नारा लगा रखे हो कि हम तो रोकेंगे नहीं, मूवी भीमा कोरेगांव पे मूवी बन रही थी, रोक दिया गया। जो क्या कहते हैं लाइला नाम की एक मूवी बनी थी जो hindutva को क्रिटिसाइज की थी, उस वेब सीरीज थी पूरी, उस वेब सीरीज को बैन कर दिया गया।
हम्म।
आप मूवीज एक अपने अगेंस्ट बनने नहीं देते, एक नैरेटिव तो सेट हो एजुकेशन सिस्टम में, बच्चों को पता तो चले कि अंबेडकर जी सोचते क्या थे।
हम्म, हम्म।
तो यहाँ तो हम भी, हम अपर कास्ट हमको यही बता दिया था कि बी आर अंबेडकर खाली रिजर्वेशन ला दिए कास्टिज्म के खिलाफ। अरे कास्टिज्म क्या है? हाँ, आधे से ज्यादा लोग को लगता है, भारत में 90% ब्राह्मण्स को लगता है कि कास्टिज्म का मतलब खाली अनटचेबिलिटी है। नहीं, एजुकेशन में क्या रोल था उसका, दलितों को स्कूल से वंचित करना, सोसाइटी में सेग्रीगेशन। आज भी मैं बताऊं, मैं जा रहा हूँ, पूरे ब्राह्मण की सोसाइटी एक है, एक आपको लोअर कास्ट तो छोड़िए ओबीसी तक नहीं दिखेगा पूरे सोसाइटी में, पूरे दलितों की एक सोसाइटी है और उनकी कंडीशन बहुत गंदी है। हमारे यहाँ से जो सबके घर पे नल है, लेकिन पाइपलाइन हमारे यहाँ से बना, उनके घर नहीं बना। फाइनली मेरे फादर जब तक एफिडेविट नहीं लिखे थे तब तक उनके यहाँ से एक पाइपलाइन तक नहीं पास हुई थी, क्योंकि मेरे पापा इकलौते थे, मेरे फादर, जो अपने फैमिली में बहुत सारे क्या क्या चेंजेस लाए थे।
और यही रीजन है कि मेरे फादर से खुद मेरी फैमिली अगेंस्ट थी, मेरी फैमिली नहीं मतलब मेरे दादाजी की फैमिली। तो ये आसान नहीं होता, आपकी खुद की फैमिली आपको डिस्क्रेडिट कर देती है। आप खाली लोअर तबके से नहीं एक्सपेक्ट कर सकते, आपको अथॉरिटेटिव पोजीशन। और अगर आप चाहते हैं अमेरिका जैसा हो तो वही है कि हमें पहले धर्म को उखाड़ के फेंको फिर आगे बात।
आपके सामने आपके सामने एनिमी क्लियर है, उसकी मेंटेलिटी क्लियर है, उसका जो स्कैम है वो भी क्लियर है, ठीक है, और आपके पास उसके खूब सारे सबूत हैं, ये पुराण वो पुराण शिव पुराण गीता ये मनुस्मृति, ठीक है ना।
जी। लोगों को क्लियर नहीं है, लोग ना ना लोगों को क्लियर नहीं है, लो, लोगों को क्लियर नहीं है जो नीचे तबके, मैं क्यों क्लियर हूँ?
अ, अभिषेक जी अभिषेक जी उनको अभि अभिषेक जी उ ज़रा उनको बात कंप्लीट करने दीजिए, फिर हम सुनते हैं।
क्योंकि मैं हाँ बोले जी, मैं म्यूट हो लेता
हाँ। हाँ, कट्टर हिंदू।
अगर किसी इंसान को हम ये ना समझा पाए कि ये जो तेरे साथ हो रहा है तू कम है या कैसे भी कम या ज्यादा तू क्यों है, तू थोड़ा सा भी कम या किसी से थोड़ा सा भी ज्यादा क्यों है, अगर ये ना समझा पाए तो फिर हम हम लड़ कहाँ रहे हैं, हम लड़ कहाँ रहे हैं?
हाँ।
उसको जब उसके बारे में नहीं बता पा रहे कि तू एक इंसान है, खुद सोच सकता है, तू कहाँ, मतलब एक इंसान खुद के बारे में बुरा सोच के उसको फॉलो कैसे कर सकता है? अगर हम ये भी नहीं समझा पा रहे तो हम कब कब?
अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ देखें कट्टर हिंदू कट्टर हिंदू एक पॉइंट आप समझें यहाँ पे।
जी, बहुत सारे
आपको याद है कि देश गुलाम कैसे हुआ था? कट्टर हिंदू।
जी सर मुझे याद है।
क्या क्या विदेशी आए थे, उन्होंने भारतीयों को अच अ, बहुत आसानी से जीत लिया था?
नहीं, थोड़ी बहुत फाइट्स हुई थी उस टाइम पे, एक दे, देश का कॉन्सेप्ट नहीं था।
या या फिर भारत के या भारत के कुछ गद्दार थे जिन्होंने खुली आँखों से लेकर बिठाया उनको पलकों पर?
बिल्कुल, जो प्रिविलेज थे उन्होंने अपनी प्रिविलेज जारी रखी थी, जिनसे लड़ा गया उन्होंने लड़ लिया, जिनके जिनको लगा कि नहीं।
रखी थी ना? एक एग्ज़ैक्टली एग्ज़ैक्टली और फिर भारत के लोग कभी खड़े ही नहीं हो पाए, फाइट ही नहीं कर पाए और जो हारता था वो भी जाके उसके साथ में वफ़ादार बन के खड़ा हो जाता था। यही है ना भारत का इतिहास।
बिल्कुल यही है।
अब यहाँ पे देखिए कि आपको ज फाइट करनी है तो हमें इतिहास से सबक सीखनी है ना, कि जब लोग उस समय भी उस समय भी जब लोग गद्दार जो थे, उन्होंने देश को गुलाम बनवा दिया और उसका फ़ायदा उठा के विदेशी यहाँ पे कब्ज़ा करके बैठ गए।
हाँ बिल्कुल।
अब ज़रा सोचिए आप सीधी लड़ाई कैसे जीत सकते हैं? आप सीधी लड़ाई कैसे जीत सकते हैं जब देश ही गुलाम इस बात से हुआ कि जब दूसरे तरफ के लोग जो हैं वो आपके समर्थन में ना आ गए। ब्राह्मणिकल सोसाइटी जो है वो उनके अंदर से जब एक वर्ग निकल के अ, उस चीज़ को ख़ारिज नहीं करेगा, वो उस विचारधारा को आगे नहीं बढ़ाएगा जो भारत के भविष्य के लिए अच्छा है, तब तक वो पूरा सिस्टम तो कब्ज़ा करके बैठा हुआ है ना, वो कहाँ से ख़ारिज होगा? और एक वैसा वर्ग जिसके पास कुछ भी नहीं है, उसके पास ना संसाधन है, ना उसके पास कोई सत्ता है, ना उस कुछ भी नहीं है, वो कैसे अचानक से आपसे फाइट कर लेगा जो पूरी तरह से हर चीज़ को कंट्रोल करके रखा हुआ है। फाइट करने के लिए हमेशा जैसे है ना कि राजा से फाइट राजा करता है, राजा से मज़दूर थोड़े जाके फाइट कर लेगा। बताइए ज़रा हमें।
सर ऐसा है कि लड़ फाइट मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ फाइट के लिए ना इंसान का, जो भी इंसान होगा उसके दिमाग में उसका जो कॉज है फाइट के लिए, जो कॉज है उसकी जो फ्रीडम है, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना, वो ही फाइट लड़ पाएगा और वही जीत पाएगा।
राजा से फाइट करने के लिए राजा ही निकालना पड़ेगा ना। हाँ, बताइए। हुँ। याद रखिएगा कि अ, फ्रांस की क्रांति हुई थी, तो मज़दूर उससे पहले भी थे, लेकिन क्रांति करने के लिए मज़दूर ही चले गए ऐसा नहीं हुआ था, बल्कि एक विचारधारा भी आई थी और उस विचारधारा में वो लोग भी शामिल थे जो अच्छे खासे प्रिविलेज वर्ग के लोग थे।
हम्म।
समझ रहे हैं ना?
उनको
अच्छा।
अ, तब तब उन लोगों ने मिलकर वहाँ पे फाइट की थी।
चर्च, उनको च, उनको
इसी तरह से रशियन क्रांति देखिए, आप हर क्रांति को देखिए ना।
अच्छा। बिल्कुल। अच्छा तो अच्छा कट्टर हिंदू जी, मैं आपको एक बात, आप, आपकी आपकी बात बहुत सही है, आप बोल रहे हैं कि फ्यूचर जनरेशन को ब्रेन वॉश नहीं होना चाहिए, मैं आपकी बात से सहमत हूँ।
हुँ, हाँ बोले अभिषेक अभिषेक बोले।
पर मैं आपको ये भी कह रहा हूँ, आज आप मुझे Science Journey, रियलिस्ट आजाद और साइंस is dope, इन तीन चैनलों को छोड़ के एक यूट्यूब चैनल का नाम बताएँ जो हिंदुइज्म को पक्के तौर पे क्रिटिसाइज करता हो। dhruvrathee जैसे बड़े-बड़े चैनल तक क्रिटिसाइज नहीं कर पाते।
नहीं, कोई नहीं करता,
हाँ बिल्कुल, यही बता रहा हूँ कि आप समझिए, बच्चों को भी समझाना
नहीं करता। ध्रुव राठी बिलीव करता है चीजों में, ऐसा नहीं है ध्रुव राठी कोई एथिस्ट नहीं है।
नहीं नहीं, लेकिन नहीं नहीं नहीं, नहीं, ये सुनिए मेरी बात, नहीं करता है, लेकिन वही तो कर रहे हैं। लेकिन वो ऐसे लोग, आचार्य प्रशांत को बुलाया, उससे कोई क्रॉस क्वेश्चन ही नहीं किया, जो भी बकवास बोला मान लिया। मैं आपसे एक बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ कि आचार्य प्रशांत, आज फेसबुक पे सबसे ज्यादा पैसा किसका खर्च है एड्स का? वो है सदगुरु का। आचार्य प्रशांत का बहुत ज्यादा है, बीजेपी का सबसे ज्यादा। मैं आपसे बस सिंपल बात बोल रहा हूँ ना कि आप जो भी बोल रहे हैं आपकी बातें सही हैं, पर अगर हमको कुछ करना है तो हमें एक मीडियम बनाना पड़ेगा, वो है Science Journey, रियलिस्ट आजाद। हमें अपनी बातों को लोगों तक पहुंचाना होगा। एक बेस्ट तरीका होता है, लोग जानते हैं, अधिकतर लोग कैपिटलिज्म को क्यों चूज करते हैं, क्योंकि हमारी बुक्स में ढंग से कैपिटलिज्म को दिखाया ही नहीं गया है। वो खाली यूरोप का कैपिटलिज्म दिखा देते हैं और इंडिया के जितने भी कैपिटलिस्ट हैं उनको नाराज ना करने के लिए उनके बारे में अच्छी अच्छी बातें लिख देते हैं, किसी एक का क्रिटिसिज्म नहीं करते हैं ढंग से। हमारे आप नेशनलिज्म इन इंडिया और नेशनलिज्म इन यूरोप, ये दो चैप्टर्स हैं क्लास टेंथ के, इन दोनों को अपने सामने अपने सामने खोल के देखिए। एक यूरोप में पूरा चर्च के खिलाफ बातें लिखी हैं और हमारे यहाँ टेम्पल के खिलाफ कितनी बातें लिखी हैं, कितनी बातें मनुस्मृति के खिलाफ लिखी हैं। कास्ट वाला चैप्टर हटा दिया गया है, कास्ट वाला एंगल लोगों के मन से हटाया जा रहा है। आज लोगों के मन में बैठा दिया गया है कि कास्ट सिस्टम अंग्रेजों लाए थे, आज लोगों के मन में बैठा दिया कि वर्ण कर्म के आधार पर आधार, जबकि वो स्वाभाविक कर्म पे बेसिस है। आपकी बात सही है, लेकिन उसके लिए हमें एक मीडियम तो चाहिए।
जो शैतान होगा ना सर,
आज कितनी वेबसाइट्स हम्म,
जैसे हिटलर था ना, तो उसने जो कंसंट्रेशन वो कैंप बनाए थे उसमें उन्होंने शावर लगवाए थे, ये दिखाने के लिए कि जब ये सब खत्म हो जाएगा ना तो ऐसा कोई था ही नहीं कैंप, यहाँ पे शावर थे, लोग नहाते थे।
जी। हम्म, हम्म।
तो जो शैतान तरह का इंसान होता है ना, वो यही करता है, अपनी गलतियां करता है और उनको पीछे से मिटाता जाता है।
वही बात। तो हमें यही मैं कह रहा हूँ कि इन सब चीज़ों को पकड़ना है।
ठीक है, कट्टर हिंदू, ओके।
जी।
ठीक है सर।
अ, मेरे ख्याल से ये डिबेट काफ़ी फ्रूटफुल रहा और काफ़ी लोगों को इसमें बातें समझ में आई होंगी।
जी।
दोनों तीनों पक्ष देखने को भी मिला होगा यहाँ पे। ठीक है फिर कट्टर हिंदू, ओके।
ओके।
अच्छा।
जी, एसजे सर मैं यही आपसे कह रहा था ना कि लोग क्या है ना कि लोग तुरंत आके विक्टिम ब्लेमिंग करने लगते हैं, कि अ, पूरा गलती तो इसी समाज का है।
अभिषेक जी। हुँ। हुँ, हुँ। नहीं, कभी कभी कभी-कभी हमें ऐसे ऐ ऐसे क्लिप्स चाहिए होते हैं।
मुझे ये अच्छा नहीं हुँ।
मैं कभी-कभी फ्री पूरा फ्री करता हूँ।
हुँ। <chuckles> नहीं, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि आप
हमें ऐसे क्लिप्स जो है ना हमारे हमारे लोगों के कभी-कभी ना ऐसे पोल खुलते हैं, मतलब कि वो तो ठीक है, हम तो इनको जवाब दे सकते हैं, अच्छी तरह से दे सकते हैं। पर कभी-कभी ऐसे क्लिप्स जो हैं, हमारे उन भाइयों को जब लगता है कि यार मैं वहाँ जाता हूँ तो हमको ऐसे-ऐसे बोलता है, ऐसे-ऐसे करता है, तो कुछ लोगों का तब क्लिक होता है, वैसे नहीं क्लिक होगा।
हुँ।
उनको लगता है ना यार वो बड़े अच्छे आदमी, यही लोग खराब हैं। समझ रहे हैं ना?
हुँ, हुँ।
तो कभी-कभी ये चीज़ें हिट करती हैं।
समझ गया, समझ
ओके।
मुझे लगा कि आप जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं इसका, कुछ भी बोल रहा है।
चलें।
जी सर, बुला लीजिए, मैं रहूँगा डिबेट में।
नहीं, नहीं, नहीं।
मुझे मुझे क्या है ना कि मुझे सीखने में आपसे बहुत मिलता है डिबेट्स के लिए।
अच्छा, ठीक है, ठीक है। थोड़ा
अच्छा सर, मुझे कुछ चीज़ पे डिस्कशन आप ऐड करते लीजिए, जब तक ऐड करिए तब तक ही हम बात करें, आप किसी को भी ऐड
हुँ। हाँ, हाँ, कुछ सुपर चैट्स पहले मैं देख लेता हूँ यहाँ पे।
जी।
फ्रीडम अननोन जो हैं वो लिखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन पे स्ट्रीम लाएँ मूल निवासी के राइट्स। ओके, अ, शुक्रिया आपका फ्रीडम अननोन जी, हम लोग ज़रूर लाएँगे। कॉन्स्टिट्यूशन पे पहले भी डिमांड आई है। नीरज जी यहाँ लिखते हैं सर मुस्लिम एससी में आने की फिराक में है जो कि गलत है। देखें यहाँ पे एक नया गेम चल रहा है ताकि जो, जो मुस्लिम का जो प्रिविलेज तबका है उसको समर्थन अपना लिया जा सके, अपर कास्ट अपर कास्ट, समझ रहे हैं ना, उसको तोड़ के, क्योंकि उसका एक उसको तोड़ के अपने में मिलाने की एक पूरी साजिश चल रही है। और अ, ये बहुत आसान है, भारत में जातिवाद है ही कि मुस्लिमों के बीच में मतभेद पैदा करा दो, अपर कास्ट मुस्लिम वो तो पहले से थोड़ा था ही और अच्छे से कर दो, अब वो उनको नीचे समझने लगे, तो ये दूसरा गेम चल रहा है दरअसल। ये जो दिख रहा है सामने-सामने कि उनको लाने के फिराक में है, इसके पीछे एक जातिवाद का एक बहुत बड़ा गेम चल रहा है। और आदर्श पचौरी जो हैं वो लिखते हैं कंफ्यूज्ड करके रखना ही धर्म की सफलता की उद्देश्य है। अच्छा एक चीज़ और मैं बताऊंगा कि एससी कैटेगरी में मुस्लिम को शामिल करना है, मैं तो स्वागत करता हूं कि कर दीजिए, लेकिन जितना प्रतिशत आप उनको कीजिएगा उतना प्रतिशत आपको एक्स्ट्रा कोटा देना पड़ेगा फिर एससी में, समझ रहे हैं ना? जितना कोटा है इसमें कोई समझौता, जैसे ओबीसी का जब कोटा आया था तो जनरल कोटा से कोई समझौता नहीं हुआ था, अलग से बनाया गया था फिर कोटा उनके लिए। उसी तरह से अगर आपको उनको शामिल भी करना है कीजिए, लेकिन आपको फिर कोटा बढ़ाना पड़ेगा, जितना प्रतिशत आप देंगे उतना प्रतिशत आप कोटा उनका बढ़ा दीजिए फिर। अच्छा, तो आदर्श पचौरी जी शुक्रिया आपका। फिर इसके बाद से यहाँ पे, अ, विपुल इग्निटर जो हैं वो लिख रहे हैं पूरे रिसोर्सेस ये यूज किए हजारों सालों से।
ठीक है, अ, श-, अ, बिल्कुल सही कहा आपने विपुल जी। और स्यूडो साइंटिस्ट जो हैं वो लिखते हैं, सर जी सऊदी अरब में मिले 8000 वर्ष पुराने हिंदू मंदिर का भ्रामक प्रचार व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर किया जा रहा है, कृपया इसका भांडाफोड़ की। मैंने इस पर स्ट्रीम कर रखी है स्यूडो साइंटिस्ट, इसी चैनल पे ये स्ट्रीम पड़ी हुई है, आप इसको देख सकते हैं। फिर इसके बाद से यहाँ पे कपिल वाथोर जो हैं इनका भी सुपर स्टिकर आया है, बहुत शुक्रिया आपका कपिल जी। और फिर यहाँ पे मनोज कुमार जो हैं वो लिखते हैं, शानदार, इसे कट करके जरूर डालिए सर। हाँ जी बिल्कुल, वो इसीलिए तो तैयार किया जाता है ना। और न्यू थिंकिंग जो है वो लिख रहे हैं, एस सर जय भीम, रमेश टेटे सर की भीमा कोरेगांव मूवी बन बनने नहीं दिया। हाँ देखिए बिल्कुल सही कहा आपने, भीमा कोरेगांव मूवी पर इन लोगों ने इतनी वो चला दी। मनीष सिंह जो है वो लिखते हैं, एस जे सर बीए में एक सब्जेक्ट है पॉलिटिकल थिंकर्स, उसमें बाबा साहेब को एक चैप्टर में तो पढ़ाते हैं बट महात्मा फूले को नहीं पढ़ाते, यहाँ तक मनुस्मृति को पढ़ा रहे हैं। देख लीजिए, मनुस्मृति को पढ़ा रहे हैं, महात्मा फूले को, बाबा, अ, फूले जो हैं ज्योतिराव फूले जी, उनको नहीं पढ़ाया जा रहा है। तो यही तो इन लोगों की है ना, यही नौटंकी है ना, फिर यही, यही है।
ये तो भगत सिंह की बुक तक नहीं पढ़ा सकते हैं, why am an atheist, उस बुक तक नहीं पढ़ाते।
हाँ, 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 वो तक नहीं पढ़ा सकते।
क्या पढ़ा, महात्मा फू-, महात्मा फूले तो बहुत हो गए, वो आ जाएंगे तो मुझे नहीं लगता कोई ठीक करेगा उनके
<laughs> गुल-, उनकी, उनकी तो गुलामगिरी ही शामिल कर दी, ये तो बैन करवा दिए थे, बताइए, उस समय ये बैन तक करवा दिए थे ये।
साथ। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बैन, बैन हो गई करा दी थी।
मल्लिकार्जुन, हाँ मल्लिकार्जुन एस जो हैं वो लिखते हैं, जय भीम नमो बुद्धाय सभी को। हाँ जी, जय भीम नमो बुद्धाय आपको। और फिर यहाँ पे नरेंद्र जो हैं वो लिखते हैं, सर जी ग्राउंड पर पढ़े लिखे लोगों को उतरना ही पड़ेगा, तभी सफलता हासिल होगी, और चाचा जी की बात को अलग करके चैनल पर डालिएगा। हाँ बल-, बिल्कुल मैं डाल दूंगा नरेंद्र जी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखें और कोई आया है तो। ये कोई लिख के आए हैं, मुझे मत जोड़ना कृपया। अच्छा जी, कोई बात नहीं है। कोई डिबेटी हो तो बता दीजिए भाई, उनको मैं जोड़ लूँगा। ये अनूप कोई बार-बार लिख रहे हैं, लेकिन आप जो हैं आपका डिवाइस not connected. ये कोई हिंदू बाबा हैं, इनको मैं जोड़ता हूँ। हाँ जी हिंदू बाबा, हम बताएं क्या कहना चाहते हैं।
Hello sir.
हाँ जी बताइए।
सर आवाज़ आ रही है?
आ रही है, आ रही है जी, बताइए।
सर मेरा कुछ सवाल है, मैं आपकी बातों से है सौ परसेंट सहमत हूँ, लेकिन मेरा कुछ अ, अपना सवाल है।
ओके। हम्म, हम्म।
अ, सर पहला मेरा सवाल है कि हर कोई अ, Science Journey कैसे बने?
ये तो बहुत आसान है। किताबें पढ़िए, खूब ढेर सारा किताब पढ़िए, चीज़ों को समझिए, अपने महापुरुषों के विचारों को समझिए, और समझ जाने के बाद से चुप मत बैठिए।
ले-
समझ रहे हैं ना?
जी जी।
अपने जैसे लाखों लोगों को पैदा कर दीजिए, सब साइंस ही जर्नी है।
लेकिन सर उस तरह का रिसोर्सेज नहीं ना है, घर के फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ही खराब है, उस तरह से पकड़ नहीं पाते कि कहाँ तक पहुँच पाएँगे।
आप आप कैसे सोच सकते हैं कि बाकी लोगों का फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा था? बाबा साहब का फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा था? ज़रा सोचिए।
बिल्कुल भी नहीं।
तब? किसी का भी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा होगा तभी वो क जाके कोई क्रांति करेगा, कोई रिवॉल्यूशन लाएगा या वैसी थिंकिंग करेगा, ऐसा थोड़े ज़रूरी है।
ले, लेकिन फै, लेकिन फैमिली से भी सपोर्ट नहीं मिलता, फैमिली खुद अ, पाखंड और अंधविश्वास में भरे पड़े।
आपको पता है कि बाबा साहब के जो बड़े भाई थे, वो बाबा साहब इतना अच्छा काम कर रहे थे और वो उनको बर्तन तक ल- उनके घर से उठा ले गए बँटवारा में, ये बात पता है आपको?
नहीं सर, नहीं पता।
ज्योतिराव फूले जी को उनके माता-पिता बहू के साथ घर से बाहर निकाल दिए, ये भी आपको पता होगा।
जी बिल्कुल ये पता है।
हाँ, तो फिर फैमिली का सपोर्ट मायने रखता है क्रांति के लिए।
नहीं मैंने तो नहीं, लेकिन जो अ, अ, रास्ते में रुकावट होती है वो पहले तो फैमिली होती है ना।
तो पार भी तो रुकावट को हमें ही करना है ना। अगर किसी रुकावट कोई है, उस रुकावट पे काम तो हम ही को करना है ना फिर। भाई
जी बिल्कुल सही
अच्छा एक
कमांडो ट्रेनिंग क्यों
कहा आपने।
बात
होती है? हाँ, बोलें, बोलें।
जी, एक बात सुनिए, आप एक जैसे आपने बोला ना कि आपकी फैमिली अगेंस्ट है, इस बात से मैं समझ सकता हूँ। आपको हम लोग ये तो नहीं कह रहे ना कि आप पूरा एक नया पार्टी चालू कर दीजिए। आप Science Journey कैसे बने, आपको खाली अपनी बात को पहुंचाना है। आप ऑनलाइन तो आ सकते हैं, आप ऑनलाइन आइए, अपना यूट्यूब चैनल चालू कर दीजिए। कोई आपके पास कुछ माध्यम नहीं है, माइक नहीं है, अलग से कुछ नहीं, अपनी बातों को रखिए खाली। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जिनके मात्र मुश्किल से एक हज़ार सब्सक्राइबर होंगे, जो कि कर रहे हैं ये काम। धीरे धीरे बात बढ़ती है, क्रांति एक दिन में कभी नहीं आती है। आप मान लीजिए आपकी फैमिली नहीं मान रही है, आपके कुछ दोस्त नहीं मान रहे होंगे, कुछ तो मान रहे होंगे ना, एक दो भी मान रहे होंगे, फैलाइए। हो सकता है आपके शहर में नहीं माने, दूसरी और गाँव में माने। आपको ऑनलाइन इन चीज़ों को खाली फैलाना है। संगठन, जैसे एस जे सर ने आज बोला, अकेले काम नहीं होता। देखिए एस जे आपको संगठनों से जुड़ना होगा। आप ऑनलाइन जाइए, ऐसी रेडिट पे कम्युनिटीज है, रेडिट पे जैसे एक हिंदू नाम का एक चैनल है, वहाँ आप जाइए, वहाँ पे आपको पूरा रिसोर्स मिल जाएगा, पूरे स्क्रिप्चर मिल जाएँगे, सारा स्यूडो साइंस को तोड़ने वाले लोग मिल जाएँगे, उनसे जुड़िए आप, वहाँ पे अपनी बातों रखिए, बातें को रखिए। आपको लिखना समझ इंग्लिश नहीं आता है, आप हिंदी में अपनी बात को लिख सकते हैं। तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। मैं आपको ये नहीं कर रहा हूँ कि आप डायरेक्ट एस जे बन जाइए। Science Journey सर भी आज अगर आप जहाँ पे हैं तो आपको देखना होगा कि एक दिन वो भी स्टार्ट किए थे। ऐसा नहीं ना है कि आज जितने उनके पास फॉलोअर्स से पहले ही दिन आ गए थे, कभी ना कभी चालू किए थे। मैं खुद वो हूँ जो एस जे सर को एक बार हेट करता था। मैं कोई, मैं तो एक अपर कास्ट फैमिली में पैदा हुआ था ना, मेरा तो बायस था हिंदुइज्म के लिए। ये मैं चेंज हुआ ना, मैं चेंज हुआ, मेरा भाई चेंज हुआ, बहुत लोग चेंज होते हैं, धीरे धीरे होता है इसमें। मैं आपको नहीं कह रहा कि ज़बरदस्ती आपको फैमिली को ही चेंज करो, फैमिली नहीं मान रही किसी और को मनाइए, स्ट्रीम को शेयर करिए। मान लीजिए कोई विरोधी क्यों नहीं देखा, कुछ तो उसके माइंड में जाएगा भी। देखो बस स्ट्रीम को शेयर करने से आपको क्या लगता है विरोधी नहीं देखते एस जे सर का चैनल? बहुत देखते हैं।
मेरे विरोधी जो हैं 60% से ज़्यादा तो विरोधी देखते थे। शुरू में तो 85% देखते थे। अभी तक हाल तक ये आंकड़ा है कि 60% जो हैं विरोधी देखते हैं, अपने लोग ही कम देखते हैं। समझ रहे ना? अपने हाँ, अपने लोग जो हैं 40% ऐसा नहीं है कि अपने लोग नहीं देखते हैं, पूरा देखते हैं। 40% लोग जो हैं अभी भी चैनल के वो देखते हैं, पर 60% जो है अभी भी वो वर्ग देख रहा है जो मुझसे नफ़रत करता है, याद रखिएगा। समझ रहे ना? तो वो उसको उसको पता है, वो देखें वो कितना आगे है कि उसको ये पता है कि कहाँ पे उसको अपने को वो करना है, डिफेंड करना है, कहाँ पे क्या चीज़ें भविष्य में आ सकती हैं उसको डिफेंड करना है, वो अपने को तैयार करता है। पर अपने बहुजन लोग जो हैं, हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसीलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा बहुजन लोगों में। सिर्फ़ इसीलिए कहता हूँ कि वो देखें, वो हेट नफ़रत करके भी देख रहा है, पर अपने लोग प्यार करते हुए भी दूर हैं। तो हमें जो है ना घर की मुर्गी दाल बराबर नहीं समझनी चाहिए। हमें ना इस चीज़ को अ, घर-घर में हम मैं हालाँकि ये बात जानता हूँ कि अपने लोगों के पास रिसोर्सेज़ कम है। अपने लोग तो ऐसे हैं जिनके पास रिचार्ज तक के पैसे नहीं हैं कि वो रिचार्ज कर सकें और फिर उतना समय भी दे के और उसको सुन सकें। रोटी रोटी का सवाल है, जॉब और ये सारी चीज़ें हैं, मैं इस बातों को समझता हूँ। फिर भी जितना भी पॉसिबल है हमें अपने लोगों में इन चीज़ों को अ, प्रचार-प्रसार करना है, फैलाना है। और अ, हिन जो भी हिंदू बाबा आप जो भी हैं अगर आपको वाक़ई में काम करना है ना, तो मैं बता रहा हूँ आप आपको बस शुरू हो जाना है। पढ़िए, खूब पढ़िए, शुरू हो जाइए, बस। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि आप अपना जो है अ, उतना ही समय निकालिए, इसमें इधर को दीजिए। पहले अपने को थोड़ा-सा स्टेबल करने की तरफ भी ध्यान दीजिएगा और ऐसा नहीं हो कि स्टेबिलिटी के चक्कर में आप जो है अब मतलब कि दोनों एक बैलेंस मतलब ज़रूर कीजिएगा इस चीज़ को, ठीक है ना? और तब जाके वो कीजिएगा, मतलब किसी तरह से आपको सफ़र ना करना पड़े, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। पर अ, जब भी आप ये काम करेंगे तो आपको याद रखिएगा बहुत पढ़ना पड़ेगा। पढ़ने से जि जिसने भी जि जो जितना पढ़ेगा, उतना ही आप काम कर पाएँगे अपने लोगों के लिए, याद रखिएगा। जी।
जी बिल्कुल सही कहा सर, ये मैं ए, नाम सिर्फ ऐसा ही रख के लिए आया हूँ कि ताकि आप जल्दी इसमें ऐड कर सके, ऐसा कोई बात नहीं।
हाँ, वो मैं जान गया मैं जान गया आप रैशनलिस्ट हैं।
अ, बिल्कुल। जी सर, मैं पूरी तरह से आपकी बात से सहमत हूँ।
हुँ।
मैं रेशनल हो रही, जब से मेरे साथ जाति डिस्क्रिमिनेशन हुआ ना, तब से मैं पूरी तरह से रेशनल हो चुका हूँ।
बिल्कुल, बिल्कुल। क्या हुआ था आपके साथ?
सर एक्चुअली करीबन अ, आठ या नौ साल कहूँगा तो एक्चुअली ना एक अमरूद का पेड़ था, वो वो क्षत्रिय क्षत्रिय का था।
ओके।
तो अ, वो, वो गलती से हम मतलब तोड़ के लेके जाए, लेकिन वो देख लिया था। उसके बाद मुझे ना वहाँ पर एक बड़ा हमारे घर में अ, थे गांव में कहा जाए बारह फिट्टा कुआं, मतलब बड़ा वो साइज उसका है कुआं का।
हुँ, हुँ।
तो तो वही कुआँ में मुझे बाँध के कम से कम तीन से चार घंटा रखा था।
हुँ। अच्छा।
एक एक अमरूद, हाँ एक अमरूद के लिए। और इ- इसी के चलते मैंने कहा कि क्या मेरे साथ किया। उसके बाद से फिर हम लोग वहाँ से इतना डर गए थे, तो उसके बाद जब गाँव से रह के थोड़ा सा हम लोग साइड जो मार्केट है वहाँ पर अब रहने लगे हैं, इतना डर गए थे।
अच्छा, ये अभी तुरंत में भी एक घटना आई है। अभी तुरंत ही एक घटना आई है कि एक बच्चे को कुएँ में नहीं एक एक लड़की थी म- लड़की थी उसका तो इन लोगों ने रेप करके और कुएँ में लटका दिया था दबंगों ने। ये भी अभी एक खबर आई है। एक और अ, जो हैं उन्होंने भी बताया था कि बचपन में उनको भी कुएँ में बाँध के अ, लटका दिए थे सब अ, कुएँ में। अब बताइए ये कौन-सी प्रथा है यार? मतलब किसी को कुएँ
पता नहीं कौन सा मेंटेलिटी है इन लोगों के अंदर, समझ ही में नहीं आता किस तरह का इन लोगों का सोच है। एक इंसानियत पूरी तरह से इन लोगों के अंदर मर गया, स्वर्णों के अंदर।
नहीं, मान लेते हैं कि किसी ने गलती कर ही दिया, किसी ने भी गलती कर दिया, तो भाई ठीक है, उसने गलती कर दिया। अब उसकी गलती एक छोटा बच्चा जो है जो छोटा बच्चा है उसको खाने का मन करता है, वो शादी-विवाह कहीं भी जाएगा तो सोचता है कि थोड़ा-सा ज़्यादा खा लूँ मैं, मुझे ये चीज़ अच्छा लग रहा है। आप उसको क्या चोरी थोड़े समझ लेंगे? कहीं से वो राह चलते छोटा बच्चा है ना भाई, छोटे बच्चों को तो गाँव के लोग ऐसे बोलते हैं भगवान का रूप होता है। उनके खाने की थोड़े-से अच्छी ललक होती है, थोड़ा-सा कहीं से कुछ उठा ले तो आप उसको ये सज़ा दोगे, कुएँ में बाँध के लटका दोगे? ठीक है, उसने किया है, हम मानते हैं कि गलत किया है, पर उसकी क्या ये सज़ा है कि उसको कुएँ में बाँध के लटका दोगे? क्या आप ये चाहते हो कि वो भविष्य में चोरी ना करे या फिर आपको नफ़रत है उससे इसलिए वो सज़ा दे रहे हो? यहाँ पे 2 बातें हैं, एक होता है ना कि भविष्य में हम उसको एजुकेट कर दें कि वो दोबारा चोरी ना करे या इस तरह की हरकत ना करे अ, एक होता है कि हम इससे नफ़रत करते हैं इसीलिए हम ऐसी इसको सज़ा देंगे। क्यों अभिषेका क्या लगता है आपको?
जी सर, एक बात मुझे सबसे नहीं समझ में आ रही है कि अगर इन्हें इतना ही चोरी से नफरत होती ना कि उनके पेरेंट्स जाके मिलते बोलते देखिए अपने बच्चे को ये सब करने से मना करिए, चाहिए तो मैं खुद अमरूद दे दूँगा।
हुँ।
कोई भी सर 8-9 साल का बच्चा अगर कुछ खेत से ले लेता है तो इतना क्या गुस्सा आता है?
हुँ।
इतना नहीं होता।
हुँ।
अगर यही ब्राह्मण आके ले जाए ना तो उतना नहीं होगा। ये जातिवादी हिंसा है, ये नफरत है ना कि ये कैसे चोरी कर दिया, ये छुआ कैसे मेरे घर में।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा।
मैं लिख के दे रहा हूँ सर, अगर कोई ब्राह्मण के खेत
ब्राह्मण को उठा-उठा के घर-घर का अनाज दे देंगे। पूरा घर भर उठा के अनाज दे देंगे।
घर दे देंगे पूरा।
हाँ।
आप देखिए ना तेरहवीं में तेरहवीं में घर पूरा घर दे दिया जाता है सर पूरा लिटरल मतलब एक मकान छोड़ देना तो चौकी, पंखा, लाइट सब कुछ तो मिलता है इन लोग को।
हुँ।
आप देखिए किसी को बिना मेहनत करते हुए मुझे अमीर देखना नफरत होती है और ये सबसे आगे होते हैं इसमें। रट लो और ज्ञान दे दो, ना किसी को समझ में आएगा ना कुछ।
हुँ।
अब शान बढ़ाने के लिए सब डोनेट करते हैं। ये नफरत है जो मारा जा रहा है। एक नौ साल के बच्चे को, नौ साल के क्या एक पंद्रह साल का एक बच्चा चोरी कर ले एक अमरूद, तो उसके लिए इतना क्या दंड काफी है? ये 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 सोच है इनकी कि ये, ये चार घंटा कुएँ में बाँध दे रहे हैं।
हम्म, यही तो है ना।
पता
ठीक है हिंदू बाबा, ओके।
जी शुक्रिया, thank you सो मच.
और
जय भीम
हाँ
और कोई है डिबेट यहाँ पे आया है एक
सर।
हाँ, जय भीम, जय भीम।
कौन है?
और कोई डिबेटी तो कोई डिबेटी हो तो बता दे।
हिमांशु हिमांशु कटारिया और एक सनातनी कम्युनिस्ट। हिमांशु कटारिया है और एक सनातनी कम्युनिस्ट है, दोनों को ले लीजिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, देख ते- अभी ऐड कर रहा हूँ। यहाँ पे राज जी का सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे आरपीजी का भी यहाँ सुपर स्टिकर है। और फिर यहाँ पे सूरज जो हैं वो लिखते हैं जय भीम, आपका काम सराहनीय है जी, शुक्रिया आपका सूरज जी। और फिर यहाँ पे विशाखा भगत जी का सुपर स्टिकर आया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका विशाखा जी। चले आगे बढ़ते हैं, देखें कौन आए हैं डिबेटी। ये सनातनी कौन, हिमांशु कटारिया को पहले लेते हैं। हाँ जी हिमांशु, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
हेलो।
हाँ जी बताएं क्या कहना चाहते हैं।
अ, आवाज़ आ रही है सर मेरी आपको?
आ रही है, आ रही है, बताइए।
जी जी जी। अ, सर मेरे आपसे दो सवाल है। एक्चुअली काफ़ी दिन से मैं सोच रहा था कि आपसे जुड़ूं लेकिन नहीं जुड़ पाया, समय नहीं था। और एक छोटी सी स्टोरी है सर, हाल ही की अभी कावड़ वगैरह काफ़ी चल रही थी और काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, वो मैं यहाँ पे शेयर करनी ज़रूर चाहूँगा ताकि हमारे समाज के जो लोग कावड़ ढो रहे हैं उनको थोड़ा सा अ, पता चल सके कि पता चल सके कि एक्चुअली चीज़ें क्या हैं।
हम्म।
अ, सर मैं एक सीएससी सेंटर संचालक हूँ गाँव में, कॉमन सर्विस सेंटर चलाता हूँ, आप जानते होंगे सर। अ, तो सर क्या है कि मेरे पास में एक महिला आती है मेरे पड़ोस की, तो वो बोलती है कि अ, बेटा देखना कि मेरे अकाउंट में कुछ चार सौ पाँच सौ रुपये आया है क्या। तो मैंने बोला कि अ, पैसा किसने भेजा है, कहाँ से आया है? बोले कि मोदी पैसा भेज रहा है। मैंने बोला मोदी ने तो कोई पैसा नहीं भेजा, मोदी क्यों पैसा भेजेगा आपके अकाउंट में? कि नहीं मुझे पता चला है कि भेज रहा है, तुम एक बार चेक कर लो।
अच्छा।
मैंने ठीक है मैं चेक कर लेता हूँ। अ, मैंने बोला कि क्या हो गया, चार सौ पाँच रुपये निकलवाने क्यों है अकाउंट से, वो तो बहुत कम अमाउंट होता है। कि बोले कि मेरे अ, बेटे की वाइफ घर पे बहुत ज़्यादा बीमार हो गई अचानक से और मुझे उसको हॉस्पिटल में लेके जाना है। अ, तो मैंने बोला कि आपका बेटा कहाँ है? बोले कि वो कावड़ लेने गया हुआ है। तो मैंने बोला कि आपके घर में फिर पैसा नहीं, अ, घर पे रख के नहीं गया पैसा, पैसा नहीं है जो मतलब वाइफ को भी आप दिखा सके हॉस्पिटल में, बहुत ज़्यादा बीमार है उनकी तबीयत।
अच्छा।
तो बोले कि नहीं जो कुछ पैसा था वो सब वो लेके चला गया और अब घर पे पैसा नहीं है, तो अगर देख ले मेरे अकाउंट में अगर आए हो तो मुझे निकाल के दे दो।
हम्म।
तो मैंने देखा कि उनके अकाउंट में तो कुछ भी नहीं था। तो फिर मुझे गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आया। तो मैंने उनको अपनी तरफ से इंसानियत के नाते, हालांकि मेरा मन नहीं था बिल्कुल भी देने का सर एक भी रुपया, तो मैंने अपनी तरफ से उनको पैसा दे दिया कि मैंने तुम हॉस्पिटल में इनको दिखा लो। तो सर अ, मैं बस यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि आप घर के सारा पैसा लेके कावड़ लेने चले गए और जिसके लिए तुम कावड़ लेने के लिए गए हो, जो तुम्हारा आराध्य है, जिसको तुम भगवान मान रहे हो, उसमें इतनी तमीज नहीं है कि भाई जब तक एक बंदा मेरे पास में कावड़ लेने आया हुआ है, उसकी जो वाइफ घर पे है उसको कम से कम तब तक तो मैं ठीक रखूं जब तक वो कावड़ लेके अपने घर तक पहुंचे, ताकि उसको बाद में दिखा सके।
और वो उन लोगों को इतनी समझ नहीं है कि भाई जिसको तुम भगवान मान रहे हो, वो आपके घर परिवार में आप यहाँ पे आए हो इतने दूर सारा पैसा इकट्ठा करके, कर्ज़ पे लेकर के और वो इतनी भी उसमें अकल नहीं है, इतनी भी अगर उसमें पावर नहीं है कि वो आपकी वाइफ़ को या आपकी माताजी को या आपकी फैमिली को तब तक सही रख सके, कम से कम जब तक तुम घर तक पहुँचो।
हुँ।
उससे पहले वो बीमार कर दे रहा है, उसमें इतनी पावर नहीं है कि उसको ठीक कर सके। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि सर इतने बेवकूफ़ लोग क्यों हो रहे हैं, उनको इतनी छोटी-सी बात समझ नहीं आ रही है कि भाई तुम यहाँ पे आए हो, तुम्हारी वाइफ़ बीमार हो गई है और जिसके लिए तुम आए हो भगवान के लिए, वो भगवान तुम्हारी वाइफ़ को ठीक नहीं रख सकता है, तो फिर यहाँ पे आने का फ़ायदा क्या है? और सर अ, दूसरी स्टोरी भी सर एक और मैं आपको सुनाता हूँ, यही इसी से जुड़ी हुई है।
हुँ।
अभी मेरे पड़ोस से ही एक फिर एक आदमी गया कावड़ लेने के लिए और साथ में अपने 8-9 साल के बच्चे को भी लेके गया। कावड़ लेने के लिए।
हुँ।
वो बच्चा जैसे वो वहाँ पे गए, वो 2 दिन के अंदर अ, बीमार हो गया और वो इतना ज़्यादा बीमार हो गया कि वो मरने की हालत में आ गया, नहीं ठीक हो पाया। हालाँकि वहाँ पे शिविर वगैरह लगे रहते हैं, भोले-वोले बोलते हैं इनको उनकी सेवाओं के लिए, लेकिन उनसे वहाँ पे ठीक नहीं हो पाया।
हुँ, हुँ।
तो उनको बीच में वहाँ से भागना पड़ा। तो मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि समाज के लोगों को इतनी छोटी-सी चीज़ समझ नहीं आ रही है कि भाई जिस भगवान को तुम मान रहे हो और जिसकी तुम कावड़ लेने के लिए यहाँ पे मेरे यहाँ से 200 किलोमीटर है यहाँ पे सर जो हरिद्वार जहाँ से लाया जाता है, वो तुम्हारे बच्चे तक को ठीक नहीं रख सकता है जो उसकी शरण में आया हुआ है।
हुँ। हुँ।
तो फिर किस चीज़ का भगवान है? ये छोटी-सी चीज़ें सर समाज के लोगों को समझ नहीं आ रही है।
हुँ।
और फिर उस बच्चे को आके हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा 3-4 दिन के लिए, तब वो जाके ठीक हुआ है बड़ी मुश्किल से, वरना वो निकल जाता, चला जाता।
हुँ, बिल्कुल।
तो जी, जी।
<chuckles> दे जी, देखें एक एक चीज़ यहाँ पे समझने की बात है कि आपने देखा होगा कि जैसे ही बच्चा जब छोटा होता है, घर पे कोई अतिथि आता है, तो माँ-बाप क्या कहते हैं बच्चे को प्रणाम करो, प्रणाम करो। मतलब माँ-बाप को एक बात तो पता है कि बच्चा जो है जब कोई अतिथि-वतिथि आता है तो उसको रिस्पेक्ट देना है, पैर-वैर छूना है क्योंकि उसको भी कोई बताया है। ये शिक्षा जो माँ-बाप को मिली है, तो माँ-बाप जब बच्चे को सिखाते हैं तो वो हाय हेलो करना सीख जाता है किसी से भी बचपन से ही। अगर माँ-बाप को ये भी सीख मिल जा अ, ज- अच्छा कुछ माँ-बाप जो किसी बाबा ढाबा के पास जाते हैं, तो बाबा ढाबा को भी जाके प्रणाम कराते हैं, उससे भी भजन-वजन करवाते हैं, कीर्तन। कुल मिला के हर फैमिली में कुछ न कुछ संस्कार कहीं न कहीं से आ रहा है, तभी वो चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। अब उसने देखा कि भई अ, यज्ञ हवन कुंड होता है, हमारे यहाँ जनेऊ होता है, हमारे यहाँ ये होता है, वो होता है, वही चीज़ कर रहा है, आगे बच्चों पर प्रोपेगेट कर रहा है। तो आप जब वो कंडीशन में फँसा हुआ है ना, तो उसके लिए बिल्कुल कॉमन है, आप कितना भी आप लॉजिक आपको समझ में आएगी, थर्ड पार्टी को बात समझ में आएगी। जैसे पीके का क्या कांसेप्ट था कि वो थर्ड पार्टी था, एलियन था, उसको हर चीज़ समझ में आ रही थी, बाकी किसी को समझ में नहीं आ रही थी, सब अभ्यस्त हैं, उनके लिए कोई आश्चर्य नहीं और उसके लिए सब चीज़ आश्चर्य था।
तो जो जिस चीज़ की प्रैक्टिस कर रहा है, उसको बिल्कुल भी नहीं समझ में आता है कि क्या है। अरे! यहाँ पे तो इतने ऐसे-ऐसे न्यूज़ आ रहे हैं कि कोई किस अपनी जीभ काट ले रहा है, कोई अपने बच्चे को माँ मार दे रही है, कोई माँ को ही मार दे रहा है, कोई गर्दन ही काट के चढ़ा दे रहा है देवी को, कि इससे उसको कुछ फ़ायदा हो जाएगा, ये हो जाएगा। यानी कि जो लोग भी इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनका सेंस जो है कतई भी उस चीज़ को सेंस ही नहीं कर पा रहा है, जो थर्ड पार्टी कर ले रहा है सेंस, वो लोग नहीं कर पा रहे हैं। तो हम उनसे नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हमें ना एक्चुअल में हर घर में या बच्चों का जो एजुकेशन सिस्टम है, वहाँ से आप बच्चों को सिखा सकते हैं क्या अच्छाई है। आप बच्चे को, बच्चियों को बैड टच, गुड टच सिखाते हैं। सिखाते हैं ना, ये सरकार ने क्यों लाया था? ताकि बच्चियाँ जो हैं बचपन में समझ सकें कि उनके साथ कौन गलत टच कर रहा है, कौन अच्छा टच कर रहा है। ये ट्रेनिंग आप दे सकते हो, तो उसकी मेंटल क्यों नहीं ट्रेनिंग दिया जा रहा है कि क्या पाखंड है, क्या है? वो सारा चीज़ सिलेबस से गायब कर दिया गया है। तो जब वहीं से ये चीज़ें गायब कर दी जाएँगी, घर वाला ही खुद फँसे हुए हैं इन चीज़ में, एजुकेशन जो साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात करता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, उसके माध्यम से जो स्कूल खुले हैं, वो स्कूल भी इस बात को सिरे से गायब कर दे रहे हैं। सिलेबस में ये चीज़ नहीं है, सिलेबस डिज़ाइन करने वाले वो पाखंडी बैठे हुए हैं जो वेद बता रहे हैं, स्पीड ऑफ लाइट ऋग्वेद में बता रहा है, हैं? आईआईटी कानपुर का प्रोफेसर है, फिजिक्स का किताब बेचता है, और वो किताब में लिख रखा था ऋग्वेद जो है स्पीड ऑफ लाइट बता रहा था, एक्सपोज किया था मैंने उसको। तो जब ये चीज़ें आएँगी तो फिर हम उस वर्ग से जहाँ इतना पढ़ा-लिखा जो बंदा है वो इस चीज़ प्रोपेगेट कर रहा है, तो जो लोग नहीं पढ़े लिखे हैं, जो उस चीज़ में फँसे हुए हैं, हम उनसे कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो इस चीज़ को सोच लें? समझ रहे हैं ना हिमांशु जी?
और लेकिन वो सर लेकिन लेकिन सर वो समाज का वही तो समाज का हिस्सा है, वही तो बहुजन समाज है, उसी को तो बाहर खींचना है ना सर।
हम्म। तो यही बात है ना कि हम हमें इसका एक रास्ता खोजने की ज़रूरत है कि हम इसमें क्या कर सकते हैं। हम उसके भरोसे नहीं बैठ सकते ना, क्योंकि हजार साल भी तो बीत गए, लेकिन कहाँ बहुजन समाज की दशा दिशा अलग हो पाई। हम उसी के भरोसे हैं कि वो खुद अपने में सुधार कर ले, अपने में सुधार कर ले, वो नहीं कर पाएगा ना, वो वो नहीं कर पाएगा, उसके पास ऐसी कुछ नहीं है। आप हमें ही कुछ करना पड़ेगा, कुछ ऐसी चीजें लानी पड़ेगी। जैसे एक होता है ना कि फॉरवर्ड कर दिया एक साथ इतने सारे लोग समझ गए, आप इंडिविजुअल एक एक को नहीं समझा सकते ना। हमें कुछ ऐसी चीजें, जैसे एजुकेशन सिस्टम सबसे बड़ा हथियार है, टीवी टीवी माध्यम कितना बड़ा हथियार था, लेकिन हमने टीवी के माध्यम से क्या लोगों को परोसा? नाग नागिन परोस रहे हैं, रामायण mahabharat परोस रहे हैं। हमने उन सारे माध्यमों में ही ढोंग घुसेड़ दिया ना।
यहाँ पे जो सारी गलतियाँ, जो माध्यम था अपने लोगों को शिक्षित करने का, एजुकेट करने का, उन सारे माध्यमों को ही हमने उस वर्ग को उस पाखंड में ग- दलदल में घसीट दिया, दे दिया, जो उसका पूरी तरह से यूटिलाइज़ कर रहा है और जो चाहता ही नहीं है। हम लोग चाहते हैं, वो नहीं चाहता है। तो अल्टीमेटली हमें पूरा एक देखना पड़ेगा ना कि सॉल्यूशन क्या है? हमें सॉल्यूशन पे बात करनी पड़ेगी ना। हम उन लोगों से नहीं एक्सपेक्ट कर सकते ना, पूरा एक सिस्टम लगा हुआ है उनको उसमें धकेलने के लिए।
और सर जहाँ तक कि जहाँ
जी। जी।
जहाँ तक कि सर मुझे लगता है कि जो सबसे मेन प्रॉब्लम है इससे बाहर ना निकल पाने की, वो लोगों के मन में डर है। क्योंकि सर मैं अपनी एक छोटी-सी स्टोरी बताता हूँ कि मेरे घर में सर इतना पाखंड था जिसकी कुछ सीमा नहीं थी क्योंकि मेरी जो मौसी जी है, उनका एक इकलौता बेटा था और वो अ, 18-19 साल की ऐज में उनकी डेथ हो गई, ठीक है? तो उन्होंने किसी पंडित जी से अ, पतरा-वतरा दिखाया कि भई ऐसा क्यों हुआ है? हालाँकि वो एक बीमारी थी उनको, उसकी वजह से उनकी नस फट गई थी दिमाग की, उनकी डेथ हो गई थी। तो अ, पंडित जी ने बताया कि आपके कुछ पूर्वज हैं जो रूठे हुए हैं, जो मतलब मर चुके हैं, अब उनकी मैं बात कर रहा हूँ, कि वो रूठे हुए हैं इस वजह से और अ, ये उन अ, आप उनकी पूजा-वूजा नहीं करते हो, इस वजह से उन्होंने आपके बच्चे को मार दिया है। और पंडित जी को पता था कि जो मेरी मौसी जी है, उनके जो हसबैंड है वो अच्छी खासी पोस्ट पे थे अ, उत्तर प्रदेश पुलिस में। तो उन्हों उनको देख लिया कि अच्छा खासा घर है, यहाँ से माल मिल सकता है। उन्होंने उस पंडित जी ने उनका पूरा घर बर्बाद करके रख दिया है सर, पूरा जितना पैसा था सब लूट दिया। और उसी चक्कर में सर क्या हुआ कि मेरे जो बड़े भाई हैं उनको दौरा पड़ता था मिर्गी का। मेरी मम्मी भी उनके चक्कर में फँस गई। हमारा इतना पैसा उन लोगों ने लूटा दुनिया भर का और उम, हमारे घर में एक अलग से मंदिर बनवा दिया उन लोगों ने और बोला कि इस दिशा में रखो मूर्ति को, इस दिशा में और दुनिया भर की मूर्ति हमारे घर में रखवा दी। तो मैं बच्चा था उस टाइम, लेकिन जैसे-जैसे मुझे आशीर्वाद हुआ सर तो अ, बहुत छोटी उम्र में हुआ, तो फिर मैं इन चीज़ों को समझ घर वालों से मुझे लड़ाई करनी पड़ी सर, यहाँ तक कि मुझे घर छोड़ना पड़ जा रहा है, इतनी बुरी हालत मेरी हो गई थी घर वालों की वजह से।
हुँ, हुँ।
मतलब मैं लड़ रहा था कि ये पाखंडवाद है, कुछ भी नहीं है। लेकिन मेरी मम्मी को डर था कि भई अ अ, बेटा है कहीं वो निकल ना जाए, वो उसकी डेथ ना हो जाए। तो फिर क्या किया मैंने उनको कहा कि तुम देखो, मैं ये जितनी भी तुम तस्वीर रखे हो यहाँ पे, मैं प्लास्टिक के बोरे में रख के फेंक के आता हूँ इसको सभी को और अगर उसके बाद कुछ हो जाए, तो तुम मुझे घर से निकाल देना। तो मैंने सारे प्लास्टिक के बोरे में भरा, सबको फेंक के आया और उसके बाद मैंने कहा कि इसका तुम डॉक्टरी इलाज कराओ, तो डॉक्टरी इलाज हुआ कम से कम 5 साल, वो बिल्कुल ठीक हो गया। आज मेरे घर पे कोई भी अ, पाखंड को नहीं मानता है, सब कुछ खत्म हो गया सर। तो मुझे लगता है कि डर है लोगों के मन से, अब ये डर कैसे निकाला जाए सर ये समझ नहीं आ रहा। मैं थक चुका हूँ यहाँ पे बोल-बोल के लोगों को, मैं मतलब सबका बुरा बन चुका हूँ। पूरे अपने गाँव का मतलब जो भी मेरे मोहल्ले में जो मेरे समाज के लोग रहते हैं उन सब लोगों का।
देखें, वो वही बात है ना कि आप इंडिविजुअल काम करेंगे तो कभी नहीं सफल हो पाएँगे। आप इंडिविजुअली सबको समझाएँगे ना, नहीं सफल हो पाएँगे। पर आपने एक घटना देखी होगी, जब 1995 शायद अ, मुझे नहीं पता मैं तो बहुत छोटा था, 1995 की घटना है, तो या 1996 की। तब गणेश का उस समय सोशल मीडिया भी नहीं था। उस समय व्हाट्सएप भी नहीं था कि सबके पास पहुँच गया खबर।
और टीवी वगैरह था लेकिन टीवी के माध्यम से भी नहीं पहुँचा था क्योंकि सब लोगों के घर में भी उस समय टीवी नहीं हुआ करता था। तो उस समय एक खबर पहुँची कि गणेश दूध पी रहे हैं, पूरा भारत दूध पिलाने लगा। ज़रा सोचिए किसी धर्म ग्रंथ ने नहीं बताया था कि दूध गणेश पीता है। किसी भी उससे पहले किसी ने दूध पिला के ये चीज़ नहीं चेक किया था। लेकिन एक ही दिन में पूरा भारत दूध पिला रहा था। तो इससे क्या पता चलता है कि आप लोगों को जो मैसेज प्रोपेगेट कर रहे हैं, जहाँ जो माध्यम है, धार्मिक जो माध्यम है, जो प्रोपेगेट कर रहा है कि ये ये करते हैं, वो करते हैं, उसके माध्यम से वो अच्छी तरह से कर सकता है। जब धार्मिक लोग जाके उन जगहों पर बैठ सकते हैं, साइंटिफिक जगहों पर बैठ सकते हैं, तो साइंटिफिक लोग जो है धार्मिक चीज़ों पर क्यों नहीं कब्ज़ा कर रहे हैं कि हम धार्मिक माध्यम से हम आपको साइंटिफिक चीज़ें परोस देंगे। हम बता देंगे कि नहीं गणेश दूध नहीं पीता है, ये मंदिर है, कुछ नहीं कर सकता है, एक बात क्यों नहीं आ रही है? हम एजुकेशन के माध्यम से, हर वो माध्यम से हम ये चीज़ क्यों नहीं प्रोपेगेट कर रहे हैं कि भाई ये मूर्ति जो है ये सिर्फ़ मंदिर के लिए होती है। ये सीधे-सीधे पढ़ाया जाना चाहिए, एजुकेशन होना चाहिए कि मंदिर ज हमें कुछ नहीं देगी। आप मानने दीजिए उनको, लेकिन ये चीज़ें भी साथ में नोटिफ़िकेशन होता है ना, गुटखा बेचते हैं तो आप क्या करते हैं, उसपे लिखवाते हैं ना, ये आपके लिए नुकसानदेह है, ये आपके लिए ये है। तो आपको हर मंदिर पे भी लिखवा देना पड़ेगा, ये क्लियर इंडिकेशन होना चाहिए कि इस मंदिर में जो भी आ रहा है, इससे आपका किसी को भला नहीं होगा और ये जो पैसा है ये किसी भगवान-वगवान के पास नहीं जाता है, बल्कि ये पुजारियों के पास जाएगा और इसके लिए जाएगा। या हर जगह नोटिफ़िकेशन होना चाहिए ना। जब वो लोग धार्मिक लोग साइंटिफिक चीज़ों पर बैठ-बैठ के अब वो चीज़ हमें अ, वो साइंस में धर्म घुसेड़ रहे हैं। तो स जो रैशनल लोग हैं वो धार्मिक चीज़ों में घुस के उनकी चीज़ों को क्यों नहीं आम प्रोपेगेट कर रहे हैं? जब वही माध्यम है प्रोपेगेशन का कि लोग उसी से सीख रहे हैं, तो आप बैठ के वहाँ रामायण mahabharat पढ़ा रहे हैं, लेकिन कभी भी उन्होंने साइंटिफिक चीज़ें वहाँ पे नहीं पढ़ाई। ये पढ़ाया ना कि ये पूरे च घटना के जो पात्र हैं, जैसे ये लिखते हैं ना, फ़िल्में जब बनती हैं, उसमें लिखना पड़ता है कि इस घटना के सभी पात्र काल्पनिक है, ये हैं, वो हैं। ये क्यों नहीं रामायण mahabharat पे लिखवाए हैं कि ये पूरी तरह से महाकाव्य जो है काल्पनिक है, इसके चरित्र काल्पनिक है, कोई भगवान नहीं होता, ये पूरी तरह से अगर किसी किताब से या किसी चीज़ से मैच खाती है तो ये भी होगा। काहे नहीं मेंशन करवाए ये? ये साफ-साफ इंडिकेशन है कि हम लोगों के ऊपर ये चीज़ थोपी गई है और वो माध्यम उन लोगों ने कब्ज़ा कर लिया है जिस माध्यम से लोगों में चेतना जागृत होनी थी। ये चे लोगों के चेतनाओं पे कब्ज़ा है ये। समझ रहे हैं ना? अभिषेक जी आप कुछ कहना चाहेंगे इस पे?
अ, जी, जी। अ, हेलो।
जी सर, सॉरी मैं म्यूट कर लिया था।
हाँ जी।
जी ये जो बात आप एस जे सर की बात से यहाँ पे मैं पूरी तरीके से एग्री करूँगा, क्योंकि एक बात समझिए, जब तक हम लोगों के अंदर इस चीज़ को, इस भावना को जगा नहीं पाएँगे ना, तब तक उसका उतना इम्पैक्ट पड़ेगा नहीं लोगों के।
अच्छा।
अगर आप खाली इमेजिन करिए कि मैं लोगों को स्ट्रीम ना दिखाऊं और खाली जाके बी आर अंबेडकर के बोल दूं कि आप बी आर अंबेडकर को फॉलो करिए, तो कोई समझेगा नहीं जब तक उसके अंदर ये बात अच्छे तरीके से फिट ना हो कि ये जो कहा जा रहा है वो क्यों कहा जा रहा है, जब तक उसका इम्पैक्ट ना दिखे। जैसे आपने जो कावड़ वाली बात कही ना, लोग ऐसा करते क्यों हैं? एक तो जैसे आपने बहुत सही रीजन दिया, एक डर होता है, ठीक है, पर ये डर सोसाइटी में पनपता कैसे है? कोई भी अगर इस देखे जाए ना तो डर ऐसे वैसे ही नहीं पनपता है, उसको लगातार बनाया जाता है लोगों के अंदर। लगातार एक पीढ़ी दर पीढ़ी, जनरेशन बाय जनरेशन, एक पूरा सिस्टम उस डर को लोगों के बीच में फैलाता है, तभी जाके वो कायम रहता है। कांवड़ यात्रा में सबसे ज्यादा ही ओबीसी ये सब ही जाते हैं, तो उनको ये सब बात रियलाइज क्यों नहीं होती है? क्यों? क्योंकि एक डर को सोसाइटी में इतना डीप तरीके से पेनिट्रेट किया गया है कि ये आपकी बातें मनवा देगा, ये ये करवा देगा। आप जरा समझिए, जितने लोग बाबा की बातें सुनने जाते हैं, हिमांशु जी, क्या आपको लगता है क्या उतने लोग एक भी साइंटिस्ट की बात सुनने जाते हैं या किसी एथिस्ट साइंटिस्ट नहीं सुनने जाते?
नहीं, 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 बिल्कुल नहीं।
क्योंकि अगर यही कोई साइंटिस्ट जिसको आप कभी नहीं जानते वो आपको बोल देगा ना हिंदुइज्म बहुत अच्छा है, तो सब सुनने चल जाएंगे। लेकिन कोई साइंटिस्ट क्रिटिसाइज कर दे, कोई एक अच्छा सा रिसर्च पब्लिश करे, जैसे एस जे सर वो था ना, क्या कहते हैं, विमान्य वैमानिका शास्त्र के ऊपर,
हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ हाँ, तो वो अब है, अब वो हटा दिया गया एजुकेशन सिस्टम से। तो एजुकेशन सिस्टम में रिफॉर्म करेंगे तभी ना। जैसे मुझे तो एस जे सर से पहले पता ही नहीं था कि ऐसी कोई रिसर्च हुई है। मुझे लगता था भारत में बहुत पहले विज्ञान था, एरोप्लेन सब यहीं बना था। तो ये सब बातें हमें ना मेन स्ट्रीम मीडिया में लानी होंगी। मेन स्ट्रीम मीडिया में मतलब यही यूट्यूब, यूट्यूब में मुझे नहीं लगता ना एस जे सर से पहले ज़्यादा कोई इफेक्टिव छोटा मोटा चैनल नहीं, इफेक्टिव चैनल था जो इतने बड़े पे आके ऑनेस्टली हिंदुइज्म क्रिटिसाइज करता है। सब ऐसे कहेंगे कि ठीक है बाबा लोग खराब है लेकिन हिंदू धर्म अच्छा है, ठीक है जातिवाद खराब है लेकिन हमारी किताबों में नहीं लिखा है। तो आपको वो दिखाना होगा कि नहीं किताबों में भी लिखा है, देखिए ये है आपकी असली ये है आपका असली धर्म। जी वो
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। अ, सर मेरे अ, 2 सवाल और हैं जो बहुत ज़रूरी है सर।
हम्म, ओके।
अ, पहला तो सवाल ये है कि सर जो सिंधु घाटी सभ्यता क्या एक बौद्ध सभ्यता थी? और दूसरा सवाल मेरा ये है कि आजकल सर अ, बहुत ही अ, नेक्स्ट लेवल पे प्रचार हो रहा है कि जो अ, पृथ्वीराज चौहान जी थे वो एक अ, गुज्जर अ, महाराजा थे, मतलब गुज्जर अ, समाज से थे। तो क्या ये सत्य है? और इसको पूरा समर्थन हमारे जो समाज के संगठन हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, आप अच्छे से जानते हैं, आप बहुत ही तार्किक और समझदार व्यक्ति हैं सर, और वो भी पूरी तरीके से उसको समर्थन दे रहे हैं। तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि क्या ये सच है जो पृथ्वीराज चौहान जी थे वो अ, गुज्जर सम्राट थे? अ, दूसरी बात, या फिर ऐसा तो नहीं है कि जो हमारे संगठन के जो लीडर है वो केवल एक पॉलिटिकल अपने फ़ायदे के लिए गुज्जर समाज का वोट लेने के लिए या फिर उनको अपने साथ लेने के लिए हमारे जो लड़के हैं जो संगठन में काम कर रहे हैं उनको झोंक दे रहे हैं कि हाँ तुम भी लड़ाई लड़ो, क्योंकि अ, जो टकराव की परिस्थिति बनी हुई है राजपूत समाज में और गुज्जर समाज में। राजपूत समाज कह रहा है कि पृथ्वीराज चौहान हमारे थे और गुज्जर समाज कह रहा है कि नहीं वो हमारे थे, और उसका पूर्ण अ, जो पूरा समर्थन दे रही है हमारे संगठन दे रहे हैं, और संगठन में जो काम करने वाले हमारे भाई हैं जो कि बहुत गरीब तबके से है लेकिन फिर भी वो सं-, अ, संगठन को मजबूत कर रहे हैं, लड़ाई लड़ रहे हैं। तो क्या केवल अपना पॉलिटिकल जो एजेंडा है उसको सेट करने के लिए हमारे लोगों को झोंका जा रहा है, या फिर वो कहीं ना कहीं सही है, उसका समर्थन देना चाहिए?
जी, देखें पहला जो आपका क्वेश्चन था कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है, क्या वो बौद्ध सभ्यता थी?
जी।
तो उस उसका जो है उत्तर मैं पहले भी दिया हूँ, एक समरी कर देता हूँ आपको कि buddha से पहले का कोई सिविलाइजेशन किसी को नहीं पता था। buddha का भी सिविलाइजेशन किसी को नहीं पता था, स्क्रिप्चर्स के माध्यम से दूसरे-दूसरे देशों में फैला हुआ था, भारत में किसी को नहीं पता था। ये अंग्रेज आए हैं, खुदाई हुई है, तब buddha का भी पता चला, सम्राट अशोक का भी पता चला, गुप्त वंश का, पाल वंश, सबका पता चला। और फिर बुद्ध से पहले सिंधु घाटी का भी पता चला। तो पूरी एक चैन सीरीज जो है पाल वंश से पीछे की हम लोगों के पास थी ही नहीं। तो buddha से पहले जो इतिहास रहा होगा, यानी कि buddha और जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, ये सब कनेक्टेड थी, इनकी चीज़ें मिलती-जुलती हैं, इनके आर्किटेक्ट मिलते हैं, प्रतीक चिन्ह मिलते हैं, वहाँ पे भी बुल का प्रयोग मिलता है, सम्राट अशोक में बुल का प्रयोग, वहाँ मतलब स्वास्तिक मिलता है, मौर्यंस भी स्वास्तिक यूज करते हैं। वहाँ पे जो जो चीज़ें मिल रही हैं, हर वो चीज़ प्रतीक चिन्ह जो है बुद्धिज्म में एज it is use की जा रही है, यानी कि इन्हीं के पूर्वज लोग थे, बुद्धिज्म के ही पूर्वज लोग जो थे वो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे, ये पूरी तरह से क्लियरफाई है। अच्छा, बुद्धिज्म जब था तब कोई भी ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन नहीं दिखता उसके अगल-बगल। ब्राह्मणवादी किसी भी ग्रंथ में या किसी के चरि के बारे में न तो buddha के सिविलाइजेशन, न सम्राट अशोक का सिविलाइजेशन, न गुप्ता वंश का सिविलाइजेशन, न वो सिंधु घाटी सभ्यता, इनका जिक्र ही नहीं है। यानी कि ब्राह्मणिज्म को इन सब के बारे में कतई भी आइडिया ही नहीं था इन सिविलाइजेशन के बारे में। तो ये सारे डॉट्स जा रहे हैं कि ये जो लाइन से चैन सीरीज खोजी गई है, ये सब आपस में कनेक्टेड थे, अपनी ही पूर्वकों की विचारधारा ला रहे थे। अब आ जाती है कि जो बुद्धिज्म के जो ग्रंथ हैं तिपिटका वगैरह, वो पूर्व बुद्धों की बात करते हैं, 28 बुद्धों की बात करते हैं, 25 बुद्धों की बात करते हैं, सप्त बुद्धों के आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं, 5 बुद्धों के नाम, लिखित नाम तक मिल जाते हैं, भरहुत स्तूप अजंता के, के कैप्स में लिखित नाम सप्त बुद्धों के, पंच बुद्धों के मिल जाते हैं। तो ये सब भी इंडिकेट करते हैं कि buddha से पहले के buddha थे। वेनसोंग, फाहियान ये सब जिक्र करते हैं कि buddha से भी 400-500 साल पहले एक buddha थे, उनका जो जगह था वहां पे वो घूम के आया था, यानी कि ये buddha से भी पहले के buddha थे, यानी कि वो पूरा एक सीरीज जा रही है वहां पे। तो उस पे फर्दर जो रिसर्च है, अच्छा ये शायद चले गए हैं, तो वो जो रिसर्च है उसमें जो भी बातें आई हैं इस तरह से आती है। कुछ लोगों ने किताब भी इस पर लिखी है, जैसे स्वप्निल जो हैं, स्वप्न विश्वास जो है, उन्होंने किताब ही लिख दी है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है बौद्ध सभ्यता थी, और भी बहुत लोगों ने इस पर बुक भी लिख दी है। तो ये एविडेंस, ये डॉट्स को कनेक्ट करते हैं कि वो पूरी जो लॉस्ट सिविलाइजेशन थी लाइन से, वो सब कनेक्टेड थी। दूसरी बात क्या है कि जो दूसरा क्वेश्चन था आपका, राजपूत समाज और गुज्जर समाज के बीच जो फाइट चल रही है महाराणा प्रताप को लेकर, तो यहाँ पे फाइट की जरूरत ही नहीं है। यहाँ तो जातिवाद कर रहे हैं ना दोनों लोग, ये जातिवाद कर रहे हैं। अरे मान लो ना कि हमारे पुरखे एक ही थे, जाति ही खत्म हो जाएगी। अगर कोई इस बात को कह रहा है कि वो हमारे हैं, वो हमारे हैं, तो आप न पिछले 1000 साल में डिवीजन हुआ है ना जातिवाद का, 2000 साल पहले तो जातियाँ भी नहीं थी। 2000 साल पहले जब जातियाँ नहीं थीं, तो आज के जितने भी जो जाति बटे हुए हैं, ये सब उन्हीं कुछ जातियों में से तोड़-तोड़ के बने हुए हैं, अलग-अलग बने हैं। और राजपूत में एक जाति थोड़े होती है, उसमें भी असंख्य जातियाँ हैं, उपजातियाँ हैं। तो सब लोग मान लेना कि हमारे पुरखे थे, इसमें फाइट की बात ही नहीं है। और भी बहुत सारे राजा हुए हैं, जैसे सम्राट अशोक ही हैं। अब सम्राट अशोक पे कोई क्लेम करे, सिर्फ मौर्य लोग क्लेम करें कि हमारे हैं तो थोड़े बनेगा, हैं? यादव लोग भी जुड़े हुए हैं, वो भी करते थे, वो भी अ, जो अ, ग्वाला थी सुजाता, उनके बड़े-बड़े टॉम बने, उनके बने हुए हैं, स्तूप बने हुए हैं, हैं? उनके दूध दूहते हुए बहुत से मिल रहा है, साउथ में मिल रहा है, buddha की मूर्ति मिल रही है दूध दूहते हुए गाय का। ब- बहुत सारे डॉट्स कनेक्टेड है। तो हर जाति वर्ग जो है सब चीज एक ही थे ना, सबके पुरखे एक ही थे। तो इसीलिए जातीय जो वर्चस्व है ना, उसमें हमें नहीं फंसना है। आप इसको हमें लेके चलना है कि सारे पुरखे एक थे, हमारे सारे डॉट्स एक थे, अब हमको जातिवाद में बांटा गया है। और जो लोग ये इस बात पे लड़ाई कर रहे हैं कि हमारी जाति का हीरो है, हमारी जाति का हीरो है, दरअसल वो लोग जातिवाद का गेम खेल रहे हैं। ऐसी जातिवाद को हमें उखाड़ के फेंकना है, समझ रहे हैं ना? तो ये चीजें हैं। खैर ये चले गए हैं, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
कोई और कोई और भी लोग हैं बट ये
अच्छा, मैं देखता हूँ देखता हूँ अभी। निर्वाणा यहाँ लिखते हैं, सर आपके रेशनल बनने में सबसे बड़ा योगदान किसका है? क्या आपको भी परिवार या समाज का विरोध झेलना पड़ा था? जय भीम। नहीं नहीं, हमारे नि-, अ, निर्वाणा जी, हमें रेशनल बनने में सबका सहयोग है। हर वो व्यक्ति का सहयोग है जिसने मुझे ये भी बता दिया कि ईश्वर होता है, उसका भी सहयोग है। उसने भी एक बार मुझे सोचने के लिए, किताबें पढ़ने के लिए, किसी ने कह दिया bhagvadgita पढ़ो, उसका भी सहयोग है। उसने कह दिया, मैंने गलती से पढ़ लिया, पढ़ के मुझे प-, प-, पता चल गया कि अच्छा ये तो यार ये तो बकवास भगवान है फिर, तो उनका भी योगदान है, सबका योगदान है मेरा। और फिर यहाँ पे शीतल जी जो हैं, आपका शुक्रिया सुपर स्टिकर के लिए। थेरो, अ, थ्रोटेल जो है वो लिखते हैं, सर स्वामी श-, सोमनाथ हैं क्या है, समर्थ, समर्थ पर स्ट्रीम करें।
समर्थ। नहीं समर्थ समर्थ।
हाँ समर्थ, ठीक है, ओके। और गोविंदा सूर्यवंशी जी का सुपर स्टिकर है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका गोविंदा जी। फिर यहाँ पे ऋषिकेश गौतम लिखते हैं, कितने कांवड़िए भगवान के पास गए इनके बारे में बताएं। हाँ अभी एक्सीडेंट हुआ ना, एक्सीडेंट हुआ, कितने कांवड़िए मर गए हैं, और लोगों को लग रहा है कि भगवान आके बचाएंगे। ऋषिकेश गौतम जो है लिखते हैं, बाबा साहेब जी का सीरीज यूट्यूब पे मिलता है क्या?
उनकी मूवी पड़ी हुई है।
उतना डिटेल नहीं मिलता है कॉन्स्टिट्यूशन वाला। मूवी पड़ी है पर वो तो मतलब कास्टिज्म के डिटेल में नहीं है, वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले बात पे ज्यादा फोकस कर रही है।
हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, कॉन्स्टिट्यूशनल वाली स्टडी पे ज्यादा।
हाँ, वो सन 2000 के करीब में बनी थी, सन 2000 या 2001-2 में, वो फिर भी देख सकते हैं। अगर कहीं कोई नहीं मिल सकता है तो वो एक बार फ़िल्म आप देखिएगा।
हम्म, देखिए वर्थ, वो वर्थ it है, बहुत अच्छी मूवी है, देखनी चाहिए।
हाँ, हाँ। निर्वाणा जी आगे लिखते हैं, सच कहा अभिषेक, विमान शास्त्र की असलियत तो एसजे सर से ही पता चली। मैं एक फैकल्टी हूँ, सिलेबस में कौटिल्य पढ़ाता था, लेकिन कभी इसके बारे में डीपली नहीं सोचा। हाँ जी, देखिए कौटिल्य को भी ये लोग चेप दिए हैं। ठीक है, शुक्रिया, आगे बढ़ते हैं, देखें।
कुछ भी, कुछ भी कहीं का ज्ञान बका जा रहा है। कौन है, कोई है देखिए,
हम्म, हम्म। ये कोई प्रकाश आए हुए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ।
ऐड कर।
हाँ जी प्रकाश, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
सर जी नमस्ते। बहुत ट्राई के बाद आपसे बात हो रही है।
हाँ जी नमस्ते, बताएं।
नमस्ते। तो मैं अ, मैं भी नास्तिक हूँ और अ, मुझे मैं शकील प्रेम जी से उनकी वीडियो देख के यहाँ तक अ, आया था।
ओके। ओके।
तो शकील प्रेम जी से प्रेरणा लेकर मैं भी ज़्यादा अ, प्रोत्साहित हो गया और अ, नास्तिक बन गया। तो आप जो काम कर रहे हो वो बहुत ही अ, बहुत ही अच्छा है और प्रशंसनीय है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और मेरी मेरा एक क्वेश्चन है कि आप जो भी रेफरेंसेस दिखाते हैं
हम्म।
तो वो रेफरेंसेस अगर मुझे अ, कैसे मिल सकते हैं ताकि मैं भी किसी और को दिखा सकूं जब मेरी किसी और से डिबेट हो जाए।
जी मैं आपको इसका आंसर कर देता हूँ। इसके मेरे पास एक साइट पड़ी है, अगर जी आपको मैं आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूँ जी, प्रेजेंट कर रहा हूँ एक सेकंड, मैं प्रेजेंट करता हूँ आपको एक वेबसाइट का लिंक, या मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, रुकिए मैं आपको एक लिंक दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, ठीक है।
जी। ये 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 अभी मैं यहाँ से जुड़ा हूँ लेकिन डिस्क्रिप्शन में कहाँ से यूट्यूब पे मिलेगा वो?
और यही मैं प्राइवेट
ये private private chat private chat जो है ना, आपके साइड में वो दिख रहा होगा चैट बॉक्स प्राइवेट चैट, उसमें आपको लिंक मिलेगा, तो उसको आप क्लिक करके
नहीं, private, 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 हाँ, और नहीं तो मैं आपको बता रहा हूँ, हाँ हाँ, उसमें पूरा हिंदुइज्म डिबंक,
आप जाएंगे तो उस पर बहुत से मटेरियल मिल जाएंगे। हम्म।
आपको नहीं तो एक्स रेडिट जानते हैं आप? रेडिट, आपको रेडिट नाम का एक ऐप होगा, उसमें आप जाके ना एक्स हिंदू सर्च करिएगा, उस पर आपको सारे स्क्रिप्चर इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिल जाएंगे। तो आप स्क्रिप्चर से रेफरेंस बाय रेफरेंस दे सकते हैं, वरना आपके लिए वेबसाइट भी मैंने दे दी है जहां से आपको तुरंत किसी भी वर्स का चाहिए होगा तो आप तुरंत रेफरेंस दे सकते हैं। मैंने आपको एक्स हिंदू का भी मैं आपको ये एक काम करता हूँ, लिंक दे देता हूँ। मैंने यहाँ पे क्या कहते हैं प्राइवेट चैट में लिंक दे दिया है, आप चेकआउट कर लीजिए।
ये मैंने आपको एक वेबसाइट का भी लिंक दे दिया, इसका भी लिंक दे दिया। ये हमने स्टार्ट किया था, हम बहुत सपोर्ट किए इसको। अभी तो खैर हम यूट्यूब चैनल सोचे हैं, बट अभी जितना हो सकता है इसको अपलोड कर रहे हैं।
अच्छा वो
वो जा चुके हैं सर,
हाँ, वो शायद चले गए हैं। हाँ, वो जा चले गए हैं।
नेटवर्क उनका एरर हो रहा है, देखिए सर। ये प्रदीप कुमार है कोई।
अच्छा। अच्छा, इनको मैं ऐड कर देता हूँ। हाँ जी, प्रदीप बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
ऐसे सर जय भीम।
हाँ जी, जय भीम। जी, बताइए।
जय भीम अभिषेक जी। हाँ, मैं, हाँ, मेरे को बस मतलब मैं सुनता रहता हूँ आपकी सारी स्ट्रीम सुनता हूँ मैं, और मुझे बहुत अच्छा लगता है।
जय भीम, जय भीम।
और मेरे जो नॉलेज थी, हालांकि मैं पहले से ही एथिस्ट हूँ 2014 से, और अ, मेरे को वो जो डिबेट चल रहा था ना, वो जो जो कट्टर हिंदू जो बोल रहे थे कि भाई वो वहाँ ब्लैक्स ने ये कर दिया तो आप क्यों नहीं करते हैं, तो उस पर अभिषेक जी ने जो जो काउंटर जो दिए थे वो बहुत अच्छे थे, बहुत स्ट्रॉन्ग थे।
ओके। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
वो जो ब्लैक्स का जो कह रहे थे कि ब्लैक्स का तो पहले वो हुआ, तो
ए 1 मिनट, एक 1 मिनट, साउंड आपकी थोड़ी कट रही थी। हाँ, अब बोलिए अब बोलिए।
हम्म, तो वो जो जो वो जो क्वेश्चन रेज कर रहे थे कि ब्लैक्स में तो ब्लैक्स पे तो बहुत पहले से था तो उन्होंने ये कर दिया वो कर दिया, तो इस थ्योरी को बाबा साहेब ने बहुत पहले डिबंक कर दिया अपने टाइम पे ही। उन्होंने एक, शायद आप लोगों ने पढ़ा हो, उन्होंने एक राइटअप लिखा था which is verse, एक एक नोट लिखा था which is verse, slavery और अनटचेबिलिटी, ठीक है। तो उसमें उन्होंने जो ब्लैक्स की जो स्लेवरी थी और अनटचेबिलिटी, क्योंकि इनके जो जो सो कॉल्ड जो सोशल रिफॉर्मर्स थे वो ये कहते थे कि भाई स्लेवरी तो नहीं है कम से कम इंडिया में, हम तो अनटचेबिलिटी है, स्लेवरी नहीं है, तो ये तो बेहतर है।
हुँ, हुँ।
तो बाबा साहब ने उसको डिबंक किया था। स्लेवरी में और अनटचेबिलिटी जो बाबा साहब ने जो पॉइंट रखे थे, मुझे मैंने बहुत पहले पढ़ा था तो मेरे को एकदम से इतना याद नहीं आ रहा है। तो उन्होंने कुछ पॉइंट्स रखे थे कि स्लेव और जो जो स्लेव्स होते थे उनको ये राइट होता था कि वो अपनी शॉप खोल सकें, लीज पे लेके कुछ काम कर सकें, और जो उनके जो ओनर होते थे स्लेव्स के, वो उनको अपना ना, अब वो आर्टिजन्स बनाते थे उनको, उनका जैसे कुछ कुछ लिखना है करना है तो वो उनको भी काम दे देते थे, उनको टेलर बनाते थे, ये सारे काम वो सिखाते थे उनको ताकि वो उनको मैक्सिमम फायदा उठा सकें।
हुँ, हुँ।
लेकिन वहीं अनटचेबल्स के साथ ठीक उल्टा था कि उनको तो कुछ काम ही नहीं करने देते थे आप, क्योंकि वो अनटचेबल है, उनका कुछ भी किया हुआ बनाया हुआ ना कोई खाएगा ना कोई खरीदेगा ना कुछ करेगा।
हुँ। हुँ।
तो स्लेवरी से ज्यादा वर्स थी अनटचेबिलिटी। और इसमें भी बाबा साहब ने कहा था कि टू फोल्ड थी, ब्लैक्स का जो थी वो तो स्लेवरी थी, लेकिन वहां कोई अनटचेबिलिटी नहीं थी, वो काम कर सकते थे, सब थे।
हुँ।
लेकिन जो अनटचेबल्स थे वो टू फोल्ड थी कि नंबर एक तो ये था कि 1840 कुछ वो दिया था बाबा साहब ने, उससे पहले स्लेव्स, जी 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 सर,
जी जी प्रदीप जी, जी प्रदीप जी, मैंने दोनों लिंक दे दिया है आपका, slavery which is worse, slavery और अनटचेबिलिटी। तो ये बहुत अच्छा आर्टिकल है।
जी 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 जी।
Thanks Pradeep जी, आपने दिखा दिया। मैं, मैंने प्राइवेट चैट में लिंक दे दिया है।
हाँ हाँ।
एक बहुत अच्छी वेबसाइट है अम्बेडकराइट टुडे, आप लोग जरूर जाइए।
हाँ हाँ।
और मैंने वो आर्टिकल का ऑफिशियल लिंक भी दे दिया है, ऑल स्टडी जर्नल है, दोनों लिंक मैंने दे दिए हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
मैं सारे व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करता हूँ आप जरूर जाकर उसको चेकआउट करिए, बहुत अच्छा आर्टिकल है बी आर अंबेडकर के।
जी जी जी। हाँ हाँ।
हम्म, स्लेवरी स्लेवरी इन इंडिया.
अभिषेक जी मैं, मैं हाँ। हाँ नहीं हाँ
हम्म।
जी बोलिए बोलिए।
मैंने क्या कि बाबा साहब की बहुत सारी बुक पढ़ी थी तो मेरे को एकदम से याद नहीं आ रहा, मेरे लैपटॉप में पड़ी हुई है, हार्ड कॉपी नहीं है, सॉफ्ट कॉपी रखता हूँ, तो मेरे को एकदम से ऐसे याद नहीं आ रहा था।
हम्म।
पर जब आप लोगों का जो डिबेट चल रहा था, क्योंकि मैं कंटिन्यूअस सुनता हूँ सारी डिबेट्स, तो मुझे लगा कि शायद मुझे ये पॉइंट रेज करना चाहिए कि वो जो कह रहे थे कि भाई नहीं यहूदी वाला तो जो जो उनका था वो तो अभिषेक जी ने उसको डिबंक कर दिया था उनका, लेकिन वो उन्होंने फिर वो ब्लैक्स का उठा लिया स्लेवरी वाला, तो उसका कह रहा हूँ बाबा साहब ने ये बहुत पहले डिबंक कर रखा है कि तो टू फोल्ड थी एटीन फोर्टी समथिंग से पहले तो जो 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 अनटचेबल्स थे वो वो स्लेव्स भी होते थे, अनटचेबल्स भी थे।
हम्म।
स्लेव्स मतलब आप हमारे इस एरिया में ही आपने काम करना है और आपने करना ही पड़ेगा ये सब, चाहे तो आप जो भी मरे हुए जानवरों को उठाना है, साफ सफाई करना है, या जो अभिषेक ने जैसे कहा कि जो ह्यूमन वेस्ट है उसको उठाना है, करना है, वो तो एक स्लेवरी थी, थी क्योंकि उसके बदले में आपको क्या मिलता था, कोई जूता खाना दे दिया, बचा हुआ खाना बासी दे दिया, वो सब रहता था। लेकिन उसके साथ साथ एक और वो अनटचेबिलिटी का एक अलग और वो था कि भाई अनटचेबल आप उन्हें कुछ कर सकते हैं ना, किसी को छू सकते हैं ना, पब्लिक प्लेस पे जा सकते हैं ना आ सकते हैं, जो कि स्लेव्स के साथ नहीं था। उनको इतना फ्रीडम था, वो जो उनका ओनर होते थे उनके घर में रहते थे, उनके साथ काम सीखते थे, वो सिखाते थे उनको बिल्डिंग बनाना, कंस्ट्रक्शन, सारी चीजें सिखाते थे। तो जो जब ब्लैक्स का जब वहाँ राइज हुआ तो उनको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, क्योंकि उनको सब आता था, पढ़ना भी आता था और सारी चीजें आती थी। लेकिन अनटचेबल्स के साथ ये नहीं था, या बहुजन कहें उनके साथ ये नहीं था, क्योंकि एजुकेशन जो है वही है मेन जो आपको लॉजिकल थिंकिंग देती है, रैशनैलिटी की थिंकिंग देती है। जब तक एजुकेशन नहीं होगी तो कुछ नहीं होगा। जैसे मैं बताऊं, और जो जो लोग जैसे कई बार आप सवाल भी पूछते हैं कि रिजर्वेशन से क्या है, कल कल की कल मैं सुन रहा था एक डिबेट, तो उसमें कोई कह रहा था कि अरे साहब बहुत सारे जो गरीब दलित हैं उनको नुकसान हो रहा है ये वो है, तो आपने उनको बहुत अच्छा काउंटर किया था। पर मैं अपना बता दूं, मैं मैं, मैं ज्यादा तो नहीं बताऊंगा, पर मैं ये बता दूं, मैं एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ, ठीक है।
ओके।
और मेरे हम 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 चार भाई और एक बहन है, और मेरे पापा सिर्फ आठवीं पास थे और मम्मी बिल्कुल मतलब इलिटरेट हैं, ठीक है।
हम्म।
उसके बाद भी मेरे माँ बाप ने बाबा साहब को समझा और उन्होंने, उनका टारगेट ये था कि शिक्षा है वही हमको आगे बढ़ा सकती है और कोई तरीका नहीं, क्योंकि लैंड हमारे पास है नहीं बिल्कुल भी, एक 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 इंच जमीन नहीं थी हमारे खेती के नाम पे।
हम्म। हम्म।
तो आज हम, हमारे माँ बाप ने मतलब हम चारों भाई और बहन को मिला के हम चारों तो मास्टर्स थे ही हैं और मैं पीएचडी हूँ कि ऑब्वियसली मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर हूँ। और मेरी बहन भी है और और और, और हमारी जो दो भाइयों की शादियाँ हुई वो वो लेडीज़ भी दोनों मास्टर्स हैं।
हुँ।
तो एजुकेशन हम क्यों ले पाए?
हुँ।
क्योंकि रिजर्वेशन था। रिजर्वेशन नहीं होता तो मेरे पापा तो एक कैसे हैं कि, कि डेली मतलब कहते हैं ना कि मजदूरी टाइप का काम करते थे, उससे तो कुछ होने होने वाला नहीं था।
हुँ।
तो उन, ये रिजर्वेशन की वजह से वो पढ़ा पाए, कुछ हमको स्कॉलरशिप मिलती थी, कुछ वो कमाते थे, कुछ उस तरह से मैनेज करके हम कर पाए, यहाँ तक पहुँचे। ठीक है, तो मेरे को यही दो तीन चीजें बतानी थी, इसी के लिए मैंने मैंने उस चैट में रिक्वेस्ट किया था।
हुँ, हुँ।
बाकी आप लोगों का बहुत अच्छा है Science Journey सर, हम लोग सभी को बहुत फायदा हो रहा है इससे और, और लोग बदल रहे हैं ना, वक्त लगता है पर लोग बदल रहे हैं।
जी।
ठीक है, बस यही कहना था मुझे।
जी, ओके, शुक्रिया।
हम्म?
जी, बहुत बहुत खूबसूरत आपका आपने बताया यहाँ पे।
हाँ, thank you so much, thank you.
हाँ, शुक्रिया। चलें, आगे बढ़ते हैं हम लोग। डॉक्टर साहब यहाँ लिखते हैं, जय भीम सर, आप किस उम्र में नास्तिक बने? नास्तिक तो शायद मैं क्लास 2 में बन गया था। क्लास 2 में क्लास 2 या 3 तक मैं बन गया था। मुझे इतना याद है, क्लास 2 में मैं पुराण 18 पुराण जो थे रखे हुए थे, पढ़ता था मैं और जाता था पड़ोस में पढ़ने के लिए, पढ़ता था, नहा-धोवा के खूब पढ़ता था। लेकिन क्लास 3 आते-आते मैं नास्तिक ही बन गया। बचपन में ही किताब पढ़ने की आदत उम, पड़ गई ना, <laughs> तो कि धार्मिक किताबें ही पढ़ के मैं सीधे नास्तिक ही बन गया फिर। ये मैं बहुत पहले भी बताया था, आज से 3-4 साल पहले भी मुझसे किसी ने पूछा था, मैं बताया था। चलें आगे बढ़ते हैं। अमन कोई आए हैं। हाँ जी अमन, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
सर मुझे अ, तीन से चार बातें कहनी है। पहली तो ये कि अगर आप कुछ स्ट्रीमिंग इंग्लिश में करेंगे तो जो नॉन हिंदी स्पीकिंग लोग हैं उन्हें भी थोड़ा बेनिफिट मिलेगा आपके डिस्कशन से।
हुँ, हुँ।
और सर दूसरा पॉइंट मेरा ये है कि आपने बहुत लोगों के बारे में डिबंक किया, जो भी उनकी सच्चाई है, जो वो भ्रम फैलाते हैं उनके बारे में लोगों के सामने सच्चाई से रखते हैं। लेकिन मुझे लगता है पिछले मैं कई महीनों से आपकी स्ट्रीमिंग सुन रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है उसमें दो तीन लोग और मिसिंग हैं। अगर आप उन्हें भी थोड़ा स्टडी करके उसमें ऐड करोगे तो, जैसे मैं नाम लेना चाहूँगा, एक तो है ये आ, सहज योग, और आ, दूसरा माता निर्मला जी का कोई सहज योग का एक वो पूरा योगा के नाम पे कुछ और ही वो सिखाते लोगों को आत्मा और परमात्मा के बारे में।
हुँ, हुँ।
दूसरा है एक ये आर्ट ऑफ लिविंग, ये भी योग और इन सब चीजों के नाम पे आत्मा परमात्मा और सारा पूरी हिंदुइज्म का उसमें सिखाने लगते हैं लोगों को। शुरू कहीं और से करते हैं।
ई र ई ई रविशंकर कुछ नाम है क्या इसका आर्ट ऑफ लिविंग?
जी जी, वही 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 श्री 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 रवि रविशंकर जी जी।
वही है ना? हुँ, हुँ, हुँ।
और ये माता निर्मला देवी जी, जिन्होंने खुद को कृष्णा की तरह कहा कि मैं तो सुपर नेचुरल पावर, खुद को इन्होंने कहा कि मैं आदि शक्ति हूँ।
ऐसा डिक्लेयर उन्होंने किया।
अच्छा जी।
जी, तो मुझे लगता है आपको इनकी तरफ दो चीज़ों की तरफ ध्यान देना चाहिए थोड़ा सा, अगर आपका समय हो या कुछ ऐसा स्टडी कर पाओ उनके बारे में।
हुँ, हुँ, हुँ। ज़रूर, ज़रूर।
और बाकी तो सर आप इतने समझ हो, हो चुके हैं समय में, लोग आपको देखा भी सुना होगा कि प्रोफेसर तक आपको रेफरेंस मान के बात करते हैं सर।
जी।
ओके, शुक्रिया।
अच्छा अमन जी देखिए बात है कि इंग्लिश वाला जो बात है ना, आपको इंग्लिश स्पीकिंग बेल्ट के लोगों को बात सही है, वो ज़रूरी होता है, बट मैं आपसे कहूँगा ना कि आप कुछ चैनल्स को फॉलो करिए। एक चैनल से विमो, वो बहुत अच्छा hindutva और हिंदुइज्म को बहुत अच्छे से डीबंक करते हैं, इंग्लिश में ही है। और एक और चैनल है साइंस is dope, आप दोनों चैनल्स को एक बार चेकआउट करिए, ठीक है?
जी।
आप इन दोनों को एक बार चेकआउट करिए, बहुत अच्छे।
साइंस गो।
Science is dope, science is dope, science is dope, ठीक है, वो बहुत अच्छा चैनल है और एथिस्ट का चैनल है।
ji. okay.
और एक और चैनल है वो मतलब बेसिकली स्यूडो साइंस को ही काउंटर करता है, लेकिन जो विमो है ना, विमो वो कास्टिज्म पे भी कमेंट करता है, इन सब मुद्दों, रिजर्वेशंस पे, अफर्मेटिव एक्शन क्यों जरूरी है, वो बहुत अच्छा शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं।
जी जी।
मैं कह रहा हूँ ना कि मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब बहुत बड़े बन गए, क्योंकि इंडिया में रह के हिंदुइज्म के खिलाफ बोलना, वो भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, बहुत बड़ी बात होती है।
जी।
मैं ट्राई कर रहा हूँ खोलने का, मैं कह रहा हूँ कि आप इन सब लोगों को ना जाके बताइए कि उन साथ आने का ट्राई करें, नहीं तो ह्यूमन विद साइंस और अमित तिवारी सर, ये दोनों बहुत अच्छे रहेंगे, ठीक है। ये आपको एक टीम पे वर्क करना होगा, जैसे आप द रियलिस्ट आज़ाद पे जाइए, वहाँ पे हिंदी के लिए तो आज़ाद सर है, लेकिन आपको इंग्लिश में चाहिए ना तो अमित तिवारी सर और एक मॉरल टीचर है, उनको थोड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल स्टडी के बारे में डेप्थ में पता है, तो आप उस पर उनसे एक बार रिक्वेस्ट करिएगा, क्योंकि अमित तिवारी सर की साइंस पे बहुत तगड़ी पकड़ है, साइंस पे, एथिस्ट इन सब पे, ठीक है, क्योंकि हम लोग भी पढ़े हैं, हमने क्रिस्टोफर हिचेंस, रिचर्ड डॉकिंस हो गए हैं, ये सब हम लोग भी पढ़ के ही आए हैं, तो वो बहुत ज़रूरी है, आप उनसे एक बार कॉन्टैक्ट।
मेरे ख़्याल से मेरे ख़्याल से अमन जी का जो कहना है वो शायद ये कहना चाहते हैं कि एक इंग्लिश चैनल होना चाहिए।
हम्म,
आप ऐसा कहना चाह रहे हैं अमन जी?
सर अगर इंग्लिश इंग्लिश चैनल भी ना हो तो लेकिन कुछ स्ट्रीमिंग थोड़ी बहुत अ, क्योंकि आपका स्टाइल दूसरे का स्टाइल में थोड़ा डिफरेंस या जो चीजें हैं लोगों को आपकी बात जो पसंद है वो बाकी के कंपेयर में नहीं दिखती हैं।
वही वही बात है।
तो मैं आपसे भी रिक्वेस्ट कर रहा था कि अगर आप कुछ स्ट्रीमिंग वीक में या कुछ ऐसा हो तो उस पर भी थोड़ा फोकस कर, मेरा रिक्वेस्ट
यू नहीं क्या है ना सर, यूट्यूब पे ना थोड़ा इंग्लिश में हम लोग करेंगे ना तो प्रमोशन भी होता है उसका, मैं देखता हूँ सब चीज़ को थोड़ा।
ठीक है। हुँ, हुँ। ठीक है। Okay, Okay Aman ji.
sir.
Okay, शुक्रिया। अच्छा, ठीक है फिर अभिषेक जी, ओके।
जी सर, जी सर, जी sir, thank you sir, thank you.
हाँ, okay, okay. हाँ, थैंक यू। अच्छा चलें, अच्छा बलराम सिद्धू जी भी आए हैं, इनको मैं ऐड कर लेता हूँ। हाँ जी, बलराम जी, कैसे हैं आप?
जी साईं जानी जी मैं ठीक हूँ। आप सुनाइए कैसे हो?
हाँ जी, बढ़िया है।
अ, तीन शायद तीन चार महीने के बाद मैं जुड़ रहा हूँ।
और कुछ बिज़ी शेड्यूल रहा, कुछ ड्यूटी ऐसी थी बस उस वजह से हाँ, सुनता रहा हूँ आपको बीच-बीच में, है ना?
जी, जी।
लेकिन कंटिन्यू जैसे पहले था वो नहीं कर पाया।
हुँ।
आज मैं स्ट्रीम आपकी अचानक मैंने जब ऑन किया, तो बात चल रही थी कि किसी लड़के को कुएँ में बाँध कर लटका दिया गया।
हाँ, मुझे आपका देखिए याद आ गया था उस समय। <chuckles> जी, जी।
ओके, तो मुझे जब मैं सुन रहा था तो मुझे वो अपनी सारी स्टोरी याद आ गई, तो मुझे लगा कि आज मुझे जुड़ना चाहिए, तो वो बात मुझे अपनी करनी चाहिए क्योंकि मुझे मेरा सीन वो सारा मेरी आँखों के सामने आ गया।
हुँ।
तो जो अ, अगर चाहें तो मैं दो उसको दोबारा रिपीट कर दूँ ताकि जो नए लोग हैं उनको भी पता चले कि वो हिस्ट्री क्या थी, क्या हुआ था।
हुँ, हुँ। हाँ, ज़रूर, ज़रूर ब- ज़रूर बताइए, ज़रूर।
हाँ, मैं जो नए दर्शक हैं जिनको नहीं पता मैं वो थोड़ा रिपीट कर दूँ, Science Journey जी ने कुछ देर पहले आधा घंटा पहले बात कर रहे थे, एक एक लड़के को कुएँ में हाथ बाँध के कुएँ में लटका दिया। उम, वो मेरी मेरी शायद मेरी स्टोरी बात कर रहे हैं या कोई और भी हुई होगी ऐसे। तो वो मेरी उम्र वो जे सा घटना मेरे साथ हुई है, मेरी उम्र 8 साल की थी। आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि 8 साल का बच्चा भी एक मज़दूरी कर रहा है। तब भी 8 साल की उम्र में भी मैं मैं मज़दूरी कर रहा था।
हुँ।
तो हम जब चारा लेने गए हैं, वो भी चारा ऐसा था जैसे घास-फूस किसी फसल में घास-फूस हो जाता ना, वो निकालने के लिए। वो उ- उसको लेने गए थे हम, जब वो लेने गए थे हमें पकड़ा गया, पकड़ कर हम मैं और मेरा भाई था, हमें दोनों को इतना पीटा गया, मुझे ज़्यादा पीटा गया।
हुँ।
मुझे ज़्यादा इसलिए पीटा गया कि मुझे बचपन में जब छोटा था मुझे गाली निकालने की आदत थी। जब मुझे कोई मारता था, चिढ़ाता था, मैं गाली बहुत निकालता था।
हुँ।
क- उस समय उस उम्र के मुझे गाली का मतलब भी नहीं पता होता था भई इसका मतलब क्या है? मेरे भाई को इतना टॉर्चर नहीं किया गया।
हुँ।
वो वो सिंपल था, उसको किसी ने कुछ टम- ट- उसको जब हमें अ, पीटा गया, मारा गया, दोनों हाथ बाँध कर कुएँ में के अंदर लटका दिया गया और मेरे भाई को पहले निकाल दिया गया, क्योंकि मैं अंदर भी बहुत चिल्लाता था, गाली निकालता था।
हुँ, हुँ।
मुझे ढाई से 3 घंटे अंदर लटकाया गया कुएँ के अंदर, तब मैंने वो बहुत प्रार्थना की, जो भी देवी-देव के गॉड थे जिसको मानते थे, सभी को प्रार्थना की, कोई भी नहीं आया मनाने के लिए। तो मुझे ये बात तो याद थी कि लोग कहते थे कि बच्चे के रू- बच्चे के अंदर एक भगवान का रूप होता है।
हुँ।
उस दिन मैंने माना कि कोई भगवान नहीं होता, कोई ऐसी ताकत नहीं होती। अगर बच्चे के अंदर ऐसा अ, मानते हैं ना, तो फिर ऐसा बच्चे के साथ ऐसा इतना क्रूरता, इतना अत्याचार होता क्यों है?
हुँ।
मेरे साथ क्या हुआ ऐसा?
हुँ।
और उस घटना ने मुझे इतना बदल दिया ना जब ढाई से शायद ढाई से 3 घंटे का समय होगा और मैंने उस समय ये सोच लिया था कि शायद आज मैं ज़िंदा वापस नहीं आऊँगा। मेरे इतना पीटा गया, मारा गया, तो जब छोड़ा गया, मैं घर गया, मैं अपनी माँ को बताया कि मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरी माँ मुझे बोलती है अपने बाप को मत बताना।
हुँ।
मैंने कहा क्यों नहीं बताना?
हुँ।
तो वो कहती नहीं अगर तू अपने बाप को बता देगा, जिन लोगों ने आपको मारा वो गिनती में ज़्यादा लोग हैं, वो अगर उन्होंने तेरे बाप को मार दिया, तो फिर तुझे खाना कौन देगा, घर कौन चलाएगा? तो मेरी माँ को इतना डर था। ऐसे हालातों से हम निकले हैं।
हुँ।
तो तब से मैंने ये सोचा कि हाँ, ये बात तो सही है, अगर मेरे बाप को इन्होंने मार दिया तो हम क्या करेंगे? खुद को मजबूत किया अपने आप को। इतना मजबूत किया ले उसके बाद इतना खुद को स्ट्रॉन्ग किया, उसके बाद इतना नफ़रत हो गई मुझे जो जातिवाद करता था और दूसरा अगर कोई किसी ल किसी की लड़की को छेड़ देता था, तो घटना का पता चलता था तो हम घर से निकाल लाते थे।
हुँ, हुँ।
इतना क्रूरता हो गई हमारी, इतना इतना बदले की भावना मन में पैदा हो गई।
हुँ।
तो तब उसके बाद मेरी ताकत बनी मेरे भाई। हमारे रिश्तेदार, उन्होंने मेरा बहुत सहयोग किया उस उस समय के बाद। आज तक किसी की हिम्मत नहीं है कोई हमारे परिवार के या रिश्तेदार की तरफ को आँख भी उठा के देख जाए कि जाति भेदभाव या कोई ऐसा कोई क्रूरता भी कर जाए। हमें खुद को स्ट्रॉन्ग बनाना जब मैं उसके बाद विदेश आया, जहाँ तब मेरे स्ट्रगल के दिन थे।
हुँ, हुँ।
स्ट्रगल के दिनों में हम घरों में काम करते थे, जहाँ कंस्ट्रक्शन का काम करते थे, मैं शुरू से एक मल्टी स्किल्ड रहा हूँ, हर तरह के काम कर लेता हूँ।
हुँ, हुँ।
तो जब घरों में काम करते थे, एक लिखती एक एग्रीमेंट होता था, ये-ये काम होगा, नंबर वाइज़ इतने काम होंगे, इ- इतना समय होगा, इतने समय के अंदर फिनिश करना और इतने पैसे होंगे। तो मुझे जिस दिन मैंने काम शुरू किया, एक सिख फैमिली थी, वो मुझे लेडी पूछती है, आप मुझे नाम तो पता था उसका, आप किसको मानते हैं?
हुँ।
क्योंकि मैं तो किसी को मानता नहीं, मैंने कहा मैं किसी को मानता ही नहीं हूँ। आपकी जाति क्या है?
हुँ।
उसने मुझे पूछा आपकी जाति क्या है? तो मैंने उसको बोला जो पेपर एग्रीमेंट का था हमने किया था, एक मेरे पास था, एक कॉपी उसके पास थी। मैंने बोला वो जो पेपर एग्रीमेंट का वो लेके आओ। वो लेके आ गई।
हुँ।
मैंने बोला इसको पढ़ो इसमें क्या लिखा है? उसने बोला 1 नंबर, 2 नंबर, 3 जो-जो लिखा था 8 नंबर पे बोल पे, फिर मैं कहा नीचे क्या है? नीचे साइन किए हुए दोनों के। दो मैंने कहा ठीक है।
हुँ।
अच्छा मैंने उससे औ- उसके आगे कोई बात नहीं की, बस ठीक है, मैं अपना काम करने लग गया। उसने सोचा यार इसको समझ नहीं आती, 3 दिन Science Journey जी 3 दिन ये घटना चलती रही। वो ब- मुझे पूछने नहीं हटी जाति क्या, मैं जब भी मुझे जाति पूछती मैं उसको बोलता पेपर लेके आ।
हुँ।
तीसरे दिन उसका आदमी भी उसके साथ है, वो बोलती है इसको समझ नहीं आती। उसका आदमी बोलता है ये जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, ये कम पढ़े लिखे होते हैं, इनका दिमाग नहीं इतना काम करता। मैंने बोला एक बार फिर पढ़ो इस पे क्या लिखा।
हुँ।
जब उसने पढ़ा मैंने कहा इस इस जितनी भी 8 लाइन लिखी है, इसमें कहीं भी लिखा है कि आपने मुझे मेरी जाति पूछनी है? ये शब्द है कहीं भी कहीं भी मैंने कहा 3 दिन से आप मुझे पूछ रही है, आपको इतनी समझ नहीं आई, आप मुझे बोलती है इन लोगों का दिमाग काम नहीं करता, दिमाग तो आपका नहीं काम करता।
हुँ, हुँ, हुँ। <chuckles>
3 दिन से आपको ये नहीं पता चला कि मैं आपको 3 दिन से ये पढ़ा रहा हूँ, इसमें क्या लिखा है, इसमें जो कहीं नहीं लिखा आपने मुझे जात मेरी जाति पूछनी है।
हुँ।
हुँ।
तो ऐसा सिस्टम है, हम जिस सिस्टम में रह रहे हैं, लेकिन फिर भी हम कितना भी स्ट्रांग हो जाए, मुझे इतना पता है कितना भी स्ट्रांग हो जाए, लेकिन फिर भी हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी कॉर्नर पे हमें इस जाति सिस्टम का हमें सामना करना पड़ता है।
बिल्कुल।
तो आप जो काम कर रहे हैं ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन इसका अ, मैं खुद को बताऊं, मैं कभी भी नेगेटिव नहीं होता। हाँ, हमें ऐसा लगता है कि शायद स्पीड स्लो है, लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि स्पीड स्लो नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ।
हजार साल से, पंद्रह सौ साल से हमारे समाज के साथ इतना घिनौना किया गया, हमें पढ़ने नहीं दिया, स्कूल से दूर कर दिया, कॉलेज से दूर कर दिया, हर बेसिक जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है उससे हमें दूर कर दिया। बाबा साहब अंबेडकर की मेहनत की बदौलत आज हम वो फंडामेंटल राइट हमें संविधान की वजह से हमें मिले है ना, उसका थोड़ा समय तो लगेगा ना हमें, हमारे समाज को, जो समाज जो बुजुर्ग थे जिन्होंने वो बुरे दिन देखे हैं, वो अभी भी वही वही दौर में बैठे हैं।
हुँ, हुँ।
आने वाली जब जब पीढ़ी बदलती है आती है, आने वाली पीढ़ी जो आती है ना, उसमें तब्दीली आती है। और आने वाला समय मुझे लगता है कि बहुत अच्छा समय आएगा और आप लोगों की जो मेहनत कर रहे हैं वो मेहनत बहुत अच्छा फल लाएगी और एक क्रांति आएगी।
हुँ। जी, जी।
तो हमें सभी को हमें सभी को मिलके इस सिस्टम का हमें सामना करना होगा। मैं अपील करूंगा जो अपने आप को खुद ऊंची जाति वाले बुलाते हैं ना, बोलते हैं कि हम ऊंची जाति वाले हैं, हम उनको बोलूंगा जी ऊंची नीची जाति को छोड़ दो, इंसान बनो। हमें इंसान बनना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
जिस दिन हम इंसान बन गए ना, मैंने लास्ट टाइम भी जब हमारी बात हुई थी, जैसे हमारा ब्राह्मण का सिस्टम से है, जो ब्राह्मण कभी अच्छा नहीं होता, जो अच्छा होगा वो कभी ब्राह्मण नहीं हो सकता। यही उदाहरण हमारे पंजाब में है। जो जो इंसान होगा वो कभी कभी जट नहीं हो सकता।
हुँ, हुँ।
पंजाब
हाँ, ये बिल्कुल सही कहा आपने।
पंजाब में जितनी घटना होती, पंजाब में कभी भी आप नहीं सुनोगे कि किसी ब्राह्मण ने को पंजाब में इतनी कोई भेदभाव किया। अगर पंजाब में कोई घटना करता है, भेदभाव करता है, वो सिर्फ जट करता है और कोई नहीं करता।
हुँ, हुँ।
हाँ, दूसरी कम्युनिटी है, दूसरी भी लोग हैं जो उनका सहयोग करते हैं, जो जट्टों का जो अपने आप को सिख बोलते हैं, वो जाट कम्युनिटी का सहयोग करते हैं, जो अपने आप को रामगढ़िया भी बोलते हैं, अपने आप को कबीर पंथी भी बोलते हैं, वो भी उन लोगों के साथ के सहयोग में खड़े हो जाते हैं जब गांव में बाइकाट किया जाता है।
हुँ।
तो ऐसी घटना पंजाब में बहुत ज्यादा होती है।
हुँ।
तो पंजाब में घटना करने वाले सिर्फ और सिर्फ जो, जो अपने आप को सिख बोलते हैं, वो वो जट लोग हैं।
हुँ।
तो बस ये बात करनी थी, क्योंकि कुएं की बात सुन के मुझे अपना फिर आज भी Science Journey जी मुझे वो पूरे का पूरा सीन मेरी आंखों के सामने है।
जी।
वो सारा सीन पूरा, वो सभी लोगों के चेहरे, कैसा कैसा हालात एकदम मेरे फ्रेश मेरे सामने खड़े हैं, जो मेरे साथ हुआ था। मैं उसको कभी भूल नहीं पाता।
हाँ, तो हाँ, वही बात है ना देखें, कुछ चीज़ें जो हैं बचपन में कुछ यादें जो होती हैं वो कभी नहीं भूलता ना आदमी, वो दर्दनाक घटनाएँ। लेकिन ब- बात ये है ना कि इन लोगों के ऊपर कभी इन लोगों को ऐसी चीज़ें नहीं अ, भुगतनी पड़ी है और इनके मन चढ़े हुए हैं। ये लगातार इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। अभी अभी खबर है मतलब 3-4 दिन पहले का है, एक बच्ची को ऐसे ही मार दिए थे, लटका दिए थे। उसका रेप किए सब उठा ले गए, रेप किए फिर उसको उसमें म- कुएँ में ऐसे ही लटका के रखे थे, लोगों ने देखा उसको बाहर निकाला। और यहाँ पे अभी एक अ, बच्चा फिर से बता के ही गए कि उनको भी कुएँ में लटका दिया गया था। तो देखें कैसी इन लोगों की मेंटालिटी है और हम और स- ये सुधरेंगे ऐसा तो नहीं पॉसिबल है, लेकिन अगर ये नहीं सुधरे, तो भविष्य में पब्लिक इन पर क्या इनका क्या इतिहास बनेगा भविष्य में, ये खुद इसके ज़िम्मेवार हो जाएँगे फिर।
अच्छा, अगर ये नहीं सुधरेंगे ना, एक नारा दिया था किसी यूनिवर्सिटी में कि ब्राह्मणों भारत छोड़ो।
तो ये चीज़ है। हुँ। हाँ, वो इसीलिए तो है ना, वो इसीलिए है कि अगर नहीं सुधरोगे तो फिर यहाँ पे कोई काम नहीं है ना, ये हमारे पुरखों की ज़मीन है ना, पुरखों की ज़मीन है ये फिर।
हाँ।
लोगों ने खून पसीने से कही है।
हाँ, फिर अगर ये नहीं सुधरेंगे ना, फिर जो यूनिवर्सिटी में नारा अगर लगा, आज तो हम उसका समर्थन नहीं करते, अगर अगर नहीं सुधरे तो फिर हमें उस नारे का समर्थन करना पड़ेगा।
हुँ। हाँ। हाँ, वो वही तो बोल रहे हैं ना, ये जो जनरेशन आ रही है, वो एक लिमिट होता है ना वेट करने का, कि हम एक वेट करते हैं कि आप आपके तरफ से क्या प्रतिक्रिया है, क्या किया है। लेकिन जब आप नहीं सुधरेंगे तो फिर गेंद हमारे हाथ में होगी फिर। फिर लोग यहाँ के डिसाइड कर लेंगे ना कि अब क्या करना है। अभी तो चलो लोग लगा रहे हैं नारा, लेकिन लोग जो हैं अ, छोड़ देते हैं कि नहीं अभी उसकी नहीं ज़रूरत है, नहीं ज़रूरत है। लेकिन लोगों को अगर महसूस हो गया कि अब ज़रूरत है, तो फिर उसके बाद से कोई पलट नहीं पाएगा। फिर कोई यू टर्न नहीं आएगा उसके बाद से। तो ये चीज़ है।
तब अच्छा अच्छा मैं एक मिनट में और बात करूं।
ठीक है। जी, जी।
बाबा साहब अंबेडकर ने बचपन से लेके जो इतनी भेदभाव झेला था 1927 तक, 1935 तक, 1927 से लेकर पानी की घटना हुई, मनुस्मृति की घटना हुई,
हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
साइमन कमीशन की हुई, गोलमेज कॉन्फ्रेंस की, 24 सितंबर 32 की घटना हुई, पूना पैक्ट की।
हुँ, हुँ।
उसके बाद उसके बाद आप देखो कि जब उन्होंने अनाउंस किया 13 अक्टूबर को अनाउंस किया कि हम हिंदू धर्म छोड़ेंगे, क्यों अनाउंस करना पड़ा उनको? उसके बाद 35 के बाद 56 सिक्स में जाकर वो बुद्ध धर्म अपनाते हैं।
हुँ।
उनका ये पहले तो उनकी ये कोशिश थी कि हिंदू धर्म में जो कुरीतियां कृतियां है ना, उसको रिपेयर किया जाए।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उन्होंने बहुत कोशिश की है, लेकिन इन्होंने माना नहीं। अब जाकर बाबा साहब अंबेडकर को जाके 56 में जाके बुद्ध धर्म इनको हिंदू इनको छोड़कर हिंदू बुद्ध धर्म की शरण में जाना पड़ा था। लेकिन ये, ये तो मानने को तैयार नहीं है। बाबा साहब अंबेडकर जैसा आदमी, जैसा इत, इतना विद्वान आदमी को इन्होंने इतना जलील करने की कोशिश की है, तो हम जैसे लोग कौन है?
अच्छा और बाबा साहब ने एक लंबा समय इंतज़ार किया कि शायद इनमें कुछ परिवर्तन आए, लेकिन वो तो सुनने को तैयार नहीं थे। वो तो सुनने को तैयार नहीं है, उनका जैसा सड़ा गला बदबूदार धर्म है, वैसे ही उठा के वो थोपने की कोशिश किए थे। तब बाबा साहब ने वहाँ से सीधे ही सीधे अपने लोगों को राह दिखाई कि हमें ऐसी चीज़ चाहिए ही नहीं, जो हमें इंसान ही ना समझता हो और जो इसके ठेकेदार बन के बैठे हैं, वो भी हमें उसी धर्म के आधार पर नहीं समझ रहे हैं, तो हमें ऐसा धर्म ही नहीं चाहिए फिर। वो फिर अपना घर वापसी कर लिए और लोगों को बोले कि फिर घर वापसी करो, हमें ऐसा आर्टिफ़िशियल नकली और चीज़ चाहिए ही नहीं फिर हमें, ऐसा कोई धर्म। तो बाबा साहब सीधे-सीधे बुद्ध धर्म अपना लिए और लोग इसीलिए लोग लगातार बुद्ध धर्म में जा रहे हैं। अब भारत में सबसे तेज़ जो अगर कोई जनसंख्या बढ़ रही है, तो वो बुद्ध धर्म की बढ़ रही है। बस ये जनसंख्या गणना नहीं हो रही है। लोगों में ये लोग बहुत प्रयास कर रहे हैं, ये भी दिखाने का कि बुद्ध धर्म करोगे तो हम कार्रवाई कर देंगे, धर्म परिवर्तन पर ये करेंगे, वो करेंगे, बहुत सारी बातें आ रही हैं, लेकिन अल्टीमेटली इस चीज़ पे कोई बात ही नहीं कर रहा है कि लोग जो हैं फाइनली बुद्ध धर्म की ओर जा क्यों रहे हैं। आज देश आज़ाद हुए 75 साल हो गया, बाबा साहब उस समय अपनाए थे, आज भी लोग अपना रहे हैं, इसका मतलब इतने सालों में भी इन लोगों ने नहीं सुधार किया, तभी तो लोग जा रहे हैं ना। तो भविष्य में तो जी।
तो आप Science Journey देखिए पचास तक देखिए, टू थाउजेंड पचास तक देखिए, पता नहीं मैं पचास तक देख पाऊंगा या नहीं देख पाऊंगा, लेकिन आप होंगे देखिए पचास तक, बीस, टू थाउजेंड पचास तक कैसी तब्दीली आती है।
हुँ।
ये भारत जो है ना, ये उखाड़ फेंकेगा ऐसे ब्राह्मणिकल सिस्टम को पचास तक जाते जाते। ये सारा भारत बुद्ध में जैसे स्पीड से बढ़ रहा है ना, वो पहचान रहा है, अपनी जड़ों को पहचान रहा है, बाबा साहब को पहचान रहा है।
हुँ।
पचास तक देखिए क्या होता है। अगर ये ब्राह्मण का ये ऐसी सो, सोच वाले सुधर गए तो ठीक है, नहीं तो फिर वो जैसे मैंने बताया कि यूनिवर्सिटी वाला नारा है ना, तो उस नारे पे हमें काम करना पड़ेगा, उखाड़ फेंकेंगे इनको अगर नहीं सुधरे तो।
हाँ, बिल्कुल। हाँ, वो वो फाइनली है ही एक ऑप्शन तो है ही। अगर ये लोग वेट कर रहे हैं ना, बाबा साहब भी एक वेट किए हैं और पब्लिक को एक कहावत है ना कि दिया बुझने से पहले भकभकाता बहुत ज़ोर से है। तो अभी क्या है ना कि ये लोग ये जितनी घटनाएँ आ रही है, किसी को मार दे रहे हैं, बताइए 2 भाई जो थे गुजरात के, उनको कब्ज़ा करने के उसमें मार दिए, हैं। अब वही जो है इ इनका कोई आदमी नहीं मारा जाएगा, मतलब हत्या होगी तो सिर्फ़ एससी, एसटी, ओबीसी की हत्या होगी। सारा चीज़ बलात्कार रेप होगा तो ये बच्चे यही के होंगे, सब चीज़ जो है इन्हीं के होंगे, तो भाई कब तक झेलेगा समाज? कब तक झेलेगा? एक हद होती है ना, झेलते-झेलते जब जब वो नहीं होगा तो ये तो ऑप्शन फिर उ उठा ही लेगा ना और उसके पास ऑप्शन अवेलेबल है ना बहुजन समाज के पास। ये तो बहुजन समाज अभी नहीं उस चीज़ को उठा रहा है, अभी टॉलरेट किया रहा है, कर रहा है कर रहा है, लेकिन कब तक करेगा? सवाल तो ये है ना। तो ये चीज़ें हैं। ठीक है।
जी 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 जी, thank you Science Journey जी, बाकी फिर फ्यूचर में फिर जरूर मिलेंगे, बात करेंगे। तो धन्यवाद आपका समय देने के लिए।
हाँ, हाँ। जी, जी, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। आप काफ़ी दिन बाद आए, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, बहुत अच्छा आपने यहाँ पे स्पीच दिया, काफ़ी अच्छा लगा मुझे।
<laughs> जी, thank you.
ठीक है, Okay, okay, शुक्रिया।
तो साथियों, आज का सेशन जो है हम लोग फाइव आवर भी हो चुके हैं, तो आज यहीं पे हम लोग क्लोज भी करेंगे और फिर हम लोग मिलते हैं ट्यूसडे को सेवन पी एम पे। आप लोग वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और आप लोग अपना ख्याल रखें, अपनों का भी ख्याल रखें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।